Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, class 11th geography का चैप्टर। चैप्टर है climate. जी हाँ, सही सुना आपने, climate चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। एक ऐसा चैप्टर जिस चैप्टर को लेके यूजुअली बच्चों के बीच में ये नोशन रहता है कि सर ये बुक में भी है, स्कूल में भी पढ़ाया जाता है, पर समझ कहीं नहीं आता ये चैप्टर। तो बिलीव मी, पूरा चैप्टर पढ़ना, ठीक है, सारे पार्ट्स पढ़ना, सारे वीडियो लेक्चर, एक एक टॉपिक को समझना, पूरा चैप्टर क्रिस्टल क्लियर कर देंगे हम लास्ट में, ठीक है। लास्ट जो वीडियो होगा इस चैप्टर का, तो उसमें आप खुद बोलोगे कि हाँ सर आ गया समझ में आखिरकार। तो उसी ऑब्जेक्टिव के साथ में इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। और एक और चीज सुन लो इंपॉर्टेंट, ये चैप्टर स्किप मत करना। क्यों? क्योंकि ये चैप्टर स्किप कर दोगे ना तो क्या रहता है कि एक जो मेजर पार्ट है किस चीज का, सीजन से जुड़ा हुआ, climate से जुड़ा हुआ। जब आप geography के स्टूडेंट बनते हो, geography पढ़ते हो ना, तो यहां पे आपको एक फाउंडेशन मिलती है किस चीज की, कि आगे आपकी एक जो ब्रांच निकलने वाली है, आपके अगर करियर ऑप्शंस में आप आ, कहीं ना कहीं वेदर फोरकास्टिंग इन सारी चीजों में अगर जाना चाह रहे हैं, तो ये आपके फाउंडेशन के लिए है। लेकिन अभी स्कूल में है, अभी सर अभी इलेवन ट्वेल्थ तो निकालें फिर तब की तब सोचेंगे, तो हम क्या करते हैं यूजुअली नेग्लेक्ट कर देते हैं। लेकिन इस चैप्टर को नेग्लेक्ट मत करना, अच्छे से कंसेप्ट समझना सारे, ठीक है। तो अब देखो क्या है, ये बेसिक इंट्रोडक्टरी वीडियो लेक्चर होने वाला है जिसमें मैं आपको बताऊंगा चैप्टर की थीम क्या है, हम चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, what are the topics which we are going to study in this chapter, ठीक है। अब देखो तो climate एंड we, इस चीज को समझो सबसे पहले। climate हमें बहुत हद तक इंफ्लुएंस करता है, हमारी एक्टिविटीज को इंफ्लुएंस करता है, हमारे खाने पीने को इंफ्लुएंस करता है, हमारे पहनने ओढ़ने को इंफ्लुएंस करता है। कैसे? जैसे अगर आप देखोगे तो एक साउथ इंडियन जो है वो अलग तरह के कपड़े पहनेगा, वहीं पे अगर आप देख लोगे क्या, तो जो नदर्न मोस्ट रीजन में हमारे देश में रह रहे हैं, मान लो लद्दाख में जो लोग रह रहे हैं, तो वो लोगों, उन लोगों का कपड़े पहनने का तरीका अलग रहेगा, वो लोग जो कपड़े पहनेंगे वो अलग पहनेंगे। कैसे? तो आपने यूजुअली ऑब्जर्व किया होगा, तो जो साउथ में रह रहे हैं तो पतले कपड़े पहनते, कॉटन वगैरह के कपड़े पहनना प्रेफर करते हैं, ठीक है, he is looking handsome. अब आगे इधर क्या देखोगे आप, तो जो लद्दाख वगैरह वाले रीजन में या फिर माउंटेनियस रीजन में रहते हैं, तो वो कैसे कपड़े पहनेंगे, वुलन क्लोथ्स पहनेंगे वो, ठीक है, मोटे कपड़े पहनेंगे। अब आप पूछोगे सर ऐसा क्यों है, तो ऐसा इसलिए नहीं कि उनको इन्हें पतले कपड़े पसंद नहीं है या फिर इन्हें मोटे कपड़े पसंद नहीं है, इनके climate ने इनके कल्चर को इंफ्लुएंस किया है। climate ने कल्चर को कैसे इंफ्लुएंस किया, मतलब यहां की जो क्लाइमेटिक कंडीशंस है, वहां का जो वातावरण है साउथ इंडिया का, वहां पे गर्मी हो रही है, गर्मी में आप ऊपर से और जैकेट पहन के नहीं घूम सकते हो ना, सिंपल सी चीज है। यहां पे क्या है, और यहां पे इन्हें ठंड लग रही है तो ये सिंपल पतले कपड़े पहन के ये सलमान खान नहीं बन सकते, बिना शर्ट के नहीं घूम सकते हैं। तो उस सेंस में क्या है कि इनका climate, इनका वातावरण जो है वो काफी हद तक इन्फ्लुएंस करता है कि वो कपड़े कैसे पहनेंगे, उनके कल्चर में वो ड्रेसिंग सेंस कैसा रहने वाला है। अब और भी दूसरी चीजें जो हैं, तो हमारे फेस्टिवल्स, ठीक है, आ, हमारा खाना पीना, सारी चीजें हमारे climate पे कहीं ना कहीं climate से रिलेटेड है, हमारे climate को इन्फ्लुएंस करती है, मतलब हमारे climate से इन्फ्लुएंस होती है।
ठीक है, ये आया समझ में आपको? तो उसी सेंस में क्या है, difference is due to the weather और climate. हम कह सकते हैं कि यहाँ पे जो डिफरेंस देखने को मिल रहा है तो वो वेदर के कारण होगा या फिर climate के कारण। अब आप बोलोगे सर ये दो शब्द क्यों लिखे हैं, वेदर और climate, दो शब्द क्यों लिखे हैं? ये इंटेंशनली लिखे हैं मैंने, क्यों? क्योंकि इसमें दोनों में डिफरेंस भी तो समझना है हमें। तो डिफरेंस समझो क्या है। देखो climate जैसे हमने चैप्टर से स्टार्ट किया, climate क्या है इन जनरल अगर हम बात करें तो सदर्न इंडिया का एक अलग तरह का climate है, नदर्न इंडिया का या फिर जो नदर्न मोस्ट पार्ट है लद्दाख है जैसे, तो लद्दाख का नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट जो है वहां का एक अलग climate है, वहां का वातावरण जो है वो अलग है, वहां का जलवायु पूरी तरह से अलग है। ठीक है, कैसे अलग है तो आप देखोगे लद्दाख वगैरह में क्या है, लद्दाख में आप देखोगे स्नोफॉल हो रही है, वहां पे बहुत ज्यादा एक्सट्रीम रहता है टेम्परेचर, एक्सट्रीम कोल्ड रहता है। लेकिन वही चीज आप साउथ में देखोगे तो साउथ में क्या है कि इक्विलेबल climate रहता है, ना ज्यादा गर्मी है ना ज्यादा बहुत ज्यादा ठंड है। तो उस तरह से क्या है climate जो है मॉडरेट टाइप से रहता है। अब यहां पे अगर बात की जाए तो जो मैं climate शब्द बोल रहा हूं तो climate क्या हो गया, आप इन जनरल बता दे रहे हैं कि लद्दाख का नाम सुनते से और साउथ इंडिया का नाम सुनते से आपको ये climate ध्यान आ गया कि ऐसा रहने वाला है। लेकिन ऐसा नहीं है कि कभी आ, साउथ इंडिया में कभी किसी दिन क्या होता है आ, ठंड होती ही नहीं है। कभी कभी ऐसा भी होता है साउथ इंडिया में भी आपको जो नॉर्मल climate रहता है उससे ज्यादा क्या लगेगा, ठंडा लगेगा। ऐसा नहीं है कि लद्दाख में गर्मी होती ही नहीं है, मतलब जो लद्दाख का नॉर्मल क्लाइमेटिक कंडीशन है उससे किसी दिन ज्यादा क्या होगी, गर्मी होगी। तो वेदर क्या चीज हो गई, वेदर हो गया डे टू डे फिनोमिना। ठीक है, क्या होता है कि आप बाहर निकले, अब आप सुबह सो के उठे, आप बालकनी में गए, आपने क्या देखा कि यार आज तो मौसम बड़ा सुहाना है। ठीक है, तो आज का वेदर कैसा है, आज का वेदर बहुत अच्छा है, प्लीजेंट है, वो हो गया वेदर। और आप कहां रह रहे हैं, आप अगर साउथ इंडिया में रह रहे हैं तो आपके लिए सुहाना क्या हो जाएगा कि थोड़ा सा ज्यादा ठंडा हो जाना। और अगर आप लद्दाख में रह रहे हैं तो आपके लिए सुहाना प्लेजेंट वेदर क्या हो जाएगा कि थोड़ा गर्म हो गया, मतलब ठंड कम हो जाना। ठीक, तो climate एक बड़ा कैटेगरी हो गया, उसमें जो डे टू डे चेंजेस आ रहे हैं वो होता है वेदर। सिंपल सा ल्यूसिड रखा है हमने, समझाने की कोशिश करी से। अब डेफिनेशन से देखते हैं तो क्या, weather is a momentary state of atmosphere while climate refers to the average of the weather conditions over a long period of time. What a classical definition. ठीक है, बहुत अच्छी डेफिनेशन है, एनसीईआरटी ने सीधे एक लाइन में क्लियर कर दिया। वेदर क्या होता है, weather is a momentary state of atmosphere, मतलब जो आपका वातावरण है, ठीक है, जो एटमॉस्फेयर है, तो वहां पे क्या है, मोमेंट्री स्टेट। मोमेंट्री स्टेट मतलब कि फॉर अ मोमेंट, एक मोमेंट के लिए आप देखते हो कि सुबह कुछ और था वेदर, शाम में कुछ और हो गया। ठीक, तो जो मौसम की बात कर रहे हैं हम इन जनरल, वो क्या हो गया, वो वेदर हो गया। उस समय का मतलब कैसा वहां पे एटमॉस्फेयर में क्या हो रहा है, ज्यादा गर्मी है, ज्यादा हवाएं चल रही है, ज्यादा ठंड है, तो वो जो डे टू डे फिनोमिना है वो वेदर हो गया। वहीं पे अगर बात की जाए climate की, तो climate refers to the average of weather conditions over a longer period of time. एक लंबे समय के लिए जो वहां की नॉर्मल वेदर कंडीशन होने वाली है। जैसे नॉर्मली साउथ इंडिया में वेदर क्या रहता है, इक्विलेबल रहता है, मतलब आ, ना ज्यादा गर्मी ना ज्यादा ठंड, तो वो वहां का वेदर कंडीशन क्या है, ये फ्रीक्वेंटली ऑब्जर्व किया जाता है कि हाँ यहाँ पे इस तरह का वेदर रहने वाला है। जब वहां पे ये ऑब्जर्व किया जाता है कि इस तरह का वेदर रहने वाला है, तो जो वहां की क्या है, वहां की एवरेज वेदर कंडीशंस हो गई, वो सारी एवरेज वेदर कंडीशन को देखते हो आप क्या बोलते हो कि वहां का climate ही कैसा है, इक्विलेबल है, ठीक है, एक मॉडरेट climate है। वही चीज लद्दाख में देखोगे तो लद्दाख में वेदर कंडीशन रोज ठंडी ही रहने वाली है, रोज वेदर कंडीशन ठंडी रहने वाली, किसी दिन गर्मी ज्यादा हो जाएगी। बाकी नॉर्मली क्या है, जो एवरेज वेदर कंडीशन की बात की जाएगी तो वो कोल्ड रहने वाली है, तो वो एवरेज वेदर वेदर कंडीशन के हिसाब से वहां का climate क्या हो जाएगा, कोल्ड climate हो जाएगा। ये कहानी है वेदर और climate की। I hope ये समझ में आया, डिफरेंस समझ में आया। नाइन्थ क्लास में भी पढ़ा है आपने, सेवंथ में भी पढ़ा है, और आ, मैंने टेंथ में भी आपको कहीं ना कहीं बताया ही होगा ये, ठीक है। तो उस सेंस में क्या वेदर और climate के बीच में कंफ्यूजन मत रखना, क्यों? क्योंकि अब ट्वेल्थ में नहीं पढ़ेंगे हम, तो यहां पे एक बार पढ़ो, आखिरी बार पढ़ो, ऐसा पढ़ो, बस डन, लॉक, ठीक है, वो चीज हो गई है। Weather weather changes quickly, day to day phenomena है। आज क्या है, आज बारिश हो रही है, कल धूप निकल रही है, परसों ठंड पड़ रही है, तो वेदर चेंजेस क्विकली, ये डे टू डे फिनोमिना हो गया। Maybe within a day, सुबह बारिश है, शाम में आ, मतलब शाम होने से पहले धूप निकल आई चार बजे, तो उस तरह से क्या है, weather changes quickly may be within a day और week, but climate changes imperceptibly and may be noted after 50 years और इवन मोर। तो climate जो है वो climate क्या है, बहुत कम बदलता है। climate जैसे एक 50 साल तक आप देख रहे हो कि सस्टेन वे में किसी जगह पे किसी एक एवरेज वेदर कंडीशन देखने को मिल रही है, तो हम कहते हैं कि हाँ यहाँ का climate ये है। रेगिस्तान में जैसे राजस्थान वाला जो पार्ट है, तो वहां पे जो डेजर्ट एरिया है वहां पे आप देख रहे हो कि वहां पे weather conditions hot and arid रहती है, तो इस कारण हम कहते हैं कि वहां का climate कैसा है, hot and humid, hot and arid climate है, मतलब गर्मी और बहुत सूखा है, ड्राई एकदम बंजर जमीन है, तो वो climate होता है, ठीक है। अब ये आपको वेदर climate समझ में आ गया, बोलोगे हाँ सर आ गया, बहुत अच्छी तरह से आ गया, ताली बजा लो, ठीक है। अब ये तो आपको वेदर कंडीशंस, वेदर और climate के बीच में डिफरेंस समझ में आया, वेदर क्या है वो समझ में आया, climate क्या है वो समझ में आया। अब अगर आगे बढ़े तो इंडिया का climate कैसा है सर? तो इंडिया का climate है monsoon type of climate. Monsoon क्या है? मॉनसून जो है ना, तो ये मौसम वर्ड से डिराइव होकर आया है। मॉनसून एक अरेबिक वर्ड मौसम से डिराइव होकर आया है। और मॉनसून अगर मैं आपको समझाऊं तो सिंपल जो रिहर्सल ऑफ विंड डायरेक्शन होता है, विंड डायरेक्शन विंड डायरेक्शन जो होती है, मतलब मान लो विंड इस डायरेक्शन में फ्लो कर रही है, तो वो विंड क्या करती है, अगर रिवर्स हो जाती है, रिवर्स होना मतलब कि अब वो विंड इस डायरेक्शन में जब फ्लो करने लगी, तो ये रिवर्सल ऑफ विंड डायरेक्शन इस तरह के climate को जहां पे क्या होता है, जिस climate में ऐसी विंड्स जो है अपने डायरेक्शन को बदल लेती है, वो climate monsoon type of climate होता है। और इंडिया में, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में इस तरह का climate देखने को मिलता है। जैसे अगर आप यहां पे देखोगे तो हमारे यहां क्या होता है, साल के जैसे अगर हम देखें तो आधे टाइम पीरियड में विंड्स कुछ इस तरह से जा रही होती है। इन सारी विंड्स को भी आप बहुत अच्छी तरह से इनका पोस्टमार्टम करने वाले हैं आप, ठीक है। तो एक मैं आपको बहुत अच्छी ट्रिक बताता हूं स्टार्टिंग में, ये आगे आपको चैप्टर में काम आएगी। विंड का नाम कैसे रखें सर, कुछ भी नहीं रख सकते ना चिंटू पिंटू, तो विंड का नाम कैसे रखें, और सही भी रखना है, गलत भी नहीं रख सकते। तो विंड का नाम पता करने के लिए सबसे बढ़िया टेक्निक ये है कि एक आप इस तरह से डायरेक्शन के लिए क्या बनाओ, एक ग्राफ बनाओ। आपको पता है क्या, ये नॉर्थ हो गया तो ये क्या हो जाएगा, साउथ हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, ईस्ट हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। बोलो हाँ, ये समझ में आ गया। अब क्या है, अब आपको ये देखना है कि जैसे अब मैप पे दिया है, क्या दिया है मैप पे कि ये विंड जो है ये ऐसे जा रही है, ये विंड ऐसे जा रही है, तो अब ये ग्राफ को आपको यहां पे लगा देना है, बस ये ग्राफ के एक्सिस को आपको यहां रख देना है। विंड का आपको पता चल गया डायरेक्शन, इधर विंड जा रही है, ठीक है। तो अब ये विंड इधर जा रही थी, ये ये विंड इधर जा रही थी। अब इस विंड का नाम क्या है, शांता भाई? नहीं, इस विंड का नाम पता कहां से चलेगा, तो आप ये विंड की पूंछ देखो, वो पूंछ किस ब्रैकेट में आ रही है, ठीक है। डायरेक्शन आपको पता है इस तरफ जा रही है, तो डायरेक्शन के अपोजिट में उसकी पूंछ रहने वाली है, तो ये पूंछ को पकड़ लो बस। अब ये पूंछ पकड़ लिया आपने, तो अब देखो क्या है, यहां पे आपको पता है इधर नॉर्थ इधर साउथ है, तो साउथ वेस्ट वाले ब्रैकेट में आ गई है, ठीक है, साउथ वेस्ट वाले ब्रैकेट में आ गई है ना, तो इस विंड का नाम क्या होगा, साउथ वेस्ट विंड कहा जाएगा इसे, साउथ वेस्ट विंड, ठीक है, साउथ वेस्ट से जा रही है तो इसका नाम साउथ वेस्ट हो गया। वैसे ही क्या है, जब ये रिट्रीट करती है विंड्स, तो आप जैसे अब ये देखोगे ये वाली विंड जो है तो इस तरफ आ रही है ना, इस तरफ विंड आ रही है, तो बस आपको विंड का डायरेक्शन पता चल गया। ये देखो, अब इसका नाम क्या होगा, तो इसकी भी पूंछ पकड़ो, ये पूंछ पकड़ी हमने, इस विंड का नाम क्या होगा, तो आपको ऐसे पता चल जाएगा नॉर्थ ईस्ट विंड हो गई है, ये नॉर्थ ईस्ट विंड हो गई है। वैसे अगर कोई विंड इस तरफ जा रही है तो इस विंड का नाम कैसे पता करोगे आप, तो आपको पता चल गया साउथ ईस्ट विंड हो गई है, साउथ ईस्ट विंड है, जो ऐसी चल रही है साउथ ईस्ट विंड है। तो इस तरह से क्या है, geography के स्टूडेंट हो आप, देखो आपको अपनी ट्रिक्स पता होना चाहिए कि हाँ हमें ये तो पता चला पहले कि विंड किस डायरेक्शन में जा रही है, किधर जा रही है, कैसे जा रही है। और ये मैंने आपको समझा दिया, आज के बाद में कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए कि सर इस विंड का नाम कैसे पता करेंगे या फिर इस विंड को क्या बोलेंगे, ऐसा इधर इधर जा रही है ऐसे नहीं करना है, ठीक है। तो ये हो गया, ये क्लियर है ना। ये हमारी, अगर हम, हम इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया में क्या है, मानसून टाइप ऑफ climate आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। मानसून टाइप ऑफ climate इसलिए देखने को मिलता है, मानसून टाइप ऑफ climate होता ही यही है जिसमें सीजनल रिवर्सल ऑफ विंड हो रहा हो। तो विंड्स कैसी चलती है, एक समय पे विंड्स हमारे यहां साउथ वेस्ट चल रही होती है और एक समय पे विंड हमारे यहां नॉर्थ ईस्ट चल रही होती है। ये नॉर्थ ईस्ट चल रही है, ये साउथ वेस्ट जा रही है। तो इस तरह से क्या है कि विंड जो है ऐसी जाती है फिर ऐसी आती है, तो ये जो रिवर्सल हो रहा है ना, इस रिवर्सल को ही क्या कहा जाता है, मानसून सीजन कहा जाता है। इसे हम क्या करने वाले हैं, बहुत अच्छी तरह से पूरे चैप्टर में आगे कॉम्प्रिहेंसिवली पढ़ने वाले हैं। ये क्लियर होगा यहां तक कंसेप्ट। देखो मजेदार चैप्टर है, अगर मजा लेके पढ़ोगे तो मजा आएगा, ठीक है। अब अगला टॉपिक क्या है, तो अगला टॉपिक अगर हम देखें तो वो ये है कि what we are going to study in this chapter.
इस पूरे चैप्टर में, इस पूरी महाभारत में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, क्या-क्या पढ़ने वाले हैं देखो। तो सबसे पहले देखेंगे हम जो पहला टॉपिक है, हर टॉपिक को पढ़ेंगे, छोड़ेंगे कुछ नहीं। Unity and diversity in monsoon climate, unity and diversity in monsoon climate, इस चीज को हम समझने वाले हैं। तो इससे आपको क्या पता चलेगा कि हमारी कंट्री में क्या है, मानसून टाइप ऑफ climate है। अब मानसून टाइप ऑफ climate होने के बावजूद भी हमारी कंट्री में बहुत डाइवर्सिटी है। अब लद्दाख भी जैसे मैंने बताया हमारी कंट्री का इंटीग्रल पार्ट है, केरला भी हमारी कंट्री का इंटीग्रल पार्ट है, और यहां पे दोनों जगह क्लाइमेटिक कंडीशंस अलग-अलग है। केरला में जिस तरह का आपको climate देखने को मिलेगा वो लद्दाख से 100 गुना अलग है, लद्दाख में जिस तरह का climate देखने को मिलेगा वो राजस्थान से सौ गुना, सौ गुना अलग है, और जो राजस्थान में देखने को मिलेगा वो मेघालय से अलग है। बोलो हाँ। अब इतनी डाइवर्सिटी होने के बावजूद भी मॉनसून जो है, मानसून टाइप ऑफ climate हम बोलते हैं कि हमारी पूरी कंट्री में है। देखेंगे क्यों, क्योंकि जो रेनफॉल हो रही है तो वो बांध के रखे हुए है, उसने यूनाइट करके रखा है हमारे देश को। मजेदार चीज है, ठीक है। तो इसे समझेंगे, मतलब हमारी कंट्री की डाइवर्सिटी हम सिर्फ अगर, अ, सोशियो कल्चरल एस्पेक्ट्स में ढूंढते रहे कि हाँ इतने ज्यादा रिलीजन, इतनी सारी कास्ट, इतने सारे डांस फॉर्म, इतनी सारी लैंग्वेज, उसके अलावा भी आंसर लिखते समय आप ये पॉइंट बहुत अच्छा लिख सकते हो यूनिटी एंड डाइवर्सिटी में, क्या कि हमारी कंट्री का climate जो है हमें यूनाइट करके रखा है वो है। क्यों? क्योंकि सारी मतलब पूरी कंट्री में आप देखोगे climate जो है मानसून टाइप ऑफ climate होता है। अभी इसमें आगे और पढ़ेंगे हम Next Video में। अब फिर अगला टॉपिक क्या होगा हमारा, factors determining the climate of India, इस चीज को समझेंगे। Factors determining the climate of India में देखो क्या है कि इंडिया का जो climate आज आप देख रहे हो ऐसा नहीं कि बस यूं ही बन गया, उसके पीछे कुछ कारण होंगे। कारण मतलब क्या कि कौन-कौन से फैक्टर्स होंगे, तो factors related to location and relief. India की जहां पोजीशन है वर्ल्ड में, जैसे यहां पे रिलीफ में हिमालयाज हैं, पोजीशन ऐसी है कि दोनों तीनों तरफ समुद्र है, तो इस चीज ने काफी हद तक हमारे climate को इंफ्लुएंस किया है। कैसे, वो मैं आपको बताऊंगा आगे, ठीक है। तो क्या है कि इंडिया का climate जो आज हम देख रहे हैं वो आज क्यों है, तो उसके पीछे बहुत सारे फैक्टर काम कर रहे हैं, जैसे factors related to location and relief, ठीक है, factors related to air pressure and wind, air pressure कितना है, एयर प्रेशर क्या है क्या नहीं है, सारी चीजें बताऊंगा, चिंता मत करना। ये तो क्या है ट्रेलर है बस, अभी पिक्चर पूरी, अ, बची हुई है, ठीक है। तो अब देखो क्या है, mechanism of weather in winter season. अब ये जो हम देखेंगे ना factors related to air pressure and wind, तो ये एयर प्रेशर और विंड जो है ना वो विंटर सीजन में कुछ और होता है, वो समर सीजन में कुछ और होता है। कुछ और क्या होता है सर वो भी बताऊंगा। तो mechanism of weather in winter season and summer season, इन दोनों टॉपिक्स को भी हम क्या करेंगे, समझेंगे, देखेंगे कैसे काम करता है। फिर the nature of Indian monsoon, Indian monsoon जो है आपको ये पता है कि इंडिया में मानसून टाइप ऑफ climate है, इंडिया में बारिश जो होती है उसे हम इंडियन मानसून कह रहे हैं। अब जो इंडियन मानसून होता है तो उसका नेचर कैसा है, बारिश तो सर यूरोप में भी होती है, बारिश तो आप अमेरिका में भी करवा दोगे और बारिश आप साउथ अमेरिका में भी करवा दोगे, होती ही है, मैं क्या करवाऊंगा, अपने आप हो रही है। लेकिन इंडियन मानसून का नेचर अलग है कुछ, कैसे अलग है तो उसमें हम देखेंगे ऑनसेट ऑफ द मानसून, तो कैसे आता है वो, ठीक है, ढोल नगाड़ों के साथ आएगा, किस तरह से आएगा वो बताऊंगा मैं आपको ऑनसेट ऑफ द मानसून में। फिर rain bearing system and rainfall distribution. तो रेन बियरिंग सिस्टम क्या रहता है, मतलब रेनफॉल भी अलग अलग तरह की होती है ना, ओरोग्राफिक होती है, रिलीफ रेनफॉल होती है, तरह तरह के कन्वेक्शनल रेनफॉल होती है, रेनफॉल होती है। तो यहां पे हम वो देखेंगे रेन बियरिंग सिस्टम क्या है, रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन, रेन किस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है वो चीज समझेंगे। फिर ब्रेक इन मानसून। अब देखो ऐसा भी होता है कि ऐसा नहीं मानसून आ गया तो बस अब धड़ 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 पानी गिरता ही जाएगा। क्या होता है आपने देखा होगा दस दिन पानी गिरा फिर वो बंद हो गया और सूरज भी निकल आया, गर्मी भी हो रही है, बहुत ज्यादा ह्यूमिडिटी है, फिर पानी आ गया वापस, ठीक है। तो ये ब्रेक्स कैसे होते हैं वो सारी चीजें भी हम समझेंगे। तो इन शॉर्ट क्या है कि what is the nature of Indian monsoon, Indian monsoon किस तरह से काम करता है उसे हम समझने वाले हैं। अब देखो दो अंडर करंट्स होंगे यहाँ पे, मतलब दो ऐसे टॉपिक होंगे जो स्पेसिफिकली टॉपिक में नहीं दिए लेकिन इसका कंसेप्ट समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। वो क्या है, आईटीसीजेड और वो है El Nino and Indian monsoon. अभी सुनो यहाँ पे एक डिस्क्लेमर दे रहा हूं मैं, आपके बुक में अल नीनो जो दिया है वो मैं आपको बता दूंगा, पढ़ के पढ़ के समझा के जो भी एक्सप्लेनेशन है उसका वो दे दूंगा, लेकिन वो क्या है सफिशिएंट नहीं है। यहां पे एक पॉइंट पे थोड़ा सा एनसीईआरटी के साथ मनमुटाव है मेरा, क्या कि जो मेजर कोर कंसेप्ट है इन पे एक एक पूरा पूरा टॉपिक बनाना चाहिए था। अब एनसीईआरटी ने एक बॉक्स बना के छोड़ दिया, टीचर्स ने उस बॉक्स को एक लाइन बना दी है कि अल नीनो यहां पे करंट डेवलप होता है, बात खत्म। अब जब तक आप एक बीज नहीं लगाओगे बच्चे के मन में क्यूरियोसिटी का तो कैसे मजा आएगा। तो ये अल नीनो जो है ना, इस टॉपिक को मैंने क्लास नाइन्थ में बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया है। आपको क्या करना है, अभी होमवर्क दे रहा हूं मैं आपको। इंट्रोडक्टरी वीडियो देखने के बाद में सबसे पहला काम जो करना है वो ये है कि वो अल नीनो एंड सदर्न ऑसिलेशन करके मैंने एक टॉपिक बनाया है, तो class ninth magnet brains El Nino southern oscillation ये सर्च करेंगे ना आप तो आपको वो वीडियो मिल जाएगा, मेरी फोटो दिखेगी उस पर थंबनेल पे, तो वो वीडियो जरूर देखना आप, ठीक है। अभी अगर आप, हो सकता है जैसे आपको कुछ नहीं पता है climate चैप्टर के बारे में, तो हो, आ, क्या है कि दो तीन वीडियो देखने के बाद देखना उसे, लेकिन उसे देखना जरूर, ठीक। तो वहां पे मैं आपको और रेफरेंस दे दूंगा एक बार जब इस टॉपिक को स्पेसिफिकली पढ़ाऊंगा चैप्टर में, लेकिन अभी और समझ लो। आईटीसीजेड, आईटीसीजेड के बारे में पढ़ेंगे, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंट जोन ये क्या है, तो उसको स्पेसिफिकली समझेंगे हम अच्छी तरह से, आगे बताते जाऊंगा मैं आपको। क्लियर है? देखो अभी इंट्रोडक्टरी वीडियो ही चल रहा है, लेकिन मैं चाह रहा हूं कि आप चैप्टर को अच्छे से समझ लो कि चैप्टर का मैदान क्या है। क्या होता है आप क्रिकेट खेलने जाते हो ना, आपको मैदान पता है तो आपको पता है कि आप सिक्स कहां तक आपको ऊपर ऊपर उठा के मारना है कि उधर गिरेगा तो सिक्स, या फिर कहां तक मारना है तो फोर होगा। तो मैदान पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है हर चीज में, चाहे आप कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप क्लास इलेवेंथ में हो, चाहे यूं ही मजे में देख रहे हो आप वीडियो, ठीक है, मजा आ रहा है सर बोलते जा रहे हैं, हम सुनते जा रहे हैं, मजा आ रहा है। आपको हमेशा अपनी बाउंड्रीज पता होना चाहिए, क्योंकि बाउंड्रीज जब स्पेसिफाइड होती तभी छह और चार लगते हैं। अगर बाउंड्रीज नहीं होगी तो मार दिया जोर से, बहुत दूर तक चलेगी गेंद, लेकिन दौड़ते रहो, कब तक दौड़ोगे, कितने रन दौड़ोगे, पंद्रह बीस दौड़ लो, आया समझ में। तो बाउंड्रीज ज्यादा, मतलब बाउंड्रीज का पता होना ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
क्लियर? अब देखो चैप्टर में और क्या आगे पढ़ेंगे, the rhythm of seasons. Rhythm of seasons पढ़ेंगे तो इसमें सीजन कौन कौन से हैं, तो cold weather season, hot weather season, south west monsoon season and the retreating monsoon season, चार सीजन पढ़ेंगे। अब ये जो मानसून सीजन है ये इंपॉर्टेंट है, तो इसमें भी हम क्या पढ़ेंगे, मानसून विंड्स जो है हमारे यहाँ अरेबियन सी से भी आती है, मानसून विंड्स जो है बे ऑफ बंगाल से भी आती है, और इस मानसून रेनफॉल की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, ठीक है। तो इस सीजन को हम और इन डिटेल पढ़ेंगे। बारिश, बारिश जो है तो उस, उस वाले मौसम को क्या करने वाले हैं और अच्छे से पढ़ने वाले हैं। लेकिन अब देखो क्या है, ये बताइए ये क्या है, ये वेस्टर्न स्टाइल ऑफ क्लासिफिकेशन है। एक चीज मैं आपको समझाता हूं बहुत अच्छी, मुझे भी किसी ने बताई थी और मैंने फिर उस चीज पर गौर किया कि हमारे यहाँ जो कह सकते हैं कि एकेडमिक करिकुलम वगैरह डेवलप हुए, सारी चीजें हुई, तो इसमें क्या है वेस्टर्न स्टाइल जो है, ठीक है, या फिर कह सकते हैं एक वेस्टर्न टच रह गया। अब यूरोप और वेस्टर्न कंट्रीज के हिसाब से हमारे यहाँ क्या कर दिया गया, सीजन्स को क्लासिफाई कर दिया गया। लेकिन आप अगर इस चीज को देखोगे ट्रेडिशनल इंडियन सीजन, तो इंडियन कंटेक्स्ट में छह सीजन होते हैं, वो भी मैं बताऊंगा आपको, तो हम इसे भी डिस्कस करेंगे। बाकी एकेडमिक पर्पस से क्या है कि चार सीजन जो है तो चारों सीजन को हम डिस्कस करेंगे। उन चार सीजन में भी जो तीसरा वाला सीजन है आपका मानसून सीजन, उसमें हम क्या करेंगे कि मानसून अरेबियन सी से, बे ऑफ बंगाल से और उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, इन तीनों टॉपिक को भी डिस्कस करने वाले हैं। फिर क्या पढ़ेंगे, फिर पढ़ेंगे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ये वाला topic, some famous local storms of hot weather seasons. अब क्या है कि ये जो हॉट वेदर सीजन है ना, ये हॉट वेदर सीजन में क्या होता है पता है कि मैंने आपको बताया कि हमारी कंट्री में डाइवर्सिटी है, ज्योग्राफिकली भी डाइवर्सिटी है, climate में हमारी कंट्री के अंदर डाइवर्सिटी है। तो क्या है स्पेसिफिक रीजनल लेवल पे क्या होता है, अलग अलग हॉट वेदर सीजन में लोकल स्टॉर्म्स होती है। जैसे लू का नाम सुना होगा, लू लग गई सर बैठे हैं बस क्या कर रहे हैं, तो गर्मियों में बाहर गए थे, अब वो बाहर हम गए तो हमें लू लग गई और बैठे हैं घर में, तो वो लू क्या है, ऐसी लोकल स्टॉर्म्स जो है ना उन्हें हम समझेंगे इसमें। फिर क्या है ट्रेडिशनल इंडियन सीजन्स के बारे में समझेंगे, वही मैंने बताया जो आपको कि इंडिया में ट्रेडिशनली कौन कौन से सीजन हुआ करते थे, मतलब हम किस तरह से क्लासिफाई करते थे वो पढ़ेंगे। फिर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल, मतलब बारिश तो हो गई है साउथ वेस्ट मानसून सीजन में, तो बारिश किस तरह से हुई है, कहां कहां कितनी हुई है। एक आपको ये फैक्टर देखने को मिलेगा कि हमारी कंट्री में मानसून टाइप ऑफ climate है, बारिश भी होती है लेकिन हर जगह एक जैसी बारिश नहीं होती है। राजस्थान में कम हो रही है, मेघालय में इतनी हो रही है कि वो बोल रहे सर हमारे यहाँ से ले जाओ थोड़ी सी। तो उस सेंस में क्या है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल को समझेंगे, वेरिएबिलिटी ऑफ रेनफॉल, थोड़ा सा मैथ्स आ जाएगा यहाँ पे, तो वेरिएबिलिटी ऑफ रेनफॉल को समझेंगे, और climate रीजन्स ऑफ इंडिया। अब इंडिया में वही मैं कह रहा हूं ना कि एक ब्रॉड climate तो आपने क्या बना दिया, मानसून टाइप ऑफ climate, उसके अंदर भी सब डिवीजन है, तो वो कौन कौन से climate रीजन है वो पढ़ेंगे। Monsoon as the monsoon and the economic life in India, monsoon and the economic life. अब monsoon and the economic life में क्या पढ़ने वाले हो आप, तो यहां पे देखो कि मानसून से किस तरह से इकोनॉमी जुड़ी हुई है। अब देखो, और पता है यही मजेदार चीज है, मैंने आपको जो चैप्टर मतलब पार्ट वन है आपकी बुक, तो उसमें अब आप पढ़ोगे क्या कि geography को आप सेक्लूजन में नहीं देख सकते हो कि geography एक सब्जेक्ट है बस, geography जुड़ा हुआ है, geography के हर सब्जेक्ट जुड़ा हुआ है। अब यहां पे आपने geography और इकोनॉमिक्स को जोड़ दिया, मानसून जियोग्राफिकल फिनोमिना हो गया, उस जियोग्राफिकल फिनोमिना को आप इकोनॉमिक लाइफ से जोड़ रहे हो, मतलब इकोनॉमिक्स के कंसेप्ट से जोड़ोगे कि हाँ इकोनॉमी में कहीं ना कहीं उसका एक इन्फ्लुएंस रहता है। इंटर रिलेशन हो गया चैप्टर में, ठीक है, चैप्टर में क्या सब्जेक्ट्स में इंटर रिलेशन हो गया, अलग अलग डिसिप्लिन्स में इंटर रिलेशन हो गया, तो वो हम समझेंगे यहाँ पे। और लास्ट में एक समस्या है जिसपे कुछ सवाल उठाएँगे, देखेंगे कैसे सुलझाया जा सकता है, वो है ग्लोबल वार्मिंग। तो वो climate से जुड़ा हुआ पार्ट है, इसलिए इसे हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। कॉम्पैक्ट चैप्टर, कॉम्पैक्ट हाथी जैसा चैप्टर है, ठीक है, बड़ा सा चैप्टर है। अभी क्या है, लेकिन डरना नहीं है, ठीक, डरना क्यों नहीं है, क्योंकि हम इसे बहुत अच्छी तरह से वन बाय वन एक एक टॉपिक को लेते चलेंगे, समझते चलेंगे चीजें, मैं आपको सारी चीजें क्लियर करके देने वाला हूं, it's my promise to you, ठीक। तो ये सारा सब कुछ था। चैप्टर का पहला टॉपिक पढ़ेंगे जो है unity and diversity in the monsoon climate. Monsoon climate ये शब्द पकड़ के रखो, ठीक है। दूसरा यूनिटी एंड डाइवर्सिटी। अब मुझे पता है, ठीक है, पता है कि ये शब्द सुन के आपको पॉलिटिकल साइंस वाली वाइब्स आ रही होंगी, लेकिन वो वाइब्स को अभी जरा पकड़ो, हम क्योंकि geography पढ़ रहे हैं। तो unity and diversity in the monsoon climate ये क्या चीज है, इसे समझिए। हमने देखा कि इंडिया में मानसून टाइप ऑफ climate है, बोलो हाँ, ठीक है, आपको समझ में आ गया यहाँ पे। अब क्या है ये मानसून टाइप ऑफ climate जो है, जो मानसून climate है ना, ये क्या करके रखा है, पूरे देश को बाँध के रखे हुए हैं। पूरे देश को कैसे बाँध के रखे हुए हैं इस climate ने, तो पूरे देश को ऐसे बाँध के रखा है जैसे आप देखोगे हमारे देश में कितनी डाइवर्सिटी है। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि केरला और उत्तर प्रदेश अलग हैं कल्चर के टर्म्स में, ठीक है। वहाँ पे आप देखोगे तो लोगों की लैंग्वेज अलग हो सकती है, वहाँ पे लोगों का रहना सहना अलग हो सकता है, लोगों का खाने पीने का तरीका अलग हो सकता है, लेकिन उसके बावजूद भी हम इंडिया के पार्ट हैं, इंडिया के पार्ट है और हमें एक ही climate इन्फ्लुएंस करता है। वो क्या है, वो एक जो climate हमें इन्फ्लुएंस करता है वो है मानसून टाइप ऑफ climate. हमारे केरला के भी किसान भाई और केरला के साथ साथ में उत्तर प्रदेश के भी किसान भाई, सभी लोग झूम उठते उठते हैं खुशी से जब बारिश आती है, जब मानसून आता है, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है कि आप ये टॉपिक को कनेक्ट कर पाए हो, मैं ये आशा करता हूं। अब क्या टॉपिक कि how we are united despite having the diversity, ठीक है, diversity, geographical diversity, cultural diversity, social diversity, इन सारी डाइवर्सिटी होने के बावजूद भी हम यूनाइटेड है। कहीं ना कहीं ये जो मानसून है ना, ये मानसून climate जो है, इसने हमें यूनाइट करके रखा है। अब आगे बढ़ते हैं जरा, तो यहां समझ आती है चीजें। उसके बाद में क्या है, ये जो मानसून टाइप ऑफ climate है, it is also connecting India with the rest of South East Asian country. South East Asian country क्या होता है, तो वर्ल्ड मैप देखोगे उठा के, वर्ल्ड मैप में आप क्या देखोगे, तो वर्ल्ड मैप में आपको इंडिया भी दिखेगा। इंडिया कहां दिखेगा, तो एशिया जो कॉन्टिनेंट है, ठीक है। एक चीज सुनो अब जरा, यहाँ पे ब्रेक लो जरा, ठीक है, इस पॉइंट को ज्यादा अच्छे से सुनना, चाहे चैप्टर में आप एक दो पॉइंट मिस कर देना। अभी आपको क्या है, मैप के साथ में बहुत गहरी दोस्ती करना पड़ेगी। कैसे करोगे मैप के साथ में बहुत गहरी दोस्ती?
तो आपको मैप लेना है, वर्ल्ड मैप ले लो। मैंने आपको पहले भी बताया था, स्टार्टिंग में ही बता चुका था कि वर्ल्ड मैप ले लो एक, ठीक है, इंडिया का पॉलिटिकल फिजिकल दोनों, वर्ल्ड का दोनों पॉलिटिकल फिजिकल। अब क्या है, चार मैप हो गए बड़े बड़े से, एक दीवार पूरे अपने नाम करवा लो, रजिस्ट्री करवा लो, पापा से बोल दो कि ये दीवार मुझे दे दो बस, और उस दीवार पे अपने चारों मैप चिपका लो। मैप को देखते रहो, ठीक है, देखते रहो, सीखते रहो। डेली एक क्या होता है कि आप पता है जब आप शेड्यूल बनाते हो ना अपना, तो उसमें आप कहीं ना कहीं ऐसा टाइम सेट करो कि हाँ खाना खाने के बाद सॉफ्ट डाल के मुंह में पांच मिनट आपको मैप को ही घूरना है। तो वो चीज जब आप करोगे ना तो अपने आप मैप आपको ध्यान हो जाएंगे, रटना नहीं पड़ेंगे, लास्ट टाइम पे प्रेशर नहीं रहेगा। मैप से फेमिलियरिटी बहुत ज्यादा जरूरी है अगर geography को अच्छे से पढ़ना है, geography को पढ़ना नहीं है, geography को जीना है ना अगर, तो मैप से फेमिलियरिटी बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है, ये हो गया। तो हाँ, क्या बताए थे, तो जैसे साउथ ईस्ट एशियन कंट्री जो हो गया, म्यांमार हो गया, इंडोनेशिया हो गया, ये सारी जो कंट्री है, तो इन सारी कंट्रीज में आप क्या देखते हो, इन सारी कंट्रीज में आप देखते हो कि यहां पे भी मानसून टाइप ऑफ climate है। इंडियन ओशियन से जो लगभग लगभग जो कंट्रीज क्या है, एशियन कंट्रीज बॉर्डर लगा रही है ना, उन सबके यहाँ पे क्या जाती है, मानसून विंड्स जाती है। मानसून विंड्स अपने साथ क्या लेके जाती है, बारिश लेके जाती है। तो वो सारी कंट्रीज जो है तो वो भी एक यूनिटी देखने को मिल रही है। अब सारी कंट्री डाइवर्स हैं, अलग लैंग्वेज, अलग कल्चर और सब कुछ अलग, बॉर्डर्स, टेरिटरी भी अलग अलग, लेकिन सारी कंट्रीज कैसे जुड़ी हुई है, मानसून से जुड़ी हुई है। तो सिर्फ इंडिया ही ऐसा नहीं है कि जो इंडिया जुड़ा हुआ है मानसून से, इंडिया के साथ साथ इंडिया के आजू बाजू की जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हैं वो भी मानसून टाइप ऑफ climate से जुड़ी हुई है, है ना मजेदार। तो अब देखो क्या है, one should not ignore regional variations. तो ये डाइवर्सिटी को हमने कहीं ना कहीं, हमने क्या जोड़ा है, climate ने जोड़ा है, climate ने जोड़ के रखा है इस डाइवर्सिटी को, ठीक है, यूनाइट करके रखा है। लेकिन we should not ignore the regional differences. Yes, there are regional differences. What are those regional differences? Regional variations, regional differences, इस शब्द को समझो। जैसे अब ये मेरा प्यारा देश, ठीक है, आपका भी ये, चलो ये इंडिया है, यहां आप देख रहे हो केरला, ठीक है, यहां आप देख रहे हो उत्तर प्रदेश। अब केरला में और उत्तर प्रदेश में क्या है, यहां पे आप देखोगे climate में जमीन आसमान का फर्क आ जाता है। जैसे देखा जाए तो यहां रहने वाले इंसान को अगर यहां छोड़ देंगे तो उसको थोड़ा अनकंफर्टेबल लगेगा, यहां रहने वाले इंसान को यहां छोड़ देंगे तो उसको क्लाइमेटिक कंडीशंस में अनकंफर्टेबिलिटी फील होगी ना। तो ये चीज रहती है, ठीक है, ये चीज रहती है, climate में वेरिएशन आ जाता है, climate के साथ साथ में दूसरी चीजों में भी आ जाता है। तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप देखोगे तो the climate of Kerala and Tamil Nadu in south are so different from that of Uttar Pradesh and Bihar in north, and yet all of these have a monsoon type of climate, ठीक है। बजाय उसके कि डाइवर्सिटी है, स्टिल वी आर यूनाइटेड. क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ मानसून टाइप ऑफ climate है। वही मैंने आपको बताया कि केरला का किसान भी झूम उठेगा और उत्तर प्रदेश का किसान भी झूम उठेगा जब बारिश की बूंदें उसके खेत में लहला, मतलब एक तरह से क्या रिमझिम रिमझिम बरसेगी, ठीक है, ये चीज है, उसकी फसलें लहलहाने लगेगी, ये चीज रहती है। अब क्या होता है, तो ये तो एक एग्जाम्पल हुआ, अगर इसे हम देखें, ठीक है, तो अब क्या होता है, climate में बहुत सारी चीजें हैं ना, climate में टेम्परेचर है, प्रेसिपिटेशन है, climate में विंड है, तो ये climate में तो इतने सारे फैक्टर होते हैं, तो इतने सारे फैक्टर जो हैं वो अलग अलग तरह से काम करते हैं, और उस कारण से क्या इन सारे फैक्टर्स के चलते क्या होता है, रीजनल वेरिएशंस देखने को मिलते हैं। अब हमारे पास बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, अब वो सारे एग्जाम्पल को देखते हैं हम। तो जैसे let us Take a closer look at these regional variations in temperature, wind and rainfall. तो टेम्परेचर, विंड और रेनफॉल की जब आप बात करते हो तो रीजनल लेवल पे वेरिएशंस क्या-क्या हैं, वो टेम्परेचर के पर्सपेक्टिव से, विंड के पर्सपेक्टिव से और रेनफॉल के पर्सपेक्टिव से देखते हैं। तो अगर टेम्परेचर की बात करें तो हमारे देश में आप देखोगे कि मानसून टाइप ऑफ climate है, लेकिन टेम्परेचर में बहुत ज्यादा डिफरेंस होगा। climate का जो एक क्या हो गया, एक इंडिकेटर, एक फैक्टर हो गया जो climate को इन्फ्लुएंस करता है, तो उसमें आप देखोगे टेम्परेचर एक फैक्टर है। अब टेम्परेचर में भी आपको डिफरेंस देखने को मिलेंगे। तो चुरू, चुरू कहां पे? राजस्थान में एक जगह है, ठीक है। चुरू इन राजस्थान में record a temperature of 50 degree Celsius और more on a June day. जून में अगर आप बात करेंगे, राजस्थान है, ठीक है, यहाँ पे चुरू है, तो चुरू में क्या हो सकता है, आपको 50 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर देखने को मिल जाए, ठीक है। While the mercury hardly, mercury मतलब क्या है, ये टेम्परेचर की बात कर रहे हैं, मर्क्यूरी मतलब यहाँ पे हीट की बात कर रहे हैं। While the mercury hardly touches 90 degree Celsius in Tawang, Arunachal Pradesh on the same day, ठीक है। तो ये आपको समझ में आएगा कि यहां देखो कितना ज्यादा रीजनल वेरिएशन है यहाँ पे। कैसा रीजनल वेरिएशन है कि जहां पे जून के एक दिन में राजस्थान की एक सिटी में चुरू में, ठीक है, एक जगह पे आपको 50 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, क्या करते हैं, ऑमलेट बनाना है ना अगर आपको, तो सिर्फ रख देना रेत पे ऐसे और अंडा फोड़ देना, मतलब आपका जो भी पैन है उसको रख के अंडा फोड़ देना, आपका ऑमलेट बन जाएगा, उतनी गर्मी है। और वहीं पे आप तवांग में देखोगे, जो कि इंडिया का पार्ट है, तवांग का अरुणाचल प्रदेश, ये चाइना वाले जहां मस्ती करते रहते हैं ना, तो ये यहाँ पे क्या है, तवांग रीजन में अगर आप देखोगे तो तवांग रीजन में टेम्परेचर कितना रहने वाला है, 19 डिग्री रहने वाला है। हुआ ना रीजनल वेरिएशन, बहुत ज्यादा हुआ, 30 डिग्री का रीजनल वेरिएशन हो गया। क्या है, on a December night temperature in Dras, Dras Ladakh में, तो on a December night temperature in Dras may drop down to minus forty five degree Celsius, मतलब माइनस फोर्टी फाइव, बर्फ की भी बर्फ जम गई है। तो इतना ज्यादा क्या हो सकता है, टेम्परेचर गिर सकता है लद्दाख वाले रीजन में, कब, दिसंबर के दिन। और वहीं पे आप तिरुवनंतपुरम की अगर बात करते हो, ठीक है, चेन्नई की बात करते हो, मतलब सदर्न मोस्ट पार्ट की बात करते हो, केरला की बात करते हो, तमिलनाडु की बात करते हो, दिसंबर महीने की बात करते हो, जब द्रास में क्या टेम्परेचर है, माइनस फोर्टी फाइव, तो वहां पे तिरुवनंतपुरम और चेन्नई में क्या है, on the same night records 20 degree Celsius और 22 डिग्री सेल्सियस। यहां पे लोग हीरो बन के घूम रहे हैं बिना स्वेटर की, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि वेरिएशन देखो आप कितना ज्यादा हो जाता है, माइनस फोर्टी फाइव और यहां पे ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। तो ये जो डिफरेंस है ये रीजनल वेरिएशन को दर्शाती है कि despite having a climate which is prevalent all over the country, ठीक है, पूरी कंट्री के ऊपर जो climate प्रिवेलेंट है, कौन सा, मानसून टाइप ऑफ climate, हमें क्या देखने को मिल रहा है, हमें बहुत ज्यादा रीजनल वेरिएशन देखने को मिल रही है, ठीक। फिर अब जैसे क्या है, difference in the temperature of day and night, ये आप क्या बोलोगे सर ये तो अलग अलग दूर दूर जगह है ना, इस कारण से ऐसा हो रहा है। लेकिन अब ये दूर दूर जगह में आपको क्या है कि दिन के अलावा क्या होता है, मतलब जैसे अलग अलग डे पे देख रहे हो आप, जून में देख रहे हो, आप देख रहे हो दिसंबर में देख रहे हो, तो ये ईयर के अलग अलग टाइम पीरियड के अलावा डे के टाइम पीरियड में भी क्या हो जाता है, रीजनल वेरिएशन देखने को मिल जाएंगे। मतलब कि जहां दिन और रात में टेम्परेचर केरला में, तमिलनाडु में, जैसे अगर हम यहां की बात करें difference in the temperature of day and night in Kerala and Thar, तो ये केरला है, चलो ठीक है, केरला में डे और नाइट में ज्यादा वेरिएशन नहीं आता है, मतलब दिन में अगर टेम्परेचर मैक्सिमम 30 डिग्री गया है तो रात में मैक्सिमम 20 डिग्री जाएगा, बस इससे ज्यादा डिफरेंस नहीं जाने वाला है। आ, ले, लेकिन अगर आप यही चीज देखेंगे कहां पे, यही चीज देखेंगे थार में, तो दिन में 50 डिग्री चले गया, रात में कहां आ जाएगा, 10 डिग्री पे आ जाएगा, और भी नीचे जा सकता है। तो दिन और रात में भी क्या हो गया, दिन और रात में भी बहुत ज्यादा टेम्परेचर गिर जाता है, टेम्परेचर में क्या होता है आपको वेरिएशन देखने को मिलेंगे। तो अब क्या है कि climate की जब बात करते हो तो climate किस चीज से मिलकर बनता है, climate में टेम्परेचर एक इंपॉर्टेंट इंडिकेटर, एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, और वो आपको यहां देखने को मिल रहा है कि टेम्परेचर में कितना ज्यादा वेरिएशन हो रहा है, ठीक है, टेम्परेचर में कितना ज्यादा वेरिएशन हो रहा है despite we are saying that India is having a monsoon type of climate, ठीक है। अब और इंडिकेटर्स क्या है, तो टेम्परेचर के अलावा जैसे प्रेसिपिटेशन की बात करते हैं हम। प्रेसिपिटेशन क्या होता है सर? प्रेसिपिटेशन मतलब ऊपर से जो गिर रहा है ना, ऊपर से आपके हाथी घोड़े नहीं गिरेंगे, ऊपर से क्या गिर रहा है, तो जैसे आप देखते हो प्रेसिपिटेशन अलग अलग फॉर्म में हो जाती है, हेल स्टॉर्म हो जाता है, ठीक है, ओले गिर जाते हैं, बर्फ गिर जाती है, पानी गिर जाता है, तो ये अलग अलग तरह के प्रेसिपिटेशन है, ठीक, अलग अलग तरह के प्रेसिपिटेशन है ऊपर से जो आ रहा है। अब ये प्रेसिपिटेशन में भी हमें वेरिएशन देखने को मिलेगा। जैसे अगर टाइप की बात करें तो वेरिएशन में क्या हो जाता है कि कहीं स्नोफॉल होती है कंट्री में, जैसे हिमालयाज में, हिमालयाज वाले रीजन में है, अगर आप देखोगे तो जितने भी हिल स्टेशंस वगैरह हैं या फिर कश्मीर वाला पार्ट जो है, कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, तो इन रीजन्स में क्या हो रहा है, स्नोफॉल हो रही है, बाकी rain over the rest of country. तो ये एक वेरिएशन है एक तरह का, ये भी रीजनल वेरिएशन हो गया कि प्रेसिपिटेशन जो हो रहा है हमारे मानसून टाइप ऑफ climate के अंदर में, तो वो प्रेसिपिटेशन भी वेरी कर रहा है, वेरिएशन इन टाइप होता है, वेरिएशन इन अमाउंट। अब ये पानी भी क्या है, कम ज्यादा गिर रहा है, अमाउंट भी उसका क्या होता है, बहुत ज्यादा वेरी करता है, रीजनल वेरिएशन देखने को मिलेंगे। जैसे वाइल चेरापूंजी एंड मैसनराम, अगर बात की जाए कहां की, चेरापूंजी मैसनराम की, चेरापूंजी मैसनराम कहां है आपको पता है, तो ये यहाँ पे मेघालय में, जैसे ये चेरापूंजी मैसनराम है, तो चेरापूंजी मैसनराम में बारिश कितनी हो रही है, यहाँ पे बारिश अगर आप देखोगे तो चेरापूंजी मैसनराम इन खासी हिल्स, खासी हिल्स पढ़ा था, गारो खासी जयंतिया हिल्स चैप्टर टू में सब पढ़ के आए हैं, अब रिलेट करते चलना, ऐसे आ, कह सकते हैं चेहरा मत बना के बैठ जाना कि सर हमें तो पता ही नहीं कहां पे ये, क्यों, क्योंकि चैप्टर टू में पढ़ा है। तो ये जो वेरिएशन आपको देखने को मिल रहा है खासी हिल्स में, receives rainfall over 1080 centimetre in a year, एक साल में जहां इतनी बारिश हो रही है 1080 सेंटीमीटर, इतना पानी है कि डूबी जाओगे, ठीक है। वहीं आप जैसलमेर राजस्थान की अगर बात करोगे तो यहां पे क्या है, Jaisalmer in Rajasthan rarely gets more than 9 centimetre of rainfall during the same period. मतलब जहां साल भर में 1080 सेंटीमीटर रेनफॉल पूरे, पूरे साल के पीरियड में इतनी बारिश हो रही है। वहीं देश में जहां हम कह रहे हैं कि मानसून टाइप ऑफ climate है, वहां कितनी हो रही है बारिश? एक जगह जैसे जैसलमेर जो है राजस्थान में, वहां सिर्फ 9 सेंटीमीटर बारिश हो रही है। है रीजनल वेरिएशन, ये जैसलमेर है, ठीक है, ये यहाँ पे आपको चेरापूंजी मैसनराम मिल जाएगा। फिर क्या है, जैसा वही चीज आप देखोगे टूरा और जैसलमेर में देखोगे तो यहाँ टूरा एक जगह है, ठीक, मेघालय में ही, तो यहाँ पे आप देखोगे तो क्या एक दिन में जितनी बारिश हो रही है, एक दिन में जितनी बारिश हो रही है उतनी एक साल में नहीं हो रही है, ठीक है। कहां? जैसलमेर में। जैसलमेर में एक साल में जितनी बारिश नहीं हो रही है वहां एक दिन में हो जाती है। सोचो, ये भी एक बड़ी बात कि एक दिन और एक साल, तो ये रीजनल वेरिएशन दर्शाता है। वैसे ही नॉर्थ वेस्ट हिमालयाज और वेस्टर्न डेजर्ट की अगर बात करोगे और उसे मेघालय से फिर कंपेयर करोगे तो जैसे यहाँ पे लद्दाख वाला जो ड्राई रीजन है, ठीक है, वेस्टर्न डेजर्ट मतलब यही राजस्थान में जो थार डेजर्ट है ना हमारा, उसकी अगर बात करेंगे तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे 10 सेंटीमीटर मुश्किल से बारिश होती होगी पूरे साल भर में, यहाँ 10 सेंटीमीटर एक दिन में पानी गिर जाता होगा, ठीक। तो वो वेरिएशन जो है रीजनल वेरिएशन, उसे यहाँ पे दर्शाया गया है। ये आपने क्या देख लिया, टाइप में भी वेरिएशन है, प्रेसिपिटेशन जो हो रही है तो कहीं स्नोफॉल हो रहा है, कहीं बारिश हो रही है। आपने देख लिया अमाउंट में भी वेरिएशन है, कहीं बहुत ज्यादा हो रही है, कहीं बहुत कम हो रही है। उसी के साथ साथ में टाइम में भी वेरिएशन होती है। ये पॉइंट समझो अच्छे से। टाइम में कैसे, most parts of the country get rainfall during June September, but on the coastal area of Tamil Nadu, but on the coastal area of Tamil Nadu it rains in the beginning of winter season. मतलब हमारे यहाँ बारिश कब आ रही है, जैसे देखो समझो, हमारे यहाँ बारिश आ जाती है, आ, हम कहें तो जुलाई, ठीक है, जुलाई अगस्त में, तो जुलाई जून जुलाई जून जुलाई में अगर देखें तो जून जुलाई में जैसे बारिश आ गई, जून जुलाई में जब बारिश आई हमारे यहाँ तो वो क्या है, साउथ वेस्ट मानसून विंड जो आती है वो बारिश लेके आती है, पूरे देश को लबालब कर देती है, पानी पानी हो जाता सब, ठीक है। अब क्या हो रहा है, तो यहाँ पे वही कहा गया है क्या कि most of the country gets rainfall during June to September. ये जून में जो बारिश आई है तो जून से सितंबर तक खूब पानी गिर रहा है, but on the coastal areas of Tamil Nadu it rains in the beginning of winter season. लेकिन ये जो कोस्टल एरिया आप देख रहे हो ना तमिलनाडु का, यहां पे बारिश कब होगी पता है? यहां पे बारिश तब होगी जब पूरे देश में खत्म हो जाएगी, सितंबर के बाद में, अक्टूबर नवंबर में क्या होता है, यहां पे बारिश होती है। अब बोलोगे सर ऐसा क्यों? तो अब ये जब मानसून विंड्स रिट्रीट करके जाएगी ना, वापस जब घूम के जाएंगी, अभी चैप्टर में आगे पढ़ेंगे हम, तो जब ये वापस घूम के जाएगी उस समय पे यहां बारिश होगी। तो इस तरह से क्या है, बहुत ज्यादा आपको रीजनल वेरिएशन देखने को मिलेंगे। रीजनल वेरिएशन आपको टेम्परेचर के फॉर्म में देखने को मिलेंगे, रीजनल वेरिएशन आपको विंड्स के फॉर्म में देखने को मिलेगी। रीजनल वेरिएशन जो है तो वो विंड से फिर जो क्या हो रही है, बारिश हो रही है, प्रेसिपिटेशन हो रही है, उसमें देखने को मिलेगी, टाइप ऑफ प्रेसिपिटेशन में देखने को मिल जाएगी, अमाउंट ऑफ प्रेसिपिटेशन में, टाइम ऑफ प्रेसिपिटेशन में आपको देखने को मिल जाएगी। आया समझ में यहां तक चीजें, ठीक है। तो अब देखो क्या है, अगर कंक्लूड करें इस टॉपिक को हम, तो in spite of this these differences and variations the climate of India is monsoonal in rhythm and character. ठीक है, तो इतना वेरिएशन आपने देख लिया, अलग-अलग सेंस में देख लिए, अलग-अलग इंडिकेटर्स पे देख लिए, लेकिन उसके बावजूद भी इंडिया का जो climate है तो हम क्या कहेंगे कि इंडिया का climate तो सर क्या है, मॉनसूनल टाइप ऑफ climate है। ठीक है, इंडिया का climate एक मानसून टाइप ऑफ climate है, उसके कैरेक्टर में, उसके रिदम में, उसके अलग-अलग जो, आ, आपको अभी फीचर्स जानने को मिलेंगे पूरे चैप्टर में आगे, तो हम उस सेंस में क्या कहेंगे कि डिस्पाइट हैविंग द डाइवर्सिटी, ठीक है, we are united by the monsoon type of climate. And factor, uh, what are the factors which determines the climate of India? ये सवाल आप पूछ सकते हो कि चलो मान लिया कि आप बोल रहे हैं कि मानसून टाइप ऑफ climate है, लेकिन इंडिया में मानसून टाइप ऑफ climate है वो क्यों है, क्या फैक्टर्स हैं जो, uh, इंडिया को एक मानसून टाइप ऑफ climate, uh, वाली कंट्री बनाते हैं। तो, uh, these factors can be broadly divided into two, दो कैटेगरी में डिवाइड करेंगे जिन्हें हम पढ़ेंगे सब्सिक्वेंटली। क्या है, factors related to location and relief. Location and relief किस तरह से, लोकेशन मतलब क्या है कि इंडिया की ये लोकेशन है अगर, तो ये लोकेशन इंडिया को मानसून टाइप ऑफ climate देती है। अब आप बोलोगे सर कैसे, तो वो बताऊंगा इस वीडियो में specifically. Factors related to air pressure and wind, मतलब इंडिया में जिस तरह का एयर प्रेशर और जिस तरह का विंड सिस्टम है वो जन्म देता है इंडिया में मानसून टाइप ऑफ climate को। अगर वो एयर प्रेशर नहीं होता, वो विंड नहीं होती, उसी के साथ साथ में वही लोकेशन, वही रिलीफ फीचर नहीं होते, वो माउंटेन्स नहीं होते, वो हिमालयाज नहीं होते, तो शायद मानसून टाइप ऑफ climate नहीं होता। कैसे, क्या सारी चीजें हम स्पेसिफिकली एक एक टॉपिक के साथ में एक एक तरीके से पढ़ते जाएंगे। I hope चीजें आपको यहां तक समझ में आई है। अब यहां तक हमने ये क्या कर दिया, स्टैब्लिश कर दिया है कि हाँ we are having a monsoon type of climate, but what are the factors which are responsible for a monsoon type of climate. India में अगर मानसून टाइप ऑफ climate है तो क्यों है, ये भी तो सोचना जरूरी है। अब जब ये सोचना जरूरी है तो उसमें हम क्या देखते हैं, उसमें देखते हैं factors related to location and relief. There are some factors related to location and relief, मतलब कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं, अ, किस चीज से जुड़े हुए, लोकेशन से, इंडिया की लोकेशन से जुड़े हुए, इंडिया के रिलीफ फीचर से जुड़े हुए, मतलब इंडिया में क्या-क्या पहाड़ हैं, किस तरह के प्लेटू हैं, ये सारी चीजें रिलीफ फीचर से जुड़े हुए हैं जो ये प्रूव करते हैं कि हाँ इन, अ, रिलीफ फीचर्स के होने से या फिर इंडिया की इस लोकेशन के होने से क्या है, हमारे यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलता है, हमारे यहाँ पर हमें climate जो देखने को मिलता है वो मानसून टाइप ऑफ climate देखने को मिलता है। रिलेट कर पाए हो अभी तक? ठीक है, रिलेट कर पाए हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं कर पाया तो फिर से इसको प्ले करो, लेकिन रिलेट करो, ठीक है। तो अब हम ये देखने वाले हैं बेसिकली कि क्यों इंडिया में मानसून टाइप ऑफ climate है और, uh, the factors which we are going to discuss will come under the category of location and relief, कि हमारी जो लोकेशन है, हमारी जो रिलीफ है वो किस तरह से हमें मानसून टाइप ऑफ climate देती है। पहला पॉइंट क्या है, लैटिट्यूड। लैटिट्यूड क्या होता है, चलो जरा पुरानी क्लासेस में चलते हैं, ठीक है, पुरानी यादें ताजा करते हैं। क्या लेटा हुआ लैटिट्यूड, लॉन्ग लॉन्ग लॉन्गिट्यूड, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो अब हमें यह कहा जा रहा है कि इंडिया का जो लैटिट्यूड, लैटिट्यूड जो है, तो वो लैटिट्यूड क्या कर रहा है, इंडिया को मानसून टाइप ऑफ climate दे रहा है। इंडिया में जैसा climate है वो ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारे पास वैसे वैसे लैटिट्यूड है। जैसे ऐसे वैसे में कंफ्यूज अगर हो गए हो तो आप अभी सिंपल सी एक चीज क्या करो, what is the latitudinal and longitudinal extent of India, इस सवाल का जवाब दो मुझे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। अभी आप इस सवाल का जवाब देंगे कि लैटिट्यूडनल लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट क्या है, क्यों? क्योंकि चैप्टर 1 में हम पढ़ के आए हैं, ठीक है, नाइन्थ क्लास में पढ़ के आए हो, सिक्स्थ क्लास में पढ़ के आए हो। तो लैटिट्यूडनल लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट जब आप देखते हो तो आपको एक चीज क्या समझ में आती है कि इंडिया से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर निकलता है 23 डिग्री, ठीक है, 23 डिग्री 30 मिनट्स नॉर्थ में क्या निकलता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर निकलता है, जो इंडिया को ऑलमोस्ट 2 इक्वल हाफ्स में डिवाइड करता है। यहां तक चीजें समझ में आई है। अब इस लैटिट्यूडनल एक्सटेंट का, ठीक है, इस लैटिट्यूड का इंपैक्ट है इंडिया के climate पे, बहुत तगड़ा वाला इंपैक्ट है। और क्या इंपैक्ट है सर, तो यहां पे देखना क्या होता है कि आपको पता है कि यहां तक छोटी क्लासेस में वैसे तो आप पढ़ के आए हो, नहीं भी पढ़ के आए हो तो मैं सारे डाउट क्लियर कर दूंगा कि डायरेक्ट सनलेस सनरेज जो है वो कहां तक आती है, डायरेक्ट सनरेज आती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तक, मतलब इसके ऊपर भी सनरेज जाती है लेकिन टिल्ट होकर जाती है, डायरेक्ट इंसुलेशन नहीं रहती है, ठीक है, एकदम जो कड़ा प्रभाव रहता है वो नहीं रहता है। तो इस कारण से क्या है कि ये जो एरिया है इक्वेटर तक का, ये तो ट्रॉपिकल हो गया। ट्रॉपिकल मतलब यहां पे भयंकर गर्मी है, डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन है। ट्रॉपिकल के ऊपर मतलब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर क्या आना स्टार्ट होता है, सब ट्रॉपिकल। तो ये जो एरिया रहने वाला है कंट्री का कश्मीर तक, ये सब ट्रॉपिकल climate रहेगा यहाँ पे, ठीक है, क्यों? क्योंकि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर है। ये जो एरिया रहने वाला है ये ट्रॉपिकल climate रहेगा यहाँ पे। तो अब देखो इंडिया का climate सब ट्रॉपिकल और ट्रॉपिकल होगा, और this is being influenced by the location of India. Location में भी क्या बात करेंगे, by the latitude of India. India की जो लैटिट्यूडनल एक्सटेंट है वो ऐसी है कि जो दो तरह के क्लाइमेटिक जोन में आती है। हो गया ना मैथमेटिकल पूरा। इंडिया की लैटिट्यूडनल एक्सटेंट ऐसी है जो दो तरह के क्लाइमेटिक जोन में आती है, सब ट्रॉपिकल में भी ट्रॉपिकल में भी। तो अब यहां पे इंडिया में आपको क्या देखने को मिलेगा, सब ट्रॉपिकल टाइप ऑफ climate भी, ट्रॉपिकल टाइप ऑफ climate भी। मतलब इन जनरल अभी अभी मानसून से भी कनेक्ट करेंगे हम। ये आया समझ में, यहां तक समझ आया, बहुत बढ़िया, तालियां बजा लो खुद के लिए, ठीक है। अब ये ठीक है, तो tropic of Cancer passes through the centre part of the country, therefore tropical and sub tropical climate of India, as simple as that, जो मैंने आपको अभी समझाया, ठीक। अब देखो क्या है, areas nearer to equator have tropical zone. अब क्या होता है कि अगर आप इंडिया की, या आपका होमवर्क है आपको बताना है ना लॉन्गिट्यूडनल लैटिट्यूडनल वाला, तो अगर आप इंडिया की पोजीशन देखोगे तो इक्वेटर से हम थोड़ा सा ही ऊपर हैं, ठीक है। तो यहां जो एरियाज हैं, जैसे आप तिरुवनंतपुरम देख लो, केरला देख लो, चेन्नई देख लो, ये जो एरिया है, ठीक है, these areas are near to equator, equator के पास में, जीरो डिग्री इक्वेटर, इक्वेटर के पास में है, तो ये एरिया क्या होंगे, ट्रॉपिकल जोन कहलाएगा। यहाँ पे climate जो है तो वो क्रूड सेंस में ट्रॉपिकल टाइप ऑफ climate होगा, रबर वबर की खेती कर रहे होंगे लोग, ठीक है। फिर अगर आप जैसे देखते हो तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे किस तरह का climate होगा, तो these areas will experience high temperature throughout the year. तो यहाँ पे टेम्परेचर हाई रहने वाला है, क्योंकि आपको पता है इक्वेटर पे सोलर इंसुलेशन हमेशा क्या रहती है, हाई रहती है। अब इक्वेटर के पास है तो गर्मी ज्यादा रहेगी, गर्मी ज्यादा मतलब टेम्परेचर ज्यादा रहने वाला है। बोलो हाँ। अब क्या होगा, throughout the year these areas will experience high temperature, ठीक है, with small daily and annual range of temperature. Small daily and annual range मतलब क्या है कि यहाँ पे जो आपको बैंड देखने को मिलेगी तो ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा रात और दिन में। डेली क्या रहने वाला है टेम्परेचर, मतलब टेम्परेचर में डिफरेंस ज्यादा नहीं आएगा, स्मॉल डिफरेंस देखने को मिलेगा, ठीक है। अब अगली चीज क्या है, अगर हम देखते हैं area north to the tropic of Cancer, tropic of Cancer ये यहां से निकल गया 23 डिग्री, इसके जो नॉर्थ में है तो वो एरिया क्या कहलाएगा, वो एरिया कहलाएगा सब ट्रॉपिकल जोन। वहां पे सब ट्रॉपिकल टाइप ऑफ climate रहेगा। टेम्परेचर क्या रहेगा वहां पे, सिंपल है, मैथमेटिकल है बहुत ज्यादा, क्या कि ये इक्वेटर के पास है तो यहां गर्म रहने वाला है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर हो गया मतलब क्या है कि अब यहां पे टेम्परेचर कम होने वाला है। तो experiences extreme climate with high daily and annual range of temperature. अब देखो एक्सट्रीम climate बताया है तो ऐसा रहने वाला है कि जो इंटीरियर पार्ट है ना, इक्वेटर से दूर है तो एक्सट्रीम गर्मी भी होगी और एक्सट्रीम विंटर्स भी होंगे। जैसे आप दिल्ली को देखोगे तो दिल्ली क्या होता है, गर्मियों में एक्सट्रीमली हॉट होता है, ठीक है। तो उसके पीछे और भी फैक्टर्स अभी आप आगे इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, जिससे क्या है कि लैंड ब्रीज और सी ब्रीज वाला फेनोमेना वहां नहीं चलता है। एक तो लैंडलॉक्ड हो गया, ऊपर से क्या है कि जब सोलर इंसुलेशन डायरेक्ट होती है यहाँ पे गर्मियों में, तो गर्मियों में ये एरिया गर्म भी होता है, एक्सट्रीम्स भी क्या करता है ये जो एरिया है, तो यहाँ पे आपको एक्सट्रीम क्या देखने को मिलेगा, एक्सट्रीम आपको समर्स भी देखने को मिलेंगे, एक्सट्रीम विंटर्स भी देखने को मिलेंगे। तो और जो एरिया इक्वेटर के पास है वहां पे आपको क्या मिलेगा, हाई टेम्परेचर मिलेगा। वहां पे कभी भी आपको विंटर्स नहीं मिलेंगे एक्सट्रीम इक्वेटर पे, विंटर्स होंगे ही नहीं वहां पे एक्सट्रीम। क्यों? क्योंकि वहां पे तो 12 महीने क्या रहने वाला है, सूरज की किरणें रहने वाली, तो वहां पे टेम्परेचर हमेशा हाई रहने वाला है। लेकिन जो एरिया क्या है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ऊपर है, तो गर्मियों में तो वहां नो डाउट गर्मी होगी, लेकिन ठंड में जमा देने वाली सर्दी भी होगी, दिल्ली की सर्दी, ठीक है। तो ये हो गया। तो experience extreme climate with high daily and annual range of temperature. High daily and annual range of temperature मतलब क्या है कि यहां पे आप देखोगे तो ठंड और गर्मी और दिन और रात जो है तो सब हर समय एक जैसा रहने वाला है टेम्परेचर, ठीक है। तो यहां पे क्या है, small daily and annual range of temperature है, मतलब ज्यादा डिफरेंस नहीं आना डेली भी और एनुअली भी। लेकिन यहां पे आपको high daily and annual range of temperature देखने को मिलेगा, मतलब क्या होने वाला है कि डेली भी आपको दिन में और रात में डिफरेंस देखने को मिल जाएगा, जैसे कश्मीर में सुबह और रात में टेम्परेचर में डिफरेंस आ जाएगा, ठीक है, एनुअली भी देखने को मिलेगा, विंटर्स में और समर्स में बहुत ज्यादा डिफरेंस आ जाएगा। तो इस तरह से क्या है, अब आपको ये समझ में आया होगा कि लैटिट्यूड जो है, पूरा खेल लैटिट्यूड का है ना, कि इंडिया में ये वाले जो लैटिट्यूड है और इंडिया के जो कश्मीर वाले लैटिट्यूड है, तो वहां पे इसके चलते क्या होगा, ये 30 डिग्री का जो पूरा का पूरा एक बैंड है एवरेज, तो उसके चलते क्या होने वाला है, आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। किस चीज में, उसके चलते आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा वहां के climate में। आया समझ में? Factors related to location and relief. तो लोकेशन में जो लैटिट्यूडनल लोकेशन होगी, जो लैटिट्यूडनल पोजीशन होगी, उस चीज के ऊपर बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस होगा, उस चीज से बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस होगा हमारा climate. क्लियर? नेक्स्ट पॉइंट देखो अब जरा, ठीक है, ये मैं नहीं बताऊंगा, नहीं तो आप क्या कर लोगे, उसमें आंसर देख लोगे। तो अब आपको वो लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड तो समझ में आता है ना, वो आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। अब देखो क्या है, दी हिमालयन माउंटेन्स, इन्हें समझो। हिमालयन माउंटेन्स क्या है, ये दूसरा फैक्टर बन रहे हैं जो रिलीफ फैक्टर से जुड़ा हुआ है, ठीक है, जो क्या कर रहा है, इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस कर रहा है। कैसे, वो मैं समझाता हूं। आपको पता है हिमालयाज तो कहाँ है, क्यों? क्योंकि पिछले चैप्टर्स में हिमालय को हमने घोट के पी गए एकदम, मैप पर करा था, तो ये हिमालयन माउंटेन रेंज है जो हमारी नदर्न मोस्ट बाउंड्री बनने वाले हैं, ठीक है। हिमालयाज, बढ़िया हिमालयाज। अब क्या है, तो यहाँ पे क्या लिखा है कि Himalayas act as an effective climatic divide. Himalaya जो है वो एक इफेक्टिव क्लाइमेटिक डिवाइड का काम करते हैं। क्लाइमेटिक डिवाइड क्या होता है, मतलब कि हिमालयाज के इधर आपको climate अलग मिलेगा, हिमालयाज के इधर आपको climate अलग मिलेगा। ऐसा क्यों होगा सर, तो उस चीज को समझो जरा अच्छे से, ठीक है, अच्छे से समझना ये पॉइंट को। आपको एक बात बताता हूं, इधर क्या है, इधर ये चिंगू चाइनीज है। अब यहाँ पे क्या है, तिब्बत वाला जो रीजन है, तो आप देखते हो कि तिब्बत वाला जो रीजन है वहां का climate कैसा है, तो वहां पे आपको ये देखने को मिलेगा कि विंटर टाइप से रहता है, ठीक है, कोल्ड climate है, सब बड़े बड़े क्या शॉल वॉल डाल के घूमते रहते हैं, तो वहां का climate पूरा अलग है विंटर्स। और आप देखते हो तो इधर क्या है, साउथ में अगर देखोगे हिमालयाज के इस तरफ, हिमालयाज किस तरफ कूद क्या होगा, जो कि इतना आसान नहीं है, ठीक है, तो वो क्या है, हिमालयाज की इस तरफ आपको ये देखने को मिलेगा कि यहाँ गर्मियां भी हैं, बारिश भी खूब हो रही है, झमाझम बारिश होती है, ठीक है, यहाँ पे विंटर्स भी बहुत खतरनाक होते हैं, तो सारी चीजें हैं। अब यहाँ का climate और यहाँ के climate में फर्क है, यहाँ के climate और यहाँ के climate में फर्क क्यों आ गया, तो अगर यही चीज आप इधर वर्ल्ड में और कहीं देखोगे तो उतना ज्यादा डिफरेंस नहीं आ रहा है जितना ज्यादा कहां आ रहा है, इस केस में आ रहा है। तो हिमालयाज एक क्लाइमेटिक डिवाइड का काम करते हैं, जो हिमालयाज के नॉर्थ में एक अलग climate होने वाला है, हिमालयाज के साउथ में एक अलग climate होने वाला है। एक बहुत सिंपल सी चीज बताता हूं मैं आपको, ये बुक वुक को तो एक तरफ रखो, ठीक है, बुक में तो हम जितना लिखा रहता है उतना ही पढ़ पाते हैं, लेकिन बुक के अलावा बाहर की चीज बताता हूं मैं आपको। क्या होता है कि अगर आज हिमालयाज यहां जहां आज है वहां हिमालयाज नहीं होते ना, तो आज आप जहां बैठे हो, जहां भी बैठे हो, मध्य प्रदेश में बैठे हो, उत्तर प्रदेश में बैठे हो, राजस्थान में बैठे हो, साउथ इंडिया में बैठे हो, ठीक है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में बैठे हो, तो हम वहां जहां भी बैठे हैं तो हमारे यहां बर्फ गिर रही होती है, ठीक, विंटर्स में खास करके। क्यों? क्योंकि जब कोल्ड पोलार विंड्स आती ना, ये ठंडी ठंडी हवाएं, तो ये पोल से जो विंड्स आती है, अभी क्या है, अभी वो इंडिया में नहीं घुस पाती है। क्यों नहीं घुस पाती है? हिमालयाज खड़े हैं ना वहां पे, इस तरह से हिमालयाज रोक देते हैं उन्हें। लेकिन अगर हिमालयाज नहीं होते तो वो विंड यहां आती, बर्फबारी होती, जम जाते, स्नोमैन बन जाते। तो उस सेंस में क्या है, हिमालयाज एक बहुत इफेक्टिव रोल प्ले करते हैं क्लाइमेटिक डिवाइड का रोल प्ले करते हैं, जो climate को क्या करके रखे हैं, बांध के रखे हुए हिमालयाज, ठीक है। ये ये ध्यान रखना इस चीज को। अब देखो क्या है, तो act as an effective climatic divide. अगली चीज क्या है, the towering mountain chain provides an invincible shield to protect the subcontinent from the cold northern winds. जो चीज मैंने आपको बताई कि यहां से जो कोल्ड नदर्न विंड्स आ रही हैं, ये कोल्ड नदर्न विंड्स से हमें बचाने के लिए एक शील्ड का काम कर रहे हैं हिमालयाज, ठीक है। अब ये कोल्ड नदर्न विंड कहां से आती थी? Cold and chilly winds which originate near the Arctic circle. तो अब ये आर्टिक सर्कल ऊपर यहाँ पे जो है, ठीक है, यहाँ पे जो ठंडी हवाएं ओरिजिनेट होती है, और जब अभी आप आगे पढ़ोगे, अब आप बोलोगे सर यहाँ क्यों आ रही है वो हवाएं, ठीक है, यहाँ कोई रिश्तेदार है क्या उसका, तो वो हवाएं क्या है, अभी आप आगे पढ़ोगे जिससे क्या है कि वर्ल्ड में एक क्या है, जो प्लेनेटरी विंड्स हैं, जो प्लेनेट के ऊपर आप देखोगे ना, अर्थ एज ए प्लेनेट के ऊपर, तो कुछ पैटर्न में विंड्स फ्लो करती है। तो विंटर के टाइम पे वो पैटर्न कुछ ऐसा आ जाता है कि इंडिया में इस तरह की हवाएं चल रही होती है। अब जब इस तरह की हवाएं चल रही होती है तो ये हवाएं अगर आती इंडिया में घुसती तो वो दिखती बात है कि वो ठंडी हवाएं जब इंडिया में आती तो हमें ठंडा कर देती एक तरह से, ठीक है। तो आ, उन हवाओं से हमें बचाने के लिए क्या है, हम श्रेय किसे देना चाहिए, हमें थैंक यू हिमालयाज बोलना चाहिए, ठीक है। तो थैंक यू हिमालयाज। अब आगे क्या है, the Himalayas also trap the monsoon winds forcing them to shed their moisture within the subcontinent. एक और बहुत बड़ा उपकार कर दिया हमारे ऊपर हिमालयाज ने। शायद यही कारण रहा होगा कि हमारे एंशिएंट जो हमारा कल्चर रहा है, तो उस कल्चर में हम लोग प्रेज करते हैं, ठीक है, उस कल्चर में हम इतनी सिग्निफिकेंस देते हैं हिमालयाज को, अलग अलग पीक को देते हैं हम। आप देखोगे तो माइथोलॉजी में बहुत सारे देवी देवताओं को पहाड़ों से जोड़ा गया है, बहुत सारी नदियों को जोड़ा गया है। आ, कह सकते हो कि उस समय पे उनके टाइम पीरियड में इतनी ज्यादा geography डेवलप नहीं हुई होगी, ठीक है, geography को पढ़ा नहीं होगा उन लोगों ने, ठीक है, मतलब क्योंकि एविडेंस नहीं हो सकता, पढ़ा भी हो, हमें क्या पता, लेकिन उन्हें इतना जरूर पता था कि हिमालयाज बहुत सिग्निफिकेंट है, इसीलिए सैक्रेड माना जाता है इन्हें, ठीक है। इसीलिए आप देखोगे तो क्या है, इसको इतनी सिग्निफिकेंस दी जाती है माइथोलॉजी में, इसीलिए इसको इतनी सिग्निफिकेंस दी जाती है हमारे एंशिएंट टेक्स्ट में, कारण है, ठीक है, यूं ही हवा में नहीं हो रही ये चीजें, ठीक है। तो हाँ, एक और उपकार की बात कर रहे थे हम, भावनाओं में बह गए। एक और उपकार क्या है, तो the Himalayas also trap the monsoon winds. अब क्या होता है, इधर से जो ठंडी ठंडी हवाएं आ रही उन्हें तो रोक दिया, बोल दिया भैया थमा, ठीक है। अब क्या है, हिमालयाज एक और हमें हमें क्या उपकार दे रहा है कि जो मानसून विंड्स जाती है, मानसून विंड्स नाम बताओ जरा इसका, सोचो मन में, नाम याद करने का तरीका बताया था मैं, साउथ वेस्ट विंड्स जो है, तो ये जो साउथ वेस्ट विंड्स हैं, इन साउथ वेस्ट विंड्स को ट्रैप कर लेते हैं Himalayas. Trap in the sense आगे नहीं जाने देते। उन्होंने क्या बोल दिया कि भैया इधर से इधर कोई नहीं आएगा, इधर से इधर कोई नहीं जाएगा। अब उधर से जो, मतलब यहां से जो विंड्स आ रही थी, ठीक है, जो नॉर्थ ईस्ट विंड्स आ रही थी, तो ये तो चिल्ड विंड्स थी, ठीक है, हमें ठंडा कर देती पूरी तरह से, तो इन्हें वहीं रोक दिया। फिर अब ये साउथ वेस्ट विंड जा रही है, ये क्या है, ये बहुत एक तरह से कह सकते हैं ना, ये फ्रूटफुल है हमारे लिए। क्यों फ्रूटफुल है? क्योंकि इनके पास पानी है, बारिश है। अब ये विंड्स को हम आगे नहीं जाने देना चाहिए हमें, क्यों? क्योंकि पानी की तो सभी को जरूरत है। तो हिमालयाज इन विंड्स को रोकता है, जिसके चलते जो आप देखते हो ना मानसून विंड्स के अंदर जितना भी मॉइस्चर रहता है, जो प्रेसिपिटेशन के फॉर्म में, प्रेसिपिटेशन में भी क्या है, हिमालयन वाले रीजन में स्नो के फॉर्म में, और इंडिया वाले रीजन में क्या है, मतलब जो मेनलैंड वाला पार्ट है इसमें रेनफॉल के फॉर्म में बारिश हो जाती है। तो हिमालयाज उन साउथ साउथ वेस्ट विंड को रोक के रखता है। तो Himalayas also trap the monsoon winds, ठीक है, forcing them forcing them to shed their moisture within the subcontinent, ताकि बारिश कहां सब कॉन्टिनेंट में हो जाए, पूरे ये सब कॉन्टिनेंट में बारिश हो जाए, ताकि जिससे फायदा क्या मिलेगा, सब कॉन्टिनेंट में बारिश होगी तभी तो हमारी नदियों में पानी आएगा। जो ड्रेनेज चैप्टर पढ़ के आए हो आप, जरा लॉजिक लगाओ, बारिश नहीं होती तो कहां से तो ग्लेशियर आते, कहां से तो बारिश होती, मतलब नदियों में पानी आता, और कहां से तो आप पी लेते। तो उस सेंस में यह भी बहुत ज्यादा जरूरी है। ये मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया। तो factors related to location and relief में दूसरा फैक्टर भी समझ लिया हमने। पहला कौन सा था? तो पहला आपने ये देखा लैटिट्यूड किस तरह से इन्फ्लुएंस करता है हमारे climate को। दूसरा आपने हिमालयाज को देख लिया कि हिमालयन माउंटेन्स हमारे climate को किस तरह से इन्फ्लुएंस करते हैं, ठीक है, बढ़िया। अब देखो आगे क्या है, distribution of land and water. Distribution of land and water. Land and water क्या है? तो आप देखोगे तो हमारी कंट्री जो है, हमारी कंट्री की लोकेशन जो है, ठीक है, लोकेशन के पर्सपेक्टिव से देखो तो लोकेशन कुछ ऐसी है, ठीक है, कुछ ऐसे एम्बिट किया गया है, बहुत नक्काशी से बनाया है बनाने वाले ने हमारे देश को, कि तीनों तरफ क्या है, पानी है, एक दो तीन, तीन तरफ पानी है, बीच में आपको क्या मिल रहा है, जमीन मिल रहा है, ठीक है। तो ये जो पोजीशन है ना इंडिया की, पोजीशन क्या है, a landmass surrounded by water body by three sides. ऊपर आप देखोगे तो ऊपर क्या इफेक्टिवली आपको पूरा लैंडमास देखने को मिलेगा, एक माउंटेन रेंज देखने को मिलेगी जो भी पढ़ के आए हम। तो ये क्या करता है, flanked by the Indian Ocean on three sides in south and grilled by high and continuous mountain wall in north. तो ये पूरा क्या हो गया, ये पूरा तो uh, उसका सेटिंग देख लिया आपने कि क्या, क्या, क्या पोजीशन है, ठीक है। अब क्या होता है इस पोजीशन की सिग्निफिकेंस देखो, इस पोजीशन की सिग्निफिकेंस क्या है, इसके चलते आपको differential heating and cooling of land and sea देखने को मिलेगी। मतलब एक सिंपल सा फिनोमिना है geography का कि जमीन जो है ना, जमीन जल्दी गर्म होती है। जल्दी गर्म कैसे होती है कि जब टेम्परेचर आ रहा है तो टेम्परेचर जब पड़ेगा तो आ, लैंड पार्ट जो है, ये पूरा लैंड पार्ट जो है बहुत जल्दी हीट अप हो जाएगा। अब as compare to the land mass water heats heats up और कूल्स डाउन स्लोली। अब लैंड तो जल्दी गर्म हो जाती है, जल्दी ठंडी भी होती है, लेकिन वाटर जो है, पहले वाटर जिद्दी सा थोड़ा सा, पहले तो गर्म हो गई नहीं, हो गई नहीं, हो गई नहीं, फिर जब गर्म हो गया ना तो ठंडा होने में भी टाइम लगाता है। तो अब देखो क्या है, ये जो पॉइंट है इस पॉइंट को यहां से रिलेट करो, differential heating and cooling of land and sea देखने को मिला आपको कि इसका टेम्परेचर इसका टेम्परेचर अलग ही रहने वाला है। ये जल्दी गर्म हो गया लैंड तो सी लेट गर्म होगा। अब क्या होगा, ये जल्दी गर्म होगा ठंडा भी हो जाएगा जल्दी, ठीक है, लेकिन सी एक बार गर्म हो गया तो ये काफी देर तक गर्म रहेगा, मतलब जब ये गर्म रहेगा तो ये ठंडा हो जाएगा। अपोजिट, अब ये जो गर्म ठंडा गर्म ठंडा चल रहा है ना, ये सेंसिटिविटी की बात नहीं कर रहे हैं हम, ये गर्म ठंडा गर्म ठंडा क्या करने वाला है देखो, जब ये गर्म रहेगा तो यहां पे लो प्रेशर जोन बनेगा, अभी के लिए सुनो, ठीक है, अभी के लिए जिन्हें कुछ नहीं पता है लो प्रेशर हाई प्रेशर, घबराना मत, ठीक है, बिल्कुल मत घबराना, मैं हूं तुम्हारे साथ में, अभी आगे पढ़ेंगे, अच्छे से समझाऊंगा मैं लो प्रेशर हाई प्रेशर। लेकिन अभी इतना समझ लो कि जहां टेम्परेचर ज्यादा रहता है, आगे क्लियर करूंगा मैं इसको, जहां टेम्परेचर ज्यादा रहता है वहां लो प्रेशर रहता है, जहां टेम्परेचर कम रहेगा वहां हाई प्रेशर रहेगा। तो अब मैंने आपको यह भी बता दिया गर्म ठंडा गर्म ठंडा खेलने वाले हैं। तो जब यहां पे लो प्रेशर रहेगा, मतलब जब जमीन गर्म रहेगी पानी ठंडा रहने वाला है, तो पानी पे क्या होगा, हाई प्रेशर, वाइसा वर्सा होने वाला है। और जब क्या होगा कि पानी गर्म हो जाएगा तो जब ओशन वाले एरिया पे लो प्रेशर डेवलप होगा तो यहां ऑटोमेटिकली क्या बन जाएगा, हाई प्रेशर बन जाएगा, ठीक है। अब ये लो प्रेशर हाई प्रेशर जो है ये अलग अलग क्या होने वाली है, अलग अलग प्रेशर कंडीशंस बनेंगी, ठीक है। तो as compare to the landmass water heats up और कूल डाउन स्लोली, जिसके चलते आपको differential heating and cooling of land and sea देखने को मिलेगी। अब जब ये अलग अलग तरह से गर्म और ठंडा होगा तो it creates different air pressure zone and seasons around the Indian subcontinent. तो अलग अलग एयर प्रेशर जोन बन गए। तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में कभी हाई प्रेशर होगा तो ओशियन में लो प्रेशर, ओशियन में लो प्रेशर तो कॉन्टिनेंट में हाई प्रेशर। अब जब ये लो प्रेशर और हाई प्रेशर अलग अलग जोन होंगे तो इससे सीजन्स बदलते हैं। कैसे, वो चैप्टर में आप आगे पढ़ेंगे। बाकी अभी ये ध्यान रखना कि जो distribution of land and water है, ठीक, हम क्या पढ़ रहे हैं कि कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस करते हैं। तो कौन कौन से फैक्टर्स में आपने देख लिया कि इंडिया के लैटिट्यूड इन्फ्लुएंस करता है, हिमालयाज इन्फ्लुएंस करते हैं। तीसरी पॉइंट ये समझ लो आप कि इंडिया की जो लोकेशन है, जो उसका समुद्र है, जो उसकी जमीन है, वो भी एक मतलब बड़े स्तर पे क्या करती है, इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस करती है। Is that clear? ठीक है, ये ये ध्यान आ गया यहां तक। तो creation of different air pressure conditions, तो अलग अलग जो एयर प्रेशर कंडीशन मिलेगी, एक ही पॉइंटेज कह सकते हो, तो उससे सीजन चेंज होने वाले हैं। और ये फैक्टर काफी हद तक क्या करता है, इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस करता है। Is that clear? ठीक है, तो ये क्लियर होना चाहिए पॉइंट। देखो कंफ्यूजन नहीं होना है, जहां कंफ्यूजन दिखे ना वहां ऐसा गला पकड़ के उसका दबा देना है आपको कंफ्यूजन का, क्योंकि कंफ्यूजन लेके जाओगे घर तो कंफ्यूज ही रहने वाले हो, क्लैरिटी लेके जाओगे तो आगे क्लैरिटी मिलेगी कि हाँ भैया ये समझ आ गया, अब आगे इसमें बढ़ना है। ठीक है, बढ़िया। अब आगे क्या है, तो ये भी देख लो आप, इधर अरेबियन सी, इधर बे ऑफ बंगाल, इधर इंडियन ओशियन है, ये पूरा लैंडमास है, तो इस तरह से हमारी पोजीशन है। ठीक है, आप अगर देखोगे तो इस पोजीशन की सिग्निफिकेंस है जो इंडिया में एक specific type of climate which is monsoon type of climate is being observed. अब अगला पॉइंट उसी चीज से जुड़ा हुआ है, जमीन और आ, किसके बारे में पढ़ रहे हैं हम, जो जमीन और ओशियंस के बारे में पढ़ रहे हैं ना, तो उसी से जुड़ा हुआ है। Distance from the sea, distance from the sea. अगर अब आप देखोगे तो इंडिया के कुछ पार्ट्स ऐसे हैं, ये जो इंटीरियर पार्ट हो गया पूरा, यहां समुद्र दूर दूर तक देखने को नहीं मिलेगा आपको। ठीक, कोई अगर उत्तराखंड का इंसान है, अगर वो मान लो इंडिया में घूमने नहीं आया, अब इंडिया में घूमने घूमने इधर नहीं गया साउथ वाउथ में कहीं पे, तो उसने कभी समुद्र देखा ही नहीं होगा। अब उसने समुद्र नहीं देखा है तो क्या हो गया उसका, अगर हम देखें डिस्टेंस फ्रॉम दी सी तो बहुत दूर है, इस कारण से उसने समुद्र नहीं देखा। अब जब उसने समुद्र नहीं देखा तो क्या समुद्र उसके climate को इन्फ्लुएंस कर पाएगा? कुछ हद तक नहीं कर पाएगा। ठीक है, अगर इनडायरेक्टली कहे तो। आ, सॉरी डायरेक्टली कहें तो नहीं कर पाएगा। अब जरा समझो टॉपिक को क्या है, ठीक है, कहानी खत्म करते हैं कि India is having a long coast line, आपको पता है। डिस्टेंस बता दोगे तो बहुत ही अच्छी बात होगी। इंडिया की कोस्ट लाइन आप देखते हो तो एक बड़ी सी इंडिया की कोस्ट लाइन है, ठीक है, ये इतनी बड़ी कोस्ट लाइन है हमारी। अब जब इंडिया की इतनी बड़ी कोस्ट लाइन है तो उसमें हमने क्या देखा कि जो कोस्टल एरियाज है, ठीक है, कोस्टल एरियाज मतलब क्या हो गया, कोस्टल टाउन, जैसे आप मुंबई देख लो, ठीक है, मुंबई के बाद में आप कोस्टल टाउन में और क्या देख लो, जैसे गोवा हो गया, ठीक है, केरला में आप तिरुवनंतपुरम देख लो, चेन्नई देख लो, तो ये जो कोस्टल टाउन्स हैं, ठीक, ये कोस्टल टाउन्स जो हैं, तो coastal areas have an equitable climate. Equitable climate जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले और बताया था कि इक्विलेबल climate मतलब क्या है कि यहां पे दिन और रात जो है तो वो एक समान रहते हैं, climate में ज्यादा डिफरेंस नहीं आता है। दिन और रात के साथ साथ में साल भर भी उनका climate एक जैसे ही रहने वाला है। विंटर्स और समर्स में ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। ये ऑब्जर्व जरूर करेंगे कि हाँ अभी विंटर चालू हो गए, अभी समर चालू हो गए, लेकिन जो रेंज रहती ना क्लाइमेटिक कंडीशंस की, टेम्परेचर की, वो बहुत ज्यादा वेरी नहीं करती, इक्विलेबल रहने वाला है, ठीक है। अब वहीं पे आप क्या बात करते हैं, areas in interior of India are far away from the moderating influence of the sea. Moderating influence of the sea क्या है, इस चीज को अच्छी तरह से समझना, अच्छी तरह से समझना। लैंड ब्रीज और सी ब्रीज। अच्छा एक चीज और सुनो, जो आपकी दूसरी बुक है, ठीक है, तो उस बुक में आपको क्या समझ में आएगा कि ये सारे कंसेप्ट जो हम यहां पढ़ रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूं ना, ये आपने वहां भी पढ़ना है आगे जाके। अब जब वहां भी पढ़ना है, यहां भी पढ़ना, तो एक बार पढ़ लो अच्छे से, वहां पे आपके एफर्ट्स कम लगेंगे, ठीक है। मैं तो पढ़ाऊंगा, लेकिन आपको फिर वहां पे उतना ज्यादा सिर नहीं लड़ाना पड़ेगा। हो सकता है कि आप बुक से पढ़ के ही समझ जाओ चीजें, ठीक है। तो अब देखो क्या है कि जो इंटीरियर पार्ट में एरिया है, जैसे दिल्ली है। अब कहानी अगर मैं आपको बताऊं तो अभी थोड़ी देर पहले बताया कि दिल्ली में आप क्या देखोगे, दिल्ली की सर्दी वाह भाई वाह, और दिल्ली की गर्मी भी वाह भाई वाह वाली है, पसीने छुड़वा देती है। तो यहां पे क्या है कि आपको ये देखने को मिल रहा है एक्सट्रीम ऑफ टेम्परेचर, ठीक है, एक्सट्रीम ऑफ क्लाइमेटिक कंडीशंस। और वही चीज आप मुंबई में देखोगे तो क्या है, मुंबई में एक टाइप का रहता है, ह्यूमिडिटी ह्यूमिडिटी बनी रहती है, गर्मी में भी विंटर्स में भी, ठीक। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो इंटीरियर पार्ट है वहां तक सी की मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस नहीं पहुंच पाती है, और जो कोस्टल एरिया है वहां पे सी की मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस बहुत तगड़ी तरीके से काम करती है, ठीक है। लैंड ब्रीज और सी ब्रीज का कंसेप्ट आपको मैं बताता हूं। लैंड ब्रीज सी ब्रीज क्या होती है, तो जैसे जमीन है, ठीक है, अब ये अगर आप देखोगे थोड़ा सा लाओ आर्टिस्टिक बनते हैं, ड्राइंग बनाते हैं, ये जमीन है, ठीक है, ये पेड़ है, यहाँ पे आप खड़े हो, अब आप यहाँ समुद्र के पास में खड़े हो, अब यहाँ से समुद्र है, डुबकी मत लगा लेना, ये समुद्र है, ठीक है। तो अब समुद्र में आप यहाँ खड़े हो तो दिन के टाइम में क्या होने वाला है, दिन के टाइम ये जो सन रहने वाला है तो ये सन की सनरेज डायरेक्ट आपके ऊपर आएगी, ठीक है। ये जो सूरज दादा है, ये सूरज दादा जो है चमकेंगे, बहुत जोर से चमकेंगे, तो इनके चमकने से क्या होगा, सनरेज डायरेक्ट आएगी किस पे, देखो ओशन पे भी आएगी, लैंड मास पे भी आएगी। अभी हम ये मान लेते हैं कि सनरेज आ रही है लैंड मास पे, और मैंने आपको क्या बताया था कि सबसे पहले गर्म कौन होता है, पानी या जमीन? जमीन पहले गर्म होती है, तो जमीन हीटअप हो गई है, जमीन अब जो हीटअप हो गई, जहां गर्मी बढ़ गई तो वहां क्या बनेगा, लो प्रेशर। अब जरा लो प्रेशर हाई प्रेशर की कहानी समझ लो, सिंपल सी सटीक छोटी सी बताता हूं मैं आपको कि विंड जो रहती ना, विंड कहां से कहां चलेगी, दोनों जगह प्रेशर है, एक जगह लो प्रेशर है, एक जगह हाई प्रेशर है, एयर मास का है पूरा। तो जहां पे गर्मी होगी, ठीक है, जहां पे गर्मी होगी, जैसे यहां इस एरिया में गर्मी है, ये लो प्रेशर बनेगा, तो यहां के एयर मासेस ऊपर उठ गए, यहां पे प्रेशर नहीं है। अब ये एयर मासेस, ये हवा में बात करें, जमीन से ऊपर की बात कर रहे हैं, ठीक है, ये जमीन से ऊपर की हवा की, तो ये एयर मासेस सबसाइड हो जाएंगे। और जहां पे गर्मी कम होगी वहां पे एयर मासेस क्या करने वाले हैं, नीचे बैठ जाएंगे, ठीक है, ये मतलब डाइवर्ज हो जाएंगे। डाइवर्ज होने के बाद सबसीड कहां करेंगे, जहां गर्मी कम होगी, ये हाई प्रेशर पे। तो विंड हमेशा कैसे चलेगी समझना, ठीक है, विंड हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलने वाली है। विंड हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ चलने वाली है, ठीक। क्यों? क्योंकि आपको समझ में आ गया, लो प्रेशर एरिया पे तो विंड ऊपर उठ जाएगी और हाई प्रेशर एरिया पे विंड्स नीचे बैठ रही होंगी। यहां पे प्रेशर ज्यादा, हाई प्रेशर, प्रेशर ज्यादा है ना, तो विंड्स ऐसी चलती है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर। अब देखो लैंड ब्रीज और सी ब्रीज का मैं आपको कंसेप्ट बताता हूं और फिर यह भी समझाऊंगा कि किस तरह से सी जो है वो मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस क्रिएट करता है। तो अभी हम वापस दिन पे आते हैं, आप यहीं खड़े हो ना, समुद्र में तो नहीं कूदे हो। अभी देखो क्या है, तो अब क्या होता है कि जमीन गर्म हो गई, लो प्रेशर बन गया, मतलब विंड्स यहां पे कैसी हो गई, ऊपर उड़ गए विंड्स, ठीक। अब पानी गर्म नहीं हुआ है, तो पानी क्या है, अभी गर्म नहीं हुआ, मतलब हाई प्रेशर है, पानी पे हाई प्रेशर है, तो यहां हाई प्रेशर, यहां लो प्रेशर। अब ये बताओ मुझे विंड्स कैसे चलेगी, अभी बताया था मैंने, विंड्स हमेशा किधर चलने वाली है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलने वाली है। अब इस केस में हमें हाई प्रेशर पानी पे दिख रहा है, तो विंड्स ऐसी चलेगी। अब आप टाइटैनिक वाला पोज देके खड़े हो, ठीक है, तो अब क्या है, हवाएं, आप समुद्र की तरफ मुंह करके खड़े हो तो समुद्र पे हाई प्रेशर है, तो वहां से हवाएं आपके पास आ रही है, ये कहलाएगी सी ब्रीज। इसीलिए आप देखोगे क्या दिन में लोग समुद्र के किनारे, तालाब के किनारे, जहां पे पानी है वहां जाके बैठ जाते हैं, क्योंकि वो वाटर बॉडी का मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस होता है। आया समझ में? ठीक है, तो ये हो गया। अब इसी का अपोजिट क्या कर दो, लैंड ब्रीज कर दो कि रात हो गई, सूरज दादा गए, चंदा मामा आए, ठीक है, चंदा मामा आए, लेकिन आप आपकी जगह पर ही खड़े रहो, आपको कहीं नहीं जाने देना हम, ठीक। तो अब क्या होगा कि अब मैंने बताया जमीन तो बहुत जल्दी ठंडी भी हो जाएगी वापस, लेकिन ये पानी ठंडा नहीं होगा। अब पानी दिन भर में बोला कि भैया दिन भर में तो गर्म हुआ हूं मैं, अब पानी गर्म रहने वाला, तो पानी पे लो प्रेशर बन जाएगा, यहां हाई प्रेशर बन जाएगा। तो अब विंड कैसे, विंड्स कैसी चलेगी, अब जमीन से पानी की तरफ, तो वो लैंड ब्रीज कहलाती है, जो रात में अधिकतर चलती है लैंड ब्रीज, ठीक। अब देखो क्या है, तो ये कहां पे ऑब्जर्व कर रहे हो आप, ये कोस्टल एरियाज पे ऑब्जर्व कर रहे हो, जहां पे आप पानी के पास हो। तो हमारा जो टॉपिक है ना, टॉपिक क्या है, डिस्टेंस फ्रॉम सी। अगर देखें तो ये अगर देखेंगे तो इंडिया की पोजीशन ऐसी कि लंबी कोस्ट लाइन है हमारे पास। अब ये लंबी कोस्ट लाइन पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, लंबी कोस्ट लाइन पे हमें ये देखने को मिल रहा है कि जो कोस्टल टाउन्स है वहां पे इक्विलेबल climate इसलिए होगा क्योंकि दिन में क्या है, सी ब्रीज जो चल रही है तो वो climate को मॉडरेट कर देती है। रात में आप देखोगे तो लैंड ब्रीज चलेगी, तो यहाँ का climate क्या होते रहेगा, यहाँ का climate, climate मॉडरेट होता रहेगा। लेकिन दिल्ली में जो बैठे हैं तो दिन में गर्मी, रात में भी गर्मी, और विंटर्स में दिन में ठंड तो रात में भी ठंड। यहां पे विंटर्स में ये फायदा मिल जाता है उनको क्या कि विंटर्स में आप देखोगे तो ये मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस जो है तो वो क्या करता रहता है, चीजों को नॉर्मलाइज करके रखता है, इक्विलेबल बनाए रखता है। आगे समझ में ये, ये इंपॉर्टेंट चीज होगी। तो एक्सट्रीम्स ऑफ climate ये, आ, कहां रहेगा, extremes of climate interior land पे। तो अब आपको समझ में आया ना कि इंडिया की लोकेशन जो है, इंडिया की लोकेशन जो समुद्र के पास में, तो वो बहुत हद तक climate को क्या करती है, इन्फ्लुएंस करती है। इसीलिए आप देखोगे तो जो पेनिनसुला पार्ट है इसका climate जो ऊपर का नदर्न प्लेन और माउंटेन वाला रीजन है उससे काफी अलग होता है। यहाँ पे एक्सट्रीम में देखने को मिलेगा, गर्मी भी ठंडी भी सब कुछ। यहाँ पे एक्सट्रीम नहीं होने वाला, यहाँ पे मॉडरेट रहेगा, ठीक है। ये हो गया। तो example compare the climate of Mumbai and Delhi, वही वाली चीज है जो मुंबई और दिल्ली का एग्जांपल आप देख सकते हो कि जो मुंबई में रह रहा है जो दिल्ली में रह रहा है तो climate में कैसे डिफरेंस आ जाता है। नहीं पता है तो रह के देखो दो दो महीने दोनों जगह, ठीक। ये हो गया आगे। अब अगला क्या है, अब अगला है एल्टीट्यूड, ठीक है। एल्टीट्यूड, लैटिट्यूड पढ़ा था वो हमने, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड स्टार्टिंग में। अब हम एल्टीट्यूड की बात कर रहे हैं। एल्टीट्यूड मतलब क्या होता है कि जमीन से कितना ऊपर जा रहे हो आप, वो एल्टीट्यूड होता है, ठीक। जैसे ये देख लो तो ये एरिया जो है इसका एल्टीट्यूड कम है, ये एरिया जो है इसका एल्टीट्यूड ज्यादा है। ये एल्टीट्यूड, ये मतलब ये वर्टिकल मूवमेंट जो रहेगी वो एल्टीट्यूड कहलाएगा, ठीक है। अब आप बोलोगे सर एल्टीट्यूड से कैसे climate इन्फ्लुएंस होता है? जी हाँ होता है, तभी तो पढ़ रहे हैं। देखो समझाते हैं। तो व्हाट इज एल्टीट्यूड, ये आ गया समझ में, vertical movement from the surface is known as altitude. तो हिमालयाज का एल्टीट्यूड बहुत ज्यादा है, नदर्न प्लेन का एल्टीट्यूड कम है। ये एल्टीट्यूड समझ में आ गया। अब देखो, अब ये है कि टेम्परेचर डिक्रीजेस विथ हाइट, ठीक है, ड्यू टू थिन एयर, ठीक है, places in mountain are cooler than places on plains. अब ये चीज समझना, आप कभी हिल स्टेशन गए हो, हिल स्टेशन पे आपने क्या देखा कि वहां पे जाते से आहा आहा वाली फीलिंग आती है। क्यों आती है आहा वाली फीलिंग? क्योंकि आप देखते हो वहां पे चारों तरफ सब कुछ ठंडा ठंडा लगता है। आप गर्मियों में भी जाओगे तो भी अच्छा लगेगा आपको। इसीलिए लोग गर्मी में उठ उठ के कहाँ चले जाते हैं, शिमला चले जाते हैं, मनाली चले जाते हैं, क्योंकि वहां पे आपको टेम्परेचर कम मिलने वाला है। टेम्परेचर कम मिलता क्यों है? तो देखो उसके पीछे का भी कारण समझाता हूं। क्योंकि वहां पे क्या है, एयर थिन होती है, हवा पतली होती है। हवा पतली क्या होता है सर? हवा पतली इन द सेंस मैं आपको समझाता हूं कि जैसे एक ये माउंटेन है, ठीक, ये एक प्लेन एरिया है। अब क्या होता है, सनरेज जब आती है तो सनरेज जो आती है तो सनरेज में जितने भी आप देखते हैं सोलर इंसुलेशन रहती है, तो अधिकतर गैसेस जो रहती है ना, तो हैवी गैसेस जो रहती है कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह, ये क्या करके रखती है, ट्रैप कर लेती है गैसेस को। अब गैसेस को ट्रैप कहां करेगी, नीचे की तरफ। तो नीचे वाला जो एरिया है यहाँ पे बहुत सारे गैसेस हैं, ठीक है, एयर मासेस जो है बहुत ज्यादा होते हैं, ग्रेविटी जो है खींच के रखती है यहाँ पे एयर मासेस को, एक फैक्टर ये भी होता है। तो इस कारण से नीचे क्या है, आपको ऑक्सीजन वगैरह भी सब कुछ मिल जाएगा, सारा सब कुछ मिल जाएगा ज्यादा, और नीचे इसी कारण से क्या है, गर्म हवाएं रहेंगी, ठीक है, गर्म हवाएं। अब जो सरफेस विंड्स हैं वो भी नीचे चल रही होती है, तो गर्म हवाएं आपको नीचे मिलेगी। इस कारण से प्लेन एरिया पे टेम्परेचर कैसा रहने वाला है, ज्यादा रहने वाला है। यही चीज अब आपको उठा के यहाँ से यहाँ खड़ा कर देते हैं हम, ठीक है। तो अब क्या होने वाला है कि आप नीचे से ऊपर चले गए, एल्टीट्यूड जो है तो एल्टीट्यूड के हिसाब से आपकी मूवमेंट ऊपर हो गई है, ठीक है। अब जब आपका एल्टीट्यूड चेंज करा तो यहाँ पे उतनी एयर मासेस नहीं होगी, ग्रेविटी ने भी होल्ड करके नहीं रखी है, और ऊपर क्योंकि क्या है लाइट एयर मासेस हैं, तो जिस कारण से वो उतनी चार्ज्ड अप नहीं रहती है, चार्ज अप नहीं रहती तो गर्म नहीं रहती है, गर्म नहीं रहती तो ठंडा रहता है मौसम, ठीक है। तो यहाँ पे मौसम आपको कैसा देखने को मिलेगा, ठंडा देखने को मिलेगा। आया ना समझ में? ये भी, ये भी इंटरेस्टिंग चीज है। तो इस तरह से क्या है, एल्टीट्यूड भी काफी हद तक climate को इन्फ्लुएंस करता है, कर रहा है। एग्जाम्पल देखना चाहेंगे अगर आप, ये एक्सप्लेन कर दिया मैंने, आई होप एक्सप्लेनेशन वाले पार्ट पे आपको चीजें समझ में आ गई है कि किस तरह से एल्टीट्यूड जो है climate को इन्फ्लुएंस करता है। The more you go up, ठीक है, तो आपको वहाँ पे climate किस तरह का देखने को मिलेगा, आपको कोल्ड टाइप ऑफ climate देखने को मिलेगा। जैसे हिमालयाज पे देख लो, हिमालयाज पे ऊपर ऊपर जाते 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 climate क्यों इतना ज्यादा आप देखते हैं तो बर्फ ही जम गई है सारा सब कुछ, तो इसी कारण से, क्योंकि एल्टीट्यूड ऊपर जाते जा रहा है, एयर मासेस थिन होते जा रही है और thin air masses are cold, ठीक है। और वही प्लेन एरिया पे क्या होती है, हॉट एयर मासेस होती है, ठीक है, डेंस एयर मासेस होती है। अब एग्जाम्पल जैसे अगर देखें तो Agra and Darjeeling are located on the same latitude but temperature of January in Agra is 16 degree Celsius whereas it is only 4 degree Celsius in Darjeeling. क्या है, अब यहां देखो क्या है, तो इस तरह से बोल रहे सर जैसे डरा दिया, ठीक है। तो यहां पे क्या देखने को मिल रहा है आपको कि ये आगरा है, ठीक है, ये दार्जिलिंग है। अब अगर लैटिट्यूड की बात की जाए, ये लैटिट्यूड होते हैं ना, लेटा हुआ लैटिट्यूड, तो ये एक ही लैटिट्यूड पे लगभग लगभग, ठीक है, एक ही लैटिट्यूड पे, एक उत्तर प्रदेश में है और एक आप देख रहे हैं तो वेस्ट बंगाल में है। अब ये जो अलग अलग एल्टीट्यूड पे है, एल्टीट्यूड मतलब क्या, तो देखो लैटिट्यूड तो एक ही है, ठीक है, दोनों का लैटिट्यूड एक ही है। एल्टीट्यूड कैसा हो गया, एल्टीट्यूड मतलब आगरा उतनी ऊँची जगह पे नहीं है जितनी ऊँची जगह पे दार्जिलिंग है। तो अब दिखती बात है कि आगरा में गर्मी लगने वाली है, दार्जिलिंग में आपको क्या, दार्जिलिंग हिल स्टेशन की तरह होता है, लोग घूमने जाते हैं, गर्मियों में भी वहाँ अच्छा लगने वाला है। क्यों? क्योंकि उसका एल्टीट्यूड ज्यादा है। आया ना समझ में? तो ये चीज आपको ध्यान रखना होगी। प्लेस इक्वेटर पे भी है, अगर मान लो कोई सी जगह इक्वेटर पे भी है तो वहाँ पे लैटिट्यूड तो इक्वेटर हो गया, बहुत भयंकर गर्मी होने वाली है। लेकिन अगर वो इक्वेटर पे बहुत ऊपर है, अगर हिमालयाज भी इक्वेटर पे तो होते ना, तो हो सकता है वहाँ पे भी बर्फ जम जाती। आया समझ में? इक्वेटर पे होने के बावजूद बर्फ जम जाती। क्यों? क्योंकि एल्टीट्यूडनल पोजीशन क्या हो गई उसकी, फिर ज्यादा हो गई, ऊपर हो गया ना एल्टीट्यूड वाइज अगर देखा जाए तो वो कहानी रहती है। ये आपको समझ में आया एल्टीट्यूड किस तरह से किसी भी जगह के climate को इन्फ्लुएंस कर, करता है। खास करके इस चीज को ध्यान रखना एल्टीट्यूड कैसे इन्फ्लुएंस करता है, क्योंकि आपको इससे क्या रिलेट कर पाएँगे जब हम इंडियन climate की बात करें तो इंडियन climate काफी हद तक इन्फ्लुएंस हुआ है कि हिमालयाज में अलग तरह का climate है, प्लेन्स में अलग तरह का, प्लेटू में अलग तरह का, क्योंकि एल्टीट्यूड हर जगह का वेरी करता है, कोई ज्यादा ऊँचा है कोई छोटा है, इस तरह से, ठीक है। अब आगे देखो क्या है, आगे ये है रिलीफ। अब ये रिलीफ नाम सुन के कितने लोगों को ऐसा ध्यान है कि हाँ सर वो एक रिलीफ टैबलेट टैबलेट आती है, वो खा लेते हैं तो हमें भी रिलीफ मिल जाए थोड़ा geography से।
रिलीफ नहीं चाहिए ना, geography तो मजेदार चीज है। तो अब देखो रिलीफ जो है, रिलीफ क्या होता है, रिलीफ किस तरह से climate को इन्फ्लुएंस करता है वो समझाता हूं मैं आपको। रिलीफ मतलब क्या है, वहां की फिजियोग्राफी, सिंपल सी चीज है, फिजियोग्राफी जानते हो ना। रिलीफ मतलब वहां की फिजियोग्राफी, मतलब क्या है, माउंटेन्स है, प्लेटू है, प्लेन है, डेजर्ट है, ये होता है रिलीफ। तो रिलीफ भी climate को इन्फ्लुएंस करते हैं, कैसे वो समझते हैं। तो देखो व्हाट इज रिलीफ, ये आ गया ना समझ में, रिलीफ इज फिजियोग्राफी, सिंपल सी चीज है। तो relief affects the temperature, air pressure, direction and speed of wind and the amount of distribution of rainfall. तो अब जैसे अभी जो हमने पढ़ा कि हिमालयास क्या है, इंडियन लैंडमास का एक आ, कह सकते हैं प्रोमिनेंट रिलीफ फीचर है। हिमालयास जो है वो एक प्रोमिनेंट रिलीफ है इंडियन लैंडमास का। अब हिमालयाज आपको पता है क्या air direction and the speed of wind को इन्फ्लुएंस करते हैं, नहीं करते हैं? बिल्कुल करते हैं। साउथ वेस्ट मानसून विंड्स को जाने नहीं देते, उधर से नॉर्थ ईस्ट को आने नहीं देते हैं। वो amount and distribution of rainfall को इन्फ्लुएंस करते हैं, नहीं करते हैं? करते हैं। अगर हिमालयाज नहीं होते तो हमारे यहां से सारी मॉइस्चर लेडन विंड्स तो उड़ के चले जाती। तो उस सेंस में क्या है कि रिलीफ फीचर जो है वो कहां पे कौन से रिलीफ फीचर है वो काफी हद तक इन्फ्लुएंस करते हैं उस जगह के climate को। हिमालय से एग्जांपल आप बोलोगे सर इसके अलावा भी बताओ एक, तो एक बहुत अच्छा एग्जांपल क्या है, ठीक है, बहुत अच्छा एग्जांपल ये है, देखो अब आपकी बुक में नहीं लेकिन मैं बताता हूं आपको कि यहां पे है वेस्टर्न घाट्स, ठीक है, ये वेस्टर्न घाट है। अब वेस्टर्न घाट में क्या होता है, तो इस तरफ से क्या आ रही है, मानसून विंड्स आ रही है। ये जो मानसून विंड्स आ रही है ना, साउथ वेस्ट मानसून विंड्स जो है, तो वो ये वाला जो पार्ट है, मतलब ऐसे देखो ये जो पहाड़ है ना, तो पहाड़ का विंडवर्ड साइड जो है, क्योंकि इस तरफ से हवाएं आएंगी ना, तो जो विंडवर्ड साइड है मतलब जिस तरफ से विंड टकराने वाली है, तो विंडवर्ड साइड में बहुत भयंकर बारिश होगी, ठीक है। It is considered as the one of the wettest area in Indian landmass. Indian landmass में सबसे ज्यादा बारिश जो हो रही है तो मेघालय, मणिपुर, मेघालय, मैसनराम वगैरह वाले एरिया में हो रही है। अब उसके अलावा यहां वेस्टर्न घाट में भी खूब बारिश होती है, खूब भयंकर बारिश होती है। क्यों? क्योंकि जो मॉइस्चर लेडन विंड्स आती है तो उनको वेस्टर्न घाट पहले ही रोक लेते हैं और उनके विंडवर्ड साइड पे बहुत बारिश करवाते हैं। ओरोग्राफिक रेनफॉल होती है जो पहाड़ पे चढ़ते चढ़ते हो रही है। ये सब पढ़ेंगे आप आपकी जो सेकंड बुक है उसमें, ठीक है। तो ये इस तरफ खूब बारिश हो गई है, ये रिलीफ फीचर के कारण बारिश हुई है। लेकिन वहीं पे आप अगर ये वाला साइड देखोगे, ये होता है लीवर्ड साइड, ठीक है, एक विंडवर्ड होता है, एक लीवर्ड होता है। तो जो लीवर्ड साइड है ना, यहां पे बारिश नहीं हो रही है, मतलब ऐसा नहीं कि बूंद, एक बूंद पानी नहीं गिर रहा है, लेकिन अगर आप देख रहे हो कि यहां पे अगर मान लो 400 सेंटीमीटर रेनफॉल हो रही है, 200 सेंटीमीटर से ऊपर रेनफॉल हो रही है, तो यहां पे 30 सेंटीमीटर 40 सेंटीमीटर रेनफॉल हो रही है। डिस्टेंस ज्यादा नहीं है, 50 किलोमीटर का डिफरेंस है, लेकिन क्योंकि रिलीफ फीचर फिजियोग्राफी ऐसी है कि सारा पानी यहां गिर गया, फिर वो विंड्स उड़ के आगे चली जाएगी और आगे बारिश करेगी। ये जो लीवर्ड साइड है यहां बारिश हो ही नहीं पा रही है, लीवर्ड साइड में बारिश नहीं हो पा रही है। तो ये किस कारण से इंफ्लुएंस हुआ है? ये इंफ्लुएंस हुआ है फिजियोग्राफी से, वहां की जो रिलीफ है उसने इंफ्लुएंस किया है। तो the windward side of Western Ghat and Assam receives higher rainfall, तो यहां पे खूब बारिश हो रही है, ठीक है, during June to September, whereas the south eastern plateau remains south southern plateau, sorry, whereas the southern plateau remains dry due to its leeward situation along the Western Ghat. तो ये जो इंडिया है, ठीक है, ये जैसे अगर आप इस चीज, इस डायग्राम से समझेंगे अगर अच्छे से तो समझ में आ जाएगा कि जब विंडवर्ड साइड पे क्लाउड्स आते हैं तो इधर पूरा प्रेसिपिटेशन हो जाता है, लीवर्ड साइड सूखा रह जाता है। और वही कहानी इंडिया में भी होती है क्या कि इंडिया में जो सदर्न पार्ट में ये वाला जो लीवर्ड साइड है, ठीक है, ये जो लीवर्ड साइड है, तो कर्नाटका का जैसे कुछ एरिया है वेस्टर्न घाट में, तो ये क्या रह जाता है, सूखा रह जाता है, उतनी ज्यादा बारिश इसको मिल नहीं पाती है। I hope यहां तक चीजें क्लियर में आई हैं आपको, फैक्ट, क्लियर हो गई हैं। Factors related to location and relief, ये लोकेशन और रिलीफ किस तरह से climate को इन्फ्लुएंस करते हैं, ये कहानी समझ में आ गई आपको, ठीक है। मजेदार टॉपिक्स पढ़े हमने इसमें, हमने ये समझ में आया कि अच्छा इंडिया का climate ऐसा है तो वो क्यों है, क्या-क्या फैक्टर्स है, कैसे इंडिया की पोजीशन, कैसे इंडिया का रिलीफ फीचर जो है वो इन्फ्लुएंस करता है। तो हमारा टॉपिक यहाँ पे कंप्लीट हो गया। एक बार स्नैप रिकैप करते हैं, चुटकी बजाते से रिकैप हो जाएगा। देखो क्या-क्या फैक्टर है, तो लैटिट्यूड देखा हमने, तो लैटिट्यूड के कारण ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल। फिर उसके बाद हमने हिमालयन माउंटेन्स को समझा कि हिमालयन माउंटेन्स के कारण क्या देखने को मिलता है हमें कि हम कोल्ड पोलर विंड से बच जाते हैं और हमारे यहां से पानी उधर जाने नहीं देते हम, ठीक है। जो south west monsoon, uh, moisture laden winds होती है वो आगे नहीं जा पाती, इंडिया में हम उसे ट्रैप कर लेते हैं। Thank you Himalayas. फिर क्या है, distribution of, uh, land and water. Distribution of land and water में हमने देखा कि किस तरह से high pressure low pressure condition बनता है। क्यों? क्योंकि इंडिया में लैंड और वाटर के बीच में एक बहुत अच्छी जुगलबंदी देखने को मिल रही है आपको। फिर अगली चीज हमने क्या देखी, डिस्टेंस फ्रॉम द सी। तो लैंड ब्रीज सी ब्रीज जो है तो वो कोस्टल एरियाज में climate जो है इक्विलेबल होता है, वहीं पे इंटीरियर लैंड में एक्सट्रीम climate होता है। वो फैक्टर कैसे काम करता है वो भी मैंने आपको समझा दिया। अगला एल्टीट्यूड, तो जमीन से ऊपर जाओगे climate बदल जाएगा, जमीन पे climate अलग रहने वाला है। और इंडिया में अलग-अलग फिजियोग्राफिक डिवीजन के अलग-अलग एल्टीट्यूड है, इस कारण से climate भी अलग-अलग होने वाला है। और जब अब फिजियोग्राफिक डिवीजन की बात कर ही दी है आपने, तो वहां पे रिलीफ फीचर को भी जानना समझना है कि इंडिया में जो अलग-अलग रिलीफ फीचर है वो अलग-अलग तरह के climate को जन्म देते हैं, अलग-अलग तरह का climate आपको देखने को मिलेगा। अब क्या है कि कुछ फैक्टर्स ऐसे भी हैं जो एयर प्रेशर और विंड के थ्रू इन्फ्लुएंस करते हैं इंडिया के climate को। आया समझ में? नहीं आया, चलो अभी समझाते हैं। जैसे आप जो climate देख रहे हो इंडिया का कि मानसून टाइप ऑफ climate है, तो ये मानसून टाइप ऑफ climate बनने में नो डाउट हिमालयाज का एक इंपॉर्टेंट रोल है, नो डाउट हमारे यहाँ जो रिलीफ फीचर है वेस्टर्न घाट है उसका एक इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है। ये सारी चीजें तो है ही है, लोकेशन जो लैटिट्यूड है, ठीक है, जो फैक्टर हमने अभी पीछे डिस्कस किए उनका एक इंपॉर्टेंट रोल है, उसको नकार नहीं सकते हम। लेकिन उसी के साथ साथ में क्या है कि कुछ ऐसे फैक्टर्स भी हैं जो एयर प्रेशर और विंड के थ्रू climate को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। तो हम उन्हीं सारे फैक्टर्स को इस वीडियो में स्पेसिफिकली पढ़ने वाले हैं। अच्छे से पढ़ना, ध्यान लगा के पढ़ना, समझ के पढ़ना। मैं आपको कंसेप्ट बता दूंगा, क्यों? क्योंकि आगे आने वाले जो टॉपिक्स हैं ना वो सब्सिक्वेंटली इसी से जुड़े हुए हैं, कनेक्टेड हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या है, climate of india.
Is influenced by air pressure and wind, no doubt. Air pressure जब हमारे यहां लो प्रेशर बनेगा तभी तो हम क्या करेंगे, मानसून विंड्स को बुला पाएंगे। फॉर एग्जांपल जैसे आप इंडिया देखते हो, ये ये इंडिया है, ठीक है, यहां इंडिया में जब क्या होगा, वैक्यूम होगा, लो प्रेशर होगा, एयर मासेज ऊपर उठ रही होगी, तभी तो यहां से दूसरी एयर मासेज आ पाएगी। तो उस तरह से क्या है कि एयर प्रेशर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। एयर प्रेशर के कारण जो हवाएं चलती है वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अभी तक अगर आपको ये समझ में नहीं आया कि एयर प्रेशर क्या होता है, वैसे मैंने आपको पिछले वीडियोस में शॉर्ट में बताया था, अभी समझा देता हूं मैं अब आपको। देखो तो we need to understand the mechanism of following three factors. तीन फैक्टर्स में हम चीजें समझने वाले हैं। ये एयर प्रेशर और विंड में हम तीन चीजें समझेंगे। तो surface wind, upper air circulation क्या होता है, मतलब क्या हो रहा है, एक जमीन है ये, ठीक है, जमीन पे आप खड़े हो, तो अब क्या है कि अगर आप देखोगे तो एयर प्रेशर दो तीन जगह आपको देखने को मिल जाएगी। एक तो आपकी सरफेस विंड क्या चल रही है, आपके ऊपर किस तरह की विंड्स चल रही हैं, ठीक है, और एक और क्या है फैक्टर जो मानसून को, और कौन सी विंड्स हैं, तो जो वेस्टर्न साइक्लोन जो दूसरे जगह से हमारे यहां हवाएं आ रही है। तो हम तीन पिलर्स पे चीजें समझने वाले हैं, जो तीन पॉइंट लिखे हैं आपके, तीनों पॉइंट समझ लेना, कंसेप्ट बिल्डिंग के लिए जरूरी है, आगे काम आएंगे। क्या है पहला पॉइंट देखो, distribution of air pressure and winds on the surface of earth. सबसे पहले जो इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस कर रही चीज वो क्या है, distribution of air pressure and winds on the surface of earth. अब मैं ये मान के चल रहा हूं आपको कुछ नहीं पता है, जीरो से समझा रहा हूं, ठीक है, जीरो से समझा रहा हूं। एयर प्रेशर कैसे काम करता है, देखो एयर प्रेशर ऐसे काम करता है कि यहां पे क्या है, हाई प्रेशर है और यहां पे लो प्रेशर है। अब हाई प्रेशर और लो प्रेशर क्यों बना, तो जो लैंड ब्रीज सी ब्रीज वाला कंसेप्ट मैंने आपको समझाया था कि देखो इस चीज को समझ लेना, आगे फिर रिलेट करेंगे हम। तो यहां पे क्या है, यहां पे आप देख रहे हो कि एयर मासेस ऊपर उठेगी यहां, क्यों? क्योंकि जो सनरेज आ रही है, तो सनरेज ने क्या कर दिया, डायरेक्ट सनरेज मान लो यहां पे आ रही है ना, तो जहां पे सनरेज ज्यादा रहेगी वहां पे एरिया वार्म अप हो जाएगा, ठीक है, पूरा गर्म हो जाएगा यहां पे। अब जब एरिया गर्म होगा तो एयर मासेस भी गर्म होगी, चार्ज अप है एयर मासेस, अब वो एयर मासेस ऊपर उठेगी, ठीक है, वो एयर मासेस ऊपर उठने लगेगी, मतलब क्या होने लगा यहां पे आप देखोगे ना तो चार्ज अप एयर मासेस हैं, तो वो सूर्य की किरणें पाके एनर्जी आ गई उसके अंदर, सनरेज क्या है, एक तरह से सनलाइट एनर्जी है, वो एनर्जी पाके वो ऊपर उठने लगी, ठीक है। अब क्या होगा, ऊपर उठ गई, अब ऊपर भी कहां जाएगी, ऐसा तो नहीं कि सन के पास ही पहुंच जाएगी, आपने बुलाया हम आ गए। अब वो क्या करती है, एक स्पेसिफिक लेवल के बाद जाने पे, ठीक है, ट्रोपोस्फेयर जैसे हम कह रहे हैं, ट्रोपोस्फेयर से और नीचे ही वहां जाके क्या होती है, डाइवर्ज होती है वो, तो ऐसी अलग अलग ब्रांचेस में डाइवर्ज हो जाती है। अब आप बोलोगे सर क्यों, तो यहां पे बहुत सारे मैकेनिज्म्स एक साथ काम करते हैं। दो आपकी जो दूसरी बुक है, ठीक है, फंडामेंटल्स ऑफ फिजिकल geography, तो उससे आपको क्या समझ में आएगा, उसमें आपको ये सारे जो climate वाला यूनिट है ना आपका, उसमें हम पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, तो वहां पे भी मैं आपको चीजें समझाऊंगा। और कि अर्थ घूमता है तो उस कारण से क्या होता है, अलग अलग फोर्सेस काम करते हैं, कोरियोलिस फोर्स और ये सारी चीजें। तो मेनली क्या होता है कि ये जो लो प्रेशर एरिया से विंड्स ऊपर उठती हैं, लो लो प्रेशर एरिया से एयर मासेस जो ऊपर उठते हैं वो डाइवर्ज होते हैं। डाइवर्ज होने के बाद में आगे मूव करेंगे और नीचे सबसीड होंगे। अब सबसीड भी कहीं नहीं बैठ जाओगे, आप एक कुर्सी पे से उठे, अब आप आगे बढ़े, अब कहां बैठोगे? तो आप जिस कुर्सी पे जगह खाली होगी वहीं जाके बैठोगे ना आप, ऐसा थोड़ा ना कहीं भी बैठ जाओगे। तो उस सेंस में क्या है कि ये एयर मासेस ऊपर उठी, क्यों? क्योंकि ये चार्ज अप थी। ऊपर उठने के बाद में डाइवर्ज हो गई, ठीक है, डाइवर्ज होने के बाद में मूव करती है, कहां तक मूव करेगी? अब यहां पे भी अगर मान लो एयर मासेस उठ रही है, यहां पे भी एयर मासेस उठ रही है, तो इन कुर्सियों पे पहले कोई बैठा हुआ है, यहां वो नहीं बैठ सकती है, ठीक है। तो यहां भी मतलब क्या है, सनरेज आ रही है, लेकिन सनरेज जहां आना बंद हो जाएगी, मान लो इस पॉइंट पे सनरेज आना बंद हो गई है, तो वो वहां पे सबसीड कर जाएंगी एयर मासेस, ठीक है, मतलब वो कुर्सी खाली है। सिर्फ एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूं, कुर्सी का एग्जाम्पल मत लिखाना एग्जाम में। तो उस तरह से क्या है, आपको ये चीजें समझ में आई है कि लो प्रेशर से चार्ज अप एयर मासेस ऊपर उठती है, डाइवर्ज होती है, और जहां हाई प्रेशर रहता है, जहां सूर्य की उतनी गर्मी नहीं रहती है, वहां सबसीड होने लगती है, ठीक है, वहां बैठने लगती है एयर मासेस, ठीक है। एयर मासेस यहां सबसीड हो गई, यहां बैठ गई है, ठीक है। अब क्या हो रहा है, ये तो हवा में ऊपर हुआ है, मतलब इसको जमीन पे मत समझना, जैसे ये जमीन है अगर, तो जमीन से एयर मासेस उठी, डाइवर्ज हुई, अब यहां सबसीड होने वाली है, तो ये हवा में ये सारा पूरा ये जो कार्यक्रम बताया मैंने ये हो गया। अब क्या हो रहा है कि यहां पे लो प्रेशर था, ठीक है, यहां पे हाई प्रेशर था। अब यहां पे क्या हो रहा है, हवा में जैसे अगर देखें हम तो यहां पे बहुत सारी एयर मासेस सबसीड होते जा रही है। अब एयर मासेस सबसीड होगी, ये एयर मासेस सबसीड होते जा रही है, सबसीड होते जा रही है, तो ऐसे तो नहीं गड्ढा खोद के अंदर घुस जाएगी, उसे फिर क्या करना पड़ेगा, डाइवर्ज करना पड़ेगा ना। तो वही चीज यहां पे होती है कि फिर एयर जो है वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलने लगती है। ये सिंपल सा जो फिनोमिना मैंने आपको समझाया ये है क्या, ये एयर प्रेशर और विंड जो है सरफेस पे जो अर्थ पे जो विंड चलती है वो विंड किस फिनोमिना के कारण चलती है वो समझाया। देखो यहाँ पे अब जरा थोड़ा सा एनिमेशन देख लेते हैं, समझाने वाला पार्ट क्लियर हो गया कि लो प्रेशर एरिया में एयर मासेस ऊपर उठ रही है ये, ठीक है, ऊपर उठी क्योंकि यहाँ पे आपको दिख रहा है सन है। फिर क्या होता है, अब हाई प्रेशर एरिया जो है, तो जैसे हाई प्रेशर एरिया में सनरेज नहीं रहेगी तो वहां पे एयर मासेस ये नीचे बैठ रही हैं, नीचे बैठ रही हैं। और अब आप जैसे देखोगे तो लो प्रेशर पे ऊपर उठी और हाई प्रेशर पे क्या है, हाई प्रेशर पे ये नीचे बैठ रही है एयर मासेस। इस तरह से क्या है, एक साइकिल चलता है पूरा, और साइकिल में अल्टीमेटली ग्राउंड पे क्या देखोगे आप कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड चलने वाली है। वही चीज यहाँ पे जैसे फिर से देख लो एक बार और, तो लो प्रेशर पे ऊपर उठ गई है, ये ऊपर ऐसे चली, अब हाई प्रेशर पे नीचे बैठी, तो ये high pressure to low pressure wind चलते हुए दिख रही है आपको रेड कलर में, ऐसे सरफेस विंड्स चलती हैं, ठीक है। अब ये climate को कैसे इंफ्लुएंस करती है, तो सिंपल सी चीज आपने जो लैंड ब्रीज सी ब्रीज पढ़ा था ना, उससे समझ लो क्या कि हमेशा एक जगह से जब दूसरी जगह विंड जाएगी, अगर पानी से जमीन पे विंड आ रही है, मान लो यहां पे बीच में समुद्र था, तो समुद्र से मॉइस्चर लेके आएगी वो हवाएं, गर्म हवाएं वो पानी लेके आ जाएगी। तो इस तरह से क्या है, वो पानी लेके आएंगी, मॉइस्चर लेके आएगी, तो climate तो इन्फ्लुएंस करेगी ना, मॉडरेट करेगी नहीं करेगी, करेगी, ठीक। तो ये सिंपल फिनोमिना होगा। अब इसका अर्थ पे अगर इंप्लीकेशन देखोगे आप, तो इस पे इसका अर्थ पे इंप्लीकेशन ऐसे देख लो आप कि ये पूरा अर्थ है, अब अर्थ में क्या होता है, तो आप अगर जैसे देखते हैं ना कि अलग-अलग क्या है, एयर प्रेशर जो है वो अलग-अलग जगह अलग-अलग होने वाला है, क्योंकि अलग-अलग जगह पे क्या, कहीं पे लो प्रेशर कहीं पे हाई प्रेशर होगा। जैसे इक्वेटर पे क्या होगा, लो प्रेशर होगा तो रिलेटिव हाई प्रेशर यहां बन जाएगा। तो इसके चलते क्या अर्थ में अलग-अलग डायरेक्शन में विंड्स मूव करती हैं, ठीक है। हम वही पढ़ रहे हैं, distribution of air pressure and winds on the surface of earth. तो सरफेस ऑफ अर्थ पे अगर आप देखोगे तो कहां हमेशा ये तो आपको पता चल गया, समझ में आ गया क्या कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर पे विंड्स चलने वाली है, ठीक है। तो अब अर्थ में कहीं पे हाई प्रेशर होगा, कहीं पे लो प्रेशर होगा, तो विंड्स हमेशा उस डायरेक्शन में ऐसे चलेगी, ठीक। अब ये जो विंड्स चलेंगी तो ये विंड्स जगह-जगह climate इन्फ्लुएंस करने वाली है, इसे इंडिया के रिलेशन में हम आगे समझने वाले हैं। आगे ना समझ में यहां तक चीजें, ठीक। तो ये विंड्स कैसे चलेंगी आपको ये पता है, और ये विंड्स क्या करने वाली है, climate को इन्फ्लुएंस करने वाली है, आपने ये भी पता कर लिया। अगला फैक्टर देखो क्या है, factor related to air pressure and wind. अगला ये होता है upper air circulation caused by factors controlling global weather and the inflow of different air masses and jet streams. समझो हम इंडिया के कंटेक्स्ट में पढ़ रहे हैं कि what are the factors related to air pressure and wind which affects the climate of India, जो इंडिया के climate को क्या करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं। तो इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस करने में एक इंपॉर्टेंट रोल किसका होता है, अपर एयर सर्कुलेशन का। मैंने समझाया था आपको क्या कि एयर भी दो तरह की चलने वाली है। ये जमीन है तो जमीन पे आपको क्या देखने को मिलेगा, आप यहां खड़े हो, ठीक है, आप कहां खड़े हो, आप यहां पे खड़े हो, आप लो प्रेशर एरिया में खड़े हो, इधर हाई प्रेशर है, तो यहां पे तो ऐसी विंड्स चलने वाली है, सरफेस विंड्स चलने वाली है, ठीक है। ऐसे ठाकुर क्यों बनाया अपन ने, उसके हाथ दे देते हैं। तो अब क्या है कि इधर से हवा चलने वाली है, high pressure to low pressure, ये आपको इन्फ्लुएंस करेगी, ठीक है, ये सरफेस विंड हो गई है और ये आपके climate को भी इन्फ्लुएंस कर रही है। दूसरी जो चीज है वो क्या है, अपर एयर सर्कुलेशन। अब ये जो विंड्स बनी है तो इसके पीछे कारण भी रहा होगा ना, इस तरह से, इस तरह से आपको क्या देखने को मिला होगा, इस तरह से एक पूरा साइकिल बना होगा, एक पूरा साइकिल बना होगा हाई प्रेशर लो प्रेशर का, ठीक है, जैसे इन्हें अलग-अलग हेडले साइकिल, ठीक है, और, अ, फेरल साइकिल, तो ये अलग-अलग साइकिल बनते हैं इस तरह से, ठीक। तो ये जो साइकिल बना है, तो इस साइकिल में आप क्या, अब आपको क्या देखने को मिला इस साइकिल में, आपको देखने को मिला कि ऊपर हवा में भी तो क्या हो रहा है, अपर एयर सर्कुलेशन में भी तो किसी प्रकार से विंड्स चल रही है वो, ठीक है, उनका डायरेक्शन और नीचे जो सरफेस विंड चल रही है उनका डायरेक्शन अलग है कि है नहीं, नहीं है। तो एक तो क्या है अपर एयर सर्कुलेशन क्या चीज है वो समझो आप, कि जो ऊपर की तरफ हवा में चलने वाली है, ठीक है, हवाएं हैं, विंड्स हैं, वो अपर एयर सर्कुलेशन भी climate को इन्फ्लुएंस करेगी। कैसे वो बताऊंगा मैं आपको। Caused by factors controlling global weather and the inflow of different air masses and jet stream. तो इस तरह से कुछ तो क्या है अलग-अलग विंड्स चलने वाली है, ठीक, लोकल विंड्स होंगी अपर एयर सर्कुलेशन में, साथ ही साथ में जेट स्ट्रीम आएगी। अब, अब ये जेट स्ट्रीम क्या है, जेट स्ट्रीम को समझ लो। यहां पे जेट स्ट्रीम अच्छे से समझाता हूं, बहुत कंफ्यूजन होता है इसमें।
जेट स्ट्रीम क्या है तो आप देखोगे तो यहाँ पे आपको मिड लैटिट्यूड जेट स्ट्रीम और सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम या फिर जिसे पोलार जेट स्ट्रीम कहा जाता है इसे सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम कहा जाता है। दो तरह की जेट स्ट्रीम चलती हैं। अभी जो जेट स्ट्रीम चल रही है तो ये है क्या चीज, सिंपल चीज अगर समझें तो फास्ट फ्लोइंग विंड्स हैं, बहुत ज्यादा तेजी से चलने वाली अपर एयर सर्कुलेटरी विंड्स हैं, ठीक है। मतलब ऊपर हवा में, जैसे ये आपका अर्थ है ना, तो ये आपका अर्थ है, आप देख रहे हो, तो ये अर्थ में आपको इस तरह से अगर टू डायमेंशनल देखोगे आप तो क्या समझ में आ रहा है कि ये अर्थ के ऊपर चल रही है, लेकिन इसे थ्री डायमेंशनल इमेजिन करो कि अर्थ के सरफेस से ऊपर चल रही है, ये अर्थ के सरफेस से ऊपर गोल अर्थ को पूरा चक्कर काट रही है। अगर अर्थ है तो अर्थ को ऐसे चक्कर काट रही है इस तरह से, ये अपर एयर सर्कुलेटरी विंड होती है, ठीक है। ये समझ में आ गया अपर एयर सर्कुलेटरी क्या होती है, मतलब जमीन पे नहीं चल रही है। अगला फीचर क्या है जेट स्ट्रीम का, जेट स्ट्रीम क्या होती है, फास्ट फ्लोइंग विंड होती है, मतलब बहुत तेज गति से चलती है, ऐसा नहीं धीरे धीरे चल रही है आराम से होले होले, ये बहुत तेजी से चलती है, 320 किलोमीटर की रफ्तार से चल रही है। तो इस स्पीड से जब ऊपर सरफेस के अपर एयर सर्कुलेशन वाले पार्ट में अर्थ के हवाएँ जो चलती हैं तो वो क्या करती हैं, वो ग्लोबल वेदर जो है, ठीक है, वो ग्लोबल वेदर को क्या करती है, इन्फ्लुएंस करती है, एयर मास जो है वो लेके आती है और वो आ, जिस भी जगह में जाएगी तो वहाँ के climate को इन्फ्लुएंस करने वाली फॉर श्योर। अब मैं आपको थोड़ा सा इसका और डिटेल समझाता हूं। देखो ये अगर अर्थ है आपका, तो आपको मैंने क्या बताया कि अलग-अलग प्रेशर जोन होने वाले, एयर प्रेशर जोन, और सारी चीजें क्यों हो रही है, क्योंकि सनरेज का अमाउंट जो है वो वेरी करने वाला है, ठीक है। सनरेज वेरी करेगा, सनरेज के हिसाब से प्रेशर कंडीशन बदलेगी, प्रेशर कंडीशन के हिसाब से विंड्स का फ्लो, इनफ्लो, आउटफ्लो बदलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे अगर आप देखोगे तो ये हो गया क्या, लो प्रेशर एरिया, इक्वेटर है ना, इक्वेटर पे सनरेज ज्यादा है, ये सन है अगर मान लो, तो सन ऐसा सीधा नहीं होगा, ये सन हो गया, चलो ठीक है, ये सनरेज आ रही है तो इक्वेटर पे ज्यादा आ रही है, तो इक्वेटर से इक्वेटर पे क्या बनेगा, लो प्रेशर बनेगा। यहाँ से एयर मासेस ऊपर की तरफ उठी, ठीक, ऊपर की तरफ उठने के बाद डाइवर्ज होंगी, डाइवर्ज होने के बाद में सबसीड करेंगी वो, तो एयर मासेस यहाँ सबसीड कर गई, ठीक है। अब आगे देखो क्या है, ये एयर मासेस इधर भी उठेगी, साउथ पोल में भी ऐसे ही जाएगी और यहाँ सबसीड कर जाएगी। सबसीड कहाँ करेगी, जहाँ पे रिलेटिवली सनरेज कम जा रही है, ठीक है, जो कुर्सी खाली है, तो यहाँ पे सनरेज को नीचे से क्या मिल रहा था, नीचे से बहुत ज्यादा आ, कह सकते हैं कन्वेक्शनल करंट्स ऊपर नहीं उठ रही थी ना, तो यहाँ पे सबसीड कर गई वो एयर मासेस, ठीक है। तो ये एरिया जो बन गया, ये क्या बन गया, हाई प्रेशर वाला एरिया बन गया, ठीक है। वैसे ही नॉर्थ में, वैसे ही साउथ में ये हाई प्रेशर वाला एरिया बन गया, ठीक। अब क्या होता है, यहाँ से आप जैसे देखोगे यहाँ हाई प्रेशर है, तो इस तरफ क्या बनता है, एक रिलेटिव लो प्रेशर बनेगा। अब आप बोलोगे सर आप तो ऊपर और लैटिट्यूड पे चले गए, यहाँ तो ठंडा है, फिर यहाँ लो प्रेशर कैसे बनेगा? तो ये समझना, ये लो प्रेशर जो बना है सूर्य की किरणों के कारण नहीं बना है। नो डाउट कि यहाँ पे टेम्परेचर जो है, सनरेज जो है कम आ रही है, लेकिन ये हाई प्रेशर और ऊपर पोल का हाई प्रेशर। अब हाई प्रेशर पे तो आपको पता है क्या होती है, विंड्स सबसीड होने वाली है ना, मतलब नीचे बैठने वाली है विंड्स, ये विंड्स नीचे बैठने वाली है। हाई प्रेशर पे, यहाँ पे भी हाई प्रेशर है तो ये विंड्स नीचे ही बैठेगी। यहाँ पे हाई प्रेशर वाले एरिया से विंड्स ऊपर नहीं जाएंगी, कन्वेक्शनल करंट्स ऊपर नहीं उठेगा ना, क्योंकि वहां उनको एनर्जी नहीं मिल रही है, तो यहाँ विंड सबसीड ही होने वाली है। अब यहाँ सबसीड हो रही है तो सरफेस पे हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलेगी, ठीक। तो अब क्या होता है कि दो हाई प्रेशर के बीच में एक रिलेटिव लो प्रेशर बनता है। रिलेटिव समझ रहे हो ना, रिलेटिव मतलब क्या है कि वो सूर्य की डायरेक्ट किरणों के कारण नहीं बन रहा है, वो इसलिए बन रहा है क्योंकि दो तरफ हाई प्रेशर है। तो यहां से सरफेस विंड ऐसी चलेगी तो यहां लो प्रेशर बन जाएगा, ये जो बनेगा लो प्रेशर तो ये पोलार एरिया में बन रहा है, मतलब एग्जैक्टली पोलार नहीं कहेंगे हम, तो ये जैसे 66 डिग्री के आसपास ये क्या है, ये वाला जो लो प्रेशर बेल्ट बन रहा है। ये लो प्रेशर बेल्ट किसको जन्म देगा, तो ये मिड लैटिट्यूडनल जेट जो है ना, पोलार जेट स्ट्रीम जिसे कहा जाता है, उसे जन्म देगा। जन्म कैसे देगा वो भी मैं समझाऊंगा आपको। ये आ गया समझ में। तो आपको ये क्लियर रखना होगा कि यहां से एयर मासेस क्या हो रही है, ऊपर उठ रही है, इधर की तरफ जा रही है और इधर की तरफ सबसीड हो रही है, ठीक है, ये एयर मासेस ऊपर उठ रही है, ठीक। अब ये लो प्रेशर है, इधर हाई प्रेशर है, तो अब यहां एक ब्रांच ऐसी भी जाएगी जो यहां पे सबसीड हो जाएगी, ठीक है, एक ब्रांच ऐसी जाएगी तो जहां पे सबसीड हो जाएगी, दो दो ब्रांचेस अगर निकालें तो एक ब्रांच ऐसी सबसीड हो जाएगी यहाँ पे, ठीक है। हाई प्रेशर पे ब्रांचेस सबसीड कर रही है एयर मासेस की, लो प्रेशर पे ऊपर उठ रही है। ये कहानी यहां तक समझ में आई। अब देखो क्या है, तो आप जैसे देखोगे ना तो ये जहां पे जॉइंट है, जॉइंट है इन द सेंस कि ये जॉइंट पे एयर मासेस क्या हो रही है, या तो कन्वर्ज हो रही है, जैसे मान लो अगर लो प्रेशर एरिया है तो लो प्रेशर एरिया में एयर मासेस ऊपर उठेगी और डाइवर्ज हो जाएगी। हाई प्रेशर एरिया है तो एयर मासेस ऊपर उठेगी, ठीक है, ऊपर उठने के बाद में अपर एयर सर्कुलेशन में फ्लो करेगी, ठीक है, डाइवर्ज होने के बाद में, और नीचे फिर सबसीड होने लगेगी, मतलब कन्वर्ज हो रही है। तो ये जो दो जंक्शन बनने वाले हैं, यहां पे क्या है, यहां पे आप देखोगे तो एयर मासेस स्टेबल है, ठीक है, एक तरह से आ रही है जा रही है, और ऊपर जो एक एयर मास का क्लाउड बना है वो स्टेबल है वहां पे। अब वो स्टेबल है यहाँ पे, ठीक है। अब ये आप इसको ऐसे थ्री डी इमेजिन करो जरा, ये अर्थ का मान लो ऐसा पूरा यहाँ पे कर्वेचर है एक, ठीक है, इमेजिन करो ये अर्थ का एक पूरा का पूरा ऐसा कर्वेचर है, तो ये एयर मास यहाँ पे पूरे पार्ट पे क्या एक ऐसी एयर मास रहेगी, क्यों? क्योंकि सरफेस से क्या हो रहा है, ये सरफेस है तो सरफेस से एयर मास जैसे उठ रही है और कन्वर्ज डाइवर्ज कन्वर्ज हो रही है इस तरह से। तो ये जो एरिया बना है, ठीक है, ये एरिया क्या बना है, जो जॉइंट पे जो कर्वेचर पे एरिया बना है वो एक तरह से वॉइड है, ठीक है, वॉइड एयर मासेस है, वहां पे रुकी हुई हवाएं हैं। अब क्या होता है, रुकी हुई हवाएं, अब ये अर्थ रुका हुआ नहीं है, लेकिन अर्थ क्या कर रहा है, घूम रहा है, गोल गोल घूम रहा है ना। तो अर्थ जब घूम रहा है, रोटेट कर रहा है, तो उस रोटेशन के चलते जो एयर मास है, ये एयर मास भी क्या करने लगेगा, घूमने लगेगा, कोरियोलिस फोर्स लगेगा इस पे, ठीक है। कोरियोलिस फोर्स जब इस पे लगेगा तो ये कोरियोलिस फोर्स क्या करने वाला है पता है आपको, यहां पे जब ये अर्थ घूमेगा तो अर्थ ये वॉइड एयर मास को भी घुमाएगा, और अर्थ जब घूमेगा तो वॉइड एयर मास भी घूमेगी ऊपर एटमॉस्फेयर में, वॉइड एयर मास और तेजी से घूमेगी। तो वॉइड एयर मास जो रहती है वो क्या कहलाती है, वो कहलाती है जेट स्ट्रीम। आगे समझ में, जेट स्ट्रीम कहां से आई है, Fast flowing upper air circulatory winds होती हैं, ठीक है। वो कैसे क्रिएट होती है ये भी मैंने आपको बता दिया। ये अर्थ के घूमने के साथ में क्या होता है, जब कोरियोलिस फोर्स उस पर काम करता है तो वो कोरियोलिस फोर्स के चलते वो बहुत तेजी से घूमती है, अर्थ के साथ साथ घूमती है, इस तरह से चारों तरफ गोल चक्कर मारती है। अब वो विंड क्या करने वाली है, मान लो ठंडे रीजन से आ रही है तो ठंडे रीजन से या फिर ओशन के ऊपर से आ रही है बहते हुए, तो वो क्या लेके आएंगी, वहां से मॉइस्चर लेके आएगी, ठीक है। कहीं पे इन्फ्लुएंस करेगा वो मॉइस्चर जो आया तो हो सकता है किसी ड्राई एरिया को इन्फ्लुएंस कर दे, इंडिया को इन्फ्लुएंस कर दे। अब यहाँ पे जो मैंने आपको बताया ना मिड लैटिट्यूडनल या फिर पोलर जेट स्ट्रीम जो है, तो ये जो लो प्रेशर बना है, ठीक, इस लो प्रेशर पे क्या होगा, यहाँ पे मिड लैटिट्यूडनल या फिर पोलर जेट स्ट्रीम ओरिजिनेट होगी, और ये जो हाई प्रेशर बना है इस हाई प्रेशर एरिया पे आपको सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम मिलेगी, क्योंकि ये जो एरिया पे हाई प्रेशर बन रहा है वो वो एरिया क्या है, ये वाला एरिया है 23 डिग्री या फिर कह लो 30 डिग्री, 23 डिग्री से 30 डिग्री के बीच का, मतलब इंडिया का जो नदर्न प्लेन वाला एरिया वो वाला एरिया। तो यहाँ पे जो हाई प्रेशर बना है उस हाई प्रेशर पे आपको sub tropical jet stream normal condition में बहती हुई दिखेगी, ठीक है। जब सन इस पोजीशन पे होगा, ये सन की पोजीशन अभी ध्यान रखना है, जब सन इक्वेटर पे होगा, क्योंकि सन की पोजीशन से ही पूरा खेल है। आगे मैं आपको Next Video में आईटीसीजेड के बारे में समझाऊंगा, वो भी शिफ्ट होता है, वो शिफ्ट होता है तो पूरी की पूरी कहानी शिफ्ट हो जाएगी। ये क्या है देखो, हाँ एक बहुत अच्छी चीज, मतलब ऐसा रहता है ना, आप गाड़ी देखने गए, बंद स्टेट में गाड़ी ये है, चालू होने में पूरे सब कुछ बदल जाएगा गाड़ी का। तो वो वैसी कहानी की नॉर्मल कंडीशन ये है, जब सन इक्वेटर पे है तब कंडीशन ये है, लेकिन अब ये सन की मूवमेंट सब कुछ चेंज करेगी। अभी आप आईटीसीजेड समझोगे तब चक्कर खाओगे एक बार, लेकिन समझा देंगे अच्छे से, ठीक है। तो सन की मूवमेंट के साथ में क्या होने वाला है, और चीजें भी मूव करेगी, वो भी ध्यान रखना, अभी वो हम डिस्कस करेंगे आगे, ठीक। ये आगे क्लियर हो गया। तो आपको ये समझना है कि अपर एयर सर्कुलेशन जो है तो caused by the factors controlling global weather and the inflow of different air masses and jet streams. तो जेट स्ट्रीम्स जो आ रही है अलग अलग, वो क्या कर रही है, वो इन्फ्लुएंस कर रही है climate को। कैसे climate को इन्फ्लुएंस कर रही है इंडिया के, वो हम आगे पढ़ेंगे अभी जब विंटर सीजन के बारे में पढ़ेंगे। तो अभी हम फैक्टर्स पढ़ रहे हैं, factors related to air pressure and wind. कौन कौन से फैक्टर एयर प्रेशर और विंड से जुड़े हैं, तो आपने सरफेस विंड्स के बारे में पढ़ लिया, अपर एयर सर्कुलेशन में जो विंड्स चल रही है उनके बारे में पढ़ लिया, जेट स्ट्रीम के बारे में पढ़ लिया। ये सारी चीजें इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस करने वाली है। समझ आ रहा है यहां तक? ठीक है। अब आगे देखो क्या है, इनफ्लो ऑफ वेस्टर्न साइक्लोन। अब ये वेस्टर्न साइक्लोन भी क्या है, साइक्लोन एक तरह का विंड है, ठीक है, एक विंड लेके आ रहा है वो। अब ये वेस्टर्न साइक्लोन जो आ रहे हैं वो भी इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। ये आपने नाइन्थ में भी पढ़ा है, ठीक है। वैसे तो सारी चीजें नाइन्थ में पढ़ी है आपने, मतलब लगभग लगभग इससे जुड़ा हुआ टॉपिक आपने नाइन्थ में पढ़ा है, ठीक। तो अब यहां पे क्या है देखो, वेस्टर्न साइक्लोन जो है, तो inflow of western cyclones known as western disturbances during the winter seasons. Winter season में ये जो वेस्टर्न साइक्लोन आते हैं तो इन वेस्टर्न साइक्लोन को वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस की तरह कहा जाता है। कहां से आते हैं, क्या करते हैं, वो पूरी कहानी मैं आपको समझाता हूं। वर्ल्ड मैप, वर्ल्ड मैप में अगर आप देखोगे ये वाला रीजन जो है तो ये टेम्परेट रीजन हो गया, ठीक है। टेम्परेट रीजन मतलब क्या है कि यहां पे सब ट्रॉपिकल के ऊपर टेम्परेट, यहां यहां पे एटमॉस्फेयर ठंडा रहने वाला, एकदम चिल्ड, ठीक है। अब यहां पे एक मेडिटेरेनियन सी है, ये यूरोप और अफ्रीका से लगा हुआ। मेडिटेरेनियन सी में क्या बनती है, क्लाइमेटिक कंडीशंस ऐसी डेवलप हो जाती है। ये जो आपकी सेकंड पार्ट है बुक की, तो वहां पे मैं आपको जब समझाऊंगा चीजें तो और रिलेट करवाते जाऊंगा कि यहाँ पे साइक्लोन बनते हैं, ठीक है, यहाँ पे साइक्लोन बनते हैं, जो टेम्परेट साइक्लोन बनते हैं। तो ये साइक्लोन क्या करते हैं, साइक्लोन के कारण आप देखोगे तो वहां का पूरा एटमॉस्फेयर क्या हो गया, ठंडा हो गया, मॉइस्चर बढ़ गया वहां पे। अब अभी ऊपर हमने देखा जेट स्ट्रीम चल रही है, बोलो हाँ, तो वो जो जेट स्ट्रीम ऊपर चल रही है ना, वो जेट स्ट्रीम क्या करने वाली है, ये जो सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम होगी तो वो वहां से मॉइस्चर उड़ा के ले आएगी, ठीक है। वो वेस्टर्न साइक्लोन, मतलब वहां पे वेस्टर्न वर्ल्ड में आप देख रहे हो साइक्लोन आए हैं, वो साइक्लोन के चलते मॉइस्चर उड़ के आएगा इंडिया में। अब इसी सेंस में तो कहा गया है कि there are factors related to air pressure and wind. ये विंड और एयर प्रेशर क्या करने वाले, जगह जगह का climate, खास करके जैसे हम देखें हमारी कंट्री के पर्सपेक्टिव से तो इंडिया का climate इन्फ्लुएंस करने वाले हैं। तो यहां से क्या होने वाला है, यहां से मॉइस्चर उड़ के आएगा और वो इंडिया में बारिश करवा देगा, इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस करेगा। विंटर्स में बारिश हो जाएगी, विंटर में बारिश, विंटर्स में बारिश इसी कारण से होती है। तो इसे हम किस कैटेगरी में डालेंगे, इसे हम इस कैटेगरी में डालने वाले हैं कि inflow of western cyclone, western cyclone हमारे यहां उड़ के आ गए, ठीक है, नोन एज वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस। और क्योंकि क्या है उस समय पे हो सकता है कि वो आ, वेस्ट में वो साइक्लोन आए तो वो वहां डिस्टर्बेंसेस क्रिएट कर रहे हैं ना बहुत ज्यादा, और कभी-कभी क्या होता है इंडिया में जब बारिश की जरूरत नहीं तब बारिश कर जाएंगे तो डिस्टर्बेंस ही क्रिएट करने वाले हैं, तो इन्हें वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस कहा जाता है ड्यूरिंग विंटर सीजन, ठीक है। और यही विंड्स जो है, ये वेस्टर्न साइक्लोन की जो विंड्स हैं, तो ये ट्रॉपिकल डिप्रेशन कहलाती है during south west monsoon period, ठीक है, ट्रॉपिकल डिप्रेशन कहलाती है साउथ वेस्ट मानसून पीरियड में, क्योंकि उस समय पे बेल्ट शिफ्ट होते रहते हैं, जो प्रेशर बेल्ट रहते हैं, आईटीसीजेड के बारे में भी आगे पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है, तो वो शिफ्ट होते रहते हैं। और इसी कारण से क्या होता है कि हमारे यहाँ रेनफॉल जो है, समझाया मैंने भी आपको कि हमारे यहाँ रेनफॉल को काफी हद तक इन्फ्लुएंस करते हैं वेस्टर्न साइक्लोन्स, वेस्टर्न साइक्लोन्स हमारी रेनफॉल को इन्फ्लुएंस करने वाले हैं। ये आ गया समझ में, ये भी सिंपल सी सटीक सी चीज थी। अब देखो क्या है, the mechanism of these three factors can be understood with reference to winter season and summer season. अब आपकी बुक में स्पेशल रेफरेंस दी है क्योंकि क्या है, ये फिनोमिना थे, फिनोमिना मैंने आपको समझा दिया कि इस, इस तरह से ये ये चीजें होती है, मतलब एयर प्रेशर और विंड में, एयर प्रेशर और विंड जो है वो तीन फ्रंट पे, surface wind, upper air circulation और विंटर वेस्टर्न साइक्लोन, इन तीन फ्रंट पे क्या करते हैं, इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस करते हैं। क्वेश्चन आपका यही बनेगा कि how air pressure and wind influences the climate of India, बताओ। तो अब आपको ये तीन फ्रंट पता हो गए। अब इन ये जो तीन पिलर्स आपने देखे कि हाँ सरफेस विंड होती है, अपर एयर सर्कुलेशन में सर्कुलेटरी विंड्स होती है और ये वेस्टर्न साइक्लोन होते हैं, ये इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस करते हैं। लेकिन ये तीनों चीजें इंडिया के climate को विंटर सीजन में अलग तरीके से इन्फ्लुएंस करती है, समर सीजन में अलग तरीके से इंफ्लुएंस करती है। जी हाँ, ये मजेदार चीज है। मतलब सर्कुलेटरी विंड्स जो है, अपर एयर सर्कुलेटरी विंड्स, वो विंटर सीजन में कुछ और होगी, समर सीजन में कुछ और होगी। सरफेस विंड्स जो है वो विंटर सीजन में कुछ और होगी, समर सीजन में कुछ और होगी। ये जो, अ, साइक्लोन की बात कर रहे हो आप, तो ये वेस्टर्न साइक्लोन्स विंटर में कुछ और इंपैक्ट क्रिएट कर रहे होंगे, समर में कुछ और इंपैक्ट क्रिएट कर रहे होंगे। आया ना समझ में? तो हम क्या करेंगे, विंटर और समर सीजन के पर्सपेक्टिव से दोनों चीजों को समझेंगे, लेकिन उससे पहले हम कुछ बेसिक कंसेप्ट जान लेंगे। बेसिक कंसेप्ट्स में क्या क्या है, जैसे आईटीसीजेड में आपको स्पेसिफिकली ना अच्छे से टॉपिक्स को कनेक्ट करके बताऊंगा कि आईटीसीजेड आखिर है क्या चीज, वो कैसे काम करता है, उससे क्या होता है क्या नहीं होता है, सारी चीजें। फाइन। तो देखिए पूरा खेल वैसे क्या है, जो टॉपिक का नाम लिखा है ना, नेम गेम है पूरा का पूरा, कि अगर आपको यह समझ में आ गया कि इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन, ठीक है, इस टॉपिक को अगर आपने अच्छे से समझ लिया तो आपको क्या है ये वो भी समझ में आ जाएगा। मतलब नाम में ही मीनिंग छुपा है उसका। देखो इंटर ट्रॉपिकल मतलब ये ट्रॉपिकल एरिया होता है, ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ये जो एरिया ये ट्रॉपिकल एरिया हो गया। इंटर ट्रॉपिकल मतलब इसके बीच में कुछ कुछ हो रहा है। अब इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस क्या हो रहा है, यहां पे कन्वर्ज हो रहा है। कन्वर्ज होना, पास में आना, कौन आ रहा है पास में, तो यहां पे विंड्स जो है इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस, तो in this region, inter tropical region, winds are converging, ठीक है, and the zone where the winds are converging is known as intertropical convergence zone, ठीक है। सिंपल था, एकदम सिंपल था कि वो एरिया जहां पे, ये वाला जो एरिया है ना, ये वाला जहां पे मतलब पूरा जो रीजन है इंटरट्रॉपिकल रीजन, उस रीजन में जब विंड्स कन्वर्ज कर रही है और कन्वर्ज करते हुए जब वो जो जोन बनाती है, उस जोन को इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन कहा जाता है। एज सिंपल एज दैट। ये क्लियर हुआ। अब आप सोच रहे होंगे सर ये विंड्स कन्वर्ज क्यों कर रही है, ठीक है, ये विंड्स कन्वर्ज क्यों कर रही है, तो वो भी समझाता हूं। देखो जरा डेफिनेशन पर अगर हम चलें तो क्या है, तो the intertropical convergence zone is a low pressure zone. अब लो प्रेशर जोन कह रहे हैं हम इसे, लो प्रेशर जोन क्यों कह रहे हैं, तो मैंने आपको भी पिछले वीडियोस में समझाया है, एक बार फिर से बता देता हूं कि इक्वेटर पे क्या है। इक्वेटर पे जैसे ये इक्वेटर है, ये वाला पार्ट, यहां पे सनरेज डायरेक्ट आने वाली है, ठीक है। अब बोर्ड के बाहर ही हो जाऊंगा तो इसके लिए यहां से हम सन यही बना देते हैं। तो सनरेज जो है, तो इस रीजन में सनरेज आती है, सनरेज आने के कारण क्या होता है, अब आपको यह पता है जहां डायरेक्ट सनरेज आएंगी वहां पे टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, वहां की एयर मासेस ऊपर उठेगी, एयर मासेस ऊपर उठेगी मतलब वो लो प्रेशर एरिया बनेगा, तो ये लो प्रेशर जोन होता है, ठीक है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखना कि आईटीसीजेड कहां पे होगा, जहां लो प्रेशर होगा। अब एक हिंट मैं आपको देता हूं, अब आपने सुना होगा क्या कि सन सन के रेफरेंस में जब अर्थ मूव करता है, जैसे ये सन है फॉर एग्जांपल, ठीक है, ये सन है, मेरा हाथ ये वाला जो है ये सन है, ये अर्थ है, तो अब सन तो अपनी जगह पे रहने वाला है, स्टेशनरी है, अर्थ ऐसे मूव करने वाला है, तो एक पॉइंट पे डायरेक्ट रेस सन की कहां जा रही होगी, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पे। और दूसरे समय में, साल के दूसरे सीजन में, जैसे अब जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जब विंटर्स होते हैं तब क्या होगा, सन की डायरेक्ट रेस कहां जा रही होगी, सन की डायरेक्ट रेस जा रही होगी ट्रॉपिक ऑफ, पहले कैप्रिकॉन थी अब कैंसर पे आ गई, ठीक है। तो अब क्या देख रहे हैं कि डायरेक्ट सनरेज जो है वो भी शिफ्ट होती रहती है। और आईटीसीजेड कहां बनने वाला है, ये लो प्रेशर बेल्ट होने वाला है, लो प्रेशर जोन होने वाला है। तो लो प्रेशर कहां होगा, वो लो प्रेशर भी इसी तरह से शिफ्ट करेगा। तो नॉर्मली हम देखते हैं इक्वेटर पे रहेगा, ठीक है, नॉर्मली इक्वेटर पे रहने वाला है, ठीक है। डेफिनेशन पे वापस अगर आते हैं तो ITCZ is a low pressure zone located at the equator, normally equator पे रहने वाला है, वेयर ट्रेड विंड कन्वर्ज। अब ट्रेड विंड कन्वर्ज आपको यह भी बता दिया मैंने कि जहां पे क्या हो रहा है, विंड्स जो है ट्रॉपिकल रीजन की विंड्स कन्वर्ज हो रही है, दोनों तरफ से विंड्स आके मिल रही है। अब ये कन्वर्ज क्यों हो रही है यहां पे देखो, तो यहां पे क्या है, हाई प्रेशर, ठीक है, ये वाले पॉइंट पे हाई प्रेशर है, ये वाले पॉइंट पे क्या है, लो प्रेशर है, और ये वाले पॉइंट पे क्या है, हाई प्रेशर है। High pressure, low pressure, high pressure, ये आ गया समझ में। अब आपको ये भी पता था विंड्स कहां से कहां चलती है, हाई प्रेशर से चलती है लो प्रेशर, हाई प्रेशर से चलती है लो प्रेशर, ठीक है, ये क्लियर हो गया। तो विंड्स इसलिए कन्वर्ज कर रही है क्योंकि दोनों तरफ, बाकी दोनों तरफ हाई प्रेशर है, बीच में लो प्रेशर है, तो विंड्स उस लो प्रेशर पे कन्वर्ज कर रही है। अभी आपके मन में सवाल आया होगा, ठीक है सर आपने जितना बताया उतना समझ आ गया, लेकिन ये टेढ़ी टेढ़ी क्यों जा रही है, ठीक है, नशा कर लिया है क्या विंड्स ने? तो अब देखो यहां पे समझो, टेढ़ी टेढ़ी जा रही है, उसके पीछे कारण है कोरियोलिस फोर्स, ठीक है, यहां पे कोरियोलिस फोर्स काम करता है। मतलब आप देखोगे प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स होता है एक। प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स क्या होता है, थोड़ा सा फिजिक्स पढ़ते हैं हम, कि आप देख रहे हो यहां पे हाई प्रेशर है, मतलब यहां पे एयर मासेस सबसीड कर रही है। एयर मासेस जब यहां पे सबसीड कर रही है, थ्री डी इमेजिन करो, यहां एयर मासेस सबसीड करते जाएगी तो सबसीड करने के बाद में ऐसे मूव करेगी नीचे, ठीक है, ऊपर से गई अब नीचे मूव करेगी सरफेस पे, तो यहां प्रेशर ज्यादा हाई प्रेशर, तो वो लो प्रेशर की तरफ। दिखती बात है, एक बलून लेना, एक बलून को क्या करना, पूरे तरह से फुला लेना। अब जब आप इस तरफ से दबाओगे बलून को तो वो हवा इस तरफ भागेगी, क्योंकि इधर हाई प्रेशर हो रहा है, यहां पे कोई प्रेशर नहीं आ रहा है, तो वो हवा इस तरफ भाग ली, ठीक है। तो वही चीज होती है, वही चीज यहां पे होती है कि हाई प्रेशर के चलते क्या है कि अब विंड्स ऐसे मूव करेगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर। अब लेकिन ये प्रेशर ग्रेडियंट फोर्स काम कर रहा है, लेकिन ये जो अर्थ है ना, इतना आसान नहीं है चीजें। क्यों? क्योंकि अर्थ ऐसा स्टेशनरी थोड़ा है कि एक जगह पे प्रेशर विंड्स दब रही है तो दूसरी जगह पे इधर चले जाएगी, ये अर्थ भी तो घूम रहा है इस तरह से। अब जब अर्थ घूम रहा होता है तो अब दिखती बात है कि ये विंड्स हैं, ठीक है, ये अर्थ के मूवमेंट पे जो विंड्स यहां से मैं छोड़ूंगा तो ये सीधी नीचे जाएगी क्या? नहीं जाएगी, कभी नहीं जाएगी। क्यों नहीं जाएगी? देखो आप समझना क्या होता है, ये अर्थ है, अर्थ घूमा जोर से, अब ये जो विंड्स है, विंड्स जब आएगी नीचे तो आपने इमेजिन किया होगा, इस चीज को ऑब्जर्व किया होगा, आप अगर चलती गाड़ी पे से या फिर जो मेरी गो राउंड जो होता है एक, ठीक है, उस पर घूम रहे हैं गोल गोल, उसमें से कुछ सामान छोड़ना, मेरी गो राउंड पे से कुछ सामान छोड़ना घूमते हुए मेरी गो पे से, तो क्या होगा, वो जो गोल चक्री वाला झूला है ना, वो क्या करेगा, आप जैसा सामान छोड़ोगे तो सामान पीछे की तरफ जाएगा नहीं जाएगा, जाएगा ना, क्योंकि आपका डायरेक्शन ऐसा ऊपर से नीचे था और वो पीछे की तरफ सामान चले जाएगा। तो वो कोरियोलिस फोर्स का इफेक्ट होता है, ठीक है, कोरियोलिस फोर्स का इफेक्ट होता है। अब उसे यहां समझो, अर्थ पे अगर आप समझोगे तो अगर अर्थ स्टेशनरी रहता तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर सीधे विंड आ जाती है, लेकिन अर्थ स्टेशनरी नहीं है, ठीक है, हमारा सिलेबस बढ़ गया। अर्थ घूमा, अब अर्थ के घूमने से क्या हुआ कि ये जो सीधी विंड्स आ रही थी हाई प्रेशर से लो प्रेशर, तो वो रोटेटरी है, कोरियोलिस फोर्स काम करेगा, तो नदर्न हेमिस्फीयर में विंड ऐसी आ रही है, सदर्न हेमिस्फीयर में विंड ऐसी आ रही है, तो विंड के डायरेक्शन पे बहुत कुछ डिपेंड करने वाला है। अब ये अर्थ घूमा और इस तरफ से आप कहां जा रहे हो, आप जैसे देखोगे तो साउथ से नॉर्थ में जाओगे तो आप डिफ्लेक्ट इस तरफ कर जाओगे, ठीक है। जैसे सामान आपका अगर मान लो ऊपर की तरफ छोड़ोगे तो ऊपर की तरफ सामान आपने फेंका तो वो पीछे की तरफ जाएगा, और आप चलते हुए मैरी गो राउंड पे से सामान नीचे की तरफ फेंकोगे तो पीछे की तरफ जाएगा, ठीक है। तो जब विंड्स का डायरेक्शन ऐसा होने वाला है, मतलब नॉर्थ टू साउथ में या फिर नदर्न हेमिस्फीयर में, तो नदर्न हेमिस्फीयर में जब विंड्स आएंगी तो वो किस तरफ टिल्ट कर गई, आप देखोगे वो राइट की तरफ टिल्ट कर गई, तो इसी कारण से यहाँ पे विंड्स आपको टेढ़ी होते हुए दिखेगी। कोरियोलिस फोर्स भी समझा दिया साथ ही साथ में, ठीक है। वही सदर्न हेमिस्फीयर में आप देखोगे तो विंड्स कैसी आ रही थी, winds north south to north आने वाली थी इस तरह से, लेकिन अब कोरियोलिस फोर्स ने धक्का लगाया पीछे तो विंड किस तरफ टिल्ट हो जाएगी, विंड जो है वो जैसे ये विंड्स ऊपर आ रही है तो ये उसके लेफ्ट की तरफ टिल्ट हो जाएगी, ठीक है। ये यहां तक, ये देखो ये एक्स्ट्रा चीजें बता दी मैंने, लेकिन जानना जरूरी था। अब क्या हुआ तो विंड्स कन्वर्ज हुई, कन्वर्ज होने के बाद में क्या हो रहा है कि ये जो एरिया है लो प्रेशर एरिया, तो यहां से विंड्स ऊपर की तरफ क्या करने वाली, उठने वाली है। तो यह देखो यहां पे लिखा है क्या कि ITC, ITCZ is a low pressure zone, ये आगे समझ में, located at the equator where trade winds converge. Trade winds converge क्यों कर रही है वो भी बता दिया, ठीक है। And so it is a zone where air tends to ascend, ascend मतलब ऊपर उठना, ठीक है। यहां पे हवाएं इसीलिए ऊपर उठ रही है क्योंकि ये सरफेस विंड तो क्या हो रही है, कन्वर्ज हो रही है, टकरा के ऐसा थोड़ी ना कि टक्कर करने लगेगी वो, एकदम जब कन्वर्ज होगी, कन्वर्ज होने के बाद ऊपर उठेगी, क्यों? क्योंकि नीचे, अब वही वाली बात है, क्या है यहाँ पे सोलर इंसुलेशन डायरेक्ट आ रही है, तो नीचे क्या है, गर्म जगह है, गर्म जगह है, एनर्जी मिलेगी, एयर मासेस ऊपर उठेगी, तो this is the area where air tends to ascend. आ गया ना समझ में? ये था क्या आईटीसीजेड। पूरे आईटीसीजेड को मैंने पोस्टमार्टम कर दिया तो आपको समझ में आना चाहिए कि आईटीसीजेड क्या चीज है, ठीक। आईटीसीजेड को मानसून ट्रफ भी कहा जाता है, तो आईटीसीजेड और मानसून ट्रफ, ठीक है, keeps on shifting from north to south and south to north with the movement of sun. अभी सर ये समझ में आया जैसे तैसे, अब एक और स्टेटमेंट भारी आपने क्या दे दिया कि ये मूव करता है आईटीसीजेड। चिंता की कोई जरूरत नहीं है, सिंपल सा एक्सप्लेनेशन है, क्यों मूव करता है वो भी मैं समझाता हूं। देखो ये सन है, ठीक है, अभी सनरेज डायरेक्ट यहां पे है, ठीक है। कब की बात है ये, तो जब हमारे यहां विंटर्स होंगे ना, जब हमारे यहां क्या होगी, जमा देने वाली सर्दियां होगी, तब ऑस्ट्रेलिया में, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया सदर्न हेमिस्फीयर में, तब ऑस्ट्रेलिया में क्या है, डायरेक्ट सनरेज होगी, मतलब यहां समर है, यहां समर्स है, तो सनरेज जब डायरेक्ट यहां पे अगर आप देखोगे, ठीक है, तो उसके चलते क्या है कि यहां पे आईटीसीजेड है, मतलब ऐसा कहा जाएगा कि जो, जो लो प्रेशर ट्रफ क्रिएट हुआ है ना, जो एक्सट्रीम हीट के कारण जो एक बेंड क्रिएट होता है एक पूरा का पूरा, वो इस समय कहां है, सदर्न हेमिस्फीयर में है।
अब क्या होगा कि अर्थ ऐसे घूम के आया, सामने आ गया, तो अभी क्या है, ये सन तो अपना यहाँ पे, तो अभी सन क्या है, इक्वेटर पे है, तो अब ये नॉर्मल सिचुएशन होगी जो हम आईटीसीजेड पढ़ रहे हैं कि इक्वेटर पे जो ट्रफ क्रिएट होता है, तो ये नॉर्मल सिचुएशन हो गई है। फिर जब अर्थ, अर्थ इस तरह से यहाँ पे घूम के आ जाएगा तो अभी क्या होने वाला है कि अब डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन जो है, ये सन है, अब डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन कहां होगी, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे होगी, ठीक है। अब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे डायरेक्ट सनरेज आ गई है, तो अब आईटीसीजेड भी यहां आ गया, तो आईटीसीजेड ऐसे शिफ्ट करता रहता है। क्यों शिफ्ट करता है, मजा नहीं आ रहा है, due to the movement of earth, क्योंकि अर्थ मूव करता है तो आईटीसीजेड क्या होता है, वो अर्थ की मूवमेंट के हिसाब से north south north south move करता रहता है। समझने के लिए नॉर्मली हम क्या कहते हैं कि वो इक्वेटर पे प्रेशर कंडीशन डेवलप होती है, ठीक है। ये आईटीसीजेड हो गई कहानी। तो in July the ITCZ is located around 20 degree north to 25 degree north, मतलब अभी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है ये, ठीक है। तो इंडिया में जो गंगा प्लेन्स है वहां पे होता है जुलाई के आसपास, ठीक है, ओवर गंगेटिक प्लेन्स, ठीक। This monsoon trough encourages the development of thermal low cover over north and north west India. अब जब ये आईटीसीजेड क्या होता है, कहां पे होता है, जुलाई के टाइम पीरियड में 20 डिग्री से 25 डिग्री नॉर्थ में होता है, ये वाला जुलाई का आईटीसीजेड जो है। तो ये जुलाई का आईटीसीजेड क्या करता है, एक thermal low pressure condition create कर देता है इंडिया के ऊपर, और ये जो लो प्रेशर कंडीशन क्रिएट होती है तो इसके कारण डायरेक्ट नीचे से कन्वेक्शनल करंट मिलते जा रही है, मिलते जा रही है और मिलते जा रही है। तो ये जो कन्वेक्शनल करंट मिल रही है इस कारण से क्या होता है, यहाँ लो प्रेशर बनता है, वो लो प्रेशर फिर आगे जाके मानसून को जन्म देगा, ठीक है। हमारे यहाँ जो बारिश हो रही है तो उस बारिश में इस आईटीसीजेड का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है। ये पॉइंट की गठान मान लो यहाँ पे, क्यों? क्योंकि अब आगे जब आप मानसून के बारे में और पढ़ोगे तो आईटीसीजेड का इंपॉर्टेंट रोल है, मैंने अभी बता दिया आपको, ठीक है। और वही चीज विंटर्स में कहां होती है, तो जनवरी में आप देखोगे आईटीसीजेड नीचे की तरफ शिफ्ट कर जाता है। तो अब आईटीसीजेड के साथ में क्या चलता है, पूरा का पूरा विंड सिस्टम चलता है। ये ध्यान रखना बच्चों, ये इंपॉर्टेंट चीज है। क्या कि आप ये आईटीसीजेड को देख रहे हो, यहां पे है नॉर्मली। अब मैंने क्या कहा कि आईटीसीजेड शिफ्ट करता रहता है, तो अब आप दो सेकंड के लिए क्या कर लो कि जितनी भी विंड्स बनी है ना, ये जो विंड्स जहां कन्वर्ज हो रही है, तो विंड्स भी ऐसे के ऐसे नीचे शिफ्ट होगी, ऐसे के ऐसे ऊपर शिफ्ट होगी। इस बात को ध्यान रखना अच्छे से, क्योंकि आगे कंफ्यूजन होता है कि आईटीसीजेड के चलते चलते विंड्स भी क्या होती है, वैसे ही पैटर्न में मूव करती है कि नॉर्मली विंड आपको क्या देखने को मिलेगी इस एरिया में, मतलब ये जीरो डिग्री से ट्वेंटी फोर डिग्री तक मान लो, क्या है ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी फोर डिग्री तक ऐसी विंड्स चल रही है अगर, तो ये जो विंड्स हैं अभी कौन सी है, आप क्या कहेंगे इन विंड्स को, साउथ ईस्ट विंड्स जो है, साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स जो है, ये साउथ ईस्ट ट्रेड विंड क्या करने वाली है, जब हमारे यहाँ आईटीसीजेड होगा तो शायद इक्वेटर क्रॉस करके जाएगी, ठीक है। मतलब ये साउथ ईस्ट ट्रेड विंड अब ऊपर और चलेगी ना थोड़ी, तो इक्वेटर के ऊपर, और फिर टर्न भी लेती है, ये टर्न क्यों लेती है आगे बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। तो ये आईटीसीजेड के शिफ्ट के कारण क्या होता है कि जितनी भी ट्रेड विंड्स हैं, जो प्रेशर बेल्ट है, वो भी शिफ्ट करते हैं ऐसे ऐसे, ठीक है, ध्यान रहेगा। ये ये पूरी कहानी थी आईटीसीजेड की। अब देखो क्या है, तो the low pressure attracts the high pressure winds from Indian Ocean and which leads to the formation of south west monsoon. ये भी समझ लो, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है। क्या क्या आपने देख लिया, यहां तो आईटीसीजेड बन गया, आईटीसीजेड है मतलब क्या है, यहां लो प्रेशर है, ठीक है, लो प्रेशर जोन बना है, ये लो प्रेशर है तो यहां से एयर मासेस ऊपर उठ गई। अब ऊपर उठ गई तो कहां कहीं तो सबसीड होगी। जनवरी की बात, जून जुलाई की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। अब वो कहां सबसीड होगी, तो जहां हाई प्रेशर होगा, हाई प्रेशर में सबसीड हो गई है। अब हाई प्रेशर से लो प्रेशर क्या चलेगी, सरफेस विंड चलने वाली है। जो रेड विंड बनाई है मैंने, ये क्या सरफेस, अपर एयर सर्कुलेशन में क्या हो रहा है, ऊपर उठी है, ऊपर उठने के बाद डाइवर्ज हुई है और सबसीड हो गई है। तो अपर एयर सर्कुलेशन में ये खेल चल रहा है। और सरफेस पे एक तरह से अगर आप देखोगे तो ये जो हाई प्रेशर एरिया है, ठीक है, ओशियन जो है, तो ओशियन से लैंडमास की तरफ विंड्स चलने वाली है। और ये जो ओशियन से लैंडमास की तरफ विंड चलेंगी तो ये अपने साथ में मॉइस्चर लेके जाएगी, और ये मॉइस्चर जब लेके जाएगी तो मॉइस्चर क्या कहलाएगा, वही तो साउथ वेस्ट मानसून बनने वाला है ना। तो low pressure attracts the high pressure winds, समुद्र से जो जाएगी फ्रॉम इंडियन ओशियन, और ये जो साउथ वेस्ट मानसून कहलाने वाला है बाद में। पूरा टॉपिक वैसे मैंने आपको आईटीसीजेड के अंदर समझा दिया है, जितना भी मानसून से जुड़े हुए हैं, लेकिन फिर भी ध्यान रखना, ठीक है। अब आगे क्या है, in winters, in winters the ITCZ moves southward and so the reversal of winds from north east to south and south west की टेक्स प्लेस। अब विंटर्स में वही चीज उल्टी हो जाती है, क्या कि अब यहां देखोगे तो यहां लो प्रेशर हो गया, रिलेटिव हाई प्रेशर कहां बन जाएगा, इंडिया के ऊपर। अब विंड्स कैसे चलेगी, अब विंड्स इस तरह से चलने वाली है, तो विंड्स अब नॉर्थ ईस्ट टू साउथ चलने वाली है, साउथ एंड साउथ वेस्ट, तो नॉर्थ ईस्ट से साउथ, साउथ वेस्ट विंड चलने वाली है, तो उसे हम क्या कहते हैं, नॉर्थ ईस्ट मानसून कहते हैं, ठीक है, जो कहां बारिश करवाता है, जो इस कोस्टल एरिया पे बारिश करता है, जिसे हम आगे और सीजन में स्पेसिफिकली पढ़ेंगे। एक चीज और समझ लो यहाँ पे इंपॉर्टेंट कि विंटर सीजन जो है पूरा का पूरा कोल्ड वेदर सीजन आप आगे पढ़ोगे चैप्टर में, तो यहां पे आप जो चीज पढ़ रहे हो ध्यान रखना, क्योंकि यही चीज आगे भी आपको रिलेट करना होगी, वहां भी समझाऊंगा, लेकिन आप रिलेट कर लेना, ठीक है। तो अब देखो विंटर सीजन क्या है, आप बोलोगे विंटर सीजन सर जब क्या हो जाता है कि हम नए नए विंटर वेयर्स खरीद लेते हैं, बहुत सारे कपड़े पहन के घूमते हैं, बढ़िया खाते पीते हैं, ठंड रहती है बाहर, अच्छा लगता है वो विंटर सीजन, ठीक है। तो आपकी डेफिनेशन ये हो गई अभी। लेकिन आप क्या है, अब इलेवेंथ में आ गए हो ना, इतना लिख के नहीं छोड़ सकते हो, तो आगे हम जब पढ़ेंगे विंटर सीजन को तब और कॉम्प्रिहेंसिवली इस चीज को डिस्कस करेंगे कि विंटर सीजन कब आता है, क्या होता है, कैसे होता है। बाकी अगर मैकेनिज्म समझे कि विंटर सीजन में क्या-क्या हो रहा है, विंड्स कैसी चल रही है, कौन सी प्रेशर कंडीशन है, तो वो जो सारी चीजें वो मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं यहाँ पे। तो पहली चीज क्या है, पहला पॉइंट अगर देखें आप तो surface and pressure winds. Winter season में सरफेस और प्रेशर विंड कैसी होती है, ठीक है, कैसी सरफेस और प्रेशर विंड होती है जो इंडिया को उस तरह का वेदर कंडीशन देती है, या फिर कह सकते हैं कि इंडिया का climate जो है विंटर सीजन में अगर किसी एक, जैसे आप कहेंगे क्या इंडिया का climate वेदर सीजन में विंटर्स में कैसा हो जाता है, या फिर इंडिया का वेदर सही शब्द रहेगा, climate नहीं, इंडिया का वेदर जो है विंटर सीजन में कैसा हो जाता है, कोल्ड हो जाता है। बारिश होती है क्या, तो हाँ कभी कभी हो जाती है। तो ऐसा क्यों होता है वो समझते हैं। तो पहले पिलर पे अगर हम देखें तो क्या है हमारे पास, सरफेस एंड प्रेशर विंड, मतलब इंडिया जो है लैंडमास पे किस तरह की सरफेस विंड चल रही होंगी, क्या प्रेशर कंडीशन होती है, हाई प्रेशर होता है कि लो प्रेशर होता है, वो मैं आपको समझाता हूं। तो देखो, it is being influenced by the distribution of pressure in central and western Asia. अब क्या है, सेंट्रल और वेस्टर्न एशिया की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, ये सेंट्रल एशिया हो गया, ये वेस्टर्न
वेस्टर्न एशिया हो गया, इसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो प्रेशर कंडीशन है, यहाँ पे जिस तरह की विंड्स चलने वाली है, वो विंड्स क्या करेंगी, इंडिया के climate को इन्फ्लुएंस करेगी, इंडिया के वेदर कंडीशन को इन्फ्लुएंस करेगी। कब? विंटर में। क्या होता है ऐसा सर, यहाँ पे बताऊंगा अभी, दो मिनट रुको। तो देखो क्या है, a high pressure centre in the region lying to the north of Himalayas develops during winter. Why? अब देखो क्या, ये क्या कह रहे हैं कि विंटर के टाइम पीरियड में, विंटर के टाइम पीरियड में ये जो पूरा एरिया है, यहाँ हाई प्रेशर होगा, यहाँ भी हाई प्रेशर होगा, यहाँ भी हाई प्रेशर होगा, यहाँ हिमालयाज है, ठीक है, तो यहाँ हाई प्रेशर डेवलप हो जाता है। अब सवाल ये आता है कि सर हाई प्रेशर डेवलप क्यों होता है, ठीक है, हर चीज में वाई पूछो, ये जरूरी है। तो हाई प्रेशर क्यों डेवलप होता है यहाँ पे, तो उसका कारण मैं बताता हूं। पिछले वीडियो में आईटीसीजेड बताया, विंटर्स में क्या हो रहा है कि आईटीसीजेड कहां पहुंच जाएगा, विंटर्स में आईटीसीजेड यहां पहुंच गया, ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पे पहुंच गया। अब जब आईटीसीजेड ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पे है, सोलर इंसुलेशन डायरेक्ट कहां है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन पे, तो ऊपर क्या होगी, सोलर इंसुलेशन टिल्टेड पहुंचेगी, इस कारण से यहां पे क्या होगा, ठंड होगी, विंटर्स होंगे, डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन नहीं जा रही है, तो कन्वेक्शनल करंट्स ऊपर राइज नहीं करेगी, मतलब लो प्रेशर नहीं है। लो प्रेशर नहीं है इसका मतलब क्या है, हाई प्रेशर है, दो ही प्रेशर तो होते हैं, लो प्रेशर हाई प्रेशर, तो यहां पे हाई प्रेशर एरिया डेवलप हो गया, ठीक है। अब आपको यह भी पता है कि हाई प्रेशर में होता क्या है कि विंड्स हमेशा किधर से किधर चलने वाली है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलती है, ठीक है। अब विंड्स हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलती है, तो इसके चलते क्या हुआ, इसके चलते आपको यह देखने को मिलेगा कि ये जो एरिया है, इस एरिया से विंड्स मूव कर रही होंगी, कहां मूव कर रही होंगी, जिधर लो प्रेशर मिल जाएगा उनको। ये ध्यान रखना, अभी आगे समझेंगे कि लो प्रेशर कहां है। ये समझ में आ गया यहां तक। अब देखो तो ये जो कंडीशन डेवलप हुई हाई प्रेशर कंडीशन कहां पे, सेंट्रल और वेस्टर्न एशिया में, ठीक है, हिमालयाज के नॉर्थ में डेवलप हुई है। तो वो प्रेशर कंडीशन क्या करती है, that high pressure gives rise to the flow of air at low level from north towards the Indian subcontinent south of the mountain range. तो अब वही चीज यहां पे देखने को मिल रही है कि यहां जैसे हाई प्रेशर है, मान लो यहां भी हाई प्रेशर है, यहां भी हाई प्रेशर है, तो ये हाई प्रेशर के, और यहां हिमालयाज है, तो हाई प्रेशर के चलते क्या होता है कि मैंने बताया हाई प्रेशर से लो प्रेशर क्या चलने वाली है, विंड चलने वाली है। ये यहां लो प्रेशर है, और क्यों लो प्रेशर है सर, यहां पे समुद्र है ये, ठीक है, तो Arabian Sea, Bay of Bengal है। अब मैंने आपको ये भी बताया था पानी जमीन जो है वो जल्दी गर्म होती है, जल्दी ठंडी होती है, लेकिन जो पानी है वो लेट गर्म होगा, लेट ठंडा होगा। तो जमीन पे आपको हाई प्रेशर दिख रहा है क्योंकि यहां पे क्या है, यहां पे आप देखोगे तो टेम्परेचर डिक्रीज हो चुका है, यहां पे सोलर इंसुलेशन नहीं है, यहां से सरफेस विंड्स ऊपर नहीं उठ रही है, कन्वेक्शनल करंट्स राइज नहीं हो रहे, यहाँ हाई प्रेशर है, यहाँ सब्सिडेंस हो रहा है। लेकिन जो वाटर बॉडीज हैं, तो वाटर बॉडीज पे अभी टेम्परेचर ज्यादा है, इस कारण से यहाँ लो प्रेशर है। तो विंड्स क्या करने लगेगी, इस तरफ अट्रैक्ट होने लगेगी ना। तो ये जो विंड्स हैं आप देख रहे हैं हाई प्रेशर विंड्स जो है, तो हाई प्रेशर विंड्स किधर मूव करती है, इंडिया की तरफ मूव करने लगती है, इंडिया के लोअर लैटिट्यूड्स पे मूव करने लगती है। मतलब आप देख लो हिमालयाज के साउथ में ऐसी क्या चलने लगती है, हवाएं चलने लगती है इस तरह से। ये ध्यान रहेगा यहां तक। अब देखो अगली चीज क्या है, तो आ, हाँ पीछे थे। अब क्या होता है यहां पे, तो this gives rise to the flow of air at low level from north towards the Indian subcontinent South of the Himalayan mountains, mountain range. These surface winds flow from Central Asia, मैंने बताया सेंट्रल एशिया से वो सरफेस विंड्स आने वाली है, to India in the form of dry continental air mass. अब देखो ये क्या कह रहे हैं कि ये सरफेस विंड जो मूव कर रही है ना, वो ड्राई कॉन्टिनेंटल एयर मास के रूप में मूव कर रही है। अब ड्राई कॉन्टिनेंटल एयर मास क्या होता है ये भी समझ लो, क्योंकि ये कहां से आ रही है, ये जमीन से आ रही है ना, तो जमीन से आ रही है तो अधिकतर क्या रहता है, ये विंड्स सूखी रहती है, सूखी रहती है मतलब बहुत ज्यादा मॉइस्चर नहीं है। ये ध्यान रखना पॉइंट में जो कह रहा हूं कि विंड सूखी रहती है, आगे जाके आप देखोगे तो यही विंड्स क्या होती है, प्रेसिपिटेशन भी कर देती है हमारे यहाँ, ठीक है। अभी क्या पढ़ना है आपको, आपको ये ध्यान रखना है कि हम सरफेस विंड के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है, सरफेस एंड प्रेशर विंड, हम अपर एयर सर्कुलेशन की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक। सरफेस विंड्स क्या करने वाली है, ड्राई रहने वाली है। सरफेस विंड्स जो है तो वो ड्राई कॉन्टिनेंटल एयर मास की तरह आने वाली, क्योंकि कॉन्टिनेंट से आ रही है, वो पूरे लैंड, लैंड पार्ट से आ रही है, तो इस कारण से वो सूखी है, उसके अंदर मॉइस्चर नहीं है। अब मॉइस्चर नहीं है तो क्या है, वो ठंडी जरूर रहेगी, हाई प्रेशर एरिया से आ रही है, हायर लैटिट्यूड से आ रही है, लेकिन उसके अंदर पानी नहीं है, ठीक है, ये ध्यान रहेगा। These continental winds come in contact with trade winds over, uh, north, north west India. अब क्या होता है कि यहां पे आप देखोगे तो ये यहां से ऐसी विंड्स आ गई। अब यहां नॉर्थ वेस्ट इंडिया पे भी क्या है, आपको विंड्स देखने को मिलेगी, हिमालयाज के साउथ में जो विंड्स चल रही हैं तो नॉर्थ वेस्ट इंडिया में भी आपको विंड्स देखने को मिलेंगी। तो ये जो, आप कह सकते हैं कि continental dry air masses, western India, western Asia से, सेंट्रल एशिया से फ्लो करके आ रही है इंडिया में, ठीक है। तो ये वाली जो विंड्स आई है, नॉर्थ वेस्टर्न विंड्स जो आई है, ये नॉर्थ वेस्टर्न, ये सरफेस पे चल रहा है सब कुछ, जमीन पे, ध्यान रखना। ये जो सरफेस पे विंड्स आ रही है इस तरफ से, वेस्टर्न साइड से, ये क्या करती है, ये, ये विंड्स जो है, तो ये वाली विंड्स कांटेक्ट में आती है किसके साथ में, नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में जो विंड्स फ्लो कर रही होती है। इंडिया का ये जो नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है, यहाँ पे सारी विंड्स क्या होती है, कन्वर्ज होती है, कन्वर्ज होती है। उसी के चलते क्या होता है, ये एक अनस्टेबल एरिया बन जाता है। However the contact zone is not stable. अब यहाँ पे क्या कहा गया है कि ये जो कॉन्टैक्ट जोन है, जहां पे नॉर्थ वेस्टर्ली विंड्स और नॉर्थ वेस्टर्न इंडियन, इंडिया का जो नॉर्थ वेस्टर्न रीजन है वहां की जो विंड्स है वो जब क्या होती कन्वर्ज होती है, तो ये एरिया आपको अनस्टेबल देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि जब दो डायरेक्शन से विंड्स आ रही है तो दोनों डायरेक्शन की विंड्स क्या होगी, आपस में कन्वर्ज होंगी, तो यहाँ पे आपको स्टॉर्म्स और ये सारी चीजें देखने को मिलेगी, ठंडी हवाएं चल, चलने लगेगी, ये सब कुछ देखने को मिलेगा। ये हुआ। अब इसके बाद में आगे क्या कहानी बनती है, देखो आगे कहानी ये बनती है, ये पार्ट पूरा क्लियर हो गया। ये हमने देख लिया कि सरफेस और प्रेशर विंड्स क्या हो रही है। तो प्रेशर कंडीशन आप ध्यान रखना कि mainly pressure condition high pressure है पूरे लैंड मास पे, और विंड्स जो है तो वो नॉर्थ वेस्ट से आ रही है, ठीक है। इंडिया में भी जो इंडिया का नॉर्थ वेस्ट रीजन है वहां पे विंड्स कन्वर्ज हो रही है, और स्टेबल अनस्टेबल जोन जो मैं कह रहा हूं आपसे, तो क्या होता है कभी कभी विंड्स गंगेटिक प्लेन्स तक आगे तक पहुंच जाती है, यहां पे कन्वर्ज हो रही है विंड्स। कभी कभी विंड्स क्या हो रही है कि यहीं पे नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट पे ही हो रही है कन्वर्ज, तो इस तरह से कन्वर्जेंस देखने को मिल रहा है विंड्स का, ठीक है। ये हो गया। अब आगे क्या है, तो देखो जेट स्ट्रीम्स। अब दूसरा जो आ, कह सकते हैं कि मैकेनिज्म है जो कहीं ना कहीं इंडिया के वेदर को इन्फ्लुएंस करता है विंटर सीजन में, वो है jet stream and upper air circulation. ठीक, अब सबसे पहले ये समझ लो, हमने अभी जो पहले थोड़ी देर पहले पढ़ा उसमें और इसमें डिफरेंस क्या है। पहले क्या पढ़ा हमने, सरफेस विंड्स, ठीक है, एयर प्रेशर और सरफेस विंड्स के बारे में पढ़ा हमने। मतलब कि ये जो जमीन है ना, जैसे ये इंडिया है तो इंडिया का ये जो लैंड पार्ट है पूरा, इसके ऊपर क्या हवाएं चल रही है, क्या प्रेशर कंडीशन है, हाई प्रेशर कंडीशन है। और आप विंड्स देखोगे तो विंड्स किधर से आ रही है, नॉर्थ वेस्ट से भी आ रही है और ऐसे हाई प्रेशर से ऐसे भी विंड्स जाने वाली है यहाँ पे निकल के, मतलब, नॉर्थ ईस्टर्न विंड्स निकल के भी जाएगी इंडिया से और नॉर्थ वेस्टर्न विंड्स आ भी रही है। तो ये सरफेस विंड है, ये जमीन पे काम हो रहा है अभी जो पढ़ा। अब हम क्या पढ़ रहे हैं, तो understand the difference between surface pressure winds and upper air circulation. अब हम पढ़ेंगे कि ये जमीन पे तो ये खेल चल रहा है इन सभी हवाओं का, लेकिन ये जमीन से ऊपर उठ के आओगे आप, यहां पे अपर एयर सर्कुलेशन में क्या हो रहा है, अपर एयर सर्कुलेशन में कौन सी विंड्स चल रही है। ये विंड्स ड्राई हैं, अपर एयर सर्कुलेशन के जरूरी नहीं कि ड्राई हो, हो सकता है उसके अंदर मॉइस्चर हो। आप बोलोगे कहां से आएगा, अभी बताऊंगा मैं, ठीक है। तो अपर एयर सर्कुलेशन में यहां पे क्या हो रहा है वो देखो जरा, ठीक है। तो higher up in the lower troposphere, higher up in the lower troposphere about 3 kilometre above the surface of earth, a different, a different pattern of air circulation is observed, ठीक है। यहां पे क्या होता है कि एक पूरा का पूरा डिफरेंट एयर पैटर्न सर्कुलेशन आपको देखने को मिलेगा। कहां पे, तो इंडिया के जो ऊपर आप देखोगे अपर एयर सर्कुलेशन में क्या डिफरेंट पैटर्न देखने को मिलेगा आपको यहां पे। तो यहां पे आप जैसे मान लो कि अगर यहां हाई प्रेशर है तो यहां हाई प्रेशर पे नीचे विंड्स बैठ रही है ना, तो मतलब कहीं और से विंड्स ऊपर से आ रही होगी। मतलब आप ऐसे समझो अगर यहां लो प्रेशर है तो यहां पे एक पूरा डिफरेंट पैटर्न क्या देखने को मिलेगा कि अब सरफेस पे लो प्रेशर है तो यहां से विंड्स ऊपर उठेंगी और यहां से ऐसे डाइवर्ज होंगी, तो ऊपर की तरफ यहां पे अपर एयर सर्कुलेशन में आपको एक दूसरी प्रेशर, अ, सिस्टम देखने को मिलेगा यहाँ पे, ठीक है, दूसरी विंड्स देखने को मिलेगी। अब वो जो दूसरी विंड्स है उनमें एक प्रोमिनेंट जो अपर एयर सर्कुलेशन हो रहा है वो क्या हो रहा है, वो हो रहा है जेट स्ट्रीम के द्वारा। अपर एयर सर्कुलेशन में जेट स्ट्रीम आपको देखने को मिलेगी। सवाल, जेट स्ट्रीम्स क्या है? अब जेट स्ट्रीम्स की कहानी समझ लो अच्छे से। यहाँ पे जेट स्ट्रीम क्या होती है, तो fast flowing upper air circulatory winds होती है which flows along the altitude of 9 to 13 kilometre from west to east in meandering path. अब बोलोगे सर कुछ समझ नहीं आया, चलो समझाते। देखो जेट स्ट्रीम क्या मैंने बताया आपको कि fast flowing winds, fast flowing upper air circulatory winds, मतलब जमीन के ऊपर नहीं है ये, जमीन से मतलब जमीन के ऊपर इन द सेंस कि सरफेस विंड नहीं है, सरफेस के अलावा क्या है ये ऊपर हवा में, जैसे ये अर्थ है, थ्री डी इमेजिन करो ये अर्थ है अगर, तो अर्थ के ऊपर की तरफ क्या हो रहा है, विंड्स फ्लो करती है। अर्थ के ऊपर क्या करती है, विंड्स फ्लो करती है। एक सेकंड रुको जरा, मैं आपको प्रैक्टिकल बताता हूं कैसे। तो यहां पे आपको बताया गया है, देखो ये आपका अर्थ है। अब अर्थ में क्या हो रहा है कि ये, ये तो अर्थ चल रहा है, तो ये, ये एक तो मैंने जैसा अभी फिंगर रखी तो मैं अर्थ के सरफेस के साथ जा रहा हूं। अब दूसरा क्या हो रहा है कि ये जो विंड है ये अर्थ के सरफेस पे नहीं है ना, ये मार्कर वाली विंड जो है ये क्या कर रही है, अर्थ के ऊपर एटमॉस्फेयर में घूम रही है। तो जेट स्ट्रीम इसी तरह की एक हवा होती है जो क्या है, फास्ट फ्लोइंग है, बहुत तेजी से चलती है, 180 किलोमीटर से 300 किलोमीटर की बैंडविड्थ होती है, जैसे अलग अलग टाइम पीरियड में अलग अलग स्पीड में, और वो अर्थ के साथ में इस तरह से घूमती है, वेस्ट टू ईस्ट घूमती है, ठीक है, ये ध्यान रहेगा, वेस्ट टू ईस्ट रोटेट करती है। अब इसको हम आगे और समझेंगे, रुको। तो वेस्ट टू ईस्ट रोटेट कर रही है ये। आ, हाँ, और अगली कहानी क्या है, तो in a meandering path. Meandering path मतलब क्या है कि उसका पाथ भी जो रहता है तो वो इस तरह से जिगजैग जिगजैग मियांडर बनाते हुए जाता है। क्यों, वो मैं समझाऊंगा आपको। आ, हाँ, अब देखो दो तरह की ग्लोबल जेट स्ट्रीम होती है। दो तरह की ग्लोबल जेट स्ट्रीम कौन कौन सी होती है, एक पोलार जेट स्ट्रीम होती है, पहले मैं फैक्ट्स बता देता हूं फिर उसके पीछे मैकेनिज्म भी समझाऊंगा। तो एक पोलार जेट स्ट्रीम होती है जिसे मिड लैटिट्यूड जेट स्ट्रीम भी कहा जाता है, दूसरी होती है सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये पोलार जेट स्ट्रीम हो गई है जिसे मिड लैटिट्यूड जेट स्ट्रीम भी कहा जाता है, और ये हो गई आ, ये सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम जिसे आपकी बुक में वेस्टर्ली के नाम से भी दिया गया है, वेस्टर्न जेट स्ट्रीम के नाम से भी लिखा गया है, ठीक है। तो अब देखो ये फॉर्म कैसे होती है, इसके पीछे की कहानी सुन लो। ये चीजें हम आगे भी थोड़ा थोड़ा बीच बीच में पढ़ते चलेंगे क्योंकि आगे भी आपको ये कंसेप्ट काम आएंगे। तो इसका अगर जैसे आप देखोगे फॉर्मेशन का पैटर्न, तो यहां समझाता हूं। देखो ये अर्थ का क्या हो गया, कर्वेचर हो गया। कर्वेचर समझते हो ना, ये मतलब अर्थ को आप ऐसे देखना कि हाँ ये अर्थ को मैंने ऐसे लगा दिया। अब क्या हो रहा है, ये पोल है, ठीक है, तो और ये क्या है, इक्वेटर है, ये जीरो डिग्री इक्वेटर है। तो यहां से क्या होती है, सोलर इंसुलेशन राइज होती है, तो ये लो प्रेशर होता है। अब ये लो प्रेशर विंड्स कहीं तो सबसीड करेगी ना, बोलो हाँ यहां सबसीड कर गई ये लो प्रेशर विंड्स। अब क्या होता है कि यहां सबसीड कर गई तो यहां पे क्या बन गया, हाई प्रेशर बन गया, यहां पे क्या है, लो प्रेशर है, ठीक है। सेम ऐसे ही हम साउथ में भी कर देते हैं, ये अगर नदन है, नदन हेमिस्फीयर है तो ये सदर्न हेमिस्फीयर है, मतलब हमने अर्थ को लेटा दिया, ऐसा खड़ा भी करना चाहो तो ऐसे खड़े कर लेना, ठीक है। तो ये एक, एक तरह का क्या हो गया, यहां से विंड्स उठ रही थी, यहां विंड्स सबसीड हो गई, ठीक। अब यही क्या होगा, साउथ इंडिया में भी ऐसे ही होगा कि यहां हाई प्रेशर होगा, ठीक, तो इस तरह से विंड सबसीड यहां कर जाएंगी और यहां से ऊपर उठ जाएंगी, ठीक है। अब देखो क्या होता है, यहां हाई प्रेशर है। अब आपको पता है पोल्स पे क्या रहने वाला है, हमेशा हमेशा जीवन भर के लिए पोल्स पे हाई प्रेशर ही रहेगा। क्यों? क्योंकि यहां तो सोलर इंसुलेशन पहुंचे नहीं है, यहां बहुत ठंड है, हाई प्रेशर है तो मतलब यहां पे विंड्स क्या कर रही है, सबसीड कर रही है। यहां विंड सबसीड कर रही है मतलब कहीं से तो उठ के आई होगी। अब इक्वेटर की विंड तो उठ के जाने से रही यहाँ पे, तो एक लो प्रेशर जो है, अब आप बोलोगे सर ये तो हायर लैटिट्यूड हो गए ना, जैसे अगर देखा जाए तो मैं यहां पे आपको क्या करके दे रहा हूं, लो प्रेशर डेवलप करके दे रहा हूं। तो आप बोलोगे सर यहां लो प्रेशर क्यों डेवलप होगा, क्यों? क्योंकि यहां तो ये तो इसके पहले हाई प्रेशर है, तो यहां तो आप देखें जैसे देखते जाओगे लैटिट्यूड बढ़ता जाएगा तो सोलर इंसुलेशन तो कम हो जाएगी, फिर यहां लो प्रेशर कैसे बन गया? तो ये जो लो प्रेशर बनता है वो रिलेटिव लो प्रेशर बनता है, ठीक है। रिलेटिव लो प्रेशर बनता है मतलब क्या कि दो हाई प्रेशर के बीच में होने के कारण इस जगह पे लो प्रेशर बनता है।
No doubt solar insulation equator की उतनी स्ट्रांग नहीं रहेगी, ठीक है, इक्वेटर की उतनी स्ट्रांग नहीं रहेगी, लेकिन क्योंकि दो हाई प्रेशर के बीच में सैंडविच्ड एरिया है, अब दोनों हाई प्रेशर पे विंड सबसीड हो रही है, तो सबसीड होगी तो बीच में कहीं तो वो क्या होता है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड चलती है, आपको पता है हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड चलने वाली है, तो जब सबसीड होगी तो कहीं तो वो मर्ज होगी ना, तो वो दोनों विंड्स मर्ज कहां होती है, लो प्रेशर पे होती है। देखो समझते चलना, बहुत कंसेप्ट बता रहा हूं मैं, कंसेप्ट पकड़ में आना चाहिए यहाँ पे। तो अब यहाँ लो प्रेशर एरिया, इस कारण से क्या होगा, यहाँ से कन्वेक्शनल करंट्स ऊपर उठेंगे और फिर वो वही सबसीड होंगे, सबसीड होने के बाद में मतलब डाइवर्ज होंगे, डाइवर्ज होने के बाद में नीचे सबसीड होंगे, ठीक है। तो अब आपको ये कहानी समझ में आ गई, इस तरह से क्या बनते हैं, साइकिल बनते हैं अलग अलग, तो फेरल सेल बनते हैं, हेडली सेल कहा जाता है, अलग अलग आप पढ़ोगे आगे। तो अब क्या है, फेरल सेल बन गया, हेडली सेल बन गया। अब आप जैसे देखेंगे ये मैंने आपको लेटा के बताया था अर्थ को, अब अगर जैसे हम इसे खड़ा कर दें इस तरह से, तो क्या समझ में आता है आपको कि हाँ ये जो विंड्स हैं, तो ये विंड्स इक्वेटर से ऐसी उठती है, कुछ विंड्स इक्वेटर से उठती है और फिर क्या होता है, तो फिर वो आप जैसे देखोगे तो ये जो हाई प्रेशर जोन रहता है, ठीक है, इस हाई प्रेशर जोन पे क्या हो जाती है, यहां से ऊपर उठी, डाइवर्ज हुई, डाइवर्ज होने के बाद सबसीड हो जाती है, हाई प्रेशर जोन पे नीचे बैठ गई है। तो अब क्या होता है कि आपको यह समझ में आएगा कि हाँ यहां से एक सर्कल बना है, यहां से एक सर्कल बना है, साइकिल बना है, अब ये दो साइकिल बन गए। तो ये वाला जो रीजन रहने वाला है जहां पे क्या हो रहा है कि अपर एयर सर्कुलेशन में, ठीक है, सरफेस की बात नहीं कर रहे हैं अपन, अपर एयर सर्कुलेशन की बात कर रहे हैं। तो अपर एयर सर्कुलेशन में जो जहां पे दोनों साइकिल्स जो बने हैं, ये दोनों साइकिल्स कह सकते हो कि डाइवर्ज हो रहे हैं या कन्वर्ज हो रहे हैं ना, तो हाई प्रेशर वाले केस में क्या होगा, कन्वर्ज होंगे, और लो प्रेशर वाले केस में क्या होंगे, डाइवर्ज होंगे। जैसे ये जो वॉइड बनेगा यहाँ पे, तो यहाँ पे एयर मासेस तो रहेंगी, लेकिन वो एयर मासेस क्या है, वहां स्टेबल सी हो गई है। अब वो एयर मासेस यहाँ पे स्टेबल सी हो गई है, तो आप ऐसे समझ लो ये अर्थ था, ठीक है, ये अर्थ में आपने देखा कि यहाँ पे जो एक एरिया बना इक्वेटर पे, ऐसे जैसे क्या है, ये इक्वेटर है, ठीक है, तो यहाँ पे एक एयर मास बनेगा, यहाँ पे एक एयर मास बनेगा। तो अब ये जो दो जगह एयर मासेस बने ना, तो अर्थ रोटेट भी करता है, आपको पता है इस तरह से, ठीक है। इसको ऐसा खड़ा कर लें हम सीधे, तो अब समझ में आएगा कि यहाँ एक एयर मास बना है, यहाँ एक एयर मास बना है। अब अर्थ जब रोटेट करता है ना, तो अर्थ के रोटेशन के चलते क्या है कि वो जो एयर मासेस हैं वो उनके ऊपर कोरियोलिस फोर्स लगता है, और वो कोरियोलिस फोर्स के चलते वो एयर मासेस भी क्या करने लगती है, घूमने लगती है। अब देखो, तो अब आई बात मेंडरिंग की, कि मेंडर में क्यों रहती है ये भी समझ लो कि प्रेशर कंडीशन जो है, तो जरूरी नहीं कि एकदम सर्कल में ही क्या हो प्रेशर कंडीशन आपको देखने को मिलेगी कि प्रेशर कंडीशन यहां जैसी है ठीक वैसी यहां भी होगी, यहां पे भी होगी, एकदम सर्कल में ही। अब हो सकता है कि ये यहां प्रेशर कंडीशन डेवलप हो रही है, लेकिन उसी लैटिट्यूड पे वही प्रेशर कंडीशन ना हो, ठीक है। यहां अगर लो प्रेशर बन रहा है तो जरूरी नहीं कि लो, लो प्रेशर इसी लैटिट्यूड पे भी बने, ओशियन के कारण, लैंडमास के कारण वो कभी-कभी इंफ्लुएंस हो जाता है। तो इस तरह से प्रेशर कंडीशन क्या होती है, एरिया टू एरिया डिफर करती है। तो अब ये आपको ये समझ में आना चाहिए कि ये जो वॉइड बन रहा है, ये वॉइड तो जहां सर्कल रहेगा वहीं बनेगा। तो मान लो प्रेशर कंडीशन एक साइकिल ऐसा बना था, एक साइकिल ऐसा बना था, इसको अपर एयर सर्कुलेशन में इमेजिन करना, तो ये पार्ट और ये पार्ट जो वाइड वाला डेवलप हुआ है, ये जो वाइड एयर मास वाला डेवलप हुआ है, वाइड एयर मास वाला पार्ट इस तरह से जरूरी नहीं कि स्ट्रेट लाइन में रहे, वो अलग-अलग एरिया के हिसाब से अलग-अलग जगह पे भी डेवलप होगा अर्थ के ऊपर। तो इस तरह से क्या है, वो म्यांडिंग, म्यांडरिंग वे ले लेती है। और ये सरफेस के ऊपर नहीं है, फिर बता रहा हूं, इसको ऊपर अपर एयर सर्कुलेशन में इमेजिन करना। अब क्या होता है, तो जब इस तरह से अर्थ घूमता है और कोरियोलिस फोर्स लगता है तो ये जो वाइड एयर मास थी वो भी घूमने लगती है, वो भी सर्कुलेट करने लगती है और वो बनती है जेट स्ट्रीम। तो ऐसे ही दो सर्कल बनते हैं, आपको पता है, एक कहां बनने वाला है, आप एक देखोगे तो पोलार जेट, तो ये जो पोलार, अ, पोल्स के बाद में जो लो प्रेशर बना है, तो यहां पे जो एक वाइड एरिया डेवलप हुआ तो वहां से एक क्या घूमने लगेगा, जेट स्ट्रीम घूमने लगेगा। और एक क्या है जो इक्वेटर और, अ, कह सकते हैं कि ये, ये जो ये वाला लो प्रेशर बना है, ठीक है, तो इन दोनों के बीच में, अ, जो एक हाई प्रेशर डेवलप हुआ वहां पे जो एक वॉइड बना, तो ये यहाँ पे एक जेट स्ट्रीम घूमने लगेगी अर्थ को चारों तरफ से, अर्थ को इस तरफ से चारों तरफ से क्या करने लगेगी वो, अ, वेस्ट टू ईस्ट चक्कर लगाने लगेगी। ठीक, ये चीजें आपको ध्यान में रहना चाहिए, ये चीजें क्लियर रहना चाहिए। देखो काफी टाइम दिया इस पे, लेकिन ये समझ में आना चाहिए कि किस तरह से जेट स्ट्रीम जो है वो डेवलप हो गई। अब ये जेट स्ट्रीम्स डेवलप हुई, ठीक, पढ़ क्या रहे थे अब हम, तो ये देख रहे थे mechanism of weather in winter season. तो विंटर सीजन में जेट स्ट्रीम क्या करने वाली है, विंटर सीजन में जेट स्ट्रीम क्या करने वाली, देखो तो ये बट, अ, हाँ, ये जो जेट स्ट्रीम है ये डेवलप हो गई। ग्लोबल जेट स्ट्रीम क्या है, पोलर जेट स्ट्रीम्स और सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम, ये दोनों समझा दिए। अब ये तो ग्लोबल जेट स्ट्रीम हो गई, इसके अलावा क्या होता है, कुछ रीजनल जेट स्ट्रीम भी होती है, जैसे during the, during the northern hemisphere summer, ठीक है, जब समर्स होते हैं नदर्न हेमिस्फीयर में तो easterly jets are found in tropical region. तो ट्रॉपिकल रीजन में क्या है, उतनी ज्यादा लैटिट्यूड पे नहीं, अ, मतलब एल्टीट्यूड पे नहीं, मतलब जितना 9 से 13 किलोमीटर ऊपर नहीं, थोड़ा नीचे ही क्या होने लगती है, ईस्टर्ली, अ, अ, जेट स्ट्रीम जिसे कहा जाता है वो देखने को मिलती है, जिसे रीजनल जेट स्ट्रीम कहा जाता है, वो देखने को मिलने लगती है। ठीक है, तो अब क्या होता है, ये वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम आ रही है, इसका सिग्निफिकेंस समझना, jet stream and upper air circulation पढ़ रहे हैं हम, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, तो all of western and central Asia remains under the influence of westerly winds along the altitude of 9 to 13 kilometer from west to east. तो ये क्या कहा जा रहा है कि वेस्ट से लगा के पूरा ये सेंट्रल एशिया जो है, तो अब ये जेट स्ट्रीम अगर आप वर्ल्ड में देखोगे तो इस तरह से क्या है, घूमते हुए आएगी, ठीक है, मियांडर, मियांडरिंग वे में बना दें तो ये जेट स्ट्रीम इस तरह से पूरे वर्ल्ड को कवर करेगी, चक्कर लगाएगी वेस्ट टू ईस्ट। तो ये पूरा सेंट्रल एशिया, ये सारा सारा पार्ट जो है वो जेट स्ट्रीम के अंडर में आ गया, जेट स्ट्रीम के अंडर में रहेगा, जेट स्ट्रीम के इन्फ्लुएंस में रहेगा। ऊपर 9 से 13 किलोमीटर की हाइट पे क्या होगा, ये जेट स्ट्रीम्स फ्लो कर रही होगी। अब इसका एक एडवांटेज बताऊं मैं आपको जेट स्ट्रीम का, कि जेट स्ट्रीम्स होती है ना, इसी कारण से क्या होता है पता है, एयरक्राफ्ट वालों को बहुत आसानी होती है, ठीक है, एविएशन इंडस्ट्री को कैसे आसानी होती है कि उन्हें आइडेंटिफाइड रहता है कि यहां पे ग्लोबली ये जेट स्ट्रीम्स फ्लो कर रही हैं, विंटर टू समर वो डिफर करती है। तो अब आप क्या होगा कि आपका एक मान लो एक प्लेन है, ठीक है, ये प्लेन है, अब इस प्लेन को क्या किया गया, अगर उतार दिया गया, उतार दिया गया इन द सेंस अगर फ्लाइट ले ली गई है, अब फ्लाइट ले ली गई है तो अगर आप जेट स्ट्रीम के साथ में जाओगे तो जेट स्ट्रीम के साथ में जाने से आपको क्या फायदा मिलेगा, जेट स्ट्रीम के साथ में जाने से यह फायदा मिलेगा कि वो जेट स्ट्रीम आपको बहा के ले जाएगी, ठीक है, इंजन जो है, फ्यूल जो है उसका कंजम्पशन कम होगा। तो इस तरह से क्या है कि आइडेंटिफाई किया जाता है किस डायरेक्शन में जेट स्ट्रीम चल रही है, तो टाइम भी कम लगता है, टाइम के साथ साथ फ्यूल भी कम लगता है। अब गलती से भी आप आपके एयरक्राफ्ट को इस तरफ मत डाल देना ऐसे कि मैं जेट स्ट्रीम से लड़ते हुए उड़ाते हुए ले जाऊंगा, तो उसमें आपको ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा ना, फ्यूल भी ज्यादा लगेगा, टाइम भी ज्यादा लगेगा, फंस भी सकता है, टर्बुलेंस भी हो सकती है, ये सारी चीजें होती है, ठीक। तो ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा, डिस्कस किया। अब देखो क्या है, तो gives rise to the flow of air at low, wait a second, ठीक, हाँ यहाँ पे आ गए हम। तो अब क्या होता है, ये 9 से 13 किलोमीटर में ऊपर चल रही है। These winds blow across the Asian continent at latitude north of Himalayas रफली parallel to the Tibetan highland. तो अब ये क्या कह रहे हैं कि ये जो जेट स्ट्रीम्स फ्लो कर रही होती है, तो ये कहां फ्लो कर रही होती है, हिमालयाज जो है, तो हिमालयाज के आसपास फ्लो कर रही होती है, नॉर्थ ऑफ हिमालयाज, ठीक है। लेकिन अब जो तिब्बतन हाईलैंड है ना हिमालयाज के जस्ट बाद में, तो वो क्या करता है, इसे ऑब्स्ट्रक्ट करता है, इस कारण से जेट स्ट्रीम दो स्प्लिट्स में। अब देखो हाँ, जेट स्ट्रीम जो है तो ऐसा नहीं कि एक ही हवा है, तो वो अलग अलग ब्रांचेस में अपने आप को स्प्लिट कर लेती है। तो एक ब्रांच क्या करने लगती है, south of Himalayas, Himalayan mountain के साउथ में भी फ्लो करती है जेट स्ट्रीम की। कहां से आ रही है, सेंट्रल और वेस्टर्न, सेंट्रल और वेस्टर्न एशिया से फ्लो करते हुए आ रही है वो। तो एक ब्रांच उसकी हिमालयाज के नॉर्थ में रहेगी, एक ब्रांच साउथ में रहेगी। क्यों? क्योंकि तिब्बतन हाईलैंड जो है तो उसने क्या कर दिया, बाइफर्केट कर दिया, तिब्बत वाले रीजन में बाइफर्केट हो जाती है वो आके। ये ध्यान रहेगा। तो these winds blow across the Asian continent of latitudes north of Himalayas and रफली and रफली parallel to the Tibetan highlands. Tibetan highlands act as a barrier, barrier का काम किया in the path of these jet streams. तो उसी के चलते क्या होता है, बाइफर्केशन हो जाता है जेट स्ट्रीम्स का। बाइफर्केशन समझ में आया ना, क्योंकि अब ये तिब्बतन हाईलैंड है, मान लो जेट स्ट्रीम इधर से आ रही, रोक दिया, तो एक क्या करने लगेगी, एक स्ट्रीम जो है जेट स्ट्रीम का एक जो आ, कह सकते हैं विंड का एक जो पूरा का पूरा ग्रुप है वो कहां से स्ट्रीम का एक ग्रुप हिमालयाज के साउथ से फ्लो करने लगता है, ठीक है। तो अब उसके चलते क्या होता है, उसके चलते one of its branch blows to the north of Tibetan highland, north में एक और एक साउथ में, while the southern branch blows in the eastward direction south of Himalayas, ठीक। अब क्या होता है, इसकी मीन पोजीशन देख लो, साउथ ऑफ हिमालयाज में भी कहां पे, तो 25 डिग्री, 25 डिग्री नॉर्थ, 25 डिग्री नॉर्थ जो ये वाला रीजन जो है, तो फरवरी में ये इस प्रेशर कंडीशन पे, मतलब 200 टू 300 एमबी लेवल, तो Magnet Brains वाला नहीं, उस लेवल पे क्या होने लगती है, ये फ्लो करने लगती है, ठीक है, ये फ्लो कर रही है। अब देखो इसका यहाँ पे जो स्टेटमेंट दिया है, इस स्टेटमेंट की सिग्निफिकेंस समझना। It is believed that These southern branch of jet stream exercise an important influence on the winter weather in India. अब ये जो जेट स्ट्रीम चल रही है ना, तो जेट स्ट्रीम की जो सदर्न ब्रांच है जो इंडिया से होते हुए जा रही है, तो इस सदर्न ब्रांच का इंडिया की वेदर कंडीशन पे, ठीक है, खास करके विंटर के टाइम पीरियड में, क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं, मैकेनिज्म ऑफ वेदर पढ़ रहे हैं हम विंटर सीजन में, कि विंटर सीजन में क्या हो रहा है। अभी देखना आप इस चीज को ध्यान भी रखना, समर सीजन में सब पलट हो जाएगा, सब चेंज हो जाएगा। तो विंटर सीजन में क्या हो रहा है, विंटर सीजन में ये देखने को मिल रहा है हमें कि इंडिया का जो वेदर है उस वेदर कंडीशन पे एक बहुत गहरी इंफ्लुएंस रहने वाली है। किसकी? उस वेदर कंडीशन एक, उस वेदर कंडीशन में एक बहुत गहरी इंफ्लुएंस रहने वाली है ये जो जेट स्ट्रीम एक सदर्न ब्रांच जो फ्लो कर रही है यहाँ पे। यहां तक चीजें समझ में आ गई, क्लियर हो गई है, ठीक है। तो अब इसमें आगे अगर हम बढ़ते हैं, वो इन्फ्लुएंस क्या रहने वाली है, तो यहाँ पे बारिश होगी। बारिश कैसे होगी, ये रहा तीसरा पॉइंट। अब देखो दो चीजें पढ़ ली हमने कि सरफेस पे क्या हवाएं चल रही थी, हमने अपर एयर सर्कुलेशन में देख लिया क्या हवाएं चल रही थी। अब तीसरा पॉइंट क्या है, तो तीसरा पॉइंट है हमारा western cyclonic disturbance and tropical cyclones के बारे में। हेडिंग को समझो, यहां पे हेडिंग क्या कह रही है, वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस, मतलब कि वेस्टर्न कंट्री में, ठीक है, वहां पे हमारे हमारी कंट्री के वेस्टर्न साइड में अगर देखोगे इसे, तो ये इंडिया है, इंडिया के वेस्ट में अगर जाओगे तो आप ये मेडिटेरेनियन सी, ये वाला जो पूरा रीजन है, यहाँ पे साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस हो रहे हैं, साइक्लोन आ रहे हैं, ठीक है। और दूसरा है ट्रॉपिकल साइक्लोन। तो विंटर सीजन में, इंडिया में विंटर सीजन में ये दो फैक्टर जो हैं इंडिया के वेदर कंडीशन को बहुत हद तक इन्फ्लुएंस करते हैं। कैसे, क्या, क्यों, वो सब कुछ समझाऊंगा, तो यहां पे समझना स्टार्ट करो आप। इस पॉइंट को ध्यान में रखना भी रिलेट करेंगे हम, ठीक है, कि ये जो सदर्न ब्रांच है जेट स्ट्रीम की वो कैसे इन्फ्लुएंस करती है इंडिया के वेदर को, ये टॉपिक पढ़ते पढ़ते आपको समझ में आ जाएगा। तो impact on winter season, winter season पे इन दोनों चीजों का क्या इंपैक्ट होता है। सबसे पहले अगर वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंस की बात करें तो ये जो रीजन है, मेडिटेरेनियन सी है, कैस्पियन सी है, वहां पे डेड सी है, तो ये जो एरिया है यहाँ पे पानी है, बोलो हाँ। अब क्या होता है, यहाँ पे साइक्लोन आते हैं, साइक्लोन आते हैं बहुत ज्यादा, यहाँ पे रेनफॉल वगैरह होता है, सब कुछ होता है। तो यहां साइक्लोन आए, यहां रेनफॉल हुई, उससे इंडिया को क्या हुआ, तो यहां का पूरा एटमॉस्फेयर जो है, ठीक है, यहां के एरिया में क्या होगा, मॉइस्चर होगा। अब वो मॉइस्चर कहां है, पूरे रीजन में है। उस मॉइस्चर को क्या होता है, इंडिया आने में समय नहीं लगता है। क्यों? क्योंकि उसको एक एयरक्राफ्ट मिल जाता है। कुछ रिलेट कर पाए हो? तो ऊपर जो वेस्टर्न मतलब कह सकते हैं हम सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम जो है, ठीक है, वो सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम जो है वो क्या करने वाली है, वो बहा के लेके आने वाली है वहां के मॉइस्चर को, कहां, इंडिया में। और ये जो पॉइंट है आप उससे आप रिलेट कर पाओगे। तो it is believed that the southern branch of jet stream exercise an important influence on the winter weather in India. तो इंडिया में विंटर वेदर में अगर विंटर वेदर में अगर क्या हो रही है, रेनफॉल हो रही है, तो रेनफॉल क्यों होगी, क्योंकि मैंने आपको भी बता दिया है जो मॉइस्चर रहने वाला है वो फ्लो करके इंडिया में आ जाएगा। रिलेट कर लिया ना। तो अब देखो, western cyclonic disturbances enter the Indian subcontinent from the west and north west during the winter month. तो वेस्टर्न साइड और नॉर्थ वेस्टर्न साइड से एंटर करेगा वो। आ, अब क्या, originate over Mediterranean Sea and are brought into India by westerly jet stream. Westerly jet stream मतलब सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम, वो लेके आती है इंडिया में बहा के उन्हें, ठीक है। And increase in the prevailing night temperature, हाँ ये चीज ध्यान रखो, इंपॉर्टेंट। एक आपको यहां पे मतलब आप मार्क ऑफ आइडेंटिफिकेशन ले सकते हो कि जब ये वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस इंडिया में आना स्टार्ट होते हैं ना, तो आपको कैसा पता लगेगा कि हाँ वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस आ गए, तो इंडिया का टेम्परेचर जो है नाइट टेम्परेचर, तो an increase in prevailing night temperature generally indicates an advance in the arrival of these cyclonic disturbances. जब रात में विंटर्स में हल्का हल्का क्या होने लगे कि रात में आपको टेम्परेचर कम होते हुए लगे, बढ़ने की जगह कम होते हुए लगे, तो हमें यह आइडेंटिफाई कर लेना चाहिए कि हाँ क्या हो रहा है कि वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस इंडिया में, इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में नदर्न प्लेन्स पे एंटर करने वाले हैं। ठीक है, तो अब देखो अल्टीमेटली होगा क्या कि ये जो वेस्टर्न साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस आए इंडिया के climate को कैसे इन्फ्लुएंस करेंगे, मॉइस्चर ला रहे हैं, वो मॉइस्चर के चलते क्या होगा, प्रेसिपिटेशन हो जाएगी, बारिश हो जाएगी इंडिया में। ठीक है, तो इंडिया में बारिश हो जाएगी। अब ट्रॉपिकल साइक्लोन को समझो जरा, तो यहाँ पे अब जैसे थर्ड पॉइंट को देखोगे ना तो दो शब्द से मिलकर बना है, western cyclonic disturbance and tropical cyclone. तो ट्रॉपिकल साइक्लोन का कैसे और क्या इंपैक्ट होता है इंडिया के ऊपर वो समझो। ट्रॉपिकल साइक्लोन क्या होता है, सबसे पहला सवाल। तो ट्रॉपिकल साइक्लोन आगे मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है, जब रिट्रीटिंग मानसून वाला टाइम पीरियड होगा और जब हम कोल्ड वेदर सीजन पढ़ेंगे तब मैं आपको समझाऊंगा कि ट्रॉपिकल साइक्लोन क्या है। और साथ ही साथ जो आपकी सेकंड बुक है तो उसमें भी आप अच्छी तरह से पढ़ोगे ट्रॉपिकल साइक्लोन के बारे में कि ट्रॉपिकल साइक्लोन कैसे काम करते हैं, कैसे फॉर्म होते हैं, सारा सब कुछ। लेकिन फिर भी अभी फॉर ए रेफरेंस क्या बता दूं मैं आपको कि एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जब क्या होता है, ट्रॉपिकल सी जो है, ये पूरा जो ट्रॉपिकल रीजन है, इसमें सर्कुलेटरी विंड्स डेवलप होने लगती है ओशियन के ऊपर, और वो क्या करती है अपने साथ में मॉइस्चर रेन जो है तो वो कैरी करती है। और जब लैंडफॉल होती है तो लैंडफॉल के समय पे क्या होता है, बारिश, डिस्ट्रक्शन, विंड्स, स्टॉर्म्स, ये सारी चीजें जो होती है तो वो साइक्लोन है सब कुछ। ठीक है, तो लोकलाइज्ड, लोकलाइज्ड मतलब क्या है, ट्रॉपिकल रीजन में ही हो रहा है ना ये, तो localised, localised very intense low pressure wind system. और वो डेवलप क्यों होते हैं, क्योंकि लो प्रेशर विंड नीचे से मिल रही होती है। तो ये समझा रहा हूं मैं ट्रॉपिकल साइक्लोन, ठीक है, low pressure, low pressure wind system forming over tropical ocean with a wind of hurricane force, ठीक है, मतलब बहुत तेज फोर्स के साथ में जो सर्कुलेटरी मोशन ले लेती है वो विंड्स जो रहती है वो साइक्लोन कहलाती है, वो ट्रॉपिकल साइक्लोन होते हैं। अब ये ट्रॉपिकल साइक्लोन का इंपैक्ट क्या होगा वो समझना। तो these originate over Bay of Bengal and the Indian Ocean, Bay of Bengal और इंडियन ओशियन पे ओरिजिनेट होते हैं वो, ठीक है। फिर क्या होता है, these tropical cyclones, हाँ एक और चीज ध्यान रखना कि बे ऑफ बंगाल पे प्रोमिनेंट रहते हैं, ठीक है, प्रोमिनेंट रहते हैं, अरेबियन सी पे कम रहते हैं। क्यों ऐसा, तो जरा खुद सोचते रहो, अगर आंसर मिल जाता तो वेल एंड गुड, नहीं तो मैं आपके साथ आगे डिस्कस करूंगा इस चीज को। क्लियर है। अब देखो क्या है, तो these tropical cyclones have very high wind velocity and heavy rainfall and hit the Tamil Nadu, Andhra Pradesh and Odisha coast. अब ये जो साइक्लोन डेवलप हुए ना तो इनकी वेलोसिटी बहुत ज्यादा रहती है, और ये आप ये पूरा रीजन जो है तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, इस कोस्टल रीजन पे ये हिट करते हैं, मतलब लैंडफॉल होती है। ऐसा नहीं कि कोई पत्थर वत्थर आके टकरा रहा है, मतलब हवाएं जो है वहां पे टकराती है और फिर बारिश होती है, डिस्ट्रक्शन होता है, बहुत सारी समस्याएं। Most of the cyclones are very destructive due to high wind velocity and torrential rain that accompanies it, ठीक है। अब ये हवाएं तो चली रही है साइक्लोन के समय पे, साइक्लोन के साथ साथ क्या होता है, टोरेंटियल रेन, मूसलाधार बारिश होती है, बहुत भयंकर बारिश होती है, उस कारण से काफी हद पे काफी हद तक बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन होता है। आपने देखा होगा न्यूज कवर वाले, न्यूज चैनल वाले किस तरह से न्यूज कवर करते हैं, सारी चीजें बताई जाती है कि कितना डिस्ट्रक्शन हुआ। ठीक, तो अब मैंने आपको यहां पे जो टॉपिक था अच्छी तरह से कॉम्प्रिहेंसिवली बता दिया है। इसमें जो आपने कंसेप्ट्स पढ़े हैं तो ये कंसेप्ट्स आपको ध्यान रखना है, क्यों? क्योंकि आगे जब चैप्टर में आप अलग-अलग सीजन पढ़ोगे ना तब भी यही सारी चीजें वापस आने वाली है, वहां भी दोहराएंगे हम, ठीक है, लेकिन आपको पहले से यहां ध्यान रहेगा थोड़ा तो आप रिलेट कर पाओगे अच्छी तरह से, ठीक है। So this was all about mechanism of weather in winter season. Winter season में क्या मैकेनिज्म होता है, किस चीज का, तो आपने विंड और प्रेशर सिस्टम का देखा, सरफेस मतलब सरफेस विंड्स जो है, अपर एयर सर्कुलेटरी विंड जो है, प्रेशर सिस्टम क्या होता है, और दो और स्पेशल रेफरेंस किस चीज के लिए हमने, तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस और ट्रॉपिकल साइक्लोन, ये सारी चीजें हमने पढ़ी है। विंटर सीजन को देखा था कि विंटर सीजन में आ, मतलब अलग-अलग पैरामीटर्स अगर जैसे हम देखें तो surface surface pressure and winds, ठीक है, फिर अपर एयर सर्कुलेशन में क्या हो रहा है, जेट स्ट्रीम्स का क्या प्रभाव है, ट्रॉपिकल साइक्लोन किस तरह से इन्फ्लुएंस करते हैं। तो जो पैरामीटर्स हमने विंटर सीजन को समझने के लिए रखे थे वही पैरामीटर्स हम यहाँ पे समर सीजन को समझने के लिए भी रखने वाले हैं। तो देखो सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि यहां पे सरफेस प्रेशर और विंड्स का क्या रोल रहता है आ, समर सीजन में। समर सीजन में ये सारी चीजें कैसे इंफ्लुएंस करती है हमारे वेदर कंडीशन को। तो as the summer sets in, the wind circulation over subcontinent undergoes a complete a complete reversal at both the lower as well as upper level. ये समझ लीजिए क्या होता है कि जैसे ही समर आता है जो विंड सर्कुलेशन है ना वो लोअर और अपर दोनों लेवल पे, मतलब upper level in the sense कि अपर एयर सर्कुलेशन में भी और लोअर लेवल पे भी, दोनों जगह पे कंप्लीट रिवर्सल देखने को मिलता है। कंप्लीट रिवर्सल विंटर के कंपैरिजन में। विंटर में आपने क्या देखा था? विंटर में आपने देखा था कि जो लैंड एरिया है यहाँ पे क्या है, हाई प्रेशर जोन है। अब ये हाई प्रेशर जोन है, यहाँ पे लो प्रेशर जोन है, ठीक है। ये आपने विंटर के केस में देखा था। अब क्या होने वाला है, समर्स में अपोजिट हो जाएगा। क्या अपोजिट हो जाएगा? यहां लो प्रेशर हो जाएगा, यहां हाई प्रेशर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अब देखो as the summer sets in the position of ITCZ will shift towards north. North में चले जाएगा आईटीसीजेड, मतलब सोलर इंसुलेशन अब डायरेक्ट कहां आ रही है, नदर्न प्लेन पे आ रही है। सोलर इंसुलेशन नदर्न प्लेन पे आ रही है, जहां सोलर इंसुलेशन रहेगी वहां क्या रहेगा, वहां रहने वाला है लो प्रेशर, क्योंकि वहां से कन्वेक्शनल करंट्स ऊपर उठेगी ना। लो प्रेशर है तो पानी जो है, और नीचे की तरफ अगर देखोगे तो यहां रिलेटिवली क्या रहेगा, हाई प्रेशर रहेगा। And winds move winds move from low pressure to sorry high pressure to low pressure. तो इस तरह से हवाएं ऐसी चलने लगेगी, ठीक है। और अल्टीमेटली क्या हो जाएगा, और अल्टीमेटली आप देखोगे तो रिवर्सल हो गया, क्योंकि पहले हमने क्या देखा था, पहले चीजें ऐसे चल रही थी, ठीक है। तो ये सिंपल सा पॉइंट है, आपको ध्यान रखना है, एल गायब हो गया, ठीक है। अब देखो ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि रिवर्सल कैसे होता है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक। अब क्या होता है, कारण वही है, नॉर्थवर्ड शिफ्ट ऑफ आईटीसीजेड Parallel to Himalayas between 20 degree north to 25 degree north. तो ये हिमालयाज की तरफ आईटीसीजेड शिफ्ट हो जाता है, वो लोअर कंडीशन को डेवलप करवाता है। Westerly jet streams withdraw from Indian region, ये इंपॉर्टेंट चीज है समझना। विंटर सीजन में हमने क्या देखा था, विंटर सीजन में कहानी कुछ ऐसी थी कि ये हिमालयाज हैं तो यहाँ पे वेस्टर्लीज थी, वेस्टर्लीज घुमा करती थी जो क्या ला रही है, उधर से बारिश लेके आ रही है, मेडिटेरेनियन रीजन से यहाँ पे पानी गिरा रही है सारी चीजें। लेकिन जब आईटीसीजेड जैसे जैसे शिफ्ट होता है नॉर्थवर्ड, ठीक है, ये आईटीसीजेड नॉर्थवर्ड जाएगा जैसे, तो आईटीसीजेड के नॉर्थवर्ड जाने से क्या होगा, सोलर इंसुलेशन। आईटीसीजेड मतलब मैं सन को ले गया तो अब आपको पता है जहाँ सन होगा वहाँ आईटीसीजेड होगा, यहाँ अगर आईटीसीजेड आया तो ये जो वेस्टर्लीज पहले साउथ में चल रही थी ना, ये वेस्टर्लीज अब कहां हो जाएगी, ये वेस्टर्लीज अब नॉर्थ में शिफ्ट हो जाएगी। इस चीज को ध्यान रखना, बहुत अच्छे से ध्यान रखना। क्यों? क्योंकि देखो इसका रिलेशन मैं आपको समझाऊं, इसका रिलेशन क्या है। अब मानसून विंड्स जो है ना, अब यहां पे अट्रैक्ट होगी। अगर ये वेस्टर्लीज जो है, ठीक है, अगर ये सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम जो है, ये जेट स्ट्रीम क्या होती, यहां चल रही होती पहले, तो ये मानसून विंड को उड़ा ले जाती है अपने साथ, ठीक। अब क्योंकि समर सीजन के बाद मानसून आएगा ना, अभी हम Next Video में पढ़ेंगे मानसून के बारे में। तो अब क्या है, ये वेस्टर्ली, ये सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम का, इस जेट स्ट्रीम का जाना बहुत ज्यादा जरूरी था। अब ये हिमालयाज के नॉर्थ में जाएगी तभी तो यहां से ये विंड्स आ पाएंगी ना, तो ये होता है, ये आईटीसीजेड यहां पहुंच गया और आईटीसीजेड यहां पहुंच गया, ठीक है, ये कहानी हो गई। यहां तक चीजें क्लियर है ना, ये सब कुछ हुआ। Westerly jet stream withdraw from Indian region, Indian region से वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम चले गई है। अब क्या होता है, बहुत सारे आ, आ, जो स्कॉलर्स हैं वो इस चीज को क्या करते हैं, बोलते हैं कि इंटर रिलेशन है। किस चीज का इंटर रिलेशन है, आईटीसीजेड का और वेस्टर्लीज का नॉर्थवर्ड शिफ्ट होने का, ठीक है। वेस्टर्लीज जेट जो लिखा है ना, तो वेस्टर्लीज जेट आगे लिखा है तो जेट से समझ जाना जेट स्ट्रीम की बात कर रहे हैं। तो ये वेस्टर्लीज जेट स्ट्रीम और उसके बीच में रिलेशन आपको समझ में आ ही गया होगा कि हाँ रिलेशन है, एस्टैब्लिश्ड रिलेशन है। क्योंकि अगर आईटीसीजेड नहीं पहुंचता तो क्या होता, आईटीसीजेड नहीं पहुंचता, लो प्रेशर कंडीशन डेवलप नहीं होती, तो शायद ये वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम जो है, सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम जैसे कहा जो है वो उधर नहीं जाती नॉर्थ में, ठीक है। ये हो गया इंटर रिलेशन दोनों के बीच का समझ आ गया। अब आगे देखो क्या है, the ITCZ being a zone of low pressure attracts inflow of wind from different directions, the maritime tropical air mass from the southern hemisphere. अब क्या होता है, अब देखो सब कहानी जुड़ी जुड़ाई है एकदम। आईटीसीजेड ने लो प्रेशर क्रिएट किया, अब लो प्रेशर जो क्रिएट हुआ तो ये क्या होता है, ये लो प्रेशर जो क्रिएट हुआ तो ये अट्रैक्ट करेगा किसको, हाई प्रेशर जोन से विंड्स को अट्रैक्ट करेगा। तो ये जो हाई प्रेशर जोन में जो विंड्स हैं, हाई प्रेशर जोन में ये सारी विंड्स हैं, ठीक है, जितनी भी आप क्या देखेंगे यहाँ पे कि जितनी भी maritime tropical masses air mass है, ठीक है, ये ये पूरा हाई प्रेशर एरिया में जितने भी, क्योंकि अब सन ऊपर चले गया ना, तो यहाँ पे क्या है, रिलेटिवली हाई प्रेशर रहने वाला है, तो ये सारी एयर मासेस जो है वो कौन अट्रैक्ट करेगा, तो आईटीसीजेड अट्रैक्ट करेगा। अब आईटीसीजेड क्या करने लगता है, सारी एयर मासेस को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने लगता है। चलो भैया ठीक है, तो सारी एयर मासेस क्या होने लगेगी, मतलब ऐसे नहीं इतना, इतना भी नहीं जाएगी, ऐसे घूम के टर्न ले लेती है। इस चीज को ध्यान रखना कि इक्वेटर क्रॉस करने के बाद में जो साउथ ईस्ट ट्रेड विंड थी ना, ये साउथ ईस्ट ट्रेड विंड जो थी, तो इक्वेटर क्रॉस करने के बाद में टर्न ले लेती है साउथ वेस्ट, और यही साउथ वेस्टर्ली विंड बन जाएगी।
मैं आपको देखो हिंट देते चल रहा हूं हर चीज का, क्योंकि आगे आप जब अलग-अलग क्या पढ़ने वाले हैं, सीजन को पढ़ने वाले हो, cold weather season, hot weather season, retreating monsoon, south west monsoon, तब भी यही चीजें पढ़ोगे। अभी यहीं पे बता दे रहा हूं मैं आपको, ठीक है। तो यही साउथ वेस्ट मानसून कहलाता हो। जब ये विंड्स क्या होती है, अट्रैक्ट होती है ना, और अट्रैक्ट होकर जाती है ऐसे, तो इसे ही साउथ वेस्ट मानसून बोलते हैं। यही हमारे देश में बारिश करवाएगा, यही है, यही है वो सारी विंड्स, ठीक है। Compare and connect with the topic of winter season. अब विंटर सीजन से कंपेयर कनेक्ट कर लो। विंटर सीजन में क्योंकि यहां लो प्रेशर ही नहीं रहता है, तो अब जब ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी वाली कहानी हो गई है। आईटीसीजेड ही नीचे की तरफ है, लो प्रेशर ही नहीं है, तो विंड्स ऐसे चलने का सवाल ही गया, साउथ वेस्ट मानसून होता ही नहीं है। उल्टा क्या होता है, यहाँ पे लो प्रेशर रहता है उस समय, यहाँ पे क्या रहता है, हाई प्रेशर रहता है, और समुद्र पे लो प्रेशर रहता है, तो रिहर्सल हो जाता है, विंड्स इस तरह से चल रही होती है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में फ्लो कर रही होती है, नॉर्थ ईस्टर्न विंड्स फ्लो कर रही होती है, ठीक है। ये कहानी थी जो मैंने आपको सुनाई, आशा करता हूं कि कहानी सुन के मजा आ रहा होगा। तो ये पूरी कहानी हो गई। प्रेशर मतलब सरफेस प्रेशर और विंड्स किस तरह से काम करते हैं समर सीजन में, मैंने आपको वो बता दिया। अब अगर आगे देखें jet stream and upper air circulation, ऊपर क्या हो रहा है जेट स्ट्रीम का, तो बता ही दिया मैंने आपको कि तो जो सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम है, जो ग्लोबल जेट स्ट्रीम होती है, पोलर से तो हमें कोई लेन देन नहीं है, लेकिन जो सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम है तो वो हिमालयाज के किधर चले गई, नॉर्थ में चले गई है, ठीक है। फिर मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में ही, जेट स्ट्रीम में कुछ लोकल रीजनल लेवल पे भी जेट स्ट्रीम बनती है। तो वैसे ही एक जेट स्ट्रीम रीजनल लेवल पे कौन सी बनती है इंडिया में, ये वाली जेट स्ट्रीम, आपके बुक में मैप है ये देखो, ठीक है। ईस्टर्न जेट स्ट्रीम बनती है इंडिया में। इंडिया में एक ईस्टर्न जेट स्ट्रीम होती है जो किधर से किधर जा रही होती है, ईस्ट से वेस्ट की तरफ फ्लो कर रही होती है। ईस्टर्न जेट स्ट्रीम एक डेवलप होती है, ठीक है। अब आपको कंपेयर और कनेक्ट करना है विंटर सीजन के साथ में। विंटर सीजन के टाइम पे सरफेस और प्रेशर विंड क्या थी, वो अभी मैंने आपको जस्ट थोड़ी देर पहले बताया कि ठीक अपोजिट था, रिहर्सल था। Jet stream and upper air circulation की अगर बात करें तो जेट स्ट्रीम जो है विंटर सीजन में वो कैसी चल रही होती है, तो आपको पता है कि विंटर सीजन में हमारे यहाँ dominance sub tropical jet stream का रहता है, वो मैं क्या कह सकते हैं मेडिटेरेनियन वाले रीजन से मॉइस्चर लेके आती है, बारिश करवाती है, सब कुछ कर रही है। लेकिन विंटर सीजन में ये जो जेट स्ट्रीम होती है इसका बोलबाला कम हो जाता है, ये हिमालयाज के नॉर्थ में बहने लगती है। और इस समय पे हमारी कंट्री में एक रीजनल जेट स्ट्रीम डेवलप होती है जो इतनी ऊपर मतलब कह सकते हैं उतनी फास्ट नहीं होती है। कितनी फास्ट? जितनी फास्ट सब ट्रॉपिकल होती है। तो यहां पे क्या डेवलप होता है, easterly jet stream flow over the southern part of the peninsula in June. जून में हमारे यहाँ पे क्या होने लगता है कि ये ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम, जिसे ईस्टर्न जेट स्ट्रीम भी कहा गया है, वो फ्लो करती है and has a maximum speed of 90 kilometre per hour. 90 kilometre per hour की स्पीड से ये फ्लो करना स्टार्ट कर देती है। In August, in August it is confined to 15 degree north latitude and in September up to, uh, 22 degree north latitude. तो अगस्त से सितंबर के बीच में इस रीजन में, ठीक है, 15 से 22 के बीच में डांस करती रहती है। The easterlies normally do not extend to the north of 30 degree, uh,
latitude in the upper atmosphere. अब क्या होता है, और ये जो ईस्टर्लीज की हम बात कर रहे हैं, ईस्टर्लीज इन द सेंस कि ये जो ईस्टर्न जेट स्ट्रीम है इसकी बात कर रहे हैं, ये क्या होता है, ये 30 डिग्री से ऊपर नहीं जाती है नॉर्मली, 30 डिग्री से ऊपर नहीं जाती है। इस कारण से आप देखोगे तो ऐसा एक फ्लो डेवलप हो जाता है, कहीं ना कहीं ऐसा एक फ्लो डेवलप हो जाता है अपर एयर सर्कुलेशन में। सरफेस की बात नहीं कर रहे हैं, ध्यान रखना, सरफेस पे, क्योंकि क्या हो रहा है सरफेस पे तो आप देखोगे ऐसी विंड्स चल रही है, ये सरफेस पे ऐसी विंड्स चल रही है। हम अपर एयर सर्कुलेशन की बात करें कि ऊपर की तरफ क्या होता है, तो ऊपर की तरफ विंड्स यहां चल रही होती है ऐसे। अब वो दिखती बात आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि एक साइकिल डेवलप हो जाता है इस तरह के, कि क्या हो रहा है, सरफेस पे विंड्स जो चल रही है तो साउथ वेस्ट चल रही है, और ये सरफेस पे साउथ वेस्ट चल रही है, और ऊपर आप देखोगे तो ऊपर क्या कौन सी विंड्स फ्लो कर रही है, तो ये ईस्टर्न जेट स्ट्रीम जो है वो फ्लो कर रही है। वो सब्सिडेंस भी होता है एयर मासेस का, और यही एयर मासेस फिर साउथ ईस्ट विंड बन के जाती है। तो इस तरह से ये सर्कुलेशन चलता रहता है, ठीक है, ये सर्कुलेशन चल रहा है यहाँ पे, क्लियर है। तो जेट स्ट्रीम्स और अपर एयर सर्कुलेशन समझ में आ गया कि ऊपर क्या चल रहा है सर्कुलेशन। अब इसका इंपैक्ट क्या होगा, तो इसका इंपैक्ट ये होगा कि यहाँ पे जो एयर मासेस है ना, ये जैसे अब ईस्टर्न जेट स्ट्रीम है, सरफेस विंड नहीं है, अपर एयर सर्कुलेटरी नहीं है, ये आगे जाएगी, सबसीड करेगी, तो यहां से हाई प्रेशर कंडीशन जो है इसको और इंटेंसिफाई करेगी और यहां पे विंड्स फ्लो करना स्टार्ट हो जाती है, ठीक, ये कहानी हो गई। अब देखो, अब आगे देखो, हाँ तीसरा पॉइंट क्या है, easterly jet stream and tropical cyclone. ये जो ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम होती है ट्रॉपिकल साइक्लोन को भी इंफ्लुएंस करती है, कैसे क्या, तो ये जो ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम थी, ठीक है, तो steers the tropical depression into India, ठीक है, इंडिया का ये भैया ने छुपा दिया इंडिया पीछे, तो यहाँ इंडिया है। अब क्या होता है देखो, यहाँ पे एक चीज और समझना बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट, क्या कि ये जो ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम है ना, steers the tropical depression into India. Steers मतलब स्टीयरिंग होती है ना गाड़ी की, तो वैसे उस तरह से क्या होता है कि ट्रॉपिकल साइक्लोन जो ट्रॉपिकल डिप्रेशन जो डेवलप हुए हैं, यहाँ पे ट्रॉपिकल डिप्रेशन जो डेवलप हो रहे थे, तो बे ऑफ बंगाल में जो ट्रॉपिकल डिप्रेशन डेवलप हुए हैं, वो ट्रॉपिकल डिप्रेशन के चलते क्या होता है, जैसे बारिश होने वाली है मान लो, तो बारिश को क्या करेंगी वो जो साइक्लोन्स डेवलप होंगे ट्रॉपिकल डिप्रेशन, उनको ये जो ईस्टर ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम है ना वो आगे की तरफ स्टीयर करेगी इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तरफ। तो steer the tropical depression into India, India की तरफ स्टीयरिंग करके लाएगी आगे कि हाँ अगर तुम्हें बारिश करवाना है तो किधर करवा देना, इधर करवा देना, अपर एयर सर्कुलेशन से इन सारी विंड्स को धक्का के लाती है वो, ठीक है, कौन, easterly jet stream, thank you बोलना इसे। These depressions play a significant role in distribution of monsoon rainfall over the Indian subcontinent. इस चीज की इंपॉर्टेंस ये भी समझ लो, आ, पता नहीं कितने लोगों ने दिमाग लगाया है, लेकिन इस चीज को सोचो जरा कि साउथ वेस्ट मानसून विंड तो ऐसी आ रही है सर, निकल जाना चाहिए था सीधे सामने, लेकिन वो निकली क्यों नहीं? तो अब आपके पास आंसर एक ये भी होगा कि सर हिमालयाज हैं इस कारण नहीं निकल पाई, ठीक है, हिमालयाज है नहीं निकल पाई तो ऐसा हो सकता है इधर घूम के ऐसे भी जा सकती थी, लेकिन वो नदर्न प्लेन पे क्यों जाती है घूम के? तो ये जो ऊपर की तरफ मैंने आपको बताया ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम चल रही होती है, ये क्या करती है, ये डिस्ट्रीब्यूशन का काम करती है। जैसे समझो ये क्या है, ये विंड है पूरा हाथ मेरा, तो ये ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम जो है वो क्या करती है, डिस्ट्रीब्यूशन करवा देती है पूरे के पूरे एयर मासेस का इंडियन सब कॉन्टिनेंट के ऊपर, ठीक है। तो these depressions play a significant role in distribution of monsoon rainfall over the Indian subcontinent. How? तो ऐसे दिखा दिया ना मैंने करके, ये हो गया। The tracks of these depressions are the areas of highest rainfall India. और जहां पे क्या होता है कि ये जो सारे ट्रॉपिकल डिप्रेशन बनते हैं, ट्रॉपिकल डिप्रेशन को जो पुश करती है ईस्टर्लीज, वो एरियाज हाईएस्ट रेनफॉल के ट्रैक्स बन जाते हैं इंडिया में, जैसे मेघालय वगैरह खास करके अगर आप देखोगे तो। तो the frequency at which these depressions visit India, their direction and intensity all go a long way in determining the rainfall pattern during the southwest monsoon period. और जिस इंटेंसिटी के साथ, जिस फ्रीक्वेंसी के साथ ये ट्रॉपिकल डिप्रेशन डेवलप होंगे, ठीक है, जिस स्पीड के साथ विंड ब्लो करेगी उस स्पीड के साथ हमारे यहाँ रेनफॉल होने वाली है, उस इंटेंसिटी के साथ रेनफॉल होने वाली है। सारा खेल जो होता है प्रेशर एंड विंड्स का होता है, मैंने आपको पहले भी बताया है, इस चीज को अच्छी तरह से समझना कि मानसून अगर आ रहा है, मजबूत है, कमजोर है, तो किस फैक्टर पे डिपेंड करने वाली है वो सारी चीजें, वो सारी चीजें डिपेंड करेगी कि कितनी स्ट्रांग विंड चल रही है, विंड किस डायरेक्शन में चल रही है, कितना मॉइस्चर लेके चल रही है। गर, जैसे हमें हमारे बड़े बुजुर्ग कहते थे ना कि जितनी ज्यादा गर्मी होगी उतनी ज्यादा बारिश होगी, तो वो यूं ही नहीं कहते थे, माना उन्होंने geography नहीं पढ़ा होगा, लेकिन लॉजिक था उसके पीछे। आप देखो जितनी ज्यादा गर्मी उतना स्ट्रांग लो प्रेशर, उतने स्ट्रांगली वो हाई प्रेशर को अट्रैक्ट करेगा, जितना स्ट्रांग हाई प्रेशर अट्रैक्ट होगा वो उतना ज्यादा क्या लेके आएगा, मॉइस्चर लेके आएगा, उतना ज्यादा बारिश होने वाली है। जितनी गर्मी उतनी बारिश, हो गया ना, LHS is equal to RHS, उस तरह का कंसेप्ट है यहाँ पे भी। I hope you enjoyed it. Topic पर आते हैं तो the nature of Indian monsoon. अब जैसे मानसून की हम बात करते हैं, मानसून टाइप ऑफ climate की बात करते हैं, जो बारिश होती है उसकी बात करते हैं, तो it is familiar to us, ठीक है, it is familiar to us, हमें पता है कि हाँ मानसून है, हमारे इधर मानसून टाइप ऑफ climate है, मानसून कब आता है, न्यूज़पेपर वाले, ठीक है, न्यूज़ टीवी वाले, सभी लोग मानसून मानसून करते रहते हैं जब बारिश आने वाली होती है, ठीक है। तो मानसून के बारे में हमें पता है, we are familiar to to it, though a little known climatic phenomena. लेकिन किस तरह से हो रहा है, क्या हो रहा है, इस पे अलग अलग थ्योरीज है, ठीक है। इस क्लाइमेटिक फिनोमिना के बारे में हमें उतना ज्यादा नहीं पता है। मानसून से हम परिचित हैं, मानसून हम में समाया हुआ है, हम मानसून में समाये हुए हैं, लेकिन कैसे क्या हो रहा है उसके बारे में उतना ज्यादा नॉलेज नहीं था, ठीक है, नहीं था। फिर क्या होता है, therefore many attempts have been made to discover the exact nature and causation of monsoon. अब क्या होता है कि जब पहले हमें पता नहीं था, हमें यह तो पता था कि बारिश हो रही है हमारे यहां, इस समय पे बारिश होती है, बारिश से ही पूरा जीवन चल रहा है, लेकिन हमें यह नहीं पता था कि वो क्लाइमेटिक फिनोमिना होता कैसे है, उसके पीछे उसके कॉजेशंस क्या है, उसका नेचर क्या है, उसकी प्रकृति क्या है। आया समझ में यहां तक? जब हमें यह नहीं पता था तो हमने क्या किया, हमने प्रयास किए, ठीक है, we have made many attempts, ठीक है, तो हमने बहुत सारे प्रयास किए। क्या तो हमने क्या प्रयास किए कि we have made attempts to discover the exact nature and causation of monsoon, but so far no single theory has been able to explain the monsoon fully. लेकिन लेकिन समस्या क्या है कि जो भी थ्योरीज आप बुक में पढ़ते हो ना, ये मजेदार बात बता रहा हूं, तो हर थ्योरी में कहीं ना कहीं लूप होल्स है,
हर थ्योरी में हाइपोथेसिस दी गई है, हर थ्योरी में क्या है कि हमने अजम्पशंस भी लगाए, कहीं कहीं पे, कहीं कहीं पे एग्जैक्ट प्रूफ भी करा है। तो मानसून इस कारण से बनता है, मानसून का नेचर ऐसा इसलिए है। वो सारी जो कहानियां हैं ना, तो उसमें कहीं ना कहीं क्या है, कोई भी एक सिंगल थ्योरी जो है पूरी तरह से एक्सप्लेन करने में पॉसिबल नहीं हो पाई है। तो हमने फिर मानसून को क्या करना स्टार्ट किया, एक ब्रॉड लेवल पे पढ़ना स्टार्ट किया। ब्रॉड लेवल पे कहां पढ़ना स्टार्ट किया, तो ठीक है, a real breakthrough has come recently when it was studied at a global rather than regional level. पहले हम क्या कर रहे थे, मानसून मतलब इंडिया, इंडिया में ही पढ़ रहे थे, इंडिया और इंडिया के बाजू का समुद्र, Indian Ocean, Arabian Sea, Bay of Bengal पढ़ लो काफी है। नहीं, फिर क्या होता है कि मतलब हमें कोई भी सेटिस्फैक्ट्री मतलब सेटिस्फैक्ट्री थ्योरी नहीं मिल पा रही थी कि हाँ ये थ्योरी के हिसाब से हम कह सकते हैं मानसून का कंप्लीट नेचर ये है, मानसून का कंप्लीट कॉजेशन जो है वो ये है, हम वो आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे थे। फिर क्या होता है, फिर जब हमने क्या किया, स्टडीज को हमारी global rather than regional level पे स्टार्ट किया, मतलब हमने फिर उसको मानसून को एक ग्लोबल फिनोमिना की तरह देखा। हमने मानसून को सिर्फ Indian Ocean, Bay of Bengal, Arabian Sea और इंडियन सब कॉन्टिनेंट तक सीमित नहीं रखा, हमने उसे ग्लोबल लेवल पे रिलेट किया। ग्लोबल लेवल पे जो जो फिनोमिनाज हो रहे हैं, जैसे एल नीनो हो रहा है, ठीक है, ये एल नीनो क्या है सर, तो आपकी बुक में टॉपिक दिया है, मैं इसे समझाऊंगा भी और आपको एक इंपॉर्टेंट टिप भी दूंगा कि एल नीनो का पूरा अच्छे से और समझना है तो एक वीडियो देखो जो मेरे द्वारा बनाया गया है, ठीक है, तो उसे हम डिस्कस करेंगे। लेकिन अब आपको समझना होगा क्या कि जब हमने ग्लोबल लेवल पे स्टडी करना स्टार्ट करी रेदर देन रीजनल लेवल, तब हमें क्या मिला, मानसून के एग्जैक्ट नेचर का पता चला, तब हमें मानसून के एग्जैक्ट कॉजेशन का पता चला, तब हमें मानसून जो है सही तरह से समझ में आया। ये कहानी समझ में आई आपको यहां तक, ये पूरी बात हो गई है। अब देखो क्या है, तो some of the systematic studies had helped us to understand the causes and salient features of monsoon and some important aspects such as, ठीक है। तो अब जब क्या होता है, जब हमने ग्लोबल लेवल पे स्टडी स्टार्ट करी ना, तो हमें मानसून के बहुत सारे अलग-अलग फीचर्स, मानसून के बहुत सारे अलग-अलग क्या कह सकते हैं, उसका जो नेचर है वो समझ में आया, उसके जो सेलिएंट फीचर्स हैं वो समझ में आए, और हम उस चीज को तीन पॉइंट पे, तीन पिलर्स पे डिस्कस करने वाले हैं। वो कौन-कौन से आने, होने वाले हैं, the onset of the monsoon, monsoon आया तो कैसे आता है, मतलब जो उसका ऑनसेट यानी आना कैसे हुआ मानसून का, ठीक है। तो जो अभी तक हमने पूरी कहानी पढ़ी है ना चैप्टर में, सुनो समझो इस चीज को, अभी तक जो भी पूरी हमने आ, कह सकते हैं कि मैकेनिज्म समझा है, वो मैकेनिज्म अब आपको यहाँ पे सेट करना है। बस मैं कंसेप्ट्स रिलेट करवाऊंगा। देखो मैंने आपको बताया हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड मूव करती है, तो वो ऑनसेट ऑफ मानसून में वो हाई प्रेशर लो प्रेशर वाला सिस्टम कहां फिट हो रहा है, मतलब इसको मैथमेटिकल अगर समझे हम तो फॉर्मूला याद करवा दिया आपको, एक वर्ड प्रॉब्लम दे दिया, वो फॉर्मूला सेट करना है आपको, बस ऐसा करना है।
Geography एक बहुत साइंटिफिक सब्जेक्ट है, ठीक है, साइंटिफिक है, बहुत ज्यादा मैथमेटिकल है, तो ह्यूमैनिटीज स्ट्रीम का पार्ट होने के साथ साथ भी आपको कह सकते हैं कि साइंस और मैथमेटिकल टच देता रहेगा। तो अब वही चीज है, अब आपने क्या देखा, आपने ये देख लिया कि ये ये आ, मतलब इस इस तरह के मैकेनिज्म्स हैं, तो वो मैकेनिज्म्स को आपको सेट करना रहेगा। ऑनसेट ऑफ मानसून हम वो देखेंगे। फिर हम क्या करेंगे, rain bearing system and distribution of monsoon rainfall. तो रेन बियरिंग सिस्टम, मानसून में पानी क्यों आ रहा, चलो मानसून विंड्स कह दिया हमने, मानसून विंड्स चल रही हवाएं चल रही, वो हवाएं पानी कहां से ले आई, कैसे पानी आता है, कौन कौन सी हवाएं किधर किधर से पानी लाती है, तो साइक्लोन वगैरह जो है उसके बारे में हम इस वीडियो में पढ़ लेंगे स्पेसिफिकली इस टॉपिक में। And break in the monsoon, monsoon में ब्रेक्स होते हैं। अब ऐसा थोड़ी ना कि पानी गिरना चालू हुआ तो चार महीने तक पानी गिरते ही जा रहा है कि रुक ही नहीं रहा, बस आप बाहर ही नहीं निकल पा रहे हो। ब्रेक्स होते हैं ना, आप देखते हो कि स्पेल कैसा होता है कि एक हफ्ते पानी गिर गया, एक हफ्ते आया ही नहीं, फिर एक हफ्ते में सब सूख गया, और फिर जिस दिन आपको स्कूल जाना होगा उस दिन पानी आ जाएगा जोर से। तो वो जो ब्रेक्स होते हैं, वो ब्रेक्स क्यों होते हैं वो इस टॉपिक में पढ़ेंगे। तो हमें ये देखना है कि हमारे यहाँ बारिश होती कैसी है, मानसून जो है वो आता कैसे है। तो अब आपको क्या करना है, relate with the previously discussed concepts, ठीक है। तो अब आपको जो पहले हमने कंसेप्ट्स पढ़े हैं ना, उन सारे कंसेप्ट्स को यहाँ पे रिलेट करते चलना है। देखो क्योंकि हमने इन डिटेल में इतना पढ़ के आए पीछे, तो अब हम ज्यादा डिटेल्स में ना जाते हुए मैं आपको अच्छे से चीजें समझाऊंगा, लेकिन जहां पे जरूरत होगी वहां पे समझाते भी चलूंगा। तो हम कंसेप्ट्स को रिलेट करते जाएंगे और अपने आप आपको टॉपिक समझ में आ जाएगा कि अच्छा मानसून ऐसे आया, ठीक है। तो पहला पॉइंट जैसे क्या है कि differential heating of land and sea during summer months, ठीक है, and this resulted into the drift of monsoon towards the subcontinent, ठीक है, therefore monsoon winds drift towards the subcontinent. क्या है कहानी, ठीक है, पूरी कहानी एक्सप्लेन कर देता हूं आपको, सिंपल सी कहानी है। क्या हो रहा है, डिफरेंशियल हीटिंग बोला जा रहा है, मतलब आपको पता है जमीन जल्दी गर्म होती है, पानी लेट गर्म होता है, बोलो हाँ। अब जमीन गर्म हो गई हमारी, जमीन गर्म हो गई, यहां पे क्या बन गया, लो प्रेशर, ठीक है, यहां पे लो प्रेशर बन गया, ठीक है। यहां पे जब लो प्रेशर बना और आप देख रहे हैं पानी जो है, तो पानी क्या है अभी गर्म नहीं हुआ है, तो यहां पे क्या रहेगा, हाई प्रेशर। अब हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड्स चलती है, ये हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड्स चली। अब जब ये विंड्स हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलेगी तो क्या लेके जाएगी, मॉइस्चर लेके जाएगी। तो मानसून लाने के पीछे सबसे बड़ा कारण हमने देख लिया ये हो गया क्या कि जब ये ओशियन पे से हाई प्रेशर विंड्स जाएगी किधर, लो प्रेशर एरिया में, सब कॉन्टिनेंट पे, लैंडमास पे, तो वो खाली नहीं जाएगी। जैसे रहते ना गाड़ी खाली जा रही, चल गाड़ी खाली जा रही तू बैठ रहा है क्या, तो वो क्या करेगी, वो विंड जो है मॉइस्चर को बिठा लेगी कहां से, इस ओशियन पे से, और मॉइस्चर को फिर प्रेसिपिटेट करवा देगी कहां पे, लैंडमास पे। तो इस तरह से क्या हुआ, इस तरह से अगर आप देखेंगे तो बारिश हुई, ठीक है, मानसून आया, बोलो हाँ, ठीक है। तो ये पहला पार्ट हो गया। अब क्या होता है, तो have a look on the whole phenomena. अब ये इतना आसान नहीं है लेकिन कि सिर्फ लो प्रेशर बन गया, हाई प्रेशर बन गया, विंड चलेगी, बारिश हो गई है, ठीक है। इसमें और भी चीजें और भी मैकेनिज्म्स काम कर रहे होते हैं। और भी मैकेनिज्म्स क्या क्या है सर, तो जैसे अगर यहां पे हम देखें तो अप्रैल मई में क्या होता है, large landmass of
North of Indian Ocean gets intensely heated. तो इंडियन ओशियन के नॉर्थ में, मतलब ये इंडियन ओशियन है, इंडियन ओशियन के नॉर्थ में जो पूरा का पूरा लैंडमास है, this landmass get intensely heated, ठीक है। आप इधर देखोगे ना हिमालयास के यहाँ पे जो तिब्बतन प्लेट्यू है वो भी क्या है, वो जमीन से काफी ऊपर है, और ऊपर होने के साथ साथ में जिस रॉक से बना हुआ है वो, तो वो बहुत ज्यादा गर्म हो जाती है। गर्म हो गई तो वहां पे क्या है, बहुत ज्यादा इंटेंस लो प्रेशर बना। जितना स्ट्रांग लो प्रेशर रहेगा वो उतने स्ट्रांग तरीके से हाई प्रेशर विंड्स को खींचने वाला है, ठीक है। तो ये हाई प्रेशर विंड्स क्या करने वाली, तेजी से चल के आएंगी और, ठीक है। अब क्या हो रहा है, तो creation of low pressure on land mass, creation of high pressure on oceans, जो भी मैंने आपको बताया। तो अब क्या होने वाला है, विंड्स चलेगी, दिखती बात है, यहां तो समझ में आ गया आपको। फिर क्या होता है, the low pressure cell attracts the south east trades across the equator. अब समझो यहां पे जितने लोगों ने अगर इस शब्द को पकड़ लिया है तो बहुत बढ़िया, समझदार हो गए हो आप। साउथ ईस्ट लिखा है मैंने, साउथ वेस्ट नहीं लिखा है। मतलब यहां पे आपने अभी तक क्या पढ़ते आए हो चैप्टर में कि ऐसे विंड्स चल रही हैं, ठीक है, ये विंड्स चल रही हैं, ये विंड्स क्या होंगी, इनकी पूंछ पकड़ो जरा, साउथ वेस्ट कहलाएंगी। लेकिन आप तो कह रहे हो सर कि साउथ ईस्ट, यहां पे क्या लिखा है देखो, तो low pressure cell attracts the south east trade across equator. South east trade wind को इक्वेटर के, इक्वेटर की तरफ से खींच लेता है। कौन खींच लेता है? लो प्रेशर सेल खींच लेता है। कैसे? ये है कहानी, ये है कहानी पूरी। देखो तो यहां पे आप देख रहे हो लो प्रेशर बना हुआ है, ठीक है, यहां पे लो प्रेशर बना हुआ है। अब ये जो पार्ट, ये जो पार्ट है, तो यहां पे क्या हो रहा है, हाँ आईटीसीजेड जब समझाया मैंने आपको तो आईटीसीजेड में मैंने बताया था कि आईटीसीजेड शिफ्ट होता रहता है। तो समर्स के टाइम में आईटीसीजेड यहां पे है इंडिया में, नदर्न प्लेन के ऊपर है, ठीक है। अब ये नदर्न प्लेन के ऊपर आईटीसीजेड है, तो मैंने आपको यह भी बताया था कि आईटीसीजेड के साथ साथ में पूरा प्रेशर बेल्ट भी शिफ्ट होता है। तो प्रेशर बेल्ट कैसे शिफ्ट होता है, तो आप अगर ध्यान हो आपको आईटीसीजेड पे जैसे विंड्स कन्वर्ज हो रही है, कौन कौन सी विंड्स कन्वर्ज हो रही है, तो साउथ ईस्ट ट्रेड विंड हो रही है और north east trade north east trade wind हो रही है, ठीक है। साउथ ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट दोनों ट्रेड विंड्स क्या हो रही है, कन्वर्ज हो रही थी। तो अभी यहां पे क्या होने वाला है कि ये जो साउथ ईस्ट ट्रेड विंड है ना, ये इक्वेटर क्रॉस कर गई है, ठीक है, ये इक्वेटर है तो ये इक्वेटर क्रॉस कर चुकी है। अब इक्वेटर क्रॉस कर गई है ये इस तरह से, अब इक्वेटर क्रॉस कर गई तो इन्हें इधर जाना चाहिए था, लेकिन ये इधर नहीं जाती, ये क्या हो जाती है, डिफ्लेक्ट हो जाती है। किस तरफ डिफ्लेक्ट होती है, ये इंडियन लैंडमास की तरफ डिफ्लेक्ट होती है। सवाल क्यों डिफ्लेक्ट होती है सर? तो यहां पे समझो जरा, ये डिफ्लेक्ट इसलिए हो रही है क्योंकि ये है हाई प्रेशर विंड्स, मतलब ये हाई प्रेशर एरिया से ओरिजिनेट हो रही है। अब हाई प्रेशर विंड्स किधर चलेगी, लो प्रेशर की तरफ, और जहां स्ट्रांग लो प्रेशर होगा ये वहां की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगी। तो यहां पे आपकी बुक में भी वही लिखा है ना क्या, कि लो प्रेशर एरिया जो है, तो this low pressure cell attracts the south east trade across the equator. तो इक्वेटर क्रॉस करके वो उन्हें अट्रैक्ट कर लेते कि आओ मेरे पास, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, लैंडमास जो है वो लो प्रेशर के कारण हाई प्रेशर विंड्स को अट्रैक्ट कर रहा है, और वही विंड फिर बाद में क्या कहलाएगी, साउथ वेस्ट, क्योंकि वो इक्वेटर क्रॉस करके ऐसे आ रही है ना इंडिया में, अगर जैसे देखोगे आप तो वो इंडिया में इस डायरेक्शन से आ रही है, तो उसे फिर साउथ वेस्ट। तो यहां पे आप क्या बोलोगे कि ये जो साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स थी, these are the मतलब ये जो साउथ वेस्ट मानसून बनने वाली है, मतलब कि साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स ही क्या है, ये साउथ वेस्ट मानसून है, ठीक है। तो south west monsoon is the continuation of south east trades, south east trade winds, ऐसा लिख लो ज्यादा सही रहेगा, ठीक है। आया ना समझ में? एक बार और सिंप्लीफाई कर दूं क्या आपके लिए? देखो क्या है, पूरी कहानी बताता हूं। पूरी कहानी ऐसी है कुछ कि ये जो आईटीसीजेड यहां पे आया, आईटीसीजेड के कारण प्रेशर बेल्ट भी ऊपर की तरफ शिफ्ट कर गए। तो नॉर्मली ये होता कि ये ट्रेड विंड्स कन्वर्ज हो रही है, यहाँ पे कन्वर्जन जोन है ना वो तो। अब कन्वर्जन जोन है तो ये विंड्स जो है, ये विंड्स जो है इस तरह से साउथ, ये जो साउथ ईस्ट विंड्स है ऐसी चलना चाहिए थी, लेकिन ये जो लो प्रेशर बना ना, ये बड़ा मजबूत था, इसने क्या करा कि साउथ ईस्ट विंड को ऐसे कन्वर्ज करवा लिया, अपनी तरफ, अपनी तरफ बुला लिया। तो साउथ ईस्ट ट्रेड विंड ही क्या कहलाई बाद में, साउथ वेस्ट मानसून विंड्स कहलाई। कब? जून जुलाई के टाइम पे, जब वो हमारे यहाँ बारिश लेके आने वाली है। सिंपल सी चीज थी, ये मैंने आपको समझा दी है। ये आ गया साउथ वेस्ट मानसून क्या होता है, ठीक है, continuation of south east trade wind कहा जाएगा इसे। These winds cross the equator between 40 degree east and 60 degree longitude. तो 40 डिग्री से 60 डिग्री के आसपास ये जो लॉन्गिट्यूड है, ठीक है, इस लॉन्गिट्यूड में क्या करती है, ये वाला जो लॉन्गिट्यूड है इस लॉन्गिट्यूड में वो क्रॉस कर लेती है इस तरह से, ये वाले लॉन्गिट्यूड के बीच में क्रॉस करके ऐसे आगे बढ़ जाती है, ठीक है। यहां से ये ध्यान रहेगा आपको। ये पूरी कहानी हो गई किसमें, ऑनसेट ऑफ द मानसून में, कि मानसून कैसे आ रहा है। अब देखो क्या है, shift of the position of ITCZ. तो ये वाला टॉपिक आगे हमारे सामने कि आपको पता है जून जुलाई में क्या होने वाला है कि डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन जो है वो इक्वेटर से उठ के कहां चले गई है, अब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे चले गई है। आईटीसीजेड शिफ्ट हो चुका है। अब क्या होता है, this is related with the withdrawal of westerly jet stream. Westerly jet stream, easterly jet stream सब कुछ पढ़ा था हमने। तो अब क्या होता है, जो वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम है वो कहां चलती है नॉर्मली, जैसे हम देखेंगे तो विंटर्स के टाइम पीरियड में वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम कहां होगी, वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम अगर हम देखें तो जेट स्ट्रीम जो है, ठीक है, ये हम क्या है, ये आईटीसीजेड है। अभी आईटीसीजेड कहां आ गया है, ये जुलाई में आईटीसीजेड यहां आ गया है, ठीक है। ये आईटीसीजेड पहले से मार्क्ड है मैप पे। अब मैं आपको जेट स्ट्रीम बता देता हूं। तो ये जेट स्ट्रीम क्या है, जेट स्ट्रीम अगर आप देखोगे तो ये ऐसे बह रही थी जुलाई के पहले। अब क्या होता है कि जुलाई आते आते जैसे समर्स आ रहे हैं तो समर्स के टाइम पीरियड में, मतलब आप देखोगे तो मार्च के पहले से अगर देख लो आप, ठीक है, मार्च के पहले से क्या होता है, जैसे जैसे यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ते जाता है तो ये जेट स्ट्रीम ऊपर उठने लगती है, ऊपर उठ के अब शिफ्ट हो जाएगी कहां पे, क्योंकि प्रेशर बेल्ट शिफ्ट हो रहे हैं ना, तो प्रेशर बेल्ट के शिफ्ट होने के कारण ये जेट स्ट्रीम और नॉर्थ में चले जाएगी। ठीक वही चीज आपकी बुक में लिखी क्या, तो जब आईटीसीजेड की पोजीशन शिफ्ट होगी नॉर्थ में तो relate with the withdrawal of westerly jet stream from its position over the north Indian plains south of Himalayas to where. ठीक है, समझना इस चीज को क्या है, मतलब आपको यह समझ में आ गया कि आईटीसीजेड नदर्न प्लेन पे चले गया। अब नदर्न प्लेन पे ऊपर पहले से कौन था, तो नदर्न प्लेन पे वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम जो चल रही थी, ठीक है, जो नदर्न प्लेन पे वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम जो थी, जिसने अपना क्या आ, क्या ऐसे मेंडरिंग वे में बनाते हैं, ये नदर नदर्न प्लेन पे जो वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम थी वो अपना कब्जा जमा के बैठी थी। क्यों थी? क्योंकि पहले हाई प्रेशर था, लेकिन जब ये हाई प्रेशर खत्म हो जाएगा किसके आने से, आईटीसीजेड, ठीक है, आईटीसीजेड बता दिया ना, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन है सीजेड, आईटीसीजेड के आने से जब ये आ, ये वाला जोन जो है ये खत्म होने लगेगा, मतलब हाई प्रेशर जोन खत्म होकर लो प्रेशर जोन बनेगा, तो अब ये वेस्टर्ली जो है, ठीक है, ये वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम जो है ये भी शिफ्ट हो जाएगी ऊपर की तरफ, ठीक है, ये ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगी, ये ध्यान रखना। जो पहले इंडियन प्लेन पे थी, साउथ ऑफ हिमालयाज में जो पहले थी, अब ये टू वेयर कहां चले जाएगी, अब ये नॉर्थ ऑफ हिमालयाज में, अब ये जाएगी नॉर्थ ऑफ हिमालयाज में यहां से, ठीक है, चलो देवी जाओ आप, तो जब ये जब जाएगी तभी तो ये इंडियन मानसून विंड्स आ पाएंगी ना। तो उस सेंस में क्या है कि ये आपको समझना होगा कंसेप्ट कि आ, कैसे किस तरह से विंड और प्रेशर सिस्टम जो है पूरा काम करता है, ठीक, ये हो गया पूरा। अब देखो यहां तक चीजें क्लियर है ना, तो हमने ये देख लिया कि हाँ differential heating of land and sea होता है, उसके बाद में जो प्रेशर सिस्टम अलग अलग थे वो काम करते हैं, उनके काम करने के बाद में जब आईटीसीजेड शिफ्ट करता है नॉर्थ की तरफ, ये सारे फैक्टर्स जब एक साथ काम कर रहे होते हैं तब कहीं क्या होता है, मानसून आता है, ऑनसेट ऑफ द मानसून देखने को मिलता है, होता है, हम ऑब्जर्व करते हैं। क्लियर है? व्हाट्स नेक्स्ट? अब देखो यहां पे entry of monsoon into India, आखिरकार वो एंटर कैसे करता। हाँ एक और चीज समझ लो यहाँ पे, ठीक है, आपकी बुक में क्या लिखा है कि कौन विड्रॉ हो गया यहां से, वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम विड्रॉ हो गई, और इसकी जगह पे अब कौन करता है, 15 डिग्री के आसपास ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम एंटर कर जाती है। ये क्या चीज हो रही है, तो ये ऐसा हो रहा है कि अब यहां से easterly jet stream, jet streams क्या है, अपर एयर सर्कुलेटरी विंड है, तो जो ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स होती है वो ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम्स क्या कर रही है, अब इस हाई प्रेशर को और ज्यादा इंटेंसिफाई कर देती है, तो वो सरफेस विंड्स कैसी चलने लगती है, यहाँ हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलने लगती है, तो ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम जो है तो वो और पुश कर देती है इंडियन मानसून को तेजी से, ठीक है, बर्स्ट ऑफ इंडियन मानसून होता है वहां पे। क्लियर है? अब देखो आगे क्या है, एंट्री कैसे हो रही है, तो ढोल नगाड़ों के साथ होगी एंट्री। कैसे, तो the south west monsoon sets in over the Kerala coast by 1st June and moves swiftly to reach Mumbai and Kolkata between 10th and 13th June. ठीक है, तो ये जो पूरा का पूरा मानसून सिस्टम है, ठीक है, जो साउथ वेस्ट मानसून विंड्स के थ्रू आने वाला है, ये इंडिया में एंट्री कैसे मारता है, तो आप देखोगे तो जो टिप है हमारी, तो फर्स्ट जून फिफ्थ जून के आसपास केरला कर्नाटक इस रीजन में जाता है, टेंथ थर्टीन तक जैसे आप देखोगे एक ब्रांच इधर भी चल रही है, ये दो अलग अलग ब्रांचेस है, अरेबियन सी ब्रांच से भी आएगा, बे ऑफ बंगाल ब्रांच से भी आएगा, इसे हम Next Video में पढ़ेंगे कि कैसे आ रहा है, ठीक है। रेन बियरिंग सिस्टम क्या है वो Next Video में बताऊंगा मैं आपको। तो फर्स्ट जून, टेंथ जून, थर्टीन जून इसके आसपास आ जाता है इंडिया में, एंट्री मार देता है इंडियन मानसून। अब ये इंडियन मानसून जो है साउथ ईस्ट मानसून विंड्स के साथ में आया, ठीक है। अब क्या होता है, बाय मिड जुलाई, जुलाई के बीच में आते आते क्या होता है, by mid July south west monsoon engulfs the entire subcontinent. ये साउथ वेस्ट मानसून जो है पूरी तरह से एंटायर सब कॉन्टिनेंट को एनगल्फ कर लेता है, अपने आ, कह सकते हैं कि अपनी छत्र छाया में ले लेता है। पूरे भारत में क्या हो जाता है, पूरे भारत में बारिश हो जाती है, मानसून सीजन आ गया, रेनी सीजन आ गया, ठीक है। So this was all about the onset of monsoon. Recall करें जरा दो मिनट में, तो कितने सारे फिनोमेना एक साथ काम करते हैं तब हमारे यहां मानसून आता है। Differential heating and cooling of land and sea, ठीक है, आईटीसीजेड का शिफ्ट होना, नदर्न प्लेन का हीटअप हो जाना, तिब्बतन प्लेट्यू का वहां पे होना, ठीक है, नदर्न प्लेन का हीटअप होने के साथ साथ में जो वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम चल रही थी उसका शिफ्ट होना और नॉर्थ में, नॉर्थ ऑफ साउथ, जो पहले साउथ ऑफ हिमालयाज थी तो अब वो नॉर्थ ऑफ हिमालयाज चले गई। मैंने शायद अभी नॉर्थ ऑफ साउथ ऐसा कुछ बोल दिया ना, तो जो साउथ ऑफ हिमालयाज थी वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम वो नॉर्थ जाएगी, तब जाके वैक्यूम बनेगा, तब आ, क्या होने वाला है, हमारे यहाँ विंड्स आने वाली है। और वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम के जाने के बाद में ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम जो है तो वो और क्या करती है, इंटेंसिफाई करती है इंडियन मानसून की जो पूरी की पूरी सिचुएशन डेवलप होती है उसे बनाने में। इतने सारे फैक्टर काम करते हैं तब जाके मानसून आता है। सिर्फ ऐसा मत बोल देना कि सर गर्मियों के बाद में बारिश आ जाती है, ठीक है, कितने सारे फैक्टरों ने काम कराना एक साथ, वो सारी चीजें हो गई है, ठीक है। जो साउथ ईस्ट विंड्स थी वो इक्वेटर क्रॉस करके टिल्ट होती है और वही विंड क्या कहलाती है, साउथ वेस्ट कहलाती है। ये भी ध्यान रखना, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है, जो फिर हमारे यहाँ मॉइस्चर लेके आती है। क्लियर है। फिर अगली चीज क्या देख रहे हैं अब हम, रेन बियरिंग। मानसून आ गया, ठीक है। अब जो मानसून आया है तो वो पानी लेकर आया है, रेन बियरिंग सिस्टम वो पानी कैसे लेकर आया, क्या लेके आया, वो हम पढ़ेंगे इसमें रेन बियरिंग सिस्टम में, एंड रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन। और फिर देखेंगे अब वो पानी लेके आया तो किसको कितना कितना कहां देके जा रहा है, वो रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन का पार्ट होने वाला है। क्लियर है। तो अब देखो क्या है, तो there seems to be two rain bearing system in India. तो जो मानसून आया, ठीक है, इंडिया में जो मानसून climate है, जो साउथ वेस्ट विंड आई, मानसून आया मतलब ऐसे ढूंढने मत लगना कौन आया, जो साउथ वेस्ट विंड आई ना, वो साउथ वेस्ट विंड जो है तो वो दो ब्रांचेस में आने वाली है, और वो दो ब्रांचेस जो है जो इंडिया में पानी लेके आएंगी वो कौन कौन सी है, बे ऑफ बंगाल और Arabian Sea branch. Bay of Bengal कहां है, अरेबियन सी कहां है, ये आपको पता है। तो इधर देखो जरा, ठीक है, यहां पे आप देखते हैं ये वाली ब्रांच जो ये अरेबियन सी ब्रांच है और ये जो ब्रांच है ये बे ऑफ बंगाल है। तो इसको थोड़ा सा और ऐसे टिल्ट कर लो आप चाहो तो, ठीक है, ऐसा थोड़ा सा टिल्ट कर लो। तो साउथ वेस्ट विंड जो आ रही है, साउथ वेस्ट विंड जो है दो ब्रांचेस में आने वाली है। अभी सुनो, घबराओ मत, इसे हम इन डिटेल पढ़ेंगे आगे जब हम अलग अलग सीजन्स को पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो सीजन में आपको यहां पे अच्छे से और बताऊंगा। तो अभी इतना ध्यान रख लो कि जो बे ऑफ बंगाल साइड से मानसून की ब्रांच आ रही है वो बे ऑफ बंगाल ब्रांच हो जाएगी, जो अरेबियन सी साइड से आ रही है वो अरेबियन सी ब्रांच हो जाएगी, ठीक है। अब ये रेन बियरिंग सिस्टम बनाएंगे तो बे ऑफ बंगाल वाली जो ब्रांच है तो causing rainfall over the plains of
north India, ठीक है, अरेबियन सी वाली जो है bring rains to the west coast of India. जैसे अगर आप यहां पे देखोगे तो ये वाली जो वेस्टर्न कोस्टल मार्जिन है, अरेबियन सी यहां पे पूरी बारिश करवा दे रही है, और बे ऑफ बंगाल वाली ब्रांच जो है, तो आप बोलोगे ये तो सर इधर निकलना चाहिए ना, ये नदर्न प्लेन में कैसे बारिश करवाएगी? तो समझना यहां पे हमारे बॉडीगार्ड खड़े हैं ना, कौन है? माउंटेन्स है, यहाँ पे आप देखोगे ईस्टर्न हिल है, यहाँ पे हिमालयाज है, तो वो इस तरह से टिल्ट करवा देते हैं। तो ये वाली जो ब्रांच है बे ऑफ बंगाल वाली ब्रांच, वो नदर्न प्लेन में भी बारिश करवाती है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में भी बारिश करवाती है। अरेबियन सी जो वेस्टर्न कोस्ट और वेस्टर्न कोस्ट कोस्ट, कोस्ट जो है उसे क्रॉस करने के बाद में पेनिनसुला इंडिया और नदर्न प्लेन में भी आती है, ठीक है। तो ये रेन बियरिंग पानी कहां से आया? इंडियन मानसून से आया। इंडियन मानसून में जो रेन बियरिंग सिस्टम है उसमें दो ब्रांचेस, अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल, वो दोनों मैंने आपको बता दिए। डाउट क्लियर है सारे? ठीक है। फिर क्या है आप देखो, much of the rainfall along the Western Ghat is orographic as the moist air is obstructed and forced to rise along the Ghats. इस चीज को समझो अब जरा, क्या होता है कि most of the rainfall along the Western Ghat is orographic. Orographic क्या होता है आपको पता है, अभी थोड़ी देर पहले भी मैंने आपको बताया था, पिछले वीडियोस में आपने डिस्कस किया था क्या कि ओरोग्राफिक मतलब क्या है। मान लो ये अरेबियन सी है, अरेबियन सी से जब बे ऑफ बंगाल, वो सॉरी अरेबियन सी ब्रांच आने वाली है, तो अरेबियन सी ब्रांच जैसे आई, अब वो क्या होगा, उसे ये पूरा पहाड़ चढ़ना होगा। वेस्टर्न घाट है ना यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको एक पूरा का पूरा वेस्टर्न घाट देखने को मिल जाएगा ये। तो ये वेस्टर्न घाट को क्रॉस करना होगा अरेबियन सी को। अब जब अरेबियन सी ब्रांच जो है ये वेस्टर्न घाट को जब क्रॉस करेगी, तो वेस्टर्न घाट को क्रॉस करते समय क्या होगा, as the moist air is obstructed and forced to rise along the Ghat, ठीक है। ये जो मॉइस्ट एयर आई यहाँ पे, ठीक है, अरेबियन सी ब्रांच से जो मॉइस्ट एयर आई है, it is obstructed and forced to rise, इसे रोक लिया, खड़े हो गए इस तरह से वेस्टर्न घाट चढ़ के दिखाओ, ठीक है। तो अब वो जो ब्रांच है, कौन सी वाली, अरेबियन सी ब्रांच जो है, वो जब ऊपर चढ़ेगी, ऑब्स्ट्रक्ट हो गई एंड फोर्स टू राइज, अब ऊपर जैसे जैसे चढ़ते जाएगी ना, तो अब क्या हो रहा है देखो, ऊपर चढ़ रही है तो वो उसको आप देखोगे ऊपर जाते जाते क्या होने लगेगा कि ऊपर जाएगी, कंडेंस हो जाएगी। वो जो रे मॉइस्चर था वो मॉइस्चर क्या होते चले जाएगा, सैचुरेशन पॉइंट पर जाएगा, कंडेंस हो जाएगा, डस्ट पार्टिकल के आजू बाजू आप देखोगे वाटर ड्रॉपलेट बनेगी, और वो फिर जब कंडेंस हो जाएगी पूरी तरह से तो फिर वो प्रेसिपिटेट हो जाएगी। तो अधिकतर जो अरेबियन सी की ब्रांचेस होती है वो यहाँ पे जैसे आप डिस्ट्रीब्यूशन देखोगे ना, तो डिस्ट्रीब्यूशन को जब आप देखते हो आपको समझ में आएगा कि हाँ वेस्टर्न घाट पे बहुत ज्यादा बारिश हो रही है, अबाउट 200 सेंटीमीटर। क्यों हो रही है वेस्टर्न घाट पे बारिश? तो वेस्टर्न घाट ऐसे ही नाटक करता है, क्या करता है वो, वो ऑब्स्ट्रक्ट करता है अरेबियन सी की ब्रांचेस को। And Western Ghats this orographic feature, orographic मतलब क्या है, जो आ, ऐसी बारिश जो पहाड़ वगैरह या फिर किसी तरह, किसी भी तरह की क्या है फिजियोग्राफिक स्ट्रक्चर के कारण हो रही है। तो ये ओरोग्राफिक स्ट्रक्चर क्या कर रहे हैं, they are forcing the
अरेबियन सी ब्रांच, ठीक है, टू राइज अप, और जब वो ऊपर उठेगी तो अपने आप प्रेसिपिटेट कर जाएगी, वो बारिश करवा देगी, ठीक है, ये ध्यान रहेगा ना। तो ये आपको चीजें समझ में आना चाहिए कि कैसे बे ऑफ बंगाल जो है वो एक रेन बियरिंग सिस्टम का पार्ट बनती है, ठीक है, और अरेबियन सी ब्रांच जो है वो भी रेन बियरिंग सिस्टम का पार्ट बनती है, ओरोग्राफिक रेनफॉल क्या होती है, ये पूरी कहानी मैंने आपको बता दी। अब देखो क्या है, तो the intensity of rainfall over the west coast of India is however related to two factors. अब लेकिन अगर जैसे देखें तो ओरोग्राफिक रेनफॉल तो हो रही है, लेकिन ओरोग्राफिक रेनफॉल के साथ साथ भी दो फैक्टर काम करते हैं जब जाके वेस्ट कोस्ट पे बारिश होती है, ठीक। सिर्फ ये मत सोच लेना कि ओरोग्राफिक रेनफॉल हो रही है तो बारिश हो जाएगी, दो और भी फैक्टर काम करते हैं। वो क्या है दो factor? The offshore meteorological conditions. Offshore meteorological condition, meteorological condition क्या होता है, ऑफशोर क्या होता है? ऑफशोर मतलब कि समुद्र के पास में, समुद्र के पास में मतलब जैसे ये वाला एरिया जो है, ठीक है, तो ये मतलब ये कोस्टल एरिया है, तो कोस्टल एरिया के पास का जो समुद्र है, समुद्र के पास में की जगह ये शब्द सही रहेगा कि कोस्टल एरिया के पास का जो समुद्र है, जो ऑफशोर एरिया है, यहां पे क्या मीटियोलॉजिकल कंडीशंस डेवलप हो रही है। मतलब मीटियोलॉजिकल कंडीशन है ना कि यहां पे क्या एयर प्रेशर डेवलप हो रहा है, यहां पे किस तरह की विंड्स चल रही है, आया ना समझ में? तो यहां पे किस तरह की विंड्स चल रही है, यहां पे क्या एयर प्रेशर डेवलप हो रहा है, उस चीज पे डिपेंड करेगा कि विंड्स कितनी इंटेंसिटी के साथ चलेगी, जितनी इंटेंसिटी के साथ विंड चलेगी उतना मॉइस्चर लेके जाएगी, मॉइस्चर लेके जाएगी उतना प्रेसिपिटेशन होगा। तो इस सेंस में आपने जैसे देखा होगा ना, गोवा वगैरह जो है वेस्टर्न मार्जिन पे जो रह रहे हैं, वेस्टर्न घाट के उस साइड, तो वो बारिश जिस दिन ज्यादा गर्मी वगैरह हो जाती है उस दिन बारिश हो जाती है वहां पे। तो मीटियोलॉजिकल कंडीशंस क्या करती है, आप देखोगे कि ऐसी अप्रोप्रिएट कंडीशंस को डेवलप करती है, ऐसा जियोग्राफिकल कंडीशंस डेवलप होती है जिसके चलते क्या होता है, विंड्स जो है वो वेस्टर्न घाट के ऊपर राइज होने लगती है, वेस्टर्न घाट को क्या करने लगती है, क्लेम करने लगती है, चढ़ने लगती है, और फिर फिर क्या होता है, फिर बारिश हो जाती है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना कि ऑफशोर मीटियोलॉजिकल कंडीशन जो है, जो समुद्र में जो एक्टिविटी हो रही है, यहां जो एयर प्रेशर बन रहा है, वो वेस्टर्न कोस्ट पे जो बारिश हो रही है, जो हम देख रहे हैं 200 सेंटीमीटर से ज्यादा हो रही है, जो हम देख रहे हैं कि कभी-कभी क्या होता है कि मॉनसून सीजन के बाद में भी बारिश हो जा रही है, तो वो इसलिए होती है क्योंकि ये मेट्रोलॉजिकल एक्टिविटी क्या आ, क्या डेवलप हो रही है, कहां पे, वेस्टर्न कोस्ट के ऑफशोर, ठीक है। अब दूसरा कारण क्या है, the position of equatorial jet stream along the eastern coast of Africa. ये समझ नहीं आता है सर, ठीक है, ये समझाते देखो। तो इधर अफ्रीका है मान लो, अब अफ्रीका के ईस्टर्न कोस्ट पे क्या है, आप अफ्रीका के ईस्टर्न कोस्ट पे देखोगे इक्वेटोरियल जेट स्ट्रीम है, तो वो इक्वेटोरियल जेट स्ट्रीम क्या कर रही है, वो इक्वेटोरियल जेट स्ट्रीम जो है ना, वो जेट स्ट्रीम क्या करती है, ये जेट स्ट्रीम तो क्या हो गया, अपर सर्कुलेटरी विंड हो गई, ठीक है, अपर एयर सर्कुलेटरी विंड हो गई। तो वो अपर एयर सर्कुलेटरी विंड कहीं ना कहीं सरफेस विंड जो है, जो कहां पे चल रही है, जो समुद्र के ऊपर चल रही है, इंडियन ओशन पे चल रही है, उन सरफेस विंड्स को इंटेंसिफाई करती है। और वो सरफेस विंड्स कहां आएगी, अब दिखती बात है वो वेस्टर्न कोस्ट कोस्ट से टकराएगी, और मॉइस्चर लेके आएगी तो वेस्टर्न कोस्ट पे क्या करवाएगी, बारिश करवाएगी। आया ना समझ में? तो अफ्रीका के ईस्ट में जो जेट स्ट्रीम है,
इक्वेटोरियल जेट स्ट्रीम है वो यहाँ के climate को भी इंफ्लुएंस करती है। अब आगे बढ़ते हैं जरा देखो, तो रेन बियरिंग सिस्टम में ये तो दो चीजें हो गई है। अब इन दो चीजों के अलावा क्या है, तो इन दो चीजों के अलावा जैसे आप देखोगे तो ट्रॉपिकल साइक्लोन जो होते हैं, ट्रॉपिकल साइक्लोन कहाँ आते हैं सर? अब आप, मैं आपको ट्रॉपिकल साइक्लोन की जगह बताता हूं, आप मुझे नाम बताएंगे, कुछ मैं बताता हूं कुछ आप बताओ, ऐसे काम चलेगा भैया, ठीक है। तो जैसे अब आप देखोगे बे ऑफ बंगाल में ट्रॉपिकल साइक्लोन बना, ठीक है, मेनली बे ऑफ बंगाल में जैसे जो बन रहे हैं, ठीक है, ये साइक्लोन वाला जो पार्ट है तो आपकी जो सेकंड बुक है उसमें हम बहुत अच्छी तरह से डिस्कस करेंगे सारे ट्रॉपिकल टेम्परेट सब साइक्लोन कैसे बनते हैं, क्या बनते हैं, कहां टकराते हैं, क्या होता है, पूरी चीजें हम डिस्कस करेंगे। अभी इतना समझ लो कि साइक्लोन, साइक्लोन क्या है, गोल गोल रानी कितना कितना पानी वाला खेल है, मतलब जो सर्कुलेटरी विंड्स बनती है, ठीक है। और अधिकतर जैसे क्या होता है, एक चीज बताऊं मैं आपको कि जहां बे रहता है ना, बे, बे रहता है या फिर गल्फ रहता है, तो तीन तरफ से लैंडमास, एक तरफ से खुला हुआ एरिया रहता है और जो पानी रहता है तो उस पानी पे साइक्लोन बहुत अच्छी तरह से बनते हैं। इसीलिए आप देखोगे बे ऑफ बंगाल में बहुत सारे साइक्लोन बनते हैं। आप मुझे एक दो साइक्लोन के नाम बताना जो रिसेंटली आए हैं। तो बे ऑफ बंगाल में क्या है, जो साइक्लोन बना, तो ये बे ऑफ बंगाल में जो साइक्लोन बना ना, ये साइक्लोन क्या करने वाला है, जब ये कोस्टल एरिया से टकराएगा, जैसे आप देखते हो ओडिशा आंध्र प्रदेश से जब ये साइक्लोन हिट करते हैं, ठीक है, लैंडिंग जब होती है साइक्लोन की, साइक्लोन जब कोस्ट के पास में आता है तो वो बारिश करवाता है बहुत भयंकर। क्यों करवाता है? तो यहां पे जो विंड्स हैं वो विंड्स क्या करती हैं, वो विंड्स मॉइस्चर उठा के लाती है। कहां से मॉइस्चर उठा के लाती है? समुद्र से। तो समुद्र पे जब तक रहती है वो मॉइस्चर कैरी करती है, लेकिन जब वो लैंड होता है साइक्लोन, वो जो विंड्स है, साइक्लोन एक तरह से विंड्स है, सर्कुलेटरी मूवमेंट ऑफ विंड, ठीक है, तो वो विंड्स जब क्या होता है कोस्टल एरिया पे आ जाती है ना, तो विंड्स कोस्टल एरिया पे आने के बाद में यहां पे वो जो जितना भी मॉइस्चर था वो क्या होता है, वो मॉइस्चर मिलना बंद हो जाता है, लो प्रेशर बंद हो जाता है, वो सेचुरेशन पॉइंट पे आ जाती है और फिर प्रेसिपिटेशन हो जाती है। तो अधिकतर जैसे आप देखेंगे तो यहाँ पे जो साइक्लोन टकराते हैं वो क्या करते हैं, बारिश करते हैं, तेज हवाएं चलती है, डिस्ट्रक्शन होता है, सब कुछ होता है। तो हम अभी क्या देखेंगे, हम हमारा पर्सपेक्टिव क्या है, रेन बियरिंग सिस्टम वाला। तो रेन बियरिंग सिस्टम में हम क्या देख रहे हैं कि ये जो ट्रॉपिकल साइक्लोन डेवलप होते हैं ये भी बारिश करवाते हैं। आया समझ में यहां तक? ठीक है, ट्रॉपिकल साइक्लोन भी क्या करवाने वाले हैं, बारिश करवाने वाले हैं। तो part of rain bearing system of the country, part of rain bearing system of the country, the frequency of the tropical depression originates from the Bay of Bengal varies from year to year. अब देखो क्या है, अब ऐसा नहीं है कि हर बार ट्रॉपिकल साइक्लोन आएंगे ही आएंगे। अब यह भी है कि अगर आएंगे भी तो एक जैसे नहीं आएंगे, ठीक है, मतलब कभी बहुत स्ट्रांग ट्रॉपिकल साइक्लोन आएगा, बहुत ज्यादा बारिश करवा जाएगा वो, कभी उतना स्ट्रांग ट्रॉपिकल साइक्लोन नहीं आएगा तो वीक मतलब रहेगा साइक्लोन, तो बारिश उतनी ज्यादा नहीं होगी, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है कि जो फ्रीक्वेंसी है ना ट्रॉपिकल डिप्रेशंस की originating from the Bay of Bengal, और ये डिप्रेशन जो बनता है उसी से साइक्लोन बनते हैं, तो उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो फ्रीक्वेंसी वेरी करती है ईयर टू ईयर, ठीक है, region to region, time to time. अब ये जब वेरी करेगी
अब आप पूछोगे सर वेरी क्यों करती है, ठीक है, तो it is because it is determined by the position of ITCZ. कहानी समझो पूरी, ठीक है, कहानी समझ लोगे तो कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। आईटीसीजेड क्या करता है, आईटीसीजेड मान लो यहां है, आईटीसीजेड क्या बनाएगा, लो प्रेशर बनाता है, ठीक है। ITCZ low pressure high pressure define करने वाला है। तो अब क्या होगा कि आईटीसीजेड के हिसाब से क्या होगा, प्रेशर कंडीशंस डिफाइन की जाएगी। आईटीसीजेड यहां है तो यहां इंटेंस लो प्रेशर बन गया, ठीक है, यहां इंटेंस लो प्रेशर बन गया। तो अभी अब आपको क्या समझ में आया कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर विंड्स चलना स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो यहां पे डिटरमाइन कौन कर रहा है कि प्रेशर कंडीशंस कैसी होगी, आईटीसीजेड, ठीक है। अब आईटीसीजेड की पोजीशन, आईटीसीजेड की इंटेंसिटी जो है वो क्या करने वाली है, वो ट्रॉपिकल साइक्लोन के लिए, अ, एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट डेवलप करेगी, ठीक है। मतलब जितना स्ट्रांग आईटीसीजेड होगा आप ये मान के चलिए उतना स्ट्रांग ट्रॉपिकल साइक्लोन आने वाला है। जितनी ज्यादा गर्मी होगी उतनी ज्यादा तेजी से क्या होगा, ट्रॉपिकल साइक्लोन देखने को मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो यहां पे आपको ये कंसेप्ट रिलेट करना है कि ट्रॉपिकल साइक्लोन जो है वो टाइप ट्रॉपिकल साइक्लोन जो है किस पे डिपेंड करता है, वो डिपेंड करता है आईटीसीजेड पे, ठीक है। और ये आईटीसीजेड के हिसाब से क्या होता है, depending on the, uh, conditions developed by ITCZ, tropical cyclone की इंटेंसिटी वेरी करेगी, ठीक है। कभी बहुत ज्यादा मजबूत ट्रॉपिकल साइक्लोन आएंगे, कभी कमजोर ट्रॉपिकल साइक्लोन आएंगे, ठीक है। As the axis of monsoon trough oscillates, आपको पता है आईटीसीजेड क्या करता है, आईटीसीजेड ऑसिलेट करता है, ऊपर नीचे जाता है, ठीक है। तो एक्सिस ऑफ मानसून ट्रफ और आईटीसीजेड जो है वो ऑसिलेट जब करेगा तो there are fluctuations in the track and direction of these depression. आ गया समझ में? तो जो डिप्रेशन बनेंगे, ट्रॉपिकल डिप्रेशन, मतलब जो, अ, जिस तरह का एयर प्रेशर बनना चाहिए वो एयर प्रेशर क्या है, सही नहीं बन पाएगा। उसमें आपको क्या देखने को मिलेंगे, फ्लक्चुएशंस देखने को मिलेंगे। अब जब एयर प्रेशर में फ्लक्चुएशन होंगे, अ, and the intensity and the amount of rainfall vary from year to year, तो उसके चलते क्या होगा कि, अ, जो ट्रॉपिकल साइक्लोन के लिए एनवायरनमेंट जो एयर प्रेशर बनना चाहिए तो वो ईयर टू ईयर वेरी करेगा। अब जब वो वेरी करेगा तो उस सेंस में क्या है कि वो जो रेन लेके आ रहा है, मेन पॉइंट ये है कि वो जो रेन लेके आ रहा है, रेन बेयरिंग सिस्टम का पार्ट है ना, तो जो रेन लेके आ रहा है तो रेन भी क्या हो जाएगी, वेरी करेगी ईयर टू ईयर। मतलब कितना अमाउंट ऑफ रेन आपको ट्रॉपिकल साइक्लोन से मिल रहा है वो वेरी करने वाला है, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना आप। The rain, the rain which comes in spells displays a declining trend. अब देखो ये सेकंड पार्ट है, रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन वाला पार्ट मैं आपको समझा रहा हूं। अब आपको समझ में आ गया, थोड़ा सा रिकैप करते हैं। रेन बेयरिंग सिस्टम क्या है, तो रेन बेयरिंग सिस्टम में हमने अरेबियन सी ब्रांच देख ली है, वो पानी लेके आ रही है। बे ऑफ बंगाल ब्रांच देख ली, वो पानी लेके आ रही है। वेस्टर्न कोस्ट जो है तो ओरोग्राफिक रेनफॉल होती है, उसमें दूसरे भी फैक्टर्स हैं जो उसको इन्फ्लुएंस करते हैं, ठीक है। अब अगली चीज क्या है जो और पानी लेके आता है, तो अगला रेन बेयरिंग सिस्टम जो है वो ट्रॉपिकल साइक्लोन है। मजेदार बात क्या है कि ट्रॉपिकल साइक्लोन कितना पानी लेके आएगा वो भी वेरी करता है depending on the ITCZ. ITCZ के द्वारा जो एयर प्रेशर कंडीशंस डेवलप की जाती है उस हिसाब से
कितना पानी आएगा वो भी वेरी करता है। यहां तक चीजें समझ में आ गई है। अब देखो क्या है, अब डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें कि रेनफॉल कहां कितनी है, तो the rain which comes in spell, ठीक है, स्पेल में आती है ना, जैसे आपने देखा डिस्ट्रीब्यूशन होता है, आ, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन बोल रहा हूं, ब्रेक होता है। अभी आप Next Video में पढ़ोगे, आपका यही टॉपिक है, अभी आपने पढ़ा नहीं है। तो ये क्या होता है, ब्रेक होता है यहाँ पे रेन में, कि आप देखते हो सात दिन पानी आ गया, सात दिन पानी नहीं आया। तो ये स्पेल जो होते हैं अलग अलग रेनफॉल के, ये भी क्या करते हैं, ये अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब displays a declining trend from west to east over the west coast, ठीक है। मतलब ये जो वेस्ट कोस्ट है आपका, वेस्टर्न कोस्टल मार्जिन जो है पूरी, तो यहां पे क्या होगा, वेस्ट टू ईस्ट में डिक्लाइनिंग ट्रेंड, मतलब वेस्टर्न कोस्ट पे वेस्टर्न साइड में तो बहुत बारिश है, लेकिन जैसे जैसे आप ईस्ट में बढ़ोगे तो ये देखो, ये ये कलर कलर शेड में जो धीरे धीरे डिक्लाइन होता दिख रहा है ना आपको, तो डार्क ब्लू मतलब क्या है कि 200 से ऊपर बारिश हो रही है, ठीक है। फिर तो थोड़ा सा लाइट हो गया तो वो 100 से 200 के बीच में सेंटीमीटर में बारिश हो रही है, ठीक है। और लाइट हो गया तो 60 से 100, और लाइट हो गया तो 60 सेंटीमीटर से भी नीचे। तो आपको क्या देखने को मिल रहा है कि यहां पानी सबसे ज्यादा, और जैसे जैसे वेस्ट से ईस्ट आगे बढ़ोगे आप तो पानी आपको डिक्लाइन होते हुए, रेनफॉल का जो अमाउंट है वो डिक्लाइन होते हुए मिलेगा। तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल की अगर बात करें तो it declines on the western coast from west to east, ठीक है। कारण क्या है, और कारण है वेस्टर्न घाट। वेस्टर्न घाट जो है तो अधिकतर बारिश को वेस्टर्न साइड पे ही करवा देते हैं, ईस्टर्न साइड पे पानी कम होता है, ईस्टर्न साइड लीवर्ड होता है, लीवर्ड विंडवर्ड पता है ना, ठीक है। अब देखो क्या है, हाँ तो अगली चीज क्या है, and from south east towards the north east, north west over the north Indian plain and the northern part of the peninsula. तो अगर आप देखोगे डिस्ट्रीब्यूशन जो है, तो कोस्ट में तो मैंने आपको बता दिया कि कोस्ट में क्या है, इस तरह से डिक्लाइन होता है वेस्ट से ईस्ट में। और अगर आप नदर्न प्लेन की बात करोगे तो साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट ये वाला जो पार्ट है ना, तो ये साउथ ईस्ट में क्या है, देखो आप बारिश ज्यादा है, लेकिन जैसे जैसे आप नॉर्थ वेस्ट में जाओगे तो यहां ज्यादा है, यहां और कम है, यहां उससे भी कम है, ठीक है। तो डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे भी क्या हो गया, वेरी करता है, डिक्लाइन होता है रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन में। आपको यह भी समझ में आ गया कि हमारी कंट्री में कहां रेनफॉल किस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है। यहां पे वेस्ट टू ईस्ट देख लो, यहां पे आप साउथ ईस्ट से नॉर्थ वेस्ट चले जाओ, यहां पे भी क्या हो रहा है, डिक्लाइन ही हो रहा है नदर्न प्लेन में, पेनिनसुला में भी वही कहानी है। और ठीक है, तो इस तरह से रेनफॉल जो है, अमाउंट ऑफ रेनफॉल जो है वो अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है। रेन बियरिंग सिस्टम क्या है वो भी मैंने आपको समझा दिया। टॉपिक पर अगर आते हैं तो breaks, break in the monsoon. तो अब यहां पे अगर हम बात करते हैं what do you mean by break in the monsoon, ये ब्रेक होता क्या है, ठीक है, मतलब मानसून रुकता है क्या कहीं पे? जी हाँ, मानसून भी ब्रेक लेता है। अब इतनी दूर से आ रहा है बेचारा अरेबियन सी से, ठीक है, अरेबियन सी से इंडियन ओशन से होते हुए आ रहा है, थक गया होगा तो चाय समोसे तो लगते हैं ना, तो उसी तरह से क्या है, मानसून भी रुकता है। कैसे रुकता है? तो आपने ऑब्जर्व किया होगा क्या कि जब बारिश होती है तो बारिश ऐसी थोड़ी ना होती कि एक बार पानी आ गया तो चार महीने तक पानी गिरता ही रहेगा। आपने क्या देखा कि पंद्रह दिन पानी गिर गया, चलो फिर अब एक हफ्ते पानी बंद है, दो हफ्ते के लिए पानी बंद है, वीक, ठीक है, फॉर अ वीक और टू, ठीक है, आपको ये देखने को मिलेगा कि ब्रेक्स लगे हुए हैं या फिर पानी बंद है। तो वही जो होता है, तो during the south west monsoon period after having rains for a few days if Rain fails to occur for one और मोर वीक्स, ठीक है, अगर क्या होता है कि रेन जो है वो एक या एक से ज्यादा हफ्तों के लिए फिर रुक सी जाती है, तो उसे हम कहते हैं break in the monsoon. Clear? It is known as break in the monsoon. I hope the concept is clear, आपको समझ में आ गई चीजें, ब्रेक इन द मानसून क्या होता है। अब देखो ये जो ड्राई स्पेल होते हैं, ये ड्राई स्पेल रेनी सीजन के टाइम में बहुत इफेक्टिव भी होते हैं, और क्योंकि क्या है कि कंटिन्यूस टाइम पीरियड तक अगर चलता रहता तो आप देखोगे क्या कि बहुत सारी फंगल डिसीजेज ये सब कुछ भी हो जाती है, आदमी भी फ्रस्ट्रेट हो जाता है कि यार पानी गिर रहा है, बंदी नहीं हो रहा है, बंदी नहीं हो रहा है, उस तरह से। तो आपको क्या देखने को मिलेगा कि रेनी सीजन है, बरसात चल रही है, लेकिन उन बरसात के बीच में भी क्या होता है, कभी-कभी ड्राई स्पेल्स जो होते हैं, जो एक हफ्ते के दो हफ्ते के जो होते हैं, वो जो ड्राई स्पेल्स होते हैं उसे ही क्या कहते हैं हम, ब्रेक इन दी मानसून कहा जाता है, मानसून में ब्रेक कहा जाता है उसे। ये क्लियर है आपको? ठीक। अब देखो सवाल ये आता है कि सर ये ब्रेक लगता क्यों है? क्या सच में आ, किसी ने मेरी बात को सीरियस तो नहीं लेना कि मानसून चाय समोसे के लिए रुक जाता है कहीं पे? मानसून चाय समोसे के लिए नहीं रुकता, उसके पीछे जियोग्राफिकल रीजंस हैं। क्या है जियोग्राफिकल रीजंस वो समझाता हूं। तो these breaks in the different regions are due to different reasons, ठीक है, अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग तरह से ब्रेक जो लगते हैं मानसून में, ड्राई स्पेल जो होते हैं, जो कुछ समय के लिए बारिश बंद होती है, वो अलग-अलग कारणों से होती है। आपकी बुक में दो ही कारण दिए, मल्टीपल रीजंस आर देयर, ठीक है, बहुत सारे कारण हैं। अब दो कारण जो है उन्हें समझो क्या है। In North India rains are likely to fail if the rain bearing storms are not very frequent along the monsoon trough और ITCZ over this region. समझना इस चीज को बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या ये क्या कह रहे हैं कि जो नॉर्थ इंडिया में आप देखते हो रेनफॉल, उसमें ब्रेक्स जो आते हैं वो फेल क्यों हो जाती है? फेल इन द सेंस कि वो रुकती क्यों है एक टाइम पीरियड में, ड्राई स्पेल क्यों होता है, क्यों होता है ड्राई स्पेल? अगर क्या होता है, अगर ये जो विंड्स आ रही हैं, ठीक है, विंड्स आ रही है, यहां पे आप क्लाउड भी कर सकते हो, रेन बियरिंग क्लाउड्स जो है, रेन बियरिंग स्टॉर्म्स जो है, ठीक है, रेन बियरिंग स्टॉर्म्स क्या है, ये देखो ये इंडिया है, समझते चलना, हाँ ये इंडिया है, तो यहां से साउथ वेस्ट विंड्स आ रही हैं। ये साउथ वेस्ट विंड्स जो है, अगर ये साउथ वेस्ट विंड्स कंटिन्यूस नहीं है, कंटिन्यूस नहीं मतलब इनके बीच में क्या है, अगर ब्रेक हो गया, विंड के बीच में ब्रेक होगा तो ये जो ट्रफ है आईटीसीजेड यहां पे है। अब आईटीसीजेड क्या खेल कर रहा है यहां पे वो भी समझो। आईटीसीजेड ये है, ठीक है, आईटीसीजेड पे अगर जैसे ये विंड जब आ रही है, इधर से ये विंड आई है, ये विंड आईटीसीजेड पे पहुंचेगी, इस विंड के अंदर क्या है, मॉइस्चर है। अब मॉइस्चर है तो आईटीसीजेड तो लो प्रेशर वाला एरिया है, यहां से क्या हो रहा है, सारी विंड्स ऊपर की तरफ उठ रही है, तो आईटीसीजेड पे आते से ये विंड्स ऊपर की तरफ उठेगी। ये मॉइस्चर जो था, ये जो विंड थी, ठीक है, ये जो रेन बियरिंग स्टॉर्म्स थी, ठीक है, ये रेन बियरिंग स्टॉर्म्स क्या होंगी, ऊपर की तरफ जाएंगी और ऊपर जाते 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 क्या होने लगेंगी, वो वो एक तरह से देखोगे तो आप कंडेंस हो जाएंगी, ठीक है, वो प्रेसिपिटेशन के लिए रेडी हो जाएगी। उनके अंदर का जो मॉइस्चर है वो डस्ट पार्टिकल के आजू बाजू क्या हो जाएगा, उस पर वाटर ड्रॉपलेट्स बन जाएंगी, और जैसे ऊपर और जाएगी, जब हैवी हो गई वो, तो जो क्लाउड्स हैं वो मॉइस्चर लेडन क्लाउड्स हैं तो वो फिर धीरे से प्रेसिपिटेट हो जाएंगे, ठीक है। अगर आईटीसीजेड ये नहीं होता ना, नीचे से अगर उसको कन्वेक्शनल करंट्स नहीं मिलती तो क्या होता, तो ये जो रेन बियरिंग स्टॉर्म्स हैं ये और आगे बह जाती। लेकिन अब क्या हो रहा है, उनको नीचे से कन्वेक्शनल करंट मिल रहा है तो वो उन्हें मैच्योर कर रहा है, वो उन्हें सेचुरेशन पॉइंट पे ला दे रहा है जहां से वो फिर पानी बन के गिरने वाली है। तो यहां पे क्या कहा गया है, स्पेल, ड्राई स्पेल कब आएंगे? In northern India rains are likely to fail या फिर rains are likely to have dry spell if the rain bearing storms are not very frequent. अगर ये कंटिन्यूअसली ये नहीं मिलती रहेंगी विंड्स, इधर नहीं जाती रहेगी तो सपोज मान लो क्या हो रहा है कि ये विंड्स इस तरह से आ रही है, विंड्स का एक स्लॉट आ गया, उसके बाद में एक ब्रेक रहा, वॉइड रहा जहां पे विंड सप्लाई नहीं हो रही है, तो अब जब विंड्स नहीं जाएगी, रेन बियरिंग स्टॉर्म्स नहीं जाएंगी, ठीक है, ऐसी स्टॉर्म्स नहीं जाएगी जिनके अंदर मॉइस्चर नहीं है, चलो हवा तो चल रही है लेकिन मॉइस्चर लेके नहीं गई है, तो क्या होगा कि आईटीसीजेड पे, आईटीसीजेड पे अभी तक जो आई थी विंड्स उन्होंने तो क्लाउड बन गई, वो प्रेसिपिटेट कर गई है, लेकिन अभी कोई स्टॉर्म्स नहीं आ रही है तो आप क्लाउड क्या बनाओगे, हलवा, ठीक है, तो यहां पे क्लाउड्स नहीं बनने वाले हैं ना। तो उस सेंस में क्या है कि एक कंसिस्टेंसी चाहिए रहेगी और वो कंसिस्टेंसी यूजुअली रहती नहीं है, ठीक है, प्रेशर कंडीशंस फ्लक्चुएट होती रहती है, समझना इस चीज को। तो उसके चलते क्या होता है कि जब फ्रीक्वेंटली रेन बियरिंग क्लाउड्स नहीं आते हैं, ठीक है, कहां पे, मानसून ट्रफ पे या फिर आईटीसीजेड के ऊपर, तो उसके चलते क्या है आपको एक ड्राई स्पेल देखने को मिलेगा, हफ्ते दो हफ्ते का आपको ब्रेक देखने को मिल जाएगा, ब्रेक इन दी मानसून। ये आया समझ में, सिंपल सी चीज थी, ठीक है। अब दूसरा पॉइंट भी देख लो, छोटा सा टॉपिक है लेकिन समझने वाली बात है बस। Over the west coast the dry spells are associated with the days when winds blow parallel to the coast. अब देखो मैंने आपको भी पिछला टॉपिक जो बताया था, ठीक है, तो रेन बियरिंग सिस्टम जो समझाया था तो मैंने उसमें आपको क्या बताया था कि ये जो वेस्टर्न कोस्ट है, वेस्टर्न कोस्ट यहाँ है, वेस्टर्न कोस्ट पे क्या होता है, ओरोग्राफिक रेनफॉल होती है। ओरोग्राफिक रेनफॉल क्यों होती है? क्योंकि यहाँ पे जो वेस्टर्न घाट है, तो वेस्टर्न घाट में जो उनका आ, कह सकते हैं विंडवर्ड साइड है ना, तो विंडवर्ड साइड क्या करता है, जब ये विंड्स रेन बियरिंग स्टॉर्म्स जो रहती है, rain bearing south west winds जो रहती है, जब वो जाती है तो वो पहाड़ के ऊपर चढ़ती है, चढ़ते चढ़ते थक जाती है, इन द सेंस कि वो क्या होती है, ऊपर जब चढ़ेगी तो उसको हीट की जरूरत पड़ेगी ना, वो हीट के मिलते मिलते क्या वो सेचुरेशन पॉइंट पर जाती है और बारिश हो जाती है, ठीक है। तो क्या हो रहा है कि साउथ वेस्ट विंड्स जो है जब इस तरह से क्रॉस करने की कोशिश करती है, किसको, वेस्टर्न घाट को, समझ रहे हो, साउथ वेस्ट विंड वेस्टर्न घाट को क्रॉस करने की कोशिश करती है तब जाके बारिश होती है, और इसी कारण से ये जो एरिया है ये high amount of rainfall receive करता है, ठीक है। अब पूरा खेल बदल जाएगा अगर ये विंड्स का डायरेक्शन थोड़ा सा टिल्ट हो गया या फिर चेंज हो गया। मान लो विंड्स क्या होती है कि यहां के लो प्रेशर ने अटैक कर लिया, अट्रैक्ट कर लिया, तो विंड्स ने पैरेलल फ्लो करना स्टार्ट कर दिया। साउथ वेस्ट मानसून विंड्स जो आई थी, ये साउथ वेस्ट मानसून विंड जब पैरेलल हो जाती है, किसके पैरेलल हो जाती है, तो
Over the west coast the dry spells are associated with the days when winds blow parallel to the coast. Coast के पैरेलल चलने लगी तो अगर कोस्ट के पैरेलल चलने से देखो क्या फायदा होगा, ये देखना इस चीज को, कोस्ट के पैरेलल चलने से ये फायदा होगा, मतलब नुकसान होगा वेस्टर्न कोस्ट को तो अगर देखा जाए, क्योंकि वेस्टर्न कोस्ट पे बारिश नहीं होगी, ड्राई स्पेल आ जाएगा, सूखा पड़ जाएगा। सूखा पड़ जाएगा इन द सेंस ऐसा नहीं कि साल भर सूखा है, मतलब एक हफ्ते के लिए जो ब्रेक मिल गया, वो क्यों? क्योंकि जब पैरेलल चलेगी विंड तो ना तो वो विंड पहाड़ चढ़ने की कोशिश करेगी, ना पहाड़ चढ़ेगी, ना आ, क्या होगा वो सेचुरेशन पॉइंट पे पहुंचेगी, ना वो कंडेंस होगी, ना वो पानी बनेगी, ठीक है। तो वो जो रेन बियरिंग स्ट्रॉम्स है, रेन बियरिंग विंड्स है, वो पैरेलल चलेगी तो वो कहां आप कह सकते हो गुजरात वगैरह वाले एरिया में बारिश करवाएंगी। और ये वाला जो एरिया है वेस्टर्न कोस्ट जो है, तो यहां पे आपको ड्राई स्पेल देखने को मिलेगा, ठीक है। Dry spells are associated with the days when winds blow parallel to the coast. आ गया समझ में? तो ब्रेक इन मानसून ये वाला टॉपिक भी हमारा यहाँ पे क्या होता है, कंप्लीट होता है। I hope you enjoyed it, सारी चीजें आपको समझ में आई है। और इंपॉर्टेंट बात सुनो अब मेरी, क्या इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम नेचर ऑफ मानसून को समझ रहे थे, नेचर ऑफ इंडियन मानसून को समझा, तो उसमें मैंने आपको सारे टॉपिक्स बता दिए, किस तरह से मानसून आता है, किस तरह से मानसून आने के बाद में हमने ये भी देख लिया कि रेन बियरिंग सिस्टम क्या होता है, रेन बियरिंग सिस्टम के बाद में हमने ये भी देख लिया कि ब्रेक क्या होते हैं मानसून में। अब क्या देखो, या तो स्पेसिफिक क्वेश्चन आ जाएंगे आपके ऊपर कि रेन बियरिंग सिस्टम क्या है, तो अब आपको बताना रहेगा शॉर्ट में कि Arabian Sea, Bay of Bengal वाला, ठीक है, वेस्टर्न घाट पे ओरोग्राफिक रेनफॉल होती है, वो सारी कहानी पूरी बातें, ठीक है। या फिर क्या होगा, या फिर आपसे ये पूछ लिया, स्पेसिफिकली पूछ लिया, मतलब इन जनरल पूछ लिया कि आप क्या करो, write, write the points about nature of Indian monsoon. अब नेचर ऑफ इंडियन मानसून को आप तीन पॉइंट्स पे, तीन पिलर्स पे, what are the dimensions of Indian monsoon, तो उसको आप तीन पिलर पे यहां पे लिख दोगे, ठीक है। तो तीन पिलर पे ये जो तीनों टॉपिक हमने अभी सब्सिक्वेंटली डिस्कस किए, ठीक है। अब ये जो टॉपिक है ना, इस टॉपिक में क्या है, इस टॉपिक की जो जान है ना, वो मैं नाइन्थ में एक वीडियो बना चुका हूं, ठीक, ये, ये मैं ही हूं, ठीक है। तो नाइन्थ में एक वीडियो बना चुका हूं El Nino and southern oscillation. तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को जरूर देखना, क्योंकि आपकी बुक में क्या है, देखो नाइन्थ में भी उतना कोई ज्यादा डिटेल में एक्सप्लेन नहीं किया है, लेकिन मैंने पूरा एफर्ट्स लगाए, वहां पे आपको एलिनो क्लियर हो जाएगा कि आखिर एलिनो है क्या, क्यों होता है, उसके क्या इंपैक्ट होते हैं, कैसे कैसे चीजें होती है, सब कुछ, सब कुछ मतलब सब कुछ। बिलीव मी, वो वीडियो देखने के बाद में आप डिसअपॉइंट फील नहीं करोगे, ठीक है। तो वो वीडियो जरूर देखना आप। अभी क्या क्या है, तो अभी एक ब्रॉड हेडिंग जो है एल नीनो की, वो हम यहां पे डिस्कस कर लेते हैं कि आपकी बुक में क्या दिया है। तो एल नीनो है क्या? It is a warm ocean current which develops near the western coastal boundary of South America, Peru coast, ठीक है। पेरू कोस्ट मतलब क्या है, ये देखो, अब आप अगर इस, इस चीज को देखते हो ना, तो ये साउथ अमेरिका है, यहाँ नॉर्थ अमेरिका है, ठीक है, इधर एशिया है, ये हमारा देश है यहाँ पे, ठीक है, प्यारा देश, ये श्रीलंका, फिर ये ऑस्ट्रेलिया है। तो ये पैसिफिक ओशियन पूरा जो है, पैसिफिक ओशियन में यहाँ पे ये साउथ अमेरिका में कंट्री है पेरू, ठीक है।
पेरू जो कंट्री है, तो पेरू कंट्री का ये जो कोस्टल एरिया है ना, यहाँ पे पेरुवियन कोस्ट जो है, ठीक, तो नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली यहाँ पे ऐसा कोल्ड करंट रहता है एक, ठीक है, एक कोल्ड करंट चलता है पेरुवियन कोल्ड, जिसे हम्बोल्ट करंट भी कहा जाता है। हम्बोल्ट करंट क्यों कहा जाता है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। तो ये जो करंट है, ठीक है, तो ये पेरुवियन करंट जो है, तो यहाँ पे कोल्ड करंट नॉर्मली होता है, लेकिन जब क्या होता है, जब एक वार्म ओशियन करंट डेवलप हो जाता है near the western coastal boundary of South America, Peru के कोस्ट के वहां पे कोल्ड की जगह जब वार्म करंट डेवलप होता है। अब आपके मन में सत्रह सवाल, सर वार्म करंट क्यों डेवलप होता है, उसके इंपैक्ट क्या होंगे, तो मैं वही कह रहा हूं, मैं सब कुछ डिस्कस कर चुका हूं, आप इसे जरूर देखिएगा। अभी इतना समझ लो कि वो जो वार्म करंट डेवलप होता है, तो वो वार्म करंट के कारण क्या होता है, that warm current had a impact, ठीक है, has a impact on the different climatic zones all over the world, specially monsoon climate. तो जो अलग-अलग वर्ल्ड में climate है, ठीक है, अब आप इस चीज से रिलेट कर सकते हो कि जो मैं आपसे कह रहा हूं कि आपको क्या करना पड़ेगा, जियोग्राफिकल फिनोमिना को इंटर रिलेट करके पढ़ना होगा। तो ये जो वार्म एक सिर्फ करंट जो होता है, करंट वाला नहीं छू के करंट लग जाए, मतलब जो ओशियन में पानी चल रहा है, एक जो ओशियन करंट है वो ओशियन करंट ठंडे से गर्म हो जाता है, और वो ठंडे से गर्म होने के कारण पूरे वर्ल्ड में अलग-अलग climate में उसका इंपैक्ट होने वाला है। कैसे इंपैक्ट होने वाला है, क्या होने वाला है, ठीक है। तो ये जो अलीनो है ये आ, मतलब कैसे इंपैक्ट होने वाला, क्या होने वाला, तो वो सारी चीजें जो सब ifs and buts, why and how जो भी है ना, सब कुछ डिस्कस किया, ऐसा जरूर देखिएगा आप। क्लियर? ऐसे सर्च करना है आपको El Nino magnet brains, El Nino by Digraj sir, तो आपको मिल जाएगा वो, ठीक है, अलीनो सदर्न ऑसिलेशन। अब देखो क्या है, तो ये अलीनो जो होता है, it appears once every three, three to seven years, bringing drought, flood and other weather extremes to different part of the world. जी हाँ, एलिनो क्या करता है, कहीं पे सूखा ला देता है कि कहीं पे बारिश ही नहीं होती है, कहीं पे बहुत ज्यादा बारिश ला देता है, कहीं पे एक्सट्रीम वेदर्स जैसे बारिश लेट हो रही है या फिर ये सारी चीजें हो रही है, तो वो सब कुछ होता है। ये यहाँ पे डेवलप होता है एलिनो, ठीक है, El Nino warm ocean current develop होता है। तो कैसे इंपैक्ट पड़ता है वर्ल्ड के अलग-अलग climate पे, वो भी आपको क्लियर हो जाएगा। एलिनो का एक्सप्लेनेशन क्लियर देख लेना आप। अब देखिए क्या है एलिनो जो है, जैसे मैं आपको बताऊं इंडिया में क्या इंपैक्ट करता है, तो इंडिया में एलिनो जब, जब ये वार्म ओशन करंट डेवलप होता है ना, तीन से सात साल में डेवलप होता है जो, तो वो जब डेवलप होता है तो उस कारण हमारे यहाँ मानसून डिले होता है, बारिश कम होती है, ठीक है, बारिश, ये, ये दिक्कतें आती है। तो अब देखो क्या है यहाँ पे एलिनो जो क्या बताया गया, it is an extension of warm equatorial current. थोड़ा सा तो मैं अगर आपको आइडिया दे दूं तो ये जो इक्वेटोरियल करंट है ना, तो ये यहाँ पे इक्वेटर पे क्योंकि सनरेज ज्यादा रहती है, तो ये, ये एरिया क्या रहने वाला है, वार्म रहने वाला है। थोड़ा थोड़ा समझा देता हूं। तो ये जो वार्म रहता है ना, तो ये वार्म इक्वेटोरियल करंट का एक एक्सटेंशन यहाँ पे जो कोल्ड पेरुवियन करंट है इसे रिप्लेस कर देता है, इसे हम्बोल्ट करंट भी कहा जाता है। हम्बोल्ट करंट क्यों कहते हैं आप मुझे बताएंगे, ठीक है। तो इसे रिप्लेस कर देता है, तो extension of warm equatorial current which gets replaced temporarily by Peruvian, uh, cold Peruvian current, ठीक है, और हम्बोल्ट करंट। तो ये जो कोल्ड पेरुवियन करंट है उसको रिप्लेस करके वो वार्म इक्वेटोरियल करंट वहां पे जगह ले लेता है, जिसे एलिनो कहा जाता है। This current increases the temperature, temperature of water on Peruvian coast by 10 degree Celsius दिस रिजल्ट्स इन, और उसके कारण यहाँ पे ये इंपैक्ट होने वाले हैं। क्या हुआ समझो फिर से एक बार। तो ये जब वार्म ओशियन करंट क्या होने वाला है, पेरू के कोस्ट के पास में, साउथ अमेरिका के वेस्टर्न कोस्ट पे जब डेवलप हो जाएगा, तो पानी गर्म, पानी गर्म होने से क्या होने वाला है कि 10 डिग्री सेल्सियस जो वहां का वाटर है वो, अ, इंक्रीज हो जाएगा। अब ये 10 डिग्री टेम्परेचर में राइज होने से, वाटर के टेम्परेचर में राइज होने से बहुत बड़े-बड़े इंपैक्ट आने वाले हैं। क्या क्या? तो the distortion of equatorial atmospheric circulation, मतलब ये इक्वेटर पे जो आप देखते हैं एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन जो होता है ना, कि किस तरह से सर्कुलेशन होता है, ऐसे साइकिल चलते हैं ये इक्वेटोरियल करंट के अलग-अलग, तो वो पूरा का पूरा साइकिल डिस्टर्ब हो जाएगा, ठीक है। ये, ये जो सेल है ये रिवर्स हो जाएगा, ठीक है। फिर अगली चीज क्या हो जाएगी, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इक्वेटोरियल एटमॉस्फेरिक, पानी ठंडा गर्म हुआ अगर, तो उस कारण से जो पानी से क्या होता है, इवोपरेशन होता है, तो irregularities in the evaporation of sea water. Sea water जब अच्छी तरह से इवोपरेशन नहीं होगा, मतलब क्या होने वाला है कि एयर मासेस सही तरह से क्या होने वाली, कन्वेक्शनल करंट्स काम नहीं करेंगी, वो डाइवर्ज नहीं होगी, वो सबसाइड नहीं होगी, विंड्स कमजोर चलेंगी, ठीक है। विंड्स कमजोर चलेंगी तो उससे क्या होने वाला है, करंट सही तरह से मूव नहीं करेंगे, तो बहुत सारी दिक्कत है। टेम्परेचर में डिफरेंस आई, उससे एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन में डिफरेंस आएगी, एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन में डिक्री-, अ, डिफरेंस आने से क्या होगा कि इवोपरेशन में डिफरेंस आ जाएगा, ठीक है। Irregularities in evaporation of sea water, reduction in the amount of planktons. Planktons क्या होते हैं सर? प्लैंक्टन्स मतलब क्या है, मछलियां जो होती है ना, मछलियों का खाना जो समुद्र में जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ रहती है वहां पे जो ग्रो होता है। अभी क्या होगा कि कोई भी, अ, कह सकते हैं स्पीशीज है तो उन्हें ग्रो करने के लिए एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट चाहिए रहती है। जैसे ह्यूमन बीइंग सर्वाइव कर पा रहे हैं तो क्योंकि क्लाइमेटिक कंडीशन ऐसी है, अभी मान लो 100 डिग्री सेल्सियस हो जाए टेम्परेचर, बचोगे क्या, ठीक है, क्या बन जाएंगे, कीमा बन जाएंगे, भु-, भुन जाएंगे एकदम पूरी तरह से। तो उस तरह से क्या है कि प्लैंकटन के भी ग्रो होने के लिए क्या है, कंड्यूसिव एनवायरनमेंट होती है कि इतना टेम्परेचर चाहिए रहेगा पानी में। लेकिन अब जब आप देख रहे हो 10 डिग्री सेल्सियस अचानक से टेम्परेचर बढ़ जाएगा तो प्लैंकटन ग्रो कर पाएंगे क्या, नहीं ग्रो कर पाएंगे, ठीक है। तो ये प्लैंकटन्स जो हैं तो वो क्या हो जाते हैं, प्लैंकटन्स ग्रो नहीं कर पाते हैं। तो अब जब खाना नहीं है तो मछली कहां से जिंदा रहेगी, आपका खाना नहीं रहेगा आप जिंदे रह जाओगे, नहीं, अब मछलियां जिंदी नहीं रह पाती है। तो इस कारण से क्या होता है कि नंबर ऑफ फिशेस भी डिक्लाइन हो जाती है। अब जब ये रिड्यूस होती है नंबर ऑफ फिशेस तो इसका इंपैक्ट क्या होने वाला है, इकोनॉमी पे इंपैक्ट हो जाएगा। रिलेट करो देखो तो उस सेंस में क्या है, ये अलीनो है, अलीनो करंट, ये वार्म ओशियन करंट अगर डेवलप होता है तो दुनिया भर की समस्याएं आ जाती है, ठीक है। इंडिया की अगर स्पेसिफिकली बात करें तो हमारे यहाँ मानसून डिले हो जाता है, हमारे यहाँ मानसून कम होता है, हमारे यहाँ बारिश सही नहीं हो पाती है, ठीक है। ये पूरा, ये पूरी कहानी है, इसको और अच्छे से जरूर समझिएगा, ठीक है। मेरी विनती है आपसे एक बार और कि इस वीडियो को देखना तो आपको क्लैरिटी मिल जाएगी एलिनो है क्या पूरा फिनोमेना, ठीक है। आगे देखो क्या है, एलिनो को चाइल्ड क्राइस्ट भी कहा जाता है।
क्यों कहा जाता है? अब समझो चाइल्ड क्राइस्ट, अब क्राइस्ट के नाम के साथ में जुड़ा मतलब लोग अच्छा कह रहे हैं, सर आप तो इतना बुरा बुरा बता रहे हो एलिनो के बारे में, लेकिन यहां तो अच्छा माना जा रहा है ना। तो देखो इंडिया के पर्सपेक्टिव से मैंने आपको बता दिया कि हमारे ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट होने वाले हैं, कुछ और भी पॉइंट्स बता दिए, लेकिन किसी को पॉजिटिव पॉइंट भी मिल रहे हैं, इसीलिए उसे चाइल्ड क्राइस्ट की तरह कंसिडर किया जा रहा है। देखो कहां डेवलप हो रहा है एलिनो, ये साउथ अमेरिका में। साउथ अमेरिका कहां है? साउथ अमेरिका आप देखोगे सदर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है, सदर्न हेमिस्फीयर में मतलब यहां पे दिसंबर के टाइम पे क्या रहते हैं, समर्स रहते हैं, ठीक है, क्योंकि दिसंबर के टाइम पे यहाँ समर्स क्यों रहेंगे, क्योंकि एक तरह से आप देखोगे तो हमारे यहाँ विंटर है, नदर्न हेमिस्फीयर में पूरा ये जो नदर्न हेमिस्फीयर है इसमें क्या रहते हैं दिसंबर में विंटर्स, क्योंकि सनरेज कहाँ चले गई, डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन, आईटीसीजेड कहाँ शिफ्ट हो गया है, आईटीसीजेड शिफ्ट हो गया यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे अभी सनरेज डायरेक्ट आ रही है। अब सनरेज डायरेक्ट आ रही है और ये वार्म ओशियन करंट हो गया डेवलप, तो वार्म ओशियन करंट के कारण क्या होता है, यहाँ पे इवोपरेशन होने लगेगी, ठीक है, क्योंकि समर्स भी है, इवोपरेशन भी हो रहा है। अब इवोपरेशन होगी तो क्या होगा, क्लाउड फॉर्मेशन, क्लाउड फॉर्मेशन होगी तो प्रेसिपिटेशन। और ये जो एरिया है, तो जैसे अगर आप यहां पर देखोगे पेरू है, ठीक है, चिली है, तो ये जो कंट्री है, चाइल्ड चिली जो भी प्रोनाउंस करते हैं उसे, ठीक है, तो ये जो कंट्रीज हैं, इन कंट्रीज में बहुत सूखा रहता है, अटाकामा डेजर्ट वगैरह जो है तो वर्ल्ड के सबसे ज्यादा सूखे डेजर्ट है यहाँ पे। तो अब क्या होता है, लेकिन जब एलिनो डेवलप होता है, समर का टाइम रहता है, तो उस कारण से बारिश हो जाती है। रेगिस्तान में बारिश मतलब जन्नत का नजारा है, मतलब उन लोगों के लिए तो जन्नत ही हो गई है। तो उस सेंस में क्या है कि ये जो करंट डेवलप होता है ना, तो इसे उन्होंने अलिनो कहा है, मतलब चाइल्ड क्राइस्ट कहा है, उन्हें भगवान की तरह माना है कि यार ये करंट आया तभी तो बारिश आई है, तो उनके लिए फायदा है ये, ठीक है, इसलिए वो सेलिब्रेट करते हैं इस करंट को, ठीक है, साउथ अमेरिका के लोग। आ गया समझ में ये? तो इसे एलिनो को चाइल्ड क्राइस्ट क्यों कहा जाता है, दिसंबर में डेवलप होता है, समर रहता है, बारिश हो जाती है, वो सारी चीजें मैंने आपको बता दी, ठीक है। अब अगर El Nino and impact on India अगर देखें तो हम क्या करते हैं, El Nino is used in India for forecasting long range monsoon rainfall. Long range monsoon rainfall क्या है कि मतलब हमारे यहाँ मानसून रेनफॉल किस तरह से होने वाली है, ठीक है, तो एक वेदर फोरकास्टिंग जो टीम है हमारी, उसे एलिनो की स्टडी करना पड़ती है। एलिनो की स्टडी करके हम हमें समझ में आ जाता है कि कितना बारिश होने वाला है, कब बारिश होने वाला है, कैसा होने वाला है, और इसका इंपैक्ट जैसे अगर देखें तो 1990 से 91 के बीच में क्या होता है, there was a wild wild El Nino, मतलब एलिनो का भी बहुत भयंकर रूप आया था जिसने हमारे मानसून को डिले कर दिया था, ठीक है। El Nino event and the onset of south west monsoon was delayed over most part of the country ranging from 5 to 12 days, ठीक है, 5 से 12 दिन तक डिले हो गया। जैसे आप 1 जून पे देख रहे हो कि केरला पे आ जाता है, अभी पढ़ा पिछले वीडियोस में, तो वो डिले हो गया था, मतलब लेट आया हमारे मानसून। और आज सिचुएशन अगर देखोगे, ये तो कब की बात करें, 1990-91 की, उस समय पे क्लाइमेटिक कंडीशंस फिर भी अच्छी हुआ करती थी। अब आज इतना पॉल्यूशन, ग्लोबल वार्मिंग, सारी चीजें बढ़ रही है, तो आज एलिनो और स्ट्रॉन्ग बनता है और वो स्ट्रॉन्ग एलिनो और स्ट्रॉन्ग तरीके से इंपैक्ट क्रिएट करता है, इस चीज को ध्यान रखना, ठीक है। So this was all about the
El Nino and the Indian monsoon. I hope आपको चीजें समझ में आई है। और साथ ही साथ में अब तो अब हम अलग-अलग सीजन्स जो होते हैं उन्हें डिस्कस करने वाले हैं, और उन्हीं सीजन्स की लाइन में what, what is the first season which we are going to discuss is the cold weather season. Cold weather season जिसे हम विंटर्स के नाम से जानते हैं, ठीक है, सर्दियों के नाम से जानते हैं। मजेदार सीजन जो होता है, जो लगभग लगभग सभी को पसंद होता है, बस जो लोग सर्दियों से बहुत ज्यादा डरते हैं उन्हें पसंद नहीं होता है। तो उस सीजन को हम डिस्कस करने वाले हैं। क्या होता है कि देखो, try to understand the topic on the following dimension. ये क्यों लिखा है मैंने, इसे समझो। अभी आप आ गए 11th क्लास में, अब आप वही सिक्स सेवन्थ एट्थ वाले आंसर नहीं लिखोगे ना। विंटर्स क्या है, विंटर्स में टेम्परेचर कम हो जाता है, कहीं कहीं स्नोफॉल होने लगती है, हम जैकेट पहन लेते हैं, और गर्मियों की छु-, क्या कहते हैं, विंटर्स की छुट्टी मिलती है 10 दिन की, बस ये लिख दिया। नहीं, अभी अब आपको क्या करना होगा, एक मैच्योर एनालिसिस डेवलप करना होगा, ठीक है, खास करके geography में। geography का पार्ट है तो इसमें अब आपको क्या देखना होगा, आपको मल्टीपल डायमेंशंस पे चीजों को समझने की कोशिश करना होगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, we will, we will try to look into this topic on three dimension. क्या तीन डायमेंशन होने वाले हैं? Temperature, pressure and wind and rainfall, ये तीन डायमेंशन होंगे। मतलब हम देखेंगे कोल्ड वेदर सीजन में टेम्परेचर की क्या स्थिति रहती है, कम होता है, ज्यादा होता है, सोचो खुद जरा दो मिनट के लिए, ठीक है। फिर हम देखेंगे प्रेशर एंड विंड्स, तो उस समय पे प्रेशर एंड विंड जो हमने अभी पीछे टॉपिक पढ़ के आए हैं, तो वो कैसे काम कर रहे होते हैं, हाई प्रेशर कहां होता है, लो प्रेशर कहां होता है। देखो मैं आपको हिंट देते चल रहा हूं। अब पूरे टॉपिक में, इस पूरे टॉपिक में, इस पूरे वीडियो लेक्चर में आप जब कोल्ड वेदर सीजन पढ़ोगे ना, तो इन तीन पिलर को सोचते रहना, सोचोगे जितना सोचोगे उतना समझ में आएगा, ठीक। और तीसरी चीज देखेंगे रेनफॉल। सर्दियों में बारिश होती है क्या सर? तो होती है नहीं होती ये भी सोचो, मैं तो आगे बताने वाला हूं आपको, ठीक है। तो ये तीन डायमेंशन पे हम पूरे टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं, फाइन। अब देखो आगे क्या है। तो सबसे पहले अगर टेम्परेचर की बात करें, टेम्परेचर की बात करते हैं तो it sets in by mid November in northern India, December and January are the coldest month in the northern plain. अब यहां पे दो तीन पॉइंट हैं, उनके आपको क्या करना है, नॉट बांधना, उनकी गठन लगाओ जरा जोर से। क्या कि देखो सबसे पहली चीज तो मैं बता रहा हूं कि आप जब कोल्ड वेदर सीजन पढ़ते हो ना, तो इसका इंपैक्ट आपको नदर्न इंडिया में ज्यादा देखने को मिलेगा। सवाल आपके मन में ऐसा क्यों? अब ये सवाल मैंने आप ही को दिया, ठीक है, आप ही को ये सवाल मुबारक। क्या कि आप सोचो जरा दो मिनट के लिए कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं कि कोल्ड वेदर सीजन का इंपैक्ट नॉर्थ इंडिया में ही ज्यादा रहता है, आगे समझेंगे। तो यहां पे क्या दिया गया है कि जैसे, अ, sets in by the November in, uh, north India, mid November, मतलब 15 नवंबर के आसपास क्या होता है कि विंटर्स इंडिया में आने लगते हैं। अब जैसे मैं आपको एक ऑब्जर्वेशन बताता हूं अपना, ठीक, क्या होता है कि दिवाली जब होती है तो दिवाली के अगले दिन जैसे ही हम सो के उठते हैं सुबह, तो अलग-अलग रीजन में अलग-अलग तरह से क्या किया जाता है। उस देखो नॉर्थ इंडिया में अगर आप देखोगे पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, तो वहां पे अलग रिचुअल्स होंगे, अलग फेस्टिवल टाइप्स होंगे। सेंट्रल इंडिया में कुछ अलग होगा, सदर्न इंडिया में कुछ अलग होगा, लेकिन कुछ ना कुछ कहीं पे जानवरों की दौड़ होती है, कहीं पे कुछ होता है, कहीं पे दिवाली के अगले दिन सुबह पटाखे जलाए जाते हैं, तो वो होता है। अब उस दिन जब सुबह उठता है ना इंसान, तो ठंडी ठंडी हवाएं लगने लगती है, ऐसा लगता है कि हाँ सर्दियां आ गई है, ठीक है। तो दिस वाज ऑल माइथोलॉजिकल। अब ये तो मैंने एक ऑब्जर्वेशन, एक माइथोलॉजिकल बात बताई। बाकी ज्योग्राफिकली भी अगर आप देखोगे तो इस टाइम पीरियड तक क्या होने लगता है, इस टाइम पीरियड तक अगर सन ये है, ठीक है, मतलब अर्थ है और ये सन है, तो सन की पोजीशन कहां शिफ्ट होने लगती है, साउथवर्ड। अब जब सन जितना जितना साउथ होने जाते लगेगा तो सितंबर के बाद से ही, तो तब क्या होगा, सन जैसे जैसे साउथ जाएगा तो यहां टेम्परेचर नॉर्थ में धीरे धीरे क्या होने लगेगा, कम होने लगेगा, और टेम्परेचर बढ़ने कहां लगेगा, साउथ में, जिधर सन उधर टेम्परेचर। तो ये थी कहानी, ठीक है। Sets in by mid November in northern India, December and January are the coldest months in the northern plain. और सबसे ज्यादा ठंडा जब मौसम जो रहता है वो कब रहता है, दिसंबर और जनवरी में। और दिसंबर और जनवरी में गर्मियां बनाई जाती कहां, सदर्न हेमिस्फीयर में। तो नदर्न हेमिस्फीयर में और इंडिया की बात करें खास करके तो इंडिया के जो नदर्न प्लेन्स हैं, तो नदर्न प्लेन्स पे दिसंबर और जनवरी जो होते हैं तो सबसे ज्यादा ठंडे महीने होते हैं ये, ठीक है। अब यहां पे क्या होगा, एक और ऑब्जर्वेशन में बताता हूं स्कूल टाइम की कि दिसंबर और जनवरी में जिन लोगों का बर्थडे रहता है वो बेचारे बड़े परेशान रहते हैं, नए कपड़े तो पहन के जाएंगे लेकिन ऊपर से स्वेटर डाल के जाना पड़ेगी एक मोटी सी, क्यों? क्योंकि ठंड इतनी ज्यादा होती है। तो मेरा भी क्योंकि जनवरी में आता है। अब क्या है, तो ये आया समझ में आपको कि इस तरह से अगर आप देखोगे तो नदर्न प्लेन जो मैं कह रहा हूं आपसे कि नदर्न प्लेन में क्या होता है, ज्यादा विंटर्स एक्सट्रीम होते हैं। नदर्न प्लेन सेंट्रल पार्ट जो होता है यहाँ पे रिलेटिवली, रिलेटिवली किससे, सदर्न पार्ट से। सदर्न पार्ट में उतना ज्यादा एक्सट्रीम कोल्ड टेम्परेचर आपको देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? तो उसकी अगर हम बात करें आगे तो ये यहाँ पे तीन कारण दिए गए हैं। There are three main reasons for excessive cold in North India during this season, उन्हें डिस्कस करेंगे। कुछ फैक्ट्स और क्या है कि mean daily temperature remains below 21 degree Celsius. अब यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, तो मीन डेली टेम्परेचर जो है नदर्न इंडिया में 21 डिग्री सेल्सियस से नीचे ही रहता है, मतलब ज्यादा गर्मी नहीं रहती, ठंडी ज्यादा रहती है। और साथ ही साथ क्या है, नाइट टेम्परेचर में भी क्वाइट लो। नाइट टेम्परेचर में भी क्वाइट लो का मतलब क्या है कि रात का टेम्परेचर तो और ज्यादा कम हो जाता है। अब रात का टेम्परेचर क्यों कम हो जाता है सर, कारण बताओ। जिन जिन लोगों के मन में सवाल आया ना, तो आपका सवाल एक तरह से आना नहीं चाहिए था, लेकिन अब सवाल है सर वो तो कभी भी आ जाता है, पूछो। तो रात में क्योंकि सूरज नहीं रहता है ना, तो सोलर इंसुलेशन नहीं रहेगी। सोलर इंसुलेशन के एब्सेंस में क्या होगा, टेम्परेचर गिरना ही है। क्लियर? अब देखो आगे क्या है, तो there are three main reasons for excessive cold in North India. आप नॉर्थ इंडिया पे इतना जोर दे रहे हो तो कारण बताओ कि क्या तीन कारण है जिससे वहां पे सर्दियां ज्यादा रहती है। तो जैसे पहला कारण क्या है, अब देखो यहां पे आपका एक डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा, what are the three reasons for excessive cold in North India during cold weather season. ठीक है, why North India observes extreme cold temperature during north during during क्या कह सकते हैं December and January as compare to South India. तो नॉर्थ इंडिया क्यों ऑब्जर्व करता है ये, तो उसके आंसर आप में आप ये तीन पॉइंट लिखने वाले हैं, तीनों पॉइंट को अच्छे से समझना। States like Punjab, Haryana, Rajasthan being far away from moderating influence of sea
Experiences continental climate. अब क्या होता है कि अगर आप देखोगे इन स्टेट्स को, यहां देखो ये स्टेट्स की अगर बात करें हम, पंजाब, हरियाणा, ठीक है, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, सभी की बात करें अगर जो लाइन में है, तो ये सारे स्टेट्स क्या हैं, these states are far away from the moderating influence of sea. ये जो समुद्र की मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस आ रही है ना, इससे काफी दूर है। अब हमने आगे पढ़ के आए हैं चैप्टर में, क्या पढ़ के आए हैं चैप्टर में, कि जो कोस्टल टाउन्स होते हैं, जो कोस्टल एरियाज होते हैं, वहां पे लैंड ब्रीज सी ब्रीज चलती रहती है। तो लैंड ब्रीज सी ब्रीज क्या करती है, एरिया को मॉडरेट करते रहती है, वहां के टेम्परेचर को, वहां की क्लाइमेटिक कंडीशंस को मॉडरेट करके रखती है। लेकिन, लेकिन ये जो कॉन्टिनेंटल एरिया है, यहाँ पे पूरा कॉन्टिनेंटल climate देखने को मिलेगा, मतलब कि यहाँ कोई मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस नहीं पहुंचने वाली है समुद्र की। अब जब मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस नहीं पहुंचेगी तब क्या होगा, मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस नहीं है तो उसके चलते क्या होगा, आपको यहां पे ये देखने को मिलेगा कि कोई मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस भी डेवलप नहीं हो रहा है, मतलब यहां से आप लैंड ब्रीज सी ब्रीज नहीं पहुंचा पाओगे तो जैसा टेम्परेचर है वो वैसा ही होते जाना है। मतलब गर्मियों में एक्सट्रीमली हॉट हो जाता है दिल्ली की गर्मी, उफ, और उसी के बाद बाद में अगर सर्दी की भी बात करें तो वाह भाई वाह, ठीक है। तो दोनों चीज क्या होती है यहाँ पे एक्सट्रीम देखने को मिलेगी आपको, ठीक है, पूरे कॉन्टिनेंटल पार्ट में कॉन्टिनेंटल टाइप ऑफ climate. तो एक कारण तो ये हो गया कि क्यों यहाँ पे एक्सेसिव कोल्ड होती है, आया समझ में ये। दूसरा देखो क्या है, the snowfall in nearby Himalayan ranges create cold wave situation. ये भी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है क्या, कि ये जो स्नोफॉल होती है साउथ इंडिया में जो लोग रह रहे हैं उन्हें देख के बड़ा मजा आता होगा, आहा क्या हो रहा है, स्नोफॉल हो रहा है, ठीक है। लेकिन, लेकिन अगर आप यहां पे रहेंगे तो देखोगे कि हिमालयाज पे जो स्नोफॉल हो रही है उस कारण से वहां पे क्या हो रहा है कि टेम्परेचर जो है और डिप होते जा रहा है और उसका इंपैक्ट पूरे के पूरे नदर्न प्लेन पे पड़ता है। जब स्नोफॉल होता है तो आपने देखा होगा कि सेंट्रल इंडिया तक क्या होता है, टेम्परेचर और गिर जाता है। तो, अ, न्यूज रिपोर्टर जैसे बोलते हैं ना कि, अ, कह सकते हैं हिमालय वाले, हिमालयन रीजन में क्या हो रही है कि एक्सेसिव स्नोफॉल के चलते temperature is perceive to dip down, ठीक है, और ज्यादा गिरने वाला है टेम्परेचर, क्योंकि यहां पे स्नोफॉल मतलब ठंडी हवाएं और ज्यादा अंदर आएंगी, ठंडी हवाएं अंदर आएंगी मतलब टेम्परेचर गिरना तय है, ठीक है। अब अगला क्या है, लास्ट पॉइंट देखो, तो around February the cold winds coming from the Caspian Sea and Turkmenistan brings cold wave along with the frost fog over the north western part of India. इस पार्ट को समझना अच्छे से, क्योंकि आगे फिर रिलेट करेंगे हम वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस के साथ में, कि ये जो रीजन आप देख रहे हो, देखो कैस्पियन सी ये रहा, कैस्पियन सी के बाजू में तुर्कमेनिस्तान एक देश है, तो यहां से ठंडी हवाएं जो है, ठीक है, यहां से ठंडी हवाएं जो है वो चल के आ रही होती है। अब ये जो ठंडी, अच्छा ये विंड का चलो आप मुझे नाम बताएंगे कि इस विंड को डायरेक्शन वाइज आप क्या नाम दोगे, ठीक है, ये आपका होमवर्क हो गया, मैंने आपको डायरेक्शन विंड्स के नाम कैसे रखे जाते हैं वो भी बता दिया था लॉजिक उसका। तो ये जो हवाएं आ रही है ये क्या करती हैं, ये हवाएं इंडिया का जो नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है यहां पे क्या करती है, बहुत ज्यादा ठंड लेके आने वाली है, तो फॉग लेके आने वाली है, यहां पे फ्रॉस्ट लेके आने वाली है। क्यों? क्योंकि आप देखोगे इस साइड जो है हिमालयाज है, इधर भी आप देखोगे तो एक्सटेंशन है हिमालयाज का, तो इस तरफ से तो आप पूरी तरह से प्रोटेक्टेड हो, लेकिन ये जो एरिया है, ठीक है, यहाँ पे प्रोटेक्शन नाम की कोई चीज नहीं है। उल्टा क्या है, हमारा एक दोस्त बेटा यहाँ पे पाकिस्तान, तो यहाँ तो प्रोटेक्शन है ही नहीं, ठीक। तो आप देखोगे अगर हिस्ट्री उठा के भी तो यहाँ से बहुत सारे फॉरेन इन्वेजन हुए और क्लाइमेटिक कंडीशंस भी जो है, तो अभी आगे आप पढ़ोगे वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस जो डेवलप होते हैं वो भी इधर से ही आते हैं, ठीक है। तो इस एरिया के थ्रू क्या होता है, आप नदर्न पार्ट को अगर देखोगे तो नदर्न पार्ट में क्या होता है, कोल्ड विंड्स आती है। विंड्स का नाम आप मुझे बताएँगे, ठीक है। तो these are the three reasons, ये तीन कारण हैं जिन कारणों के चलते क्या होता है, excessive cold in North India is being observed. Is that clear? ठीक है, यहाँ तक चीजें क्लियर होना चाहिए। तो हम क्या पढ़ रहे हैं, कोल्ड वेदर सीजन को तीन डायमेंशन में देखें तो मैंने टेम्परेचर वाली स्थिति बता दी आपको, और आप ये एनालाइज कर सकते हो कि सर टेम्परेचर गिर ही रहा है, गिरने के पीछे कारण भी मैंने आपको बता दिए अभी। लेकिन हमने नॉर्थ इंडिया, नॉर्थ इंडिया की बात करी है, अब जरा साउथ में भी चलते हैं। पेनिनसुला इंडिया में क्या हो रहा है देखो, तो Peninsula India does not have a well defined cold weather season, does not have a well defined cold weather season. There is hardly any seasonal change in the distribution pattern of temperature in coastal area because of moderating influence of sea and proximity to the equator, equator. ठीक है, तो जैसा आपने अभी नॉर्थ इंडिया में पढ़ा उसका अपोजिट कर दो कि जितना कोल्ड वेदर सीजन आपको नॉर्थ इंडिया में देखने को मिलेगा उतना कोल्ड वेदर सीजन का इंपैक्ट आपको पेनिनसुला इंडिया में या फिर साउथ इंडिया में देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस होती रहती है, ठीक है, कोस्टल एरिया जो है तो कोस्टल एरिया के चलते मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस हो रही है, साथ ही साथ में this region is close to equator, ये जीरो डिग्री है तो इक्वेटर से क्लोज है। इक्वेटर से क्लोज होने के कारण क्या है, इक्वेटर से क्लोज होने के कारण आपको पता होगा कि इक्वेटर पे गर्मी रहती है क्योंकि वो सन का एरिया है ना, तो इक्वेटर पे गर्मी रहती है तो सोलर इंसुलेशन यहाँ तो रहती ही रहती है। उसके चलते क्या है कि ये एरिया जो है सन से पास में एट डिग्री पे तो है ही, तो उसके चलते क्या है कि यहाँ पे, अ, टेम्परेचर जो है वो रिलेटिवली हाई रहता है, ठीक। जैसे फॉर एग्जांपल अगर देखें हम तो तिरुवनंतपुरम की अगर बात करें, केरला, तिरुवनंतपुरम में क्या है कि the mean maximum temperature for January is 31 degree Celsius and for June is 29.5 degree Celsius. अभी बहुत सारे लोगों के मन में ये डाउट होगा तो उसे हम सही कर देते हैं। आपकी बुक में भी यही लिखा है, बुक में शायद मिसप्रिंट है, काटो या फिर ऐसा कर लो, उल्टा कर दो, ठीक है। जनवरी में जो टेम्परेचर होता है मीन मैक्सिमम टेम्परेचर वो होता है, अ, 29.5 डिग्री सेल्सियस, और ये जो जून के टेम्परेचर की बात की जा रही है तो वो होता है 31। जून में गर्मियाँ होती ना, तो ये शायद मिसप्रिंट है, इसे देख लेना, क्लियर है। तो ये क्या है, ये पेनिनसुला इंडिया का भी मैंने आपको क्या बता दिया कि पेनिनसुला इंडिया में किस तरह से क्लाइमेटिक कंडीशन जो है वो, आ, आ, क्या क्लाइमेटिक कंडीशन होती है टेम्परेचर के पिलर पर अगर देखा जाए, खास करके कब, द कोल्ड वेदर सीजन के टाइम पीरियड में। अब मूविंग अहेड, आगे अगली चीज क्या है, अगली चीज अगर देखें प्रेशर एंड विंड, तो प्रेशर एंड विंड में क्या है अब आपको पता है। देखो एक पिलर हमने कंप्लीट कर लिया कि टेम्परेचर की क्या स्थिति रहती है कोल्ड वेदर सीजन की जब आप बात करते हो। अब आते हैं प्रेशर एंड विंड कि किस तरह की विंड चल रही होती है, हाई प्रेशर कहां होता है, लो प्रेशर कहां होता है, उस चीज को हम समझने वाले हैं। तो the weather in this season is characterized by feeble high pressure conditions Over the northern plain. Northern plain कहाँ है? तो नदर्न प्लेन आपको पता है कि हाँ सर ये रहे पूरे नदर्न प्लेन। तो नदर्न प्लेन में वो कह रहे हैं कि हाई प्रेशर रहने वाला है। क्यों हाई प्रेशर रहने वाला है, अब जरा समझो। तो मैंने आपको क्या बताया था, जमीन जल्दी ठंडी होती है और जल्दी गर्म भी होती है, पानी लेट ठंडा होता है और लेट गर्म होता है। तो अब वहीं पे क्या था कि जब यहां से सोलर इंसुलेशन नीचे की तरफ चले गई, साउथ की तरफ, सदर्न हेमिस्फीयर में चले गई, तो ये जो पूरा कॉन्टिनेंटल पार्ट है ये क्या हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा जल्दी से। लेकिन जो समुद्र था वो इतना ठंडा नहीं हुआ, तो समुद्र में क्या हो जाएगा, रिलेटिवली लो प्रेशर होगा, यहां हाई प्रेशर होगा। Is that clear? अब किसी को कोई प्रकार का डाउट नहीं रहना चाहिए किसी प्रकार का कि हाई प्रेशर लैंड मास पे क्यों बन रहा है और लो प्रेशर ओशन पे क्यों बन रहा है, क्योंकि ये लैंड पार्ट है जल्दी ठंडा हो गया, सोलर इंसुलेशन हम नीचे चले गए सदर्न हेमिस्फीयर में, यहां हाई प्रेशर बनेगा, यहां बनेगा लो प्रेशर। क्लियर है? ये सिंपल सी चीज है। अब आगे देखो क्या है, अब अगर आगे देखते हैं इसमें तो ये वाई का आंसर मिल गया वैसे आपको। तो in South India the air pressure is slightly lower, और साउथ इंडिया में नॉर्थ इंडिया के कंपैरिजन में थोड़ा कम ही रहने वाला है। तो आप अगर ऐसे भी देखना चाहो तो यहां एक्सट्रीम हाई प्रेशर डेवलप हो रहा है, यहां लो प्रेशर है, ठीक है, यहां भी लो प्रेशर है, ये इससे थोड़ा सा ऊपर ही रहने वाला लेकिन फिर भी लो प्रेशर है, यहां भी लो प्रेशर है अगर जैसा देखा जाए तो। विंड्स किधर से किधर चलने वाली है आपको पता है कि विंड इस डायरेक्शन में ही चलना है, विंड्स जो है इसी डायरेक्शन में चलने वाली है सारी विंड्स। क्लियर है? तो ये ध्यान रखना है यहाँ पे भी क्योंकि हाई प्रेशर रहेगा तो विंड्स अब इस डायरेक्शन में चलने वाली है। फाइन, व्हाट्स नेक्स्ट? तो wind start blowing from north western high pressure zone to the lower low air pressure zone, ठीक है। तो विंड अब क्या करने लगती है, तो ये जो पूरा नॉर्थ वेस्ट का हाई प्रेशर जोन है, यहां से विंड्स जो है इस तरफ लो प्रेशर जोन की तरफ ऐसे चलने चलने लगती है। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में भी जो हाई प्रेशर बना रहता है तो वो भी इधर की तरफ ही मूव करने वाली है विंड्स। ये विंड्स का डायरेक्शन मैंने आपको बता दिया। अब क्या है, तो low pressure the light winds with low velocity of about 3 to 5 kilometre per hour begin to blow outward. तो बिगिन टू ब्लो आउटवर्ड मतलब क्या है कि यहां पे आपको ऐसा देखने को मिलेगा, आप ये ऑब्जर्व करोगे कि लो प्रेशर के कारण जमीन से पानी की तरफ क्या होने लगती है, हवाएं चलने लगती है। और ये हवाएं जो है तो खास करके क्या होता है, जो वहां का रिलीफ फीचर है, वहां की जो टोपोग्राफी है ना उससे भी इन्फ्लुएंस होती है। रिलीफ फीचर और टोपोग्राफी से कैसे इन्फ्लुएंस होती है, तो नॉर्मली आपने ये देख लिया केस क्या रहने वाला है कि हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलेगी, लेकिन अब जैसे यहां से हवाएं चल रही हैं, यहां से हवाएं चलेगी तो वो प्लेन एरिया में तो सीधी सीधी चलेगी एकदम, लेकिन अगर मान लो यहाँ पे क्या होगा प्लेटू वगैरह आ गया तो इस तरह से थोड़ा सा नॉर्थ वेस्ट टिल्ट हो जाएगी, ठीक है, पहाड़ रोक देते ना। अब जैसे यहाँ पे जब चलेगी तो वो यहाँ पे क्या है नॉर्दर्नली नॉर्दर्नली चलेगी, क्योंकि ये पहाड़ों के बीच में ट्रैप हो जाती है। फिर जब उसे एक प्लेन एरिया मिल जाएगा बे ऑफ बंगाल के ऊपर, तो यहाँ पे पूरी तरह से वो क्या चलने वाली है, यहाँ पे आप देखोगे तो पूरी तरह से नॉर्थ ईस्ट विंड्स चलेगी तेजी से। ये जो नॉर्थ ईस्ट विंड्स चलेगी तो यही फिर क्या करने वाली है, यहाँ बारिश भी करने वाली है। क्यों? क्योंकि बे ऑफ बंगाल से मॉइस्चर उठा के ले जाएगी, ठीक है, ये कहानी रहने वाली है। क्लियर? तो दी और इनकी स्पीड भी क्या होती है, मतलब बहुत ज्यादा स्पीड से नहीं चल रही होती है। और हाँ एक और चीज है कि ये साउथ इंडिया में बारिश दूसरे पार्ट में क्यों नहीं करवाती है? क्योंकि नॉर्थ वेस्ट से जब वो जा रही है, ये नॉर्थ वेस्ट से जब जा रही है ना, तो ये ड्राई विंड्स जा रही है, यहाँ पे कोई किसी प्रकार का पानी नहीं मिल रहा है। अगर पानी मिल रहा होता तो बारिश करवाते हुए जाती। ठीक, अब आगे क्या है, the pleasant weather condition however at interval get disturbed by shallow cyclonic depressions, ठीक है, originating over the east of Mediterranean Sea. हाँ जी, ये इंपॉर्टेंट चीजें इसे समझना कि आप ये देख रहे हो कि ठंडी हवाएं चल रही मधुर मधुर, लेकिन ये हवाएं जो हैं ये क्या होगी, कभी-कभी डिस्टर्ब हो जाती है। कौन डिस्टर्ब करता है? तो ये जो साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस कहां ओरिजिनेट हो रहे हैं, ईस्ट ऑफ मेडिटेरेनियन सी, ठीक है। इसका इंपैक्ट क्या होगा, अब सारी कहानी एक साथ अनफोल्ड करेंगे हम। तो जरा थोड़ा सा मैं आपको क्या करवाता हूं, विजुअलाइज करवाता हूं चीजें कि ये स्थिति होने वाली है कि ये जो मेडिटेरेनियन सी है यहां पे क्या हो रहे हैं, साइक्लोन आ रहे हैं। यहां जो साइक्लोन आ रहे हैं तो वो साइक्लोन क्या करेंगे, वो साइक्लोन का जो इंपैक्ट है, वो साइक्लोन के कारण जो मॉइस्चर है वो उड़ के इंडिया में आ जाएगा। अब आप बोलोगे सर उसके पर लग गए हैं क्या, ठीक है, कि उड़ के आ जाएगा, पर वर कुछ नहीं लगेगा। अगर थोड़ा सा रिकॉल करोगे तो आपको समझ में आ जाएगी चीजें क्या, कि यहां पे वेस्टर्ली आने वाली है, ठीक है, वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम आने वाली है। तो वो जो जेट स्ट्रीम आएगी ना उड़ के, वो जेट स्ट्रीम क्या करके लेके आएगी, वो जेट स्ट्रीम इन्हें उड़ा के ले आएगी, ठीक है। जो सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम चलने वाली है वो यहां से मॉइस्चर पूरा का पूरा उड़ा के लाएगी और वो इस एरिया में प्रेसिपिटेट कर जाएगा। क्यों? क्योंकि हिमालयाज रोक लेंगे। तो ये पूरी कहानी होती है, ठीक है। इसका इंपैक्ट आ गया समझ में। एक लाइन में जो लिखा था वो मैंने समझा दिया आपको कि इंपैक्ट क्या होने वाला है। तो इंपैक्ट ये होगा कि रेनफॉल होगी नदर्न पार्ट में, ठीक है। ये साइक्लोनिक डिप्रेशन के कारण जो मॉइस्चर था वो मॉइस्चर पूरा बह के आ जाता है कहां पे, मेडिटेरेनियन सी से इंडिया में, और लाता कौन है, वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम, जिसे हम क्या कहते हैं, सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम, वो लेके आती है रेनफॉल। तो यहां तक आ गया समझ में। प्रेशर एंड सरफेस विंड क्या रहने वाला है कोल्ड वेदर सीजन में, तो आपको पता है कि जो लैंडमास है उस पर हाई प्रेशर होगा, आजू बाजू एरिया में लो प्रेशर होगा, और इस हाई प्रेशर लो प्रेशर में एक और विंड जो काम कर रही होगी वो वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम जो है, तो वो वहां से मॉइस्चर उड़ा के लेके आने वाली है, ठीक है। तो अब हम तीसरे डायमेंशन पे अगर बात करें इस सीजन की, तो वो है रेनफॉल। रेनफॉल होती है नहीं होती ये बताओ। तो winter monsoon do not cause rainfall, simple सी चीज है। आपको पता है कि क्योंकि विंड्स ही नहीं चल रही हमारी कंट्री में, विंड्स आ नहीं रही है, यहां से जा रही है, तो वो रेनफॉल नॉर्मली नहीं होती है, ठीक है। क्यों? Because these winds move from land to sea, ये जमीन से समुद्र की तरफ चल रही है, अब जमीन से मिट्टी लेके जाएगी, बारिश थोड़ी ना होने वाली है। तो इस तरह से क्या है कि ये जो हवाएं होती है वो रेनफॉल नहीं करवाती। बोलो हाँ, ठीक है। कारण भी आपको पता है, दे हैव लिटिल ह्यूमिडिटी, उनके अंदर ह्यूमिडिटी नहीं है, मॉइस्चर नहीं है। अगली चीज क्या है, due to anti cyclonic circulation on land the possibility of rainfall from them reduces. क्या होता है, तो अब आप देखेंगे तो विंड्स क्या हो रही, सर्कुलेटरी नहीं हो रही, एंटी साइक्लोन नहीं है, गोल गोल रानी नहीं बन रहा है, एंटी साइक्लोन हो रहा है। विंड्स आउटवर्ड क्या कर रही है, डाइवर्ज कर रही है। तो उसके चलते क्या होता है, एंटी साइक्लोनिक सर्कुलेशन जब डेवलप होता है तो पॉसिबिलिटी नहीं है कि वो मॉइस्चर कहीं से ला पाए और रेनफॉल के लिए अप्रोप्रिएट क्लाइमेटिक कंडीशंस को डेवलप करवा पाए। Is that clear? ठीक है। तो नॉर्मली क्या होता है, बारिश नहीं होने वाली है। However however there are some exceptions to it, लेकिन कुछ क्या है, कुछ एक्सेप्शंस हैं जिसके चलते बारिश हो जाती है। कभी कभी आपने देखा होगा ना, ठंड है बहुत ज्यादा लेकिन फिर भी क्या हो गई, बारिश हो गई है। तो वो क्यों होती है वो भी समझते चलो। तो In north western India some weak temperate cyclones from Mediterranean Sea cause rainfall in Punjab, Haryana, Delhi and western Uttar Pradesh. ये जो मैंने आपको अभी यहां पे बताया, ठीक है, यहां पे जो अभी बताया, क्या होता है मेडिटेरेनियन सी में जो साइक्लोन बनते हैं तो साइक्लोन उड़ के आते हैं, मतलब साइक्लोन का जो मॉइस्चर है वो उड़ के आता है सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम के चलते। और यहाँ पे आप, अ, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश ये वाले रीजन में क्या होता है, वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस जिसे कहा जाता है, या फिर कह सकते हैं हम क्या कहा जाता है जिसे कि जो विंटर रेनफॉल होती है वो हम फील करते हैं। Amount is mere meagre but it is highly beneficial for rabi crops. Rabi crops क्या होती है, तो वो crops which are being sown with the onset of, uh, winters, ठीक है। विंटर्स जैसे जैसे आते हैं ना हमारे देश में, तब जिन क्रॉप्स को सो किया जाता है, मान लो सितंबर अक्टूबर में जिन क्रॉप्स को सो कर दिया गया है वो क्रॉप्स राबी क्रॉप्स कहलाती है। और राबी क्रॉप्स जो है तो उन्हें पानी कहां से मिलेगा बताओ, क्योंकि देखो दूसरी खारिफ क्रॉप जो होती है, तो खारिफ क्रॉप कौन सी होती है, which are sown with the onset of, uh, monsoon, तो उन्हें तो मानसून से पानी मिल जाएगा, लेकिन ये तो बेचारी तरसती रह जाएगी पानी को। तो इन्हें कभी-कभी क्या होता है कि जब ये मेडिटेरेनियन सी से जो मॉइस्चर आ रहा है और उस कारण से जब रेनफॉल होती है ना, तो इन्हें पानी मिल जाता है। अब इन्हें अगर पानी मिल गया तो वो उनके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल हो जाती है। क्रॉप्स बोलती बस अब तो सर्वाइव कर जाएंगे, अब तो जड़ें मजबूत कर ली हमने। तो अमाउंट कम होता है लेकिन फिर भी बेनिफिशियल होती है, डूबते को तिनके का सहारा, उस तरह की कहानी है। Precipitation is, uh, in the form of snowfall in lower Himalayas. अब देखो ये मैंने आपको समझा दिया कि यहां बारिश कैसे होती है, क्यों, क्योंकि वो जो विंड आई है ना, जो मेडिटेरेनियन सी से, वो मॉइस्चर के रूप में रहती है और वो, अ, फिर हिमालयाज पे जैसे राइज करते करते क्या होती है, क्लाउड फॉर्मेशन, प्रेसिपिटेशन हो जाता है। ये राबी क्रॉप्स के लिए इंपॉर्टेंट है। फिर अगली चीज अगर बात करें कि जो हिमालयाज में प्रेसिपिटेशन हो रहा है विंटर्स में, विंटर्स में कैसे प्रेसिपिटेशन होता है, तो विंटर्स में प्रेसिपिटेशन मतलब क्या, ऊपर से नीचे गिरना। तो विंटर्स में जैसे आप देखोगे तो विंटर्स में क्या हो रहा है, स्नोफॉल हो रही है हिमालयाज में, और ये स्नोफॉल जो हो रही है तो इसका बहुत बड़ा एडवांटेज है, ये हमारी जो वाटर रिक्वायरमेंट्स है, हमारी जो नीड है ना, उसे बहुत हद तक सेटिस्फाई कर देती है। अब आप बोलोगे सर स्नो गिर रही है, हमें कहां से सेटिस्फाई कर रही है, तो ये स्नो जो गिर रही है यही तो ग्लेशियर बनेगी, ये ग्लेशियर बनेगी और ग्लेशियर पिघलेंगे कब, गर्मियों में, और गर्मियों में जब ग्लेशियर पिघलेंगे तब हमें हमारी नदियों में पानी मिलेगा, है ना मजेदार चीज। तो उस सेंस में क्या है कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसे डिस-, फिर आप बोलोगे सर डिस्टर्बेंस क्यों कह रहे हैं, ये तो हमारे लिए वरदान हो गया, लेकिन डिस्टर्बेंस इसलिए क्योंकि क्या होता है कि कभी-कभी ये ना चाहते हुए भी पानी दे जाते हैं और उससे क्रॉप्स खराब भी हो जाती है। और एक और डिस्टर्बेंस का रीजन ये भी देते हैं, अ, जियोलॉजिस्ट क्या कि वो मेडिटेरेनियन सी में तो धूमधाम मचाते आ रहा है ना, तो वेस्टर्न कंट्री का डिस्टर्बेंस है जो यहाँ आ रहा है, ठीक है, तो हमारे लिए कभी-कभी वरदान भी होता है वो, ठीक। ये आ गया समझ में यहां तक कहानी। आगे क्या है, the precipitation goes on decreasing from west to east in the plains and from north to south in the mountains. अब समझो, ठीक है, इसकी सिग्निफिकेंस समझो क्या है कि आप अगर देखते हैं तो ये प्लेन एरिया है। प्लेन एरिया में क्या होगा कि वेस्ट में तो बारिश होगी ही होगी, क्योंकि इधर से आ रही है ना वेस्टर्न साइड से, तो यहाँ ज्यादा होती जाएगी बारिश, और इधर जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगे तो वहां पे क्या होती जाएगी, कम होते चले जाएगी, ठीक है, आगे कम होते चले जाएगी। तो उसका जैसे आप फैक्चुअल डेटा अगर देखना चाहोगे तो पंजाब में 53 मिलीमीटर रेनफॉल हो रही है, 25 कहां पे हो जाएगी फिर दिल्ली में, और आगे बढ़ जाओगे तो बिहार वगैरह में 18 ही होगी। तो ऐसे डिक्रीज हो गई है वेस्ट टू ईस्ट, और वैसे ही क्या है माउंटेन्स में नॉर्थ टू साउथ। तो जो नदर्न मोस्ट रेंज है माउंटेन की, कौन सी इसका नाम बताना, इसमें ज्यादा होगी, इसमें साउथ में और कम हो जाएगी। तो माउंटेन्स में स्नोफॉल भी क्या होगा कि जो इनर मोस्ट रेंज है उसमें और ज्यादा होती है, ठीक है। ये पूरी कहानी मैंने आपको समझा दी है। Is that clear? यहां तक चीजें समझ में आना चाहिए, क्लियर? तो ये हमने सारा सब कुछ रेनफॉल का भी देख लिया, और आगे इसमें और भी पॉइंट्स हैं हमारे पास रेनफॉल के लिए, क्या कि सेंट्रल पार्ट ऑफ इंडिया, ठीक है, and northern part of southern peninsula also get winter rainfall occasionally. अब क्या है, यूजुअली ऐसा होता है कि जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस के कारण, ये जो साइक्लोन के कारण क्या हो रहा है, बारिश हो रही है, तो ये क्या होती है, ये नदर्न पार्ट में लिमिटेड रहती है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, जब मॉइस्चर ज्यादा होता है, विंड्स थोड़ी स्ट्रांग होती है, तो उसके चलते क्या होता है कि सेंट्रल पार्ट जो इंडिया का, जिसमें आप देख लो तो क्या है कि सेंट्रल और वेस्टर्न पार्ट जो है, तो राजस्थान का कुछ पार्ट हो गया, गुजरात का हो गया, मध्य प्रदेश का हो गया, यहां पे भी बारिश हो जाती है। साथ ही साथ northern part of southern peninsula, तो north northern part of southern peninsula मतलब महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ की जो बॉर्डर वगैरह जो ऊपर ऊपर का पार्ट है पेनिनसुला का, ये वाला जो रीजन है, यहां पे भी बारिश हो जाती है, ठीक है। वाई, तो मैंने वही बता दिया कारण आपको क्या है कि जब विंड्स स्ट्रांग रहने वाली, ज्यादा मॉइस्चर कैरी करके आएगी तो वो सेंट्रल पार्ट तक प्रेसिपिटेशन करवा देती है। Uh, फिर क्या है, Arunachal Pradesh and Assam in the north eastern part of India also have rains between 25 millimetre and 50 millimetre during these winter months. तो इन विंटर मंथ्स के टाइम में तो यहाँ पे भी बारिश हो जाती है। कहाँ पे, अगर आप देखोगे नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में और असम में, ठीक। तो जो विंड्स ट्रैप्ड रहती है माउंटेन्स के बीच में, तो वो वहां से और मॉइस्चर लेके जो कह सकते हैं सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम जो लेके आई थी मॉइस्चर, तो यहाँ पे नॉर्थ ईस्टर्न प्लेन्स में अगर आप देखोगे तो वेजिटेशन के कारण भी मॉइस्चर मिल जाता है, तो वहां पे भी प्रेसिपिटेशन आपको देखने को मिलती है, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं होती है, कम होती है, ठीक है। ये हो गया। अब during October and November north east monsoon while crossing over Bay of Bengal picks up moisture and causes torrential rainfall. हाँ, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। देखो ये तो आपने क्या देख लिया कि जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के कारण बारिश हो रही है वो पूरी कहानी, लेकिन क्या होता है during October and November north east mountain north north east monsoon while crossing Bay of Bengal picks up moisture and cause torrential rainfall. तो मैंने आपको जो अभी थोड़ी देर पहले आगे बताया था क्या कि जब ये मानसून जा रहा है तो जाते
ये जो मानसूनल विंड्स जब रिट्रीट कर रही होती है, ठीक है, ये रिट्रीटिंग मानसून सीजन अभी हम पढ़ेंगे स्पेसिफिकली, तो वो क्या करती है, जो नॉर्थ ईस्ट मानसूनल विंड्स है वो जब रिट्रीट कर रही होती है तो वो यहां से मॉइस्चर लेती है और वो विंटर्स में, मतलब नवंबर दिसंबर में क्या होता है, तो इस कोस्टल एरिया पे पूरे के पूरे पेनिनसुला पार्ट के ईस्टर्न कोस्टल प्लेन पे क्या करती है, बारिश करवा जाती है। ये बारिश बहुत ज्यादा जरूरी होती है राइस कल्टीवेशन के पर्सपेक्टिव से, इस चीज को ध्यान में रखिएगा आप। क्लियर? तो इसी के साथ में हमारा जो टॉपिक है, ये टॉपिक क्या होता है, पूरा कंप्लीट होता है। I hope आपको ये सारी चीजें समझ में आई है। अब विंटर्स के बाद में हम समर्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। देखिए अभी आप आगे पढ़ेंगे कि जो इंडियन ट्रेडिशनल सीजन का सिस्टम रहा है उसमें छह सीजन हुआ करते थे, लेकिन वेस्टर्न क्लासिफिकेशन के हिसाब से हम चार सीजन पढ़ते हैं। तो वो लोग सीधे क्या कर रहे हैं, अब यहाँ पे हम विंटर्स के बाद में समर पढ़ने वाले हैं। तो अब समर सीजन क्या होता है आपको पता है, गर्मियों की छुट्टी लगती है जिसमें, तो उस चीज से आप रूबरू हैं। लेकिन वही बात की अब इलेवेंथ में आ गए हैं, तो जिस तरह से हमने क्या किया है, जिस तरह से हमने कोल्ड वेदर सीजन को पढ़ा है, तीन डायमेंशन पे पढ़ा है। तीन डायमेंशन कौन कौन से थे हमारे, तो हम टेम्परेचर देखेंगे वहां पे, प्रेशर एंड विंड्स देखेंगे कि किस तरह का क्या सिस्टम है पूरा, और लास्ट में रेनफॉल देखने वाले हैं। तो उन्हीं डायमेंशंस को ध्यान रखते हुए आगे क्या करते चलेंगे, हॉट वेदर सीजन को भी पढ़ेंगे। ये जो हॉट वेदर सीजन है इसे भी कंप्लीट करेंगे। सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज जो है वो टेम्परेचर कैसा रहता है। तो आप बोलोगे सर टेम्परेचर की तो बात ना ही करो, क्यों? क्योंकि टेम्परेचर आपको पता है हॉट वेदर सीजन के टाइम पे क्या होता है, बहुत ज्यादा टेम्परेचर होता है। खास करके कहां पे, वही नदर्न इंडिया के पर्सपेक्टिव से अगर देखें हम, तो जिस तरह से कोल्ड वेदर सीजन में एक्सट्रीम कोल्ड देखने को मिलता है नॉर्थ इंडिया में, वैसे ही एक्सट्रीम हॉट वेदर भी देखने को मिलेगा। टेम्परेचर जो है तो एक्सट्रीम हॉट देखने को मिलेगा आपको कहां पे, नॉर्थ इंडिया में। क्यों? कारण वही है कि सी की मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस दूर चले जाती है। तो with the northward movement of sun, पहले ये समझ लो कि हॉट वेदर सीजन आता क्यों है। With the northward movement of sun temperature is bound to rise, temperature बढ़ना तय है। समझाएं इसे जरा थोड़ा सा। तो देखो क्या हो रहा है, ये अर्थ है, ये इक्वेटर है, ये एक मतलब ये जीरो डिग्री और ये जो जीरो बनाया तो जीरो नहीं, ये सन है। अब क्या होता है, with the northward movement of sun, ठीक है, सन जैसे जैसे क्या होगा नॉर्थ पे जाएगा। अच्छा एक चीज सुन लो, यहाँ पे कंफ्यूजन रहता है उसे क्लियर कर देते हैं आज। नॉर्थवर्ड मूवमेंट ऑफ सन बोल दिया, इसका मतलब ये मत समझ लेना कि सन इधर से कहीं से ऐसे नॉर्थ में चढ़ के आ रहा होगा ऊपर। सन स्टेशनरी है, सन अपनी जगह पे ही रहेगा, हम चक्कर लगाते हैं, मतलब अर्थ घूम रहा है। अब अर्थ घूम रहा है तो पढ़ने के पर्सपेक्टिव से क्या कह रहे थे, with the northward movement of sun, बाकी सन वही है। होता क्या है कि जैसे ये सन है तो अर्थ जब ऐसी पोजीशन में आ जाता है कि जहां पे नदर्न हेमिस्फीयर में डायरेक्ट सोलर इंसुलेशन जा रही हो, ये क्या है, ये आपका अर्थ है, तो अर्थ के नॉर्थ में डायरेक्ट जब सोलर इंसुलेशन जा रही होती है तो वो वाली सिचुएशन को हम क्या बोलते थे कि हाँ अब अर्थ, अब जो सन है वो नॉर्थवर्ड मूव कर गया। बाकी इन रियलिटी अगर बात की जाए तो sun is not moving, sun is stationary, earth जो है वो मूव कर रहा है और सोलर इंसुलेशन नदर्न हेमिस्फीयर में आ रही है, ठीक है। ये ध्यान रखना है आपको इस चीज का। तो चलो नॉर्थवर्ड मूवमेंट ऑफ सन, अब मतलब ये तो आपको समझ में आ गया कि नॉर्थ में सोलर इंसुलेशन तेज आ रही है, जहाँ सोलर इंसुलेशन वहाँ टेम्परेचर बढ़ेगा, है ना। तो अब जब यहाँ टेम्परेचर बढ़ा तो ये टेम्परेचर बढ़ने के चलते आप क्या कह सक-, कह सकते हो कि दी हॉट वेदर सीजन का जो टाइम पीरियड रहता है उसमें टेम्परेचर आपको बढ़ा हुआ मिलेगा, ठीक। April, May and June are the months of summer in North India. North India की अगर स्पेसिफिकली बात की जाए तो अप्रैल, मई और जून, मार्च से ही आप देखोगे धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ने लगता है। एग्जाम वगैरह देके हम, अ, निश्चिंत होकर घर में बैठ जाते हैं, ठीक है, कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं और मई जून एंजॉय करते हैं। तो ये वाला जो टाइम पीरियड होता है धीरे धीरे क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ रहा होता है। फिर जून के बाद से आप देखोगे तो रेनफॉल आ जाएगी, अभी आगे पढ़ेंगे रेनफॉल वाले सीजन को। तो अप्रैल, मई और जून जो रहते हैं these are the months of summer in North India. In May the heat belt moves further north and in north western part of India temperature, uh, around 48 degree Celsius are not uncommon. अब क्या होता है, तो जो एक्सट्रीम्स की बात कर रहे हैं ना हम, एक्सट्रीम्स की बात करें, जो अभी सर्कल बनाया था ये अर्थ, तो अब क्या होता है कि मई आते आते आप देखोगे कि जो यहाँ पे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है इसके ऊपर चले जाता है आईटीसीजेड, ठीक है। यहाँ पे जैसे हम डिस्कस करेंगे कि आईटीसीजेड जो है तो और ऊपर चले जाता है, जब प्रेशर एंड विंड पढ़ेंगे तब उसको समझाऊँगा। लेकिन आपको यहाँ पे इतनी चीजों समझ में आ जाएगी कि सन की डायरेक्ट इंसुलेशन अब कहाँ होगी, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे। तो मई मंथ जो रहता है वो बहुत ज्यादा एक्सट्रीम रहता है और वहाँ पे 48 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर इज नॉट अनकॉमन। इतना भी टेम्परेचर आपको देखने को मिल जाएगा कि 48 डिग्री पारा चले गया है, ठीक, पसीना ऐसे निकल रहा है जैसे पानी बह रहा हो, तो वो वाली सिचुएशन डेवलप हो जाती है। आगे क्या है, the hot weather season in South India is mild and not so intense, समझना, not so intense as found in North India. वही कहानी जो विंटर्स के टाइम पे देखी थी, विंटर्स भी एक्सट्रीम होते थे नॉर्थ में लेकिन साउथ में नहीं होते थे। और ठीक वही चीज है कि समर्स में भी जो हॉट वेदर सीजन है उसमें भी टेम्परेचर साउथ इंडिया में उतना क्या, उतना स्ट्रांग नहीं रहता, not so intense as found in North India, ठीक है। साउथ इंडिया की अगर बात करते हैं, ये हमारा जो सदर्न इंडिया है, तो सदर्न इंडिया में क्या होने वाला है कि यहाँ पे टेम्परेचर, टेम्परेचर तो बढ़ेगा, गर्मी है तो इन्हें भी एहसास तो होगा कि हाँ गर्मियाँ आ गई हैं, लेकिन उतनी ज्यादा गर्मियाँ नहीं होगी जितनी कितनी हो रही, जितनी नॉर्थ में हो रही है। कारण, कारण क्या है, टेम्परेचर देखो, जैसे अगर टेम्परेचर रेंज भी देखो तो 26 डिग्री से 32 डिग्री सेल्सियस के बीच में जाता है। कहाँ 48, कहाँ 32, 32 तो नॉर्थ इंडिया में विंटर्स में भी रहता तो लोग बोलते हैं कि हाँ हाँ बहुत क्या है गर्मी है उस तरह से। तो यहाँ पे आपको समझना होगा उस चीज को कि यहाँ पे क्या है, टेम्परेचर में डिफरेंस, सीजनल डिफरेंस भी नहीं आता है और डे और नाइट में भी डिफरेंस नहीं आता है साउथ इंडिया में। कारण सीधा सा सिंपल से क्या है, वाई, तो वाई का आंसर ये है आपका मॉडरेटिंग इफेक्ट ऑफ ओशियन, क्योंकि ये पेनिनसुला पार्ट जो है यहाँ पे ओशियन की मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस रहती है और ये मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस जो है तो वो क्या करके रखती है, टेम्परेचर को मॉडरेट करके रखती है। यहाँ पे डे और नाइट में भी टेम्परेचर में डिफरेंस नहीं जाते, फिर समझा दे रहा हूं, ज्यादा डिफरेंस नहीं होता, और सीजनल भी विंटर्स भी इतने ही कुछ रहने वाले, थोड़ा कम होगा बस इससे, ठीक है।
बहुत ज्यादा डिप नहीं होता, ऐसा नहीं कि 8 डिग्री पे चले गया फिर 5 डिग्री पे चले गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, आपको टेम्परेचर में उतनी ज्यादा वेरिएशंस देखने को नहीं मिलेगी दोनों ही सीजन में। हम हॉट वेदर सीजन के पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे हैं तो वो भी मैंने आपको बता दिया। आगे क्या है, व्हाट्स नेक्स्ट। तो अगर जैसे देखा जाए the temperature in the hills of Western Ghat remain below 25 degree Celsius. अब अगर बात करते हैं हिल्स जो हैं, तो हिल्स में टेम्परेचर क्या रहता है, बिलो 25 डिग्री सेल्सियस रहता है। अगर आप साउथ इंडिया की बात करते हो, वेस्टर्न घाट की बात करते हो, ये इंडिया है, ये वेस्टर्न घाट है ना यहाँ पे, तो यहाँ पे टेम्परेचर समर्स में भी 25 डिग्री सेल्सियस से ऊपर नहीं जाता है, मतलब विंटर्स वाली सिचुएशन हो गई यहाँ पे। कारण क्या है, तो कारण इसका सिंपल सा है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में टॉपिक बताया था ना, what are the factors which influences the climate of India, relate करो तो इंडिया का climate कौन इन्फ्लुएंस करता है, वहां का रिलीफ फीचर, ठीक है। पोजीशन और, अ, रिलीफ देखा था हमने, तो पोजीशन आप देखोगे तो पोजीशन और रिलीफ क्या है, तो यहाँ पे वेस्टर्न घाट है। अब वेस्टर्न घाट में आपको एक पॉइंट मैंने बताया कि जैसे जैसे एल्टीट्यूड में ऊपर जाओगे आप, जमीन से मीन सी लेवल से जैसे जैसे ऊपर जाओगे, टेम्परेचर ऑटोमेटिकली क्या होने वाला है, कम होने वाला है। वही चीज यहाँ पे बताई गई है क्या, कि the temperature in western, uh, in hills of Western Ghat remain below 25 degree Celsius. Reason, what is the reason, due to altitude. आप ऊपर चले गए हो ना, वेस्टर्न घाट जमीन से ऊपर चले गए हो। फिर क्या है, कोस्टल रीजन की अगर बात की जाए, देखो आपको पता है नॉर्थ इंडिया तो भैया बहुत गर्म होने वाला है, तंदूर बन गया। अब क्या है, साउथ इंडिया में मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस रहेगी, फिर भी वेस्टर्न घाट जो है तो वेस्टर्न घाट पे क्या रहेगी, मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस और ज्यादा रहेगी, क्योंकि एक तो कोस्टल एरिया भी साथ ही साथ एल्टीट्यूड भी मिल गया। अब अगर कोस्टल रीजन की बात की जाए, स्पेसिफिकली ये कोस्टल रीजन्स की बात की जाए, ये जो हमारे कोस्टल एरियाज हैं, ठीक है, ये आप मुझे बताना क्लासिफिकेशन के अलग-अलग नाम क्या है इस कोस्टल रीजन का, इस कोस्टल रीजन का, इस कोस्टल रीजन का, ठीक है, ये कमेंट सेक्शन में बताना आप, आपको पढ़ाया है मैंने। अब क्या होता है, तो in the coastal regions the north south extent of isotherms, ठीक है, parallel to the coast confirms that temperature does not decrease from north to south, rather it increases from coast to the interior. Classical line है, इसको समझने की कोशिश करना क्या। अब देखो हमने यूजुअली क्या देखा है कि ये वाला एरिया पे टेम्परेचर कम ही रहने वाला है, इस एरिया पे ज्यादा होगा, इस एरिया पे और ज्यादा, इस एरिया पे और ज्यादा, इस एरिया पे और ज्यादा, इस एरिया पे और ज्यादा। कब? नॉर्थ इंडिया तक, मतलब जैसे कश्मीर में मत पहुंच जाना, नदर्न प्लेन्स में अगर देखेंगे हम तो जैसे जैसे आप ऊपर मूव करोगे तो आपको क्या देखने को मिलेगा, सोलर इंसुलेशन ज्यादा जा रही है ना, तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के वहां पे टेम्परेचर बढ़ने वाला है, साउथ से नॉर्थ में टेम्परेचर बढ़ेगा, ठीक है, साउथ से नॉर्थ में विंटर्स के टाइम पे और समर्स के टाइम पे टेम्परेचर बढ़ेगा। लेकिन यही चीज आप अप्लाई जब कहां करोगे, कोस्टल रीजन पे, ठीक है, इस कोस्टल रीजन पे जब यह चीज अप्लाई करोगे तो नॉर्थ से साउथ में कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब आप बोलोगे सर आपको कैसे पता, तो ये जो आइसोथर्म्स है इन्हें देखो आप, ठीक, ये जो आइसोथर्म्स है ये बताते हैं, ये आइसोथर्म्स क्या होते हैं, आइसोबार्स जो होते हैं ना, तो ये एक तरह से आपको रिलेट करवाते कि जहां पे एक जैसा टेम्परेचर होने वाला है वहां पे एक, एक ही लाइन होगी आइसोथर्म की। जैसे आप देखोगे ये पूरा रीजन 25 डिग्री सेल्सियस में रहने वाला है, तो आप क्या देख रहे हैं कि पूरा नॉर्थ से साउथ तक का रीजन जो है इस पे 25 डिग्री सेल्सियस ही है, आपकी बुक में भी है आइसोथर्म की लाइन, ठीक। लेकिन आप अगर क्या करोगे, ये आइसोथर्म 25 डिग्री सेल्सियस सिर्फ वेस्टर्न कोस्टल मार्जिन पे है, आप कोस्ट से इंटीरियर पे आओगे तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा। यही चीज यहां पे भी बताई गई है क्या कि, अ, ये जो आइसोथर्म्स है parallel to the coast, coast के पैरेलल है ना आइसोथर्म, इसका मतलब क्या है कि पूरे कोस्ट पे एक ही टेम्परेचर है, लेकिन आप कोस्ट से अगर अंदर आओगे, ठीक है, confirm that temperature does not decrease from north to south, rather it increase from coast to the interior. Coast से इंटीरियर की तरफ जब जाओगे आप तो टेम्परेचर बढ़ना तय है, ठीक, ये चीज ध्यान रखना आप। वाई? तो इसका कारण मैंने आपको बता दिया कि कोस्ट पे क्या होने वाला है, कोस्ट पे तो, अ, लैंड ब्रिज सी ब्रिज चलेगी, मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस ज्यादा रहेगी, लेकिन इंटीरियर में उतना इफेक्ट नहीं रहेगा, इंटीरियर में उतना इफेक्ट नहीं रहेगा, तो कोस्ट के कंपैरिजन में इंटीरियर का टेम्परेचर थोड़ा ज्यादा रहने वाला है, लेकिन फिर भी इंटीरियर का टेम्परेचर नदर्न प्लेन से कम ही रहेगा। क्लियर है ना यहां तक कंसेप्ट? अब देखो आगे क्या है, तो the mean daily minimum temperature during summer month also remains quite high and, uh, rarely goes below 26 degree Celsius, ठीक है। तो क्या है कि 26 डिग्री सेल्सियस जो है उससे नीचे नहीं जाता है, 26 डिग्री सेल्सियस पे सस्टेन रहता है। कहां पे? सदर्न इंडिया की अगर बात की जाए, नदर्न इंडिया में तो ये बहुत ऊपर चले जाता है, ठीक। ये हो गया कहां, हॉट वेदर सीजन का। ये आइसोथर्म वाला कंसेप्ट समझ गए आप। अब आगे क्या है, प्रेशर एंड विंड्स। तो हमने टेम्परेचर समझ लिया कि what is the position in terms of temperature during the hot weather season. अब अगर हम बात करते हैं किस चीज की, प्रेशर एंड विंड्स की, तो प्रेशर एंड विंड्स को समझना। Period of excessive heat and falling air pressure in the northern half of the country का मतलब ये है कि आप देखोगे यहां पे एयर प्रेशर जो है, तो अब हाई प्रेशर नहीं है, प्रेशर गिरते जा रहा है, pressure in the sense low pressure develop हो रहा है, क्योंकि गर्मी है, गर्मी में एयर मासेस चार्ज अप हो जाएगी, चार्ज अप एयर मासेस ऊपर उठेगी, मतलब लो प्रेशर कंडीशन बन गई है। तो period of excessive heat and falling air pressure in northern half of the country, why? तो उसका सीधा सा सीधा सा आंसर क्या लिखेंगे आप, आईटीसीजेड के कारण, या फिर कह सकते हो सोलर इंसुलेशन जो, जो इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जन जोन बनाया है, ठीक है, इसे हमने बहुत अच्छी तरह से डिस्कस किया। जिन लोगों ने आईटीसीजेड पर जो वीडियो बनाया है वो नहीं देखा है तो please do watch that video, उस वीडियो को देखोगे आपको पूरा कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। अब जब क्या है, सन नॉर्थवर्ड मूव कर गया है, यहां पे जो है मानसून ट्रफ बनाए हैं, एक्सट्रीम टेम्परेचर यहां देखने को मिलेगा, तो यहां लो प्रेशर डेवलप होगा, ठीक है। क्यों यहां पे एयर प्रेशर क्यों गिर रहा है? क्योंकि यहां पे लो प्रेशर डेवलप हो रहा है। लो प्रेशर क्यों डेवलप हो रहा है? और क्योंकि आईटीसीजेड वहां मूव करके चले गया, तो because of the heating of subcontinent, subcontinent पूरा का पूरा गर्म हो गया है, आग बबूला हो गया है, ठीक है। The ITCZ moves northward occupying the position of, uh, occupying a position centred at 25 degree north in July. तो जुलाई के आसपास, जून जुलाई के आसपास यहां पे आप देखोगे 25 डिग्री, अ, नॉर्थ में आईटीसीजेड जाके बैठ गया, और जहां आईटीसीजेड वहां आपको पता है क्या कि बहुत तेजी से क्या उठने वाली है, लो लो प्रेशर एयर मासेस ऊपर की तरफ उठेंगी, लो प्रेशर एयर मासेस ऊपर की तरफ उठेंगी। तो अब प्रेशर कंडीशन समझ में आया, हम प्रेशर एंड विंड्स पढ़ रहे हैं। विंटर में क्या हो रहा था कि यहां पे हाई प्रेशर हो रहा था, क्यों? क्योंकि जमीन ठंडी थी, पानी गर्म था, पानी पे लो प्रेशर था। ये विंटर की कहानी है। समर में कहानी पलट गई। कैसे पलट गई कि आईटीसीजेड ऊपर है लैंडमास पे, और उस कारण से क्या है कि यहां पे लो प्रेशर बन गया, तो यहां लो प्रेशर बना हुआ है, ध्यान रहेगा ये यहां लो प्रेशर बना हुआ है। अब वो जो लो प्रेशर है देखो, तो because of the heating of subcontinent the ITCZ moves northward occupying a position centred at 25 degree north in July. तो जुलाई में लगभग लगभग वहां पे 25 डिग्री नॉर्थ में आपको एक्सट्रीम लो प्रेशर कंडीशन मिलेगी। अब वो क्या करेगी, the location of ITCZ attracts the surface circulation of wind. तो ये लो प्रेशर क्या करने वाला है कि जो सरफेस विंड्स है उन्हें अट्रैक्ट करेगा। अब लो प्रेशर क्या करवाने वाला है कि यहां जो हाई प्रेशर बना है उन विंड्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। तो द लोकेशन ऑफ आईटीसीजेड मतलब low pressure attracts the surface circulation of the winds which are south westerly. ठीक है, साउथ वेस्टर्ली विंड्स जो है ना, ये साउथ वेस्ट से जो भी विंड्स चल रही है, पूंछ पकड़ो इसकी, साउथ वेस्ट जा रही है, तो ये सारी साउथ वेस्टर्ली विंड्स हैं, इन्हें अट्रैक्ट करता है कौन, वहां का लो प्रेशर, वहां का आईटीसीजेड। ठीक है, south westerly on west coast as well as along the coast of West Bengal and Bangladesh. तो ये वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश के कोस्ट पे भी जो विंड्स है वो भी इस तरफ अट्रैक्ट होने लगती है, क्योंकि उधर हमारा जो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट है, ठीक है, जो हमारे मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, ये सारे स्टेट्स है, तो ये स्टेट्स भी क्या कर रहे हैं, लो प्रेशर एरिया बन चुके हैं, वो भी अट्रैक्ट कर रहे हैं इन हाई प्रेशर विंड्स को। तो बे ऑफ बंगाल से भी उधर हाई प्रेशर विंड्स अट्रैक्ट होने वाली है। तो ये समझ में आया कि what is the position of pressure and winds during the hot weather season. तो ये कहानी समझ में आ गई, हॉट वेदर सीजन के समय में कंट्री में क्या प्रेशर है, विंड्स किधर से किधर अट्रैक्ट हो रही है, ठीक, along the west coast of West Bengal and Bangladesh. अब क्या होता है, हाँ ये देखो, ये भी एविडेंट है कि इस सिचुएशन में, इस सिचुएशन में क्या हो रहा है कि जो साउथ वेस्टर्ली मानसून विंड्स हैं, they they displace equatorial westerly. Equatorial westerly मतलब क्या है कि आप जैसे देखोगे इक्वेटर है, इक्वेटर पे ये जो विंड्स चल रही थी, तो आपको पता है साउथ वेस्टर्ली मानसून विंड्स क्या करती है, ये जो लो प्रेशर बना है तो ये इक्वेटर के बाद में टर्न ले लेती है ऐसी। क्यों? क्योंकि जो हाई प्रेशर है पूरा high pressure is being attracted by the low pressure created over the land mass. तो इसके चलते क्या है कि ये जो इक्वेटोरियल वेस्टर्लीज है ना, ये इक्वेटोरियल वेस्टर्लीज को भी कौन अट्रैक्ट कर लेता है, ये लो प्रेशर एरिया अट्रैक्ट कर लेता है। और ये इक्वेटोरियल वेस्टर्लीज भी क्या बन जाती है, साउथ वेस्टर्ली मानसून विंड्स बन जाती है। This south westerly monsoon wind displaced equatorial westerlies, तो उन्होंने उन्हें डिस्प्लेस करके खुद को क्या बना लिया, मानसून विंड्स बना लिया। ठीक, ये हो गया। The influx of these winds by mid June bring about change in the weather towards the rainy season. और जब क्या होता है, मिड जून तक ये हवाएं आती है ना, तो ये मिड जून तक ये हवाएं हमारे यहाँ क्या लेके आने वाली है, मॉइस्चर लेके आने वाली है। आगे जब आप पढ़ोगे, किसके बारे में पढ़ोगे आगे, तो आगे जब आप मानसून सीजन के बारे में पढ़ोगे, साउथ वेस्ट मानसून के बारे में पढ़ोगे, जो हमारा रेनी सीजन होता है, तो उसमें आपको समझ में आएगा कि हाँ ये विंड पानी लेके आने वाली है, ठीक है। तो मैं देखो हर चीज को दो दो तीन तीन बार हर वीडियो में फिर फिर रिपीट करके बता रहा हूं, तो मैं ये आपसे उम्मीद भी लगाता हूं कि ये इंप्रिंट हो गई है आपके दिमाग में, एकदम समझ में आ गई है, चीजें छप गई है, अब याद करने की जरूरत नहीं है, मतलब रटने की जरूरत नहीं है। जो कंसेप्ट समझ लिया ना वो आपसे रात में भी उठा के पूछेंगे तो आप बता दोगे फटाफट फटाफट फटाफट, और जो रट के बैठोगे तो वो अगले दिन पूछूंगा नहीं बनेगा, ठीक है। तो रटना नहीं है, समझते चलना। यहां तक कहानी क्लियर है। आगे देखो क्या है, तो आगे देख लो, ये गर्मी लग रही है दीदी को, ठीक। ये आइसोथर्म्स वगैरह आप जैसे देखोगे तो ये सारी विंड के डायरेक्शन देख लो, आइसोबार्स देख लो, विंड्स देख लो, तो ये इस तरह से विंड सारी चल रही हैं। ये सारी विंड्स जो हैं तो वो फिर ये माउंटेन्स के कारण टर्न लेके इस तरह से यहाँ पे बारिश करवाने वाली है। ये जब मैं आपको मानसून वाला पढ़ाऊंगा अभी आगे तो तब मैंने बहुत अच्छा एक मैप बनाया, उससे और क्लियर हो जाएगा विंड्स का डायरेक्शन, ठीक है। अब देखो क्या है, हॉट वेदर सीजन में और, और भी कुछ चीजें हो रही होती है। क्या हो रही होती है, तो in the heart of ITCZ in north west the dry and hot wind known as loo blow in the afternoon and very often they continue to, uh, well, uh, dwell into midnight, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है कि जहां पे आईटीसीजेड है, मतलब जो नदर्न प्लेन वाला पार्ट है, नदर्न प्लेन वाले पार्ट में क्या है, dry and hot winds known as loo, ये लू चल रही होती है बहुत तेजी से। ये लू जो हवाएं होती है तो आपने सुना होगा, ठीक है, खास करके जो नदर्न इंडिया में है सुना तो सभी ने होगा, और Next Video में हम पढ़ेंगे भी कि जो लोकल विंड्स अलग अलग नामों से जानी जाती है और कैसी होती है, क्या होती है। तो ये जो, अ, ड्राई और हॉट विंड्स होती है जिन्हें लू कहा जाता है, ये क्या करती है, ये, अ, गर्मियों में चलने लगती है, खास करके कब, मई और जून के टाइम पीरियड में। और ये बहुत क्या होती है, फेटल होती है, मतलब एक बार लग गई ना, लू, जैसे बोलते हैं ना, लू, लू लपट लग गई, अगर लू लपट लग जाना मतलब क्या है कि गर्मियों में गर्म हवाएं अगर आपको, आपकी बॉडी को, if the body is expose to the winds, तो उसके चलते क्या होता है, आप बीमार हो सकते हो, डिहाइड्रेशन हो सकता है, तरह तरह की समस्याएं हो सकती है, और अधिकतर, अ, देर रात तक ये गर्म हवाएं चलती रहती है। तो गर्मियों में कभी-कभी ऐसा होता है कि रात के 10 बज रहे हैं लेकिन आपको गर्म हवा लग रही है, तो उसका कारण ये कि ये लू जो है वो क्या होता है, ये एक्सट्रीम हॉट, अ, कंडीशन जो डेवलप होती है उसका परिणाम रहता है। अब क्या होता है, इसी के साथ साथ में डस्ट स्टॉर्म्स भी चलती है, तो आपने ये ऑब्जर्व किया होगा। Geography is all about observation, जितना आप ऑब्जर्व करोगे geography उतनी आसान हो जाएगी। कि बारिश आने से पहले और गर्मी जाने के टाइम पीरियड में, मतलब गर्मी, गर्मियां जाने वाली है, बारिश आने वाली है, तो वही, अ, जून के आसपास का जो टाइम पीरियड है, तो वहां पे आप क्या देखते हैं, बहुत तेज आंधी तूफान चल रहे होते हैं, डस्ट स्टॉर्म्स चल रही होती है, आंख खोल के हम रोड पे खड़े नहीं हो सकते, हवाएं पूरी मिट्टी घुसा देती है आंख में। तो वो क्या होता है, dust storms in the evening are very common. क्या होता है कि दिन भर जो गर्म तपिश के कारण टेम्परेचर एक्सट्रीम लो टेम्परेचर बन जाता है, और शाम होते होते क्या होता है, जो थोड़ी सी मॉइस्ट हवाएं रहती है, तो उनका जब मिक्स हो, दोनों हवाएं क्या होती है, इंटरेक्ट होती है, ड्राई और मॉइस्ट विंड जब इंटरेक्ट होती है तो स्ट्रॉम वाली कंडीशन डेवलप करती है, ठीक है। सूखी और गीली हवाएं जब मिलती है तो वो क्या करती है, स्ट्रॉम वाली कंडीशन डेवलप करती है, उसके चलते डस्ट स्टॉर्म्स चलती है, तो धूल मिट्टी उड़ते हुए जाता है पूरा, ठीक है। तो पंजाब, हरियाणा, ईस्टर्न राजस्थान, उत्तर प्रदेश, इन एरियाज में डस्ट स्टॉर्म देखने को मिलेगा। These temporary storms at times bring relief also. लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि आपने देखा होगा कि हल्की बूंदाबांदी हो जाती है, तो कभी-कभी टेम्परेरी रिलीफ भी ले आती है ये हवाएं, ठीक है, बूंदाबांदी भी हो जाती है।
फिर क्या है, अ सडन कॉन्टैक्ट बिटवीन, जो मैंने आपको अभी बताया, dry and moist air, air masses gives rise to local storms of great intensity. और वो जो बारिश आने से पहले जो हवाएं चलती है ना, ग्रेट इंटेंसिटी वाली स्टॉर्म्स जो चलती है, वो इसी कारण से चलती है कि जब ये मॉइस्ट और ड्राई एयर मासेस एक दूसरे के साथ जब मिल जाती है तो उसके चलते बहुत तेजी से हवाएं चलने लगती है। Fine, these local storms are associated with violent winds, torrential rains and even hailstorm. अब क्या होता है, ये जो लोकल स्टॉर्म्स, ये जो लोकल हवाएं चल रही है ना, तो they are associated with violent winds, तेज जो हवाएं चल रही है उनसे जुड़ी हुई रहती है, वायलेंट विंड से जुड़ी हुई रहती है। टोरेंटियल रेनफॉल्स मतलब क्या है कि मूसलाधार बारिश जो होती है, मूसलाधार बारिश होने लगती है कब, जब इस तरह की तेज हवाएं चलती है। तो आपने देखा होगा अचानक से जब मानसून आने वाला है तो वो इन हवाओं के साथ में ही आता है और बहुत तेज क्या करके जाता है, बारिश करके जाता है। तो देखो अभी मानसून आया नहीं है, ये क्या है, ये लेट समर पीरियड, जो हॉट वेदर सीजन की हम बात करें तो उसका जो एंडिंग पीरियड रहता है उस it is being characterized by this type of climatic conditions, air pressures, ये सारा सब कुछ यहां तक ध्यान रहेगी चीजें, ठीक है। तो हमने क्या देखा इसमें, हॉट वेदर सीजन में हमने चीजों को समझने की कोशिश करी कि हॉट वेदर सीजन में क्या हो रहा है। अब बोलोगे सर रेनफॉल, तो रेनफॉल के लिए ये क्या बन गया है, प्लेटफॉर्म बन गया है। अब जब आप नेक्स्ट सीजन पढ़ोगे तो वो रेनफॉल ही लाने वाला है। हॉट वेदर सीजन में स्पेसिफिकली कोई रेनफॉल नहीं हो रही है, लेकिन वो क्या करने वाला है, रेनफॉल के लिए पूरा का पूरा एक बैकग्राउंड तैयार कर रहा है। अब जैसे आप देखोगे प्रेशर विंड्स की, की क्या कहानी थी कि आ, ये वाली विंड्स को अट्रैक्ट करना स्टार्ट कर दिया। अभी जब विंड्स जाएंगी तो क्या लेके जाएंगी, मॉइस्चर लेके जाएंगी, तो अब बारिश करेंगी, तो बारिश वाला सीजन ही अलग है, ठीक है। साउथ वेस्ट मानसून सीजन जो है हम नेक्स्ट देखिए तो समझिए यहाँ पे क्या है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो एक जो लोकल स्ट्रॉम होती है वो होती है मैंगो शावर, ठीक है। मैंगो तो आपको पता है क्या होता है, मैंगो यानी आम, ठीक है, आम फलों का राजा है। अब आप देख रहे हो तो आम पकता कैसे है, आप बोलोगे सर पेड़ पे पकता है, ठीक है, लेकिन बहुत सारे आम की तरह बहुत सारे ऐसे फ्रूट्स होते हैं जो पहली जो बौछार होती है पानी की उससे पकते हैं। जैसे आपने जामुन की अगर हम बात करते हैं, ब्लूबेरीज जो होती है, तो जामुन जो होती है वो भी ऐसे ही पकती है कि पहली बौछार जब आती है ना पानी की तो वो उन्हें उस फल को वो पका देती है, ठीक है। तो यहां पे क्या है, मैंगो शावर किसके लिए यूज किया गया है, तो towards the end of summer, जब समर खत्म होने वाले हैं, हाँ इस चीज को समझो, जैसे अभी तक हमने क्या पढ़ा, जो हम रिदम ऑफ साइकिल सीजन्स पढ़ रहे हैं, तो उसमें हमने कोल्ड वेदर सीजन के बारे में पढ़ लिया, which sets in near about mid of November, ठीक है। तो मिड ऑफ नवंबर से वो स्टार्ट होता है, मिड ऑफ नवंबर से वो चलता है uh, कहां तक, तो आप देखोगे नवंबर से जनवरी फेब तक चलता रहता है, फेब आ जाता है, मार्च आ जाता है, और फिर मिड ऑफ मार्च से हॉट वेदर सीजन स्टार्ट होता है, समर स्टार्ट होते हैं, विंटर्स के बाद में समर। अब वो समर कब तक चल रहे हैं, तो आप देखोगे मई जून। अब मई जून के एंड में क्या होने लगता है, ये जो लोकल स्टॉर्म्स हैं, ये लोकल स्टॉर्म्स क्या करने लगती है, अपना डांस नाचने लगती है, ठीक है, अपना डांस करने लगती है कि हाँ आ, हम आ गए हैं अब, मतलब अभी मानसून नहीं आया है, साउथ ईस्ट मानसून सीजन जो है वो हम Next Video में पढ़ेंगे, लेकिन समर्स भी पूरी तरह से गए नहीं। तो जो बीच वाला टाइम पीरियड है, जो टर्बुलेंट टाइम पीरियड है, जब आंधी तूफान चल रहे होते हैं, उस टाइम पीरियड में ये लोकल स्टॉर्म्स चलती है, तो उन्हें हम पढ़ रहे हैं। तो पहली क्या है, मैंगो शावर है। तो towards the end of summer there are pre monsoon
showers which are which are a common phenomena in Kerala and coastal area of Karnataka. तो केरला और कोस्टल एरिया ऑफ कर्नाटका जो है, मैप पर भी ध्यान रख लो, मैप पे अगर आता है तो, तो जैसे आप देखोगे ये वाला रीजन जो है यहाँ पे मैंगो शावर हो रही है, ठीक है। तो ये मैंगो शावर जो है तो इस तरह से क्या होती है, केरला और कर्नाटका के कोस्टल रीजन में देखने को मिलती है। अब सवाल अगर आपके मन में आ रहा है कि इन्हें मैंगो शावर क्यों कहा जा रहा है, तो locally they are known as mango shower since they help in the early ripening of mangoes. जो आम है तो आम को पकाने में ये मदद करती है, जो बौछारें आती है पानी की प्री मानसून, मतलब मानसून के आने से पहले जो शावर्स होती है मानसून शावर्स, उन्हें मैंगो शावर कहा जाता है। ये ध्यान रहेगा, एरिया ध्यान रखना, नाम ध्यान रखना, क्यों कहा जाता है ये ध्यान रखना, बस इतना ही आने वाला है, इससे ज्यादा कुछ नहीं आने वाला है। तो अब आगे देखो क्या है, मैप पे आपको बताइए कहाँ है। फिर अगली चीज क्या है, ब्लॉसम शावर। तो ये मैंगो शावर ही ब्लॉसम शावर के नाम से भी जानी जाती है। अब ब्लॉसम मतलब क्या है, खिल उठना। तो कौन खिल उठता है यहाँ पे, तो with this shower coffee flowers blossom in Kerala and nearby area. तो यही एरिया है, यहाँ पे जब ये कॉफी फील्ड्स में इस तरह की जो प्री मानसून शावर्स होती है, जो बौछारें आती है, तो उन्हें क्या कहा जाता है, उन्हें ब्लॉसम शावर कहा जाता है, क्योंकि उनके आने से क्या होता है, उनके आने से आपको ये देखने को मिलता है कि हाँ जो कॉफी है वो ब्लॉसम होने लगती है, वो फ्लरिश होने लगती है, ठीक है। तो ब्लॉसम शावर भी हो गया, मैंगो शावर, ब्लॉसम शावर। तो आप ये ध्यान रखना है कहाँ पे, तो ये ये वाला जो वेस्टर्न कोस्टल एरिया है हमारा, कर्नाटका केरला, उस रीजन में जानी जाती है, वहां पे पाई जाती है। फिर क्या होता है, ठीक है, नॉर्वेस्टर्स। अब इन विंड्स के बारे में समझो ये क्या है, नॉर्वेस्टर किन्हें कहा जा रहा है, तो ये लोकली अलग अलग जो ये इस रीजन में पाई जाने वाली विंड्स है उन्हें नॉर्वेस्टर कहा जाता है। नॉर्वेस्टर विंड्स क्या है, तो these are dreaded evening thunderstorm in Bengal and Assam. तो बंगाल और आसाम वाला ये जो रीजन है, ये वाला पूरा रीजन, ठीक है, इस रीजन में जो एकदम कह सकते हैं ना डरावनी सी शाम के समय में थंडरस्टॉर्म्स होती है, बादल गरज रहे हैं बहुत तेजी से और बिजलियां चमक रही हैं, उस समय पे जो हवाएं चलती है, जो लोकल स्टॉर्म्स चलती है, वो नॉर्वेस्टर के नाम से जानी जाती है। अब नॉर्वेस्टर में दो क्लासिफिकेशंस हैं, तो जैसे क्या होता है, their notorious nature can be understood from the local nomenclature of Kal Baisakhi. तो अब देखो ये जो हवाएं हैं ना, नॉर्वेस्टर का नेचर समझो थोड़ा सा, आपने अगर ध्यान दिया होगा तो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि समर के जब समर्स खत्म होने वाले थे उस समय पे क्या होता है, इवनिंग टाइम पीरियड तक ड्राई और मॉइस्ट विंड्स जब क्या होती है मिक्सअप होने लगती है, तो वो स्ट्रॉन्ग स्टॉर्म्स को जन्म देती है, तेज हवाएं चलने लगती है। अब ये तेज हवाएं क्या कर रही तो आपने देखा किसी का छप्पर उड़ गया, ठीक है, वो तेज हवाएं में क्या, वो तेज हवाएं जो बहुत तेज चल रही तो आपने क्या देखा होगा कि किसी के घर में टीन रखे थे तो वो टीन उड़ गए। तो इस तरह से क्या होता है कि वो बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन करती है, पेड़ टूट गए। तो ये जब दिक्कतें होती है ना, तो ये जो हवाएं हैं, ये जो लोकल स्टॉर्म्स है, इनका नेचर बहुत नोटोरियस होता है, नटखट सा होता है, तो वो क्या करती है, डिस्ट्रक्शन लाती है। तो their notorious nature can be understood from the local nomenclature.
तो इनका क्या है नामकरण जो है, नोमेनक्लेचर लोकली क्या कर दिया गया है, इसको ऐसा बताया गया है काल बैसाखी है, काल बैसाखी, ये ध्यान रखना। तो बंगाल में ये जो नॉर्वेस्टर्स चलती है तो इन्हें काल बैसाखी के नाम से जाना जाता है। और काल बैसाखी जो शब्द है ना, ये अपने आप में क्या है, बताता है इनके नोटोरियस नेचर को। नोटोरियस नेचर को कैसे बताता समझो, दो शब्द है, काल बैसाखी। तो बैशाख का महीना होता है चेत बैशाख, जो हिंदू कैलेंडर है, तो हिंदू कैलेंडर के हिसाब से अगर देखेंगे, जैसे जो विक्रम संवत है, तो विक्रम संवत के हिसाब से जो अलग-अलग मंथ्स है, तो उसमें क्या है, चैत्र आता है, चैत्र के बाद में वैशाख आता है। तो वैशाख जो होता है, तो वैशाख मंथ मतलब मई जून वाला टाइम पीरियड, हाँ मई जून, मई जून वाला जो टाइम पीरियड होता है, वो वैशाख के जो महीने होते हैं ना, तो उसके आगे काल लगा दिया। काल का मतलब क्या होता है आपको तो पता है, कैलामिटी होता है। काल मतलब क्या है कि अंत, एक तरह से एंड। तो calamity of the month of Vaishakh वो बताया गया है कि calamity of the month of Vaishakh, इसीलिए इस महीने को क्या कहा गया है, काल वैशाखी। इस महीने में जो शाम में हवाएं चल रही होती है वो काल वैशाखी होती है, ऐसे, ठीक है। ये आ गया समझ में। अब देखो क्या है, तो ये बंगाल वाले रीजन में काल वैशाखी के नाम से जानी जाती है। वही चीज आगे अगर देखोगे तो the showers are useful for tea, jute and rice cultivation. अब क्या होता है, तो शाम में जो हवाएं बिगड़ती हैं, ठीक है, और हवाएं बिगड़ने के बाद में कभी-कभी क्या है, आप देखोगे तो बारिश लेके आ जाती है, ड्रिजलिंग लेके आती है। तो जब बारिश होती है ना, तो the showers are useful for tea, jute and rice cultivation. In Assam these storms are known as Bardoli Chera, ठीक है, बारदोली चेरा नाम से जानी जाती है आसाम में यही हवाएं। तो ध्यान रखना, बारदोली चेरा आसाम में कहलाएगी और काल बैशाखी बंगाल वाले रीजन में कहलाएगी। तो बंगाल वाले रीजन में से क्या कहा जाता है, काल बैशाखी, और आसाम वाले रीजन में से बारदोली चेहरा कहा जाता है। मैप पे भी बताते चल रहा हूं मैं, ध्यान रखते चलना इन चीजों को, ठीक है। ये हो गया, तो ब्लॉसम शावर्स हो गया, नॉर्वेस्टर्स हो गया और मैंगो शावर्स हो गया। इतनी हमने हवाओं के बारे में, लोकल स्टॉर्म्स के बारे में पढ़ लिया। एक और लोकल स्टॉर्म जिसके बारे में हम पिछले, पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं, लेकिन आप ब्रैकेट में दिए तो और पढ़ लेते हैं, वो क्या है, लू। तो लू भी लोकल स्टॉर्म है। कहां पे चलती है लू? तो लू नदन पार्ट में, जैसे आप देखोगे तो ये पूरा जो नदन प्लेन वाला पार्ट है, खास करके क्या है, ये जो राजस्थान वाला एरिया है, ऐसी चिपकती है ना, लू के बिस्तर में बैठा देती है। तो लू ये हवाएं चलती हैं, बहुत गर्म तेज हवाएं जो चलती है वो लू कहलाती है। अब ये, ये जो, अ, लोकल स्टॉर्म्स होती है, जो विंड होती है, इनका टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है लू का। तो हॉट ड्राई, सूखी रहती है, मॉइस्चर नहीं है, तो hot dry oppressing winds blowing in the northern plains from Punjab to Bihar. Punjab से लगा के बिहार तक का जो पूरा नदर्न प्लेन वाला रीजन है, इसमें क्या है, हॉट ड्राई विंड्स जो चल रही होती है नदर्न प्लेन में during the, uh, time of summer, ठीक है, तो समर के समय पे जो चल रही होती है वो लू कहलाती है, with higher intensity between, uh, Delhi and Patna. Delhi और पटना में इनकी इंटेंसिटी और ज्यादा रहती है। ऐसा, ऐसी इच्छा होती है ना गर्मियों के दिनों में कि 5 बज गए लेकिन फिर भी घर से बाहर निकलने की हिम्मत नहीं हो रही है, तो आपकी हिम्मत क्यों नहीं होती पता है, ये बाहर ये लू बैठी होती है, क्योंकि उस समय समर्स में आप बाहर निकलोगे और आपको ऐसे गर्म एक तरह से क्या लग रहा है, ऐसा लगता है कि बाजू में ही आग जल रही है। तो वो जो पूरा फिनोमेना होता है वो लू के कारण क्रिएट होता है। I hope I am clear till this point, ठीक है। अ, आपको सारी चीजें समझ में आ गई, जितने भी लोकल स्टॉर्म्स और विंड्स थे हॉट वेदर सीजन के, वो आपको समझ में आ गए हैं।
अब हम स्पेसिफिकली रेनी सीजन के बारे में पढ़ने वाले हैं, मॉनसून के बारे में पढ़ने वाले हैं। अब मॉनसून सीजन के आगे क्या लिखा है देखो, साउथ वेस्ट मानसून सीजन। आपको पता है अभी तक आप इतनी बार पढ़ चुके हो कि आपको ध्यान भी हो गया कि साउथ वेस्ट क्यों कह रहा है, क्योंकि जो विंड्स आ रही है वो साउथ वेस्ट से आ रही है, वो हमारे यहाँ पानी लेके आएगी, इसीलिए साउथ वेस्ट मानसून सीजन कहा जाता है। एक बार स्नैप रिकैप करेंगे कि पूरा फिनोमिना होता कैसे है, जो आपकी बुक में लिखा है उसे देखते हैं। तो क्या होता है, rapid increase of temperature in May over the north western plain is being observed. ठीक है, ये ऑब्जर्व किया जाता है कि जो नॉर्थ वेस्टर्न प्लेन है, ये कंट्री है, कंट्री का ये जो नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है, यहां पे रैपिड इंक्रीज इन टेम्परेचर देखने को मिलता है। क्यों देखने को मिलता है? तो देखो सिंपल सी बात है, आपको पता है कि आईटीसीजेड यहां पे आ जाता है। समर्स के टाइम पीरियड में क्या होता है, solar insulation direct north west वाले पार्ट पे होती है। ठीक है, तो अब जब टेम्परेचर बढ़ता है तो लो प्रेशर कंडीशन बन जाती है, आपको पता है जहां ज्यादा टेम्परेचर वहां पे क्या होगा, एयर मासेस ऊपर उठेगी, लो प्रेशर कंडीशन बन जाएगी। Low pressure condition over there get further intensified, तो वहां पे टेम्परेचर बढ़ने के चलते लो प्रेशर कंडीशन और इंटेंसिफाई हो जाती है। अब ये लो प्रेशर कंडीशन क्या करती है, it attract the trade winds of southern hemisphere coming from the Indian Ocean. Indian Ocean से जो ट्रेड विंड्स आ रही है सदर्न हेमिस्फीयर की, ठीक है, ये ध्यान रखना, सदर्न हेमिस्फीयर की जो ट्रेड विंड्स आ रही थी, जिन्हें क्या कहेंगे हम, साउथ ईस्ट कहेंगे, तो जो साउथ ईस्ट ट्रेड विंड आ रही थी वो अट्रैक्ट होगी इधर की तरफ, ये ध्यान रखना। तो सदर्न हेमिस्फीयर की ट्रेड विंड्स को अट्रैक्ट किया जाएगा। ट्रेड विंड्स आपको पता है ना क्या है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही इस तरह से बता दिया था कि जो पूरा प्रेशर सिस्टम है, तो ऐसी विंड्स जो है यहाँ पे परमानेंट विंड्स जो है, ये विंड्स ट्रेड विंड्स फ्लो करती रहती है ग्लोब में एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में। लेकिन प्रेशर बेल्ट जब शिफ्ट होता है, ठीक है, प्रेशर बेल्ट यानी आईटीसीजेड जो है, प्रेशर बेल्ट यानी आईटीसीजेड नहीं, लेकिन आईटीसीजेड प्रेशर बेल्ट को क्या करता है, इन्फ्लुएंस करता है। तो जब आईटीसीजेड शिफ्ट करता है तो उसके साथ साथ क्या है, ये ट्रेड विंड्स का जो पूरा का पूरा बेल्ट होता है सिस्टम अर्थ पे, वो भी शिफ्ट होता है। ठीक है, तो ये जो साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स है, ये जो बात की जा रही है सदर्न हेमिस्फीयर से जो विंड्स आ रही है, साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स मतलब क्या कि ये इक्वेटर है, तो ये जो साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स है, ये साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स क्या हो जाती है, passing over the equatorial warm current, they brings with them moisture in abundance. अब क्या हो रहा है कि इक्वेटर से आ रही है वो विंड्स, इक्वेटर के ऊपर से पास करेगी अभी, तो क्या होगा कि जो गर्म पानी है, वार्म वाटर है, गर्म ऐसा नहीं कि उबलता हुआ है बस कि विंटर्स में ले जाके नहा लोगे, मतलब रिलेटिवली जो क्या है 27 डिग्री सेल्सियस के लगभग लगभग उससे ऊपर पानी था, तो उसके चलते क्या है कि वो वहां पे इवोपरेशन स्टार्ट हो गया। अब वो जो इवोपरेशन हुआ तो वो इवोपरेशन में जो मॉइस्चर है वो मॉइस्चर ये विंड्स कैरी करती है, ये विंड्स कैरी करेगी और ये यहाँ पे जो हमारा लो प्रेशर बना है वो अट्रैक्ट करेगा इन विंड्स को, और वो विंड्स क्या हो जाएंगी फिर टर्न लेके, तो after crossing the equator they follow the south westerly direction. ये जो विंड्स होती हैं मॉइस्चर के साथ में इक्वेटर क्रॉस करने के बाद में, जैसे इक्वेटर क्रॉस किया और फिर ये साउथ वेस्टर्ली डायरेक्शन, ये जो साउथ वेस्टर्ली डायरेक्शन है इसे फॉलो करने लगती है। ठीक, अब इस साउथ वेस्टर्ली डायरेक्शन को फॉलो करते करते आगे बढ़ेगी तो
That is why they are known as south west monsoon, और इसी कारण से इसे साउथ वेस्ट मानसून भी कहा जाता है। यही हवाएं जो हैं ये हमारे देश में क्या लेके आएंगी, पानी लेके आएंगी, ठीक है। तो हमें इन्हें thank you बोलना चाहिए कि आप आए, आप आए वहां तक, ठीक है, आप हमारे यहाँ पानी लेके आए, बड़ा आ, मतलब एक तरह से क्या रहेंगे, आभार रहेगा आपका, ठीक है। अब आगे क्या है, तो south west monsoon season begins rather abruptly. तो यहां पे क्या होता है कि साउथ वेस्ट मानसून सीजन जो है अचानक से आप देखते हो कि बारिश होना चालू हो जाती है। लेकिन उसके पहले मैंने आपको भी जैसे पिछला पिछले वीडियो में क्या बताया था कि जो सीजन आने वाला है आपका, ठीक है, साउथ वेस्ट मानसून सीजन, उसके पहले एक प्लेटफॉर्म तैयार होता है। प्लेटफॉर्म कैसे तैयार होता है, तो आपने देखा होगा कि इवनिंग टाइम पीरियड में स्टॉर्म्स चलना स्टार्ट हो जाती है, लोकल विंड्स जो रहती है वो अपना आ, अपना असर दिखाना स्टार्ट कर देती है। तो one result of first rain is that it brings down the temperature substantially. तो सबसे पहला जो आपको ऑब्जर्वेशन uh, देखने को मिलेगा कि हाँ बारिश आ गई है, साउथ वेस्ट मानसून आ गया है, तो वो क्या मिलेगा, पहला रिजल्ट जो आपको देखने को मिलेगा कि it brings down the temperature substantially. जो गर्म टेम्परेचर आपने कहां देखा होगा, हॉट वेदर सीजन के टाइम पे, तो वहां पे क्या था कि आपने देखा कि रिलेटिव टेम्परेचर जो अर्थ का बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। तो वो जो टेम्परेचर बढ़ा हुआ रहता है ना इंडिया का, खास करके नदर्न प्लेन्स की अगर बात करें तो नदर्न प्लेन्स का वो जो टेम्परेचर है वो क्या हो जाता है, सब्सटेंशियली रिड्यूस हो जाता है। क्यों रिड्यूस हो जाता है, सवाल ये आता है। तो देखो दिखती बात है, जब ये साउथ वेस्ट मानसून अपने साथ मॉइस्चर लेडन विंड्स जो है वो जब मॉइस्चर लेके आएगी तो मॉइस्चर जब क्या हो जाए, कंडेंस होकर पानी बन के गिरेगा। तो पानी के गिरने से क्या होगा कि जो लो प्रेशर कंडीशन थी वहां पे जो गर्मी थी, हीट थी, वो अपने आप क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, टेम्परेचर ऐसे कम होता है। तो जैसे बताया गया कि बारिश के बाद में क्या होता है, आपने देखा होगा, ऑब्जर्व किया होगा, बहुत भयंकर गर्मी और उस दिन बारिश हो गई शाम में, तो क्या होता है, रिलीफ मिल जाता है, एक तरह से ठंडक हो जाती है। तो the day temperature register a decline of 5 to 8 degree Celsius, 5 से 8 डिग्री सेल्सियस डिक्रीज हो जाता है temperature between mid June and mid July. Mid June से मिड जुलाई के बीच में टेम्परेचर इतना डिक्रीज हो जाता है। This sudden onset of monsoon laden winds associated with violent thunder and lightning is often termed as break और बर्स्ट ऑफ the monsoon. तो जब क्या होता है कि आप देखते हुए अचानक से मानसून आ जाता है, मॉइस्चर लेडन क्लाउड्स जो आते हैं वो आ, क्या कह सकते हैं ना, तेज बारिश जो हो जाती है, रात में आप सोए थे, सुबह सो के उठे देखा तो आपने सब पूरे नदी नाले फुल हो गए। तो इस तरह से जो बारिश होती है ना, आप देखते हो रात में बहुत ज्यादा बिजलियां भी कड़कती है, थंडरिंग, ये सारी चीजें होती है, तो वो उसे क्या कहा जाता है, ब्रेक या फिर बर्स्ट ऑफ द मानसून. अब ये ब्रेक को उस ब्रेक से कंफ्यूज मत कर लेना, कौन सा वाला, तो जो हमने देखा था ब्रेक इन दी मानसून, तो मानसून के टाइम पीरियड में जो ड्राई स्पेल होते हैं वो अलग ब्रेक है। यहां पे ब्रेक मतलब क्या है कि स्टार्ट हो जाने वाला, बर्स्ट, बर्स्ट ज्यादा सही शब्द रहेगा, तो बर्स्ट ऑफ द मानसून इसे कहा जाता है कि मानसून यहां पे फूट गया, फूट गया इन द सेंस कि पानी आना स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो when did the monsoon burst, अब ये मानसून बर्स्ट होता कब है, तो आपको पता है, और अभी हम आगे डिस्कस भी करेंगे अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल जब ब्रांचेस के बारे में पढ़ेंगे कि जून से
स्टार्टिंग जून से हमारी कंट्री में मानसून आ जाता है, केरला वगैरह के अगर कोस्टल एरियाज पे देखा जाए तो the monsoon may burst in the first week of June, ठीक है, in coastal areas of Kerala, Karnataka, Goa. तो कोस्टल रीजन्स में सबसे पहले आप देखोगे तो first week of June, first June में ही बारिश होना स्टार्ट हो जाती है। फिर क्या होता है, and Maharashtra while in the inner parts of the country it may be delayed to the first week of July. और ये इनर पार्ट्स जो है कंट्री के, ठीक है, इंटीरियर में आते आते जून जुलाई आ जाती है। तो एक महीने के अंदर अंदर मानसून जो पूरी कंट्री को कवर कर लेता है, इस तरह से मानसून आता है। तो अब मानसून आया मतलब क्या है, south west monsoon season start हो गया। यहां तक कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है, यहां तक चीजें क्लियर है। तो the south west monsoon season इस तरह से क्या करता है, हमारी कंट्री के ऊपर अपना कह सकते हैं कि पूरा कब्जा फैला लेता है कि हाँ अब मैं आ गया हूं। फिर क्या होता है आगे देखो, तो as this winds approach the land, their southwesterly direction is modified by the relief and thermal low pressure over the northwest India. अब क्या होता है, मैं आपको एक प्रॉब्लम बताता हूं geography के साथ। आपने खुद से जब पढ़ा होगा, आपने स्टेटमेंट पढ़ा होगा, आगे बढ़ गए होंगे, हाँ आ गया समझ में। लेकिन इसमें क्या रहता है, हर स्टेटमेंट में एक कहानी छुपी रहती है। और अब क्या होता है, देखो लिमिटेशन है हमारे पास, कभी क्लास में बैठ के पढ़ोगे ना मेरे साथ तो हम डिस्कशन करते रहेंगे, करते रहेंगे और करते रहेंगे। मतलब हर चीज में, हर शब्द में, हर लाइन में आपको कुछ ना कुछ समझाने के लिए रहता है। टाइम कंस्ट्रेंट रहता है। आप भी बोलोगे कि सर ये इतना बड़ा लेक्चर, अभी कुछ बच्चे कहने लगते हैं क्या कि इतने ज्यादा पार्ट्स में मत बनाओ, लेकिन मेरा ये मानना है कि स्पेसिफिकली अगर आप हर टॉपिक को लेके चलोगे तब जाके सिलेबस कंप्लीट होगा। और सिलेबस कंप्लीट करना प्रायोरिटी नहीं है, प्रायोरिटी क्या है, प्रायोरिटी ये है कि हर चीज समझ में आना चाहिए। तो अब जैसे ये स्टेटमेंट पढ़ा आपने, इस स्टेटमेंट के अंदर कुछ बहुत एसेंस है एक चीज की। क्या है वो कि आप जब देखते हो जब ये विंड्स अप्रोच करती है लैंड पे, ठीक है, अब ये विंड्स आ गई है मान लो, ठीक है, अब ये दो ब्रांचेस में आती है, आगे बताऊंगा मैं इनके बारे में। तो अब क्या होता है कि आई किस डायरेक्शन में थी, साउथ वेस्टर्ली डायरेक्शन में, ऐसे आई थी ना ये साउथ वेस्टर्ली डायरेक्शन में। लेकिन क्या होता है, their south westerly direction is modified by the relief and thermal low pressure over the north west India. तो नॉर्थ वेस्ट इंडिया पे क्या हो रहा है कि उनका ये जो साउथ वेस्टर्ली डायरेक्शन है, इस डायरेक्शन को मॉडिफाई कर दिया गया है। मतलब आप ऐसे आ रहे थे, मैंने आपको धक्का दे दिया तो आप ऐसे घूम जाओगे, तो आपका डायरेक्शन मॉडिफाई हो गया ना। तो अब क्या होता है कि ये जो विंड्स आ रही है इनका डायरेक्शन भी मोड़ दिया जाता है। अब आप बोलोगे सर हवा का रुख कौन मोड़ सकता है, हवा का रुख पहाड़ मोड़ सकते हैं। तो ये वही बताया गया क्या कि जो रिलीफ और जो थर्मल लो प्रेशर होता है कहां पे, नॉर्थ वेस्ट इंडिया में। जैसे आप देखोगे यहां पे क्या है, हिमालयाज है, यहां अगर नॉर्थ ईस्ट में देखोगे तो यहां भी आपको क्या है, ईस्टर्न हिल्स देखने को मिल जाएगी। तो ये क्या करती है, डायरेक्शन को मॉडिफाई कर देती है। यहां पे वेस्टर्न घाट्स है, ये डायरेक्शन को मॉडिफाई कर देते हैं, ठीक है। थर्मल लो प्रेशर आपको पता होगा, तो आईटीसीजेड इस बेल्ट पे था तो यहां सबसे ज्यादा गर्मी डेवलप हुई थी नॉर्थ नदर्न प्लेन्स पे। तो नदर्न प्लेन्स में उसका डायरेक्शन थर्मल लो प्रेशर के कारण, रिलीफ के कारण मॉडिफाई हो गया। तो वो इस तरह से क्या है, पूरी कंट्री को कवर करती है। नहीं तो वो साउथ वेस्ट थी, मतलब साउथ वेस्टर्ली विंड्स थी, वो तो ऐसे निकल जाना चाहिए थी साउथ वेस्टर्ली सीधे सीधे चाइना वाइना में जाके बारिश करती, लेकिन रिलीफ ने क्या कर दिया, उसके डायरेक्शन को मॉडिफाई कर दिया। आया समझ में, ये कहानी थी। तो ये मैंने आपको पूरा समझा दिया। अब अगर बात करें, the monsoon approaches the landmass in two branches, दो ब्रांचेस में मानसून अप्रोच करता है लैंडमास को।
दो ब्रांचेस मतलब मानसून आ रहा है दो अलग अलग ब्रांचेस में, एक अरेबियन सी ब्रांच है, एक बे ऑफ बंगाल ब्रांच है, ये ध्यान रखना। एक होती है अरेबियन सी ब्रांच, दूसरी होती है बे ऑफ बंगाल ब्रांच। इन्हें हम स्पेसिफिकली जैसे आपकी बुक में जो जो टॉपिक दिया उस हिसाब से पढ़ते चलेंगे।
टॉपिक पर आते हैं तो the monsoon winds, the monsoon winds originating over the Arabian Sea further split into three branches. ठीक है, ये जब अरेबियन सी की जो मानसून विंड्स आती है ना, तो ये तीन ब्रांचेस में और बढ़ जाती है। तो तीन ब्रांचेस देखो, एक मतलब ये एक हो गई, ये दो हो गई और एक ये तीन हो गई है। इन तीनों को हम क्या करेंगे, कॉम्प्रिहेंसिवली डिस्कस करेंगे, बाकी नाम समझ लो। तो पहली क्या है, पहली ब्रांच जो रहती तो ये ऐसी ब्रांच है which is obstructed by the Western Ghats. यहां पे वेस्टर्न घाट्स हैं तो वेस्टर्न घाट ने जिसको रोक लिया वो पहली ब्रांच हो गई। ठीक है, दूसरी ब्रांच क्या है, north of Mumbai coast. Mumbai coast के जो नॉर्थ में है वो दूसरी ब्रांच हो गई है ये, इसका पूरा रूट अभी समझाऊंगा मैं आपको आगे। और तीसरी ब्रांच जो है तो branch of Arabian monsoon wind which strikes the Saurashtra peninsula and the Kutch. तो ये जो सौराष्ट्र पेनिनसुला है, सौराष्ट्र पेनिनसुला जो है और कच्छ वाला जो एरिया है वो वहां से जो जाते हुए निकलती है, वो तीसरी ब्रांच हो गई। ठीक है, तो ये तीन ब्रांच जो है, इन तीनों ब्रांच को हम क्या करने वाले हैं, तीनों ब्रांच को डिस्कस करने वाले हैं। देखिए और समझिए आगे। तो the monsoon winds originating over the Arabian Sea further splits into three branches. तो फर्स्ट वाली जो है, ठीक है, it's one branch is obstructed by the Western Ghat. तो जब वो आ रही होती है इस तरह से, तो यहां पे जो वेस्टर्न घाट है, वेस्टर्न घाट ऑब्स्ट्रक्ट करते हैं। वेस्टर्न घाट ने ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया, अब आगे क्या होगा देखो, तो while climbing Western Ghat they become cool and as a result the windward side of Sahyadri and western coastal plain receive very heavy rainfall ranging between 250 centimetre to 400 centimetre. अभी अब मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग दिखाता हूं, समझो इस चीज को। देखो आप यहां पे क्या देख रहे हैं, ये जो है रेनफॉल दर्शाता है ये मैप जो है। तो सीजनल रेनफॉल जून से सितंबर की अगर देखें तो जून से सितंबर में जो कंट्री में रेनफॉल हो रही है ना, वो इस मैप पे आपको दर्शाई गई है। जो एकदम डार्क ब्लू कलर दिख रहा है तो ये बताता है कि 400 सेंटीमीटर से ज्यादा रेनफॉल हुई है। तो यहां पे मैसनराम चेरापूंजी वगैरह आ गया मेघालय में। यहां देखोगे तो वेस्टर्न घाट में भी वो एकदम डार्क ब्लू वाला शेड है। ठीक है, फिर उसके बाद में जैसे 200 से 400 के लिए थोड़ा सा आ, कह सकते हैं कि वन शेड डाउन वो वाला हो गया। ठीक है, तो ये आप अगर देखेंगे तो वेस्टर्न घाट में बहुत ज्यादा बारिश हो रही है। आखिर वेस्टर्न घाट में बारिश होती क्यों है? तो जो पहली ब्रांच के बारे में हम पढ़ रहे हैं, ठीक, ये जो पहली ब्रांच के बारे में पढ़ रहे हैं, अरेबियन सी से जो मानसून विंड्स आ रही है उसकी जो पहली ब्रांच है वो क्या बता रहे हैं कि ये जो विंड्स हैं ये वेस्टर्न घाट को क्लाइंब करती है। अब देखो अपने कंधे पे बहुत सारा बोझ लेके आ रही है विंड्स, अरेबियन सी से आ रही है, इतना सारा मॉइस्चर लेके आ रही है, और जब इन्हें क्या करना पड़ता है, ये पहाड़ चढ़ना पड़ता है। तो पहाड़ चढ़ते चढ़ते ठंडी हो जाती है, वो कंडेंस हो जाती है। समझ रहे हो कहानी, समझते चलो। अब वो विंड है बेचारी भारी सी मॉइस्चर लेके आ रही है, वो पहाड़ चढ़ रही है, कंडेंस हो गई। अब थकेगा इंसान तो क्या करेगा, बैठ जाएगा। तो ये विंड्स भी ऊपर चढ़ते चढ़ते थक जाती है, मैच्योर हो जाती है, कंडेंस हो जाती है। अब कंडेंस होने के बाद में वो वहीं पे प्रेसिपिटेट हो जाती है। तो इसी कारण से जो कोस्टल एरिया है, वेस्टर्न कोस्टल एरिया और
विंडवर्ड साइड, विंडवर्ड और लीवर्ड साइड मैंने बता चुका हूं पहले आपको, जिस तरफ से हवा आ रही है वो विंडवर्ड, तो ये विंडवर्ड साइड पे बहुत ज्यादा बारिश होती है, विंडवर्ड साइड पे बहुत ज्यादा बारिश होती है। और ये बहुत ज्यादा बारिश के कारण ही क्या होता है, जो अभी आपको मैंने मैप पे दिखाया कि वेस्टर्न घाट जो है वो सबसे ज्यादा मतलब हमारी कंट्री में रेनफॉल रिसीव करता है। वेस्टर्न घाट और मेघालय, ये दो पार्ट जो है यहाँ पे सबसे ज्यादा बारिश होती है, ठीक है, ये ध्यान रहेगा। तो ये कहानी आ गई समझ में आपको। अब देखो इसी में आगे कहानी और क्या जुड़ी है, तो after crossing the Western Ghat these winds descend and get heated up. अब क्या हुआ कि ये विंड्स का जितना भी वजन था ना उन्होंने सब हल्का कर दिया, मतलब पूरा प्रेसिपिटेशन हो गया, मॉइस्चर आधा खत्म कर दिया उन्होंने। अब मॉइस्चर नहीं है वेस्टर्न इन विंड्स में। ये जो अरेबियन सी की जो विंड्स आ रही है, वेस्टर्न घाट वाली जो विंड्स आई है, जो ब्रांच आई है, तो अब क्या किया इन्होंने, यहां पे विंडवर्ड साइड, विंडवर्ड साइड पे पूरा प्रेसिपिटेशन हो गया। अब विंडवर्ड साइड तो क्रॉस करके ये विंड्स आगे बढ़ गई। अब आगे जब बढ़ी ना ये विंड्स, तो ये नीचे की तरफ क्या कर जाती है, नीचे की तरफ डिसेंड कर जाती है, बैठ जाती है, नीचे नीचे बैठ जाती है। अब नीचे जब बैठने लगती है, सरफेस विंड्स बनने लगती है, तो इन्हें नीचे से क्या मिलती है, गर्मी मिलती है। तो after crossing Western Ghat this, these winds descend and get heated up. अब हीटेड अप जब गर्मी मिल रही तो ऊपर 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 उठते जाएगी, ऊपर कन्वेक्शनल करंट के चलते ऊपर उठते जाएगी। तो अभी क्या है, अब ये बा-, बारिश नहीं करेगी। अब क्यों? क्योंकि ये तो हीट लेके जमीन से ऊपर उठ रही है ना। अभी इनके अंदर का जो मॉइस्चर है वो मैच्योर लेवल पे नहीं आया, कंडेंस नहीं हुआ, ये गर्मी को लेके ऊपर उठ रही हो, क्योंकि उनका जितना भी मॉइस्चर था वो पहले ही क्या कर चुकी है, यहाँ पे वेस्टर्न घाट पे प्रेसिपिटेट कर चुकी है। तो आप जैसे अगर मैप में देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि वेस्टर्न घाट के ठीक बाद में अगर आप देखोगे तो एक शेड कम ये वाला कलर आना चाहिए था, ठीक है, लेकिन आप रेनफॉल अगर देखोगे तो यहां पे क्या है, 40 से 60 सेंटीमीटर वाला शेड दिखा रहा है। तो वेस्टर्न घाट के जस्ट बाद में क्या होने लगता है, रेनफॉल का अमाउंट जो है डिक्रीज होने लगता है। यही चीज मैंने आपको पहले भी बताई थी चैप्टर में, क्या कि आप हमारी कंट्री में रेनफॉल का डिस्ट्रीब्यूशन देखोगे तो वो क्या है, वेस्टर्न घाट पे नॉर्थ साउथ में ज्यादा डिफरेंस नहीं आता है, टेम्परेचर में भी नॉर्थ साउथ पे ज्यादा डिफरेंस नहीं आता है, लेकिन आप जैसे जैसे कोस्टल एरिया से अंदर जाओगे टेम्परेचर और रेनफॉल में डिफरेंस आने लगता है। आया समझ में? देखो कहानी मजेदार है, सब इंटरलिंक करके चलते चलो, बहुत मजा आएगा। तो ये क्लियर है, ये हमने आपको वेस्टर्न घाट ब्रांच की कहानी बता दी है। अब देखो क्या है, तो this reduce humidity in the winds, और अब इसी के चलते क्या होता है कि जब आपने देखा ये डिसेंड हो रही, नीचे बैठ रही है, तो विंड्स की ह्यूमिडिटी कम हो जाएगी, क्योंकि वो अब नीचे बैठ रही है तो उनको नीचे से कन्वेक्शनल करंट मिलेगी, ऊपर उठते जाएगी, गर्म हवाएं रहेगी, उनके अंदर ह्यूमिडिटी नहीं रहेगी। तो this region of low rainfall is known as rain shadow area. और इसी कारण से क्या कहा जाता है, ये जो पूरा एरिया आप देख रहे हो ये वाला, ठीक है, इसे रे-, रेन शेडो एरिया कहा जाता है। रेन शेडो एरिया मतलब क्या है, क्योंकि बारिश की परछाई पड़ गई उसके ऊपर एक तरह से देखोगे तो बारिश क्योंकि इस तरफ पीछे हो गई पूरी वेस्टर्न घाट पे, इस साइड में बारिश हो गई, इस साइड में बारिश नहीं हो पाई है, तो ये ध्यान रखना, वेस्टर्न घाट का ईस्टर्न साइड रेन शेडो है, ध्यान रहेगा। क्यों है ये भी सारा रीजन बता दिया। देखो ये तो कोई भी बता देगा आपको, बोल दिया कि हाँ वेस्टर्न घाट का वेस्टर्न साइड क्या है, रेनफेड है, वहां पे बहुत ज्यादा बारिश हो रही है, और ईस्टर्न साइड रेन शेडो है, आगे बढ़ो, कंप्लीट हो गया टॉपिक। नहीं क्यों है, जब तक आप क्यों करना नहीं पूछोगे ना तब तक टॉपिक समझ नहीं आएगा, समझ भी आ जाएगा तो भूल जाओगे, लेकिन जहां पे आपको उस कंसेप्ट का क्यों, ठीक है, वाई समझ में आ गया तो
तो बात बन जाएगी आपकी, ठीक है। आगे बढ़ो, तो अब देखो, हाँ, इसी कारण से क्या होता है, therefore low rainfall east of Western Ghat, therefore low rainfall is being observed in the west of Eastern Ghat, जो, अम, ईस्टर्न घाट का in the east of Western Ghat, sorry, ठीक है, in the east of Western Ghat, तो वेस्टर्न घाट का जो ईस्टर्न पार्ट है उसमें रेनफॉल कम होती है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, हाँ, सेकंड ब्रांच कौन सी है, another branch of Arabian Sea monsoon strikes the coast north of Mumbai. Coast north of Mumbai क्या है, तो आप जैसे अगर यहां देखोगे तो ये मुंबई है, मुंबई के नॉर्थ में जो कोस्टल एरिया है वहां पे दूसरी ब्रांच जो है वो टकराती है अरेबियन सी की। पहली ब्रांच का डिवीजन हमने देख लिया, दूसरी ब्रांच यहां पे आई है। अब ये दूसरी ब्रांच क्या कर रही है देखो, तो यहां पे अगर आप देखेंगे तो moving along the Narmada and Tapi river valley, these winds cause rainfall in extensive area of central India. The Chota Nagpur Plateau gets 15 centimeter rainfall, rainfall from this part of, uh, branch. Therefore, they enter, thereafter they enter the Ganga plain and mingle with Bay of Bengal branch. अब देखो, इससे आपको ये समझ में आएगा, कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है क्या कि सतपुड़ा और, अ, विंध्याचल जो है, ठीक है, ये जो सतपुड़ा और विंध्या जो वैलीज है, इसके बीच में जो रिफ्ट वैली है, तो वहां पे रेनफॉल किस ब्रांच से आती है। अब ये डिटेल में भी डिटेल चली गई है, तो आपको ऐसे समझना होगा चीजों को। क्या बोल रहे हैं ये कि ये ब्रांच जो है north of Mumbai coast branch जो है ये स्ट्राइक करती है, इंडिया में एंटर करती है। एंटर करने के बाद में क्या होता है कि, अ, विंध्या माउंटेन्स और सतपुड़ा ये रेंजेस के बीच में से जो नर्मदा और तापी वैली है ना, इनके बीच में से फ्लो करते हुए जाती है विंड्स। तो इसके चलते क्या है कि सेंट्रल इंडिया वाला पार्ट जो है, तो महाराष्ट्र का नदर्न पार्ट, मध्य प्रदेश का पार्ट, मेजर पार्ट जो नर्मदा वैली, तापी वैली, ये यहां से पूरा बारिश करते हुए इतने एरिया में पूरे में बारिश, सेंट्रल इंडिया में बारिश कौन सी करती है, अरेबियन सी की जो, अ, मुंबई कोस्ट ब्रांच है वो पूरा बारिश कर देती है, पूरा बारिश करती है, छोटा नागपुर प्लेट्यू तक पहुंचती है। और अब मतलब ऐसा है ना कि जिसके पैकेट में मतलब एक पानी का क्या बैग लेके चल रही थी, उसके बैग में जितना पानी था पूरा प्रेसिपिटेट कर दिया उसने यहां तक। अब पानी छोटा नागपुर प्लेट्यू तक पहुंचते पहुंचते खत्म हो गया। तो छोटा नागपुर प्लेट्यू पर जो थोड़ी बारिश हो रही है 15 सेंटीमीटर, वो इस ब्रांच से हो रही है। लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं हुई है, ठीक है, ये अकेली नहीं थी। अब क्या होता है, ये रिलीफ फीचर के कारण नॉर्थवर्ड टर्न ले लेगी, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट टर्न ले लेगी, और इसे अब ज्वाइन कौन, कौन करने वाला है, तो अभी हम आगे पढ़ेंगे अगले वीडियो में। यहां से जो बे ऑफ बंगाल ब्रांच आ रही है ना, तो वो बे ऑफ बंगाल ब्रांच जो है वो मिंगल हो जाती है, मिल जाती है। किसके साथ मिल जाती है, बे ऑफ बंगाल ब्रांच मिल जाती है अरेबियन सी ब्रांच के साथ में। तो छोटा नागपुर प्लेट्यू वाले रीजन में वो, अ, जैसे आप देखोगे आगे मिलती है, और मिलने के बाद में फिर थोड़ा सा और पूरा ये जो नदर्न पार्ट है ये कवर करेगी, यहां बारिश करवाएगी। सेकंड ब्रांच आ गई समझ में आपको, तो ये सेकंड ब्रांच का रूट बता दिया, वो कितना कहां पानी दे रही है वो बता दिया मैंने आपको, ठीक है। अ, आगे बढ़ते हैं अगर, तो देखो अब थर्ड ब्रांच पे आते हैं। Thereafter they enter Ganga plains and mingle with Bay of Bengal branch हो गया। थर्ड ब्रांच क्या है, तो the third branch of this monsoon wind strikes Saurashtra peninsula and the Kutch. तो अब क्या है, रन ऑफ कच्छ वाला रीजन जो है, जो गुजरात का सौराष्ट्र पेनिनसुला है, ये वहां एंटर करती है तीसरी ब्रांच।
सौराष्ट्र पेनिनसुला से एंटर करते हुए जाएगी। अब ये क्या है, तो ये अरावली माउंटेन है। अरावली माउंटेन इस ब्रांच को इस तरफ नहीं आने दे रही है, ईस्टवर्ड नहीं आने दे रही है। तो इस, इस कारण से क्या होता है, अरावली माउंटेन जो है तो उसको वेस्टवर्ड रखती है। तो यहां पे जो थोड़ी बहुत बारिश होती है, कहां पे जो थोड़ी बहुत बारिश हो रही है, राजस्थान वाले एरिया में। राजस्थान पूरा ड्राई नहीं है ना, बारिश होती है, तो जो थोड़ी बहुत बारिश हो रही है वो इस ब्रांच से होती है। अरेबियन सी की जो तीसरी ब्रांच है उस ब्रांच से यहां पे बारिश हो रही है, ठीक है। Then it then passes over west Rajasthan and along the Aravalli causing only a scanty rainfall. In Punjab and Haryana it too joins the Bay of Bengal branch, ठीक है। तो अब क्या होता है, ये बहते बहते चले गई आगे। अब इस तरह से जब आगे जाती है तो यहाँ पे जो बे ऑफ बंगाल ब्रांच का एक्सटेंशन आ रहा है ना, तो पंजाब हरियाणा में जाके ये ब्रांच मिल जाती है और ये वेस्टर्न पार्ट जो है, वेस्टर्न हिमालयाज जो है, वहां पे बारिश करवाएंगे। वेस्टर्न हिमालयाज, वेस्टर्न कह सकते हैं नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट जो है कंट्री का, वहां पे ये दोनों ब्रांचेस। इधर से ध्यान रखना, इधर से कौन सी ब्रांच आएगी अभी, इधर से बे ऑफ बंगाल ब्रांच आएगी। दूसरी ब्रांच है, ठीक है, दूसरी ब्रांच कौन सी है, बे ऑफ बंगाल ब्रांच। तो बे ऑफ बंगाल ब्रांच के बारे में पढ़ने वाले हैं कि वो किस तरह से हमारे देश में मानसून को लेके आती है, बारिश करवाती है। सिंपल सी सटीक सी चीज है, समझ में आ गया आपको। तो आइए अब देखते हैं बे ऑफ बंगाल ब्रांच जो है वो क्या करती है, मतलब किस तरह से हमारे देश में कहां कहां उसकी कौन सी ब्रांचेस स्प्लिट होती है, वो सारा सब कुछ क्या लिखा है यहां पे। तो the Bay of Bengal branch strikes the coast of Myanmar and part of south east Bangladesh. Myanmar और साउथ ईस्ट बांग्लादेश मतलब क्या है कि हमारे देश की एकदम बॉर्डर पे साउथ ईस्ट बांग्लादेश ये वाला रीजन हो गया, म्यांमार ये यहां पे है, तो ये यहां से बे ऑफ बंगाल ब्रांच जो है वो एंटर कर रही होती है, यहां से एंटर करेगी। अभी आप देखोगे तो ये वाला पूरा पार्ट कट ऑफ है, ठीक है, यहां पे कायदे से आना ही नहीं चाहिए। ये जो बे ऑफ बंगाल ब्रांच है वो कायदे से यहां पे आना ही नहीं चाहिए इस एरिया में। लेकिन हमारे जैसे जो नदर्न प्लेन है तो वहां पे मेजर सोर्स ऑफ वाटर क्या है, तो मेजर सोर्स ऑफ वाटर आप कहोगे सर हिमालयन रिवर से, वो तो है ही, लेकिन अगर बात की जाए कौन सी ब्रांच है तो बे ऑफ बंगाल ब्रांच जो है वो वहां पे बारिश करवाती है, वहां पे प्रेसिपिटेशन करवाती है। अब इसके पीछे मैं आपको बहुत अच्छा एक लॉजिक बताता हूं। Geographically we are blessed to have a natural boundary, ठीक है, नेचुरल बाउंड्री है हमारी। कैसे आप देखोगे माउंटेन्स है, हिमालयाज, हिमालयाज नहीं होते तो अरेबियन सी ब्रांच क्या है उड़ के सीधे निकल जाती चाइना में, चाइना वाले लोग डांस कर रहे होते रेन डांस, और हम उन्हें देखते रह जाते, ठीक है, हमारे पास पानी नहीं होता, लेकिन हिमालयाज ने रोक लिया, ठीक है, हिमालयाज ने रोक लिया तो थैंक यू हिमालयाज। फिर आगे अगर आप देखोगे क्या कि यहां पे भी जो बे ऑफ बंगाल ब्रांच है तो ये कायदे से निकल जाना चाहिए थी म्यांमार वगैरह होते हुए, लेकिन क्या होता है कि यहां पे एक माउंटेन रेंज है, एक तो हमारी ईस्टर्न हिल्स है, दूसरा क्या है एक अराकान रेंज है, अराकान योमा जो पूरी माउंटेन रेंज है इंडिया और बांग्लादेश म्यांमार की बॉर्डर पे, तो वो क्या करती है, वो ये जो विंड्स जा रही है Bay of Bengal branch, Bay of Bengal branch को सीधा ना जा, जाने देती है और क्या करती है, टर्न करवा देती है। तो जिसके चलते क्या है कि बे ऑफ बंगाल ब्रांच जो एक बार टर्न ले लेती है, इधर हिमालयाज नहीं आगे जाने देते, तो फिर वो नदर्न प्लेन्स में आ जाती है। तो यहाँ पे दो फैक्टर्स इंफ्लुएंस कर रहे हैं, रिलीफ और थर्मल लो प्रेशर, जिसके बारे में मैं आपको आगे बताने वाला हूं। या यहां तक चीजें क्लियर है ना, आपको कंसेप्ट समझ में आना चाहिए, ठीक है। अब हमें पानी मिल रहा है, हमारे साथ साथ बांग्लादेश बहती गंगा में इन्होंने भी हाथ धो लिए, ठीक है, इन्हें भी पानी मिल जाता है, ठीक है, तो हमारा ही पोता है वो। अब आगे क्या है, आगे अगर देखते हैं तो the Bay of Bengal branch strikes the coast of Myanmar and part of south east Bangladesh, is this, is that clear, ठीक है। उसके बाद आगे क्या है, but the Arakan hills along the coast of Myanmar deflect a big portion of this branch towards the Indian subcontinent. क्या होता है कि ये जो ब्रांच है तो उसका एक बड़ा पोर्शन जो है किधर डिफ्लेक्ट हो जाता है, इंडियन सबकॉन्टिनेंट की तरफ डिफ्लेक्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये अराकान रेंज जो है, अराकान हिल्स जो है इंडिया म्यांमार की बॉर्डर पर, ठीक है, इस कारण से। क्लियर है ये। अब आगे क्या है, the monsoon therefore enters West Bengal and Bangladesh from south and south east instead of the south westerly direction. Direction का खेल और कुछ नहीं है, कायदे से मानसून कैसा आना चाहिए था, साउथ वेस्टर्ली आना चाहिए था, लेकिन बंगाल में, ठीक है, वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश में हमारे यहां मानसून वो साउथ और साउथ ईस्ट से आ रहा है, ठीक है, साउथ और साउथ ईस्ट से एंटर करता है instead of south westerly direction. तो वो साउथ वेस्टर्ली ना आते हुए इस तरह से आप देखोगे तो साउथ से साउथ ईस्टर्ली डायरेक्शन से आ रहा है, क्योंकि वो टर्न लेके आ रहा है, ठीक है, गाड़ी उसने से घुमा के लाया है अपनी। क्लियर, ये हो गया। तो इस बारे में आपको मतलब ये सारा सब कुछ पढ़ने के बाद में आपको ये समझ में आ गया होगा कि बे ऑफ बंगाल ब्रांच जो है तो वो किस तरह से इंडिया में एंटर कर रही है। अब इंडिया में एंटर कर जाती है, लेकिन आप बोलोगे सर अभी तो नॉर्थ ईस्ट वाले रीजन में ही रहना चाहिए, ये, ये यहां पे कहां आ गई, मतलब नदर्न प्लेन में कहां पहुंच गई। और आपने पिछले वीडियो में बताया था कि अरेबियन सी ब्रांच के साथ में मिक्स होकर ये वेस्टर्न हिमालयाज में बारिश करवाएगी। हाँ जी, तो वो होता है ऐसे, कैसे होता है ये समझो। देखो तो Bay of Bengal branch splits into two under the influence of Himalayas and thermal low in north west India. अब जैसे अगर आप देखोगे तो हिमालयाज है यहाँ पे, हिमालयाज के साथ साथ में यहाँ पे थर्मल लो बना हुआ है, थर्मल लो प्रेशर बना हुआ है बहुत तेजी जोर का, ठीक है। तो अब ये जो थर्मल लो प्रेशर बना है ये और ये हिमालयाज क्या करते हैं, इसे दो ब्रांचेस में स्प्लिट करवा देते हैं। किसे? तो जो मानसून विंड्स है, मानसून विंड्स मतलब बे ऑफ बंगाल वाली जो मानसून विंड्स है उन्हें दो ब्रांचेस में और स्प्लिट करवा देते हैं। तो एक क्या करेगी, नदर्न प्लेन पे पानी लाएगी, और एक जो है तो नॉर्थ ईस्ट का जो हमारा एरिया है पूरा ब्रह्मपुत्रा वैली वाला, वहां पे बारिश लेके आएगा, ठीक है, इसे समझो। तो क्या होता है, एक वेस्टवर्ड ब्रांच होती है जो ये है, ये वेस्टवर्ड ब्रांच निकल गई है, ठीक है, वेस्टवर्ड ब्रांच, ये वेस्टवर्ड ब्रांच हो गई है। और एक और क्या है, तो north and north east branch है, तो नॉर्थ एंड नॉर्थ ईस्ट, तो north and नॉर्थ ईस्ट लिख देते हैं, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट ब्रांच। अब ये north and north east branch है, तो अब इससे क्या होने वाला है आपको पता है कि वेस्टवर्ड ब्रांच क्या करेगी, पूरी तरह से नदर्न प्लेन को प्रेसिपिटेट करने वाली है, और ये नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट ब्रांच जो है तो वो किसे, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स को क्या करने वाली है, प्रेसिपिटेट करने वाली है, ठीक है। वही चीज यहाँ पे, तो it moves westward along the Ganga plains reaching as far as Punjab plains. It got mix with, किसके साथ जुड़ जाती है यहाँ पे, तो, अ, अरेबियन सी ब्रांच के साथ मिलती है और फिर वो पूरे वेस्टर्न हिमालय तक बारिश करवाती है। अब दोनों को जोड़ लेना, विजुअलाइज कर लेना मैं मन में। फिर क्या है, यहाँ पे अगर देखें नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट वाली ब्रांच को, तो moves up the Brahmaputra valley in the north and north east causing wide spread rain. अब क्या है, नॉर्थ में जाती है ये वाली ब्रांच, ठीक है, ये वाली ब्रांच यहाँ पे नॉर्थ में ऊपर की तरफ चढ़ती है, पूरी ब्रह्मपुत्रा वैली में बारिश होती है बहुत जोरदार, ब्रह्मपुत्रा वैली में बारिश करवाती है। और उसी के साथ साथ क्या है कि आप देखोगे तो ये जो रीजन्स है कौन से वाले, अब देखो ये भी सैंडविच बन गई है। यहाँ पे आप देखोगे हिमालयाज है, यहाँ पे क्या हो गया, प्लेटू आ गया, कौन सा प्लेटू आ गया, तो मेघालय प्लेटू, गारो, गारो खासी जयंतिया, ये वाली हिल्स आ गई है। तो उन्होंने क्या कर दिया, ये विंड को ब्रह्मपुत्रा वैली के ऊपर चला दिया पूरा। अब ब्रह्मपुत्रा वैली के ऊपर ये विंड जब चलेगी तो वहां पे खूब सारी बारिश होगी, ठीक है। मैप विजुअलाइज करते रहना, चैप्टर 2 में पढ़ के आए, गजनी मत बन जाना, सारा भूल जाओ पता लगे, ठीक है। ये हो गया। अब देखो क्या है, तो यहाँ पे एक जगह के बारे में बताया गया, it its sub branches strikes the Garo Khasi hills of Meghalaya, ये मैंने समझा दिया आपको। अब क्या है, मैसनराम के बारे में बताया गया, पढ़ चुके हो आप। तो इंडिया में ये स्टेट है मेघालय, मेघालय ये रहा, मेघालय में एक जगह है चेरापूंजी, ठीक, शिलोंग से थोड़ा नीचे साउथवर्ड, तो चेरापूंजी में वर्ल्ड का वेटेस्ट प्लेस है, ठीक है, सबसे ज्यादा बारिश हो रही है यहाँ पे। Mawsynram receives the highest average annual rainfall in the world, highest average rainfall, rainfall in the world, इस चीज को ध्यान रखना, बहुत ज्यादा बारिश होती है, 11,873 मिलीमीटर रेनफॉल, इतनी बारिश हो रही है। अच्छा एक और इंटरेस्टिंग चीज बताऊं, ये पहाड़ों का खेल रहता है बारिश का पूरा, ठीक है, माउंटेन्स बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस करते हैं रेनफॉल को। चेरापूंजी में इतनी बारिश हो रही है, उससे कुछ 150 किलोमीटर दूर शिलोंग है, तो शिलोंग में लेकिन पानी की क्या शॉर्टेज हो जाती है कभी-कभी। कारण, कारण पूरा वही है कि जो माउंटेन्स जिस तरह से स्ट्रक्चर्स बनाए हुए हैं वो क्या करते हैं, वो चेरापूंजी में तो बहुत ज्यादा बारिश करवाते हैं, लेकिन वो हिल्स जो हैं वो विंड को आगे नहीं जाने देती शिलोंग तक, तो शिलोंग में बारिश कम होती है। शिलोंग में क्या हो गया, लीवर्ड साइड हो जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखना, क्लियर है, ये हो गया। तो ये कंसेप्ट थे। अब देखो क्या है, अब आपने दोनों ब्रांचेस पढ़ ली, अरेबियन सी ब्रांच भी पढ़ ली, बे ऑफ बंगाल ब्रांच भी पढ़ ली, मतलब साउथ वेस्ट मानसून सीजन जो है वो आपका कंप्लीट हो गया। साउथ वेस्ट मानसून सीजन मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया क्या है, कैसे आता है, दो ब्रांचेस में दोनों ब्रांचेस को डिस्कस कर लिए, south west monsoon season complete हुआ, स्वाहा। लेकिन, लेकिन सुनो, आपने एक चीज ऑब्जर्व करी, यहां पे ऑब्जर्व करी है, पता नहीं कितने लोगों ने ऑब्जर्व करी है ये, कि साउथ वेस्ट मानसून विंड्स जो आ रही हैं, ठीक है, साउथ वेस्ट मानसून सीजन जो होता है पूरी कंट्री को लबालब कर देगा पानी में। अब यहां तो हमें समझ में आ रहा है चलो डेजर्ट एरिया है और उस कारण से क्या अरावली रेंजेस वगैरह है तो वो खुद नहीं जाने दे रही है क्या, आ, मतलब ब्रांचेस नहीं पहुंच पा रही है, अरेबियन सी ब्रांच वहां पे प्रेसिपिटेट नहीं करवा पा रही है, ठीक है, ठीक है, यहां भी बहुत बारिश है, यहां भी बहुत बारिश है, यहां भी बहुत बारिश है, लेकिन
ये जो पार्ट है तमिलनाडु का, ये वाला एरिया जो है, यहां बारिश नहीं हुई है, लेकिन ये एरिया सूखा फिर भी नहीं है, मतलब ये एरिया में भी खेती होती है, सारी चीजें होती है, लेकिन सर बारिश तो हो नहीं रही है, फिर खेती कहां से होती है? कुछ लोगों का दिमाग दौड़ा होगा सर यहां पे तो नदियां थी, आपने पढ़ाया था चैप्टर टू थ्री में, कौन सी? गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। तो एक पॉइंट तक वो ठीक सोचा आपने, लेकिन यहाँ पे बारिश भी होती है। अब आप बोलोगे पूरी बारिश तो पढ़ ली हमने, फिर बारिश कब होती है? तो ये हमने क्या पढ़ा है, ये साउथ वेस्ट मानसून सीजन पढ़ा है ना, साउथ वेस्ट मानसून सीजन पढ़ा है। अभी एक रिट्रीटिंग मानसून सीजन और पढ़ेंगे, ठीक। तो यहां पे बारिश जो है तमिलनाडु वाले एरिया में ईस्टर्न कोस्टल मार्जिन पे उस सीजन में बारिश होती है। अब उस सीजन पे बारिश होती है तो इस सीजन में होती क्यों नहीं है, साउथ वेस्ट मानसून सीजन में क्यों नहीं होती है, उसे समझ लो जरा, ठीक है, थोड़ी सी चीज है बस। क्या, तो देखो यहां पे here it is important to know why Tamil Nadu coast remain dry during this season. Question आ सकता है ऐसा, reasons, uh, what are the reasons why Tamil Nadu coast remains dry during the south west monsoon season, क्यों सूखा रह जाता है वो, तो कारण क्या देखो, there are two factors responsible for it. दो फैक्टर क्या क्या है, पहला तो ये कि Tamil Nadu coast is situated parallel to the Bay of Bengal branch of south west monsoon. अब देखो क्या, ये साउथ वेस्ट मानसून जैसे यहां से ओरिजिनेट हुआ ये साउथ वेस्ट मानसून में मतलब बे ऑफ बंगाल ब्रांच जो है, तो वो अब ऐसा तो नहीं है ना कि इस तरफ बहते हुए जा रही है विंड, तो पीछे पानी कहां से गिराएगी बताओ, पैरेलल है। अब जो पैरेलल एरिया रहेगा तो हमने यहां पे भी देखा था अगर पैरेलल विंड चलेगी तो वो कोस्टल एरिया पे बारिश नहीं करवा पाएगी, तो इसलिए विंड्स का पैरेलल होना किसी काम का नहीं रहेगा। तो पैरेलल है यहां पे, किसके पैरेलल है, पैरेलल आप देख रहे हो तमिलनाडु कोस्ट के, तो इस कारण से बारिश नहीं हो पाती है। तो ये वाली ब्रांच का तो पता कट हो गया कि ये वाली ब्रांच जो है बे ऑफ बंगाल ब्रांच यहाँ पे प्रेसिपिटेशन करवाए किसी भी तरह से, वो नहीं होगा, बे ऑफ बंगाल ब्रांच तो प्रेसिपिटेशन नहीं करवाने वाली है। दूसरी ब्रांच जो है अरेबियन सी, तो it lies in the rain shadow area of Arabian Sea branch of the south west monsoon. अब ये जो अरेबियन भी अरेबियन सी ब्रांच आ रही है तो इसका तो क्या है, रेन शेडो एरिया में, तो अरेबियन सी ब्रांच यहां पे तो बारिश करवाएगी विंडवर्ड साइड पे, लेकिन ये जो पूरा एरिया है उसे सूखा रख देगी, क्योंकि यहां पे क्या है पूरा मॉइस्चर जो है वो वेस्टर्न कोस्ट पे ही प्रेसिपिटेट कर चुकी है, ईस्टर्न कोस्ट पे पानी बचता ही नहीं उसके पास में, ठीक है। ये रीजंस ध्यान रहेंगे कि क्यों तमिलनाडु कोस्ट जो है वो ड्राई रह जाता है during south west monsoon season. I hope यहां तक चीजें क्लियर हैं। साउथ वेस्ट मानसून हमारा कंप्लीट हुआ है। अब जब आपने मानसून सीजन को पढ़ लिया है तो मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं। क्या सवाल? कि आप फीचर्स बताइए, आपको क्या समझ में आया मानसून रेनफॉल से, मानसूनल रेनफॉल से या फिर साउथ वेस्ट मानसून, इस सीजन के कैरेक्टरिस्टिक्स बता दो, फीचर्स बता दो। ऐसे ही क्वेश्चन भी आने वाला है एग्जाम में। तो हम क्या करने वाले हैं इस वीडियो में, स्पेसिफिकली वही देखने वाले हैं कि क्या आप एनालिसिस ड्रॉ कर सकते हो जब आपने पूरा का पूरा साउथ वेस्ट मानसून अभी तक समझ लिया है। तो, तो देखिए क्या है यहाँ पे, सबसे पहली चीज, पहला पॉइंट क्या बोलता है, rainfall received from south west monsoon is seasonal in character. Seasonal in character क्या है कि जो साउथ वेस्ट मानसून आया हमारे देश में, ठीक है, साउथ वेस्ट मानसून जो आया था तो it is seasonal in character. चार महीने ही पूरा कार्यक्रम चलेगा ये, उसके बाद में क्या है आप देखोगे तो जब सीजन बदला, विंटर्स आएंगे, समर्स आएंगे, उस समय पे
मानसून जो है, मानसून विंड्स भी नहीं आएगी ना हमारे यहाँ मानसूनल रेनफॉल होने वाली है। विंटर्स में जो रेनफॉल होगी तो वो उसके पीछे दूसरे कारण रहेंगे। कह सकते हैं कि टेम्परेट रीजन से, मेडिटेरेनियन रीजन से क्या आ रहा है, विंड्स आती हैं, ठंडी हवाएं, वो पानी लेके आएगी, वो सारे कारण रहेंगे। बाकी जो मानसूनल रेनफॉल है वो सीजनल है नेचर में, जैसे सीजन बदलेगा, जैसे विंड्स के डायरेक्शन बदलेंगे तो बारिश होना भी बंद हो जाएगी। आगे समझ में पहला पॉइंट, ठीक है। तो occurs between June to September, ये जून से सितंबर वाले सीजन में ही रहती है, उसके अलावा नहीं होती बारिश। सेकंड पॉइंट देखो, सेकंड पॉइंट क्या कहता है, monsoonal rainfall is largely governed by relief और टोपोग्राफी। रिलीफ और टोपोग्राफी आपको पता है, समझ चुके हम कि यहाँ पे क्या पहाड़ है, यहाँ पे क्या प्लेट्यू है, ये सारी चीजें। तो अब ये क्या कहा गया है यहाँ पे कि monsoonal, monsoonal rainfall is largely governed by relief और टोपोग्राफी। तो उस जगह पे किस तरह के पहाड़, प्लेटू, ये सारी चीजें हैं, वो डिसाइड करेंगे कि वहां पे कितना मानसून होगा कितना नहीं होगा। हिमालयाज नहीं होते तो मानसून कहां होता, चाइना में, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि रिलीफ गवर्न करता है चीजों को। फॉर एग्जांपल अगर हम देखें तो the windward side of Western Ghat register a rainfall of over 200 centimetre, at the same time the leeward side of Western Ghat receives 30 to 40 centimetre of rainfall. तो ये जो पॉइंट मैंने आपको बताया कि अगर वहां पहाड़ नहीं होते तो वहां का रेनफॉल पैटर्न जो आज आपको देखने को मिल रहा है शायद वो वैसा नहीं होता है। तो रिलीफ और टोपोग्राफी जो होता है वो मानसूनल रेनफॉल को गवर्न करता है। इज माय पॉइंट क्लियर? ठीक है, ये ये चीजें समझ में आना चाहिए। और एग्जांपल एक क्या है कि heavy rainfall in north eastern state can be attributed to their hill ranges and eastern Himalayas. North eastern state में आप देख रहे हो मेघालय में घनघोर बारिश हो रही है, तो वो क्यों हो रही है? क्योंकि वहां का जो फिजियोग्राफी है, वहां की जो टोपोग्राफी है, वहां के जो रिलीफ फीचर है, जैसे जो हिल्स हैं, ठीक है, गारो खासी जयंतिया वाली जो हिल्स हैं, उसके बाद में जो ईस्टर्न हिल्स है, ईस्टर्न हिमालयाज है, वो वहां पे विंड को ट्रैप कर रहे हैं। अगर वो टोपोग्राफी नहीं होती तो वैसी बारिश नहीं होती है, ठीक। तो one of the characteristic of monsoonal rainfall is that it is governed by relief और टोपोग्राफी। दो पॉइंट क्लियर हो गए। तीसरा पॉइंट देखो क्या है। तीसरा पॉइंट है the monsoon rainfall has a declining trend with increasing distance from the sea. Declining trend with declining trend with increasing distance from the sea, ठीक है। देखो समुद्र के जितने पास होगी जगह वहां पे उतना पानी गिरेगा। ये चारों तरफ घुमा के देख लेना, मतलब ये जो समुद्र के पास वाला एरिया यहां ज्यादा बारिश होगी, क्योंकि यहां पे जब मॉइस्चर लेडन क्लाउड्स आने वाले, मॉइस्चर लेडन विंड्स आने वाली है ना, तो वो प्रेसिपिटेट करना यहां से स्टार्ट करेगी। इंटीरियर में जाते जाते उनका प्रेसिपिटेशन कम हो जाता है, जो वो मॉइस्चर कैरी कर रही थी वो मॉइस्चर कम हो जाता है, ठीक है, क्योंकि अब ये इतना क्या एरिया कवर करा उसने, ड्राई एरिया। अब जब जमीन के ऊपर छोड़ के जाएगी तो पानी थोड़ी ना रहेगा उसमें, समुद्र के ऊपर से आ रही थी तब तो पानी लेके आ रही थी वो विंड्स, ठीक है। तो सिंपल सा पॉइंट ही बताया गया है, क्या देखने को मिला है, डिक्लाइनिंग ट्रेंड देखने को मिला है मानसूनल रेनफॉल में with increasing distance from the sea. जैसे जैसे आप समुद्र से दूर होते जाओगे पानी कम होते जाएगा, ठीक है, पानी जो मानसूनल रेन होती है वो अमाउंट जो है वो कम होते चले जाएगा, ठीक है। यहां पे वही बताया गया है, Kolkata receives 119 centimetre during the south west monsoon period, Patna 105, Allahabad 76 and Delhi 56 centimetre annually. तो
ये इस तरह से बताएगा। जैसे आप देखोगे कहां पे ज्यादा बता रहे हैं, कोलकाता जो है तो 119 सेंटीमीटर, फिर अंदर जाते जाओगे अगर आप साउथ वेस्ट मानसून से अगर देखा जाए तो पटना में 105 सेंटीमीटर, पटना से और अंदर जाओगे इलाहाबाद में और कम, दिल्ली में और कम, ठीक है। तो ये डिक्लाइनिंग ट्रेंड जो है वो हवा में बात नहीं कर रहे हैं हम, एग्जाम्पल है हमारे पास में, क्लियर है। तो ये तीन पॉइंट हो गए, तीनों पॉइंट आपको तीन कैरेक्टरिस्टिक समझ में आए कि हाँ क्या कैरेक्टरिस्टिक है मानसून के। चौथा पॉइंट देखो, इस पॉइंट को समझना अच्छे से, क्या कि the monsoon rainfall rains occur in wet spell of uh, of few days duration at a time। मतलब आप देखते हो मानसून रेन ऐसा नहीं है कि एक बार आ गए, जुलाई में अगर मानसून आ गया तो वो बरसते ही रहेगा, सितंबर तक बंद ही नहीं होगा, ठीक है, इस तरह से नहीं होती ना चीजें। क्या होता है आप देखोगे कि एक हफ्ता गिर गया, एक हफ्ते के बाद में क्या हो जाता है, पानी खुल जाता है। हम कहते हैं ना मौसम साफ हो गया, पानी खुल गया, इन द सेंस कि अब वहां पे बारिश नहीं हो रही। ड्राई स्पेल्स भी होते हैं बीच बीच में, वेट स्पेल और ड्राई स्पेल होते हैं। तो जो बीच बीच में रुक, रुकावटें आती है या फिर कह सकते हैं बीच बीच में जो पानी बंद होता है वो क्या होते हैं, ब्रेक्स होते हैं। तो interspread with rainless interval known as breaks. तो मानसून का एक जो कैरेक्टरिस्टिक, मानसून का एक मानसूनल रेनफॉल का जो एक फीचर हो गया, तो वो क्या है कि monsoonal rain have breaks in them, ठीक है। तो जितनी भी बारिश होने वाली है उसमें क्या रहने वाले हैं, ब्रेक्स रहने वाले हैं, क्लियर है। तो जो ड्राई स्पेल का पीरियड रहने वाला है एक, उसे ब्रेक्स कहते हैं हम, क्लियर है। अभी आप सवाल पूछ सकते हो यहाँ पे क्यों ब्रेक्स होते हैं, तो ये हमने क्या करा है, ये स्पेसिफिकली पहले भी पढ़ चुके हैं टॉपिक में, इसी चैप्टर में हमने पढ़ा है। क्या पढ़ा इसी चैप्टर में हमने देखा कि जिस तरह से आप नेचर अगर पढ़ते हो इंडियन मानसून का, तो इंडियन मानसून के नेचर में आपको समझ में आता है कि ब्रेक्स होते हैं इंडियन मानसून में, ठीक है। ड्राई स्पेल जो होते हैं वो ब्रेक्स कहलाते हैं। तो ब्रेक्स क्यों होते हैं वहां पे भी बताया था, यहाँ पे थोड़ा सा और रिलेट कर लो। क्या, due to cyclonic depression mainly formed at head of Bay of Bengal and their crossing into the mainland their passage. अब देखो, हाँ यहां पे चीज समझने वाली है क्या कि जो साइक्लोनिक डिप्रेशंस यहां पे डेवलप होते हैं, ठीक है, ट्रॉपिकल साइक्लोन्स जो बनते हैं कहां पे, जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स बनते हैं बे ऑफ बंगाल में, पहले डिस्कस कर चुके हैं हम इस चीज को। तो are mainly formed at the head of Bay of Bengal and they are crossing into mainland. Crossing into mainland क्या है, अंदर की तरफ आते हैं वो, ठीक। अब अंदर की तरफ आने से फर्क क्या पड़ता है, जब ये यहां पे जो साइक्लोन डेवलप हुए हैं कहां पे, लो प्रेशर एरिया पे जैसे देखेंगे ओशियन के ऊपर, ये कहां करेंगे, ये जब लैंड कर जाएंगे, लैंड कर जाएंगे इन द सेंस कि जब ये जमीन पे पहुंच जाएंगे साइक्लोन, तो अब क्या है, समुद्र से तो उन्हें मॉइस्चर मिल रहा था, जमीन से क्या है मॉइस्चर थोड़ी ना मिलेगा, समझ रहे हो मेरी बात को, जमीन से उन्हें इवापोरेशन नहीं होगा ना, जमीन पे काई का इवापोरेशन, मॉइस्चर नहीं मिलेगा। तो उस समय पे जो रेनफॉल, जो रेनफॉल कहां हो रही थी, जो रेनफॉल साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस के कारण या फिर कह सकते हो जो साइक्लोनिक डिप्रेशन क्रिएट जो है, तो उस कारण से जो रेनफॉल होती थी वो रेनफॉल अब नहीं हो पाएगी, और रेनफॉल नहीं होगी तो ब्रेक मिल जाएगा। अब देखो यहाँ पे देयर पैसेज जो लिखा तो उसका मतलब ये भी है कि पहली चीज तो ये है कि साइक्लोन कितने मजबूत है, किस किस लेवल पे उसकी मतलब इंटेंसिटी क्या है, किस इंटेंसिटी के साइक्लोन है वो इंपैक्ट क्रिएट करने वाले हैं। साथ ही साथ एक और इंपॉर्टेंट चीज क्या हो जाती है, उनका पैसेज, उनका रास्ता किधर से, रूट कहां है। अगर मान लो एकदम नदर्न कोस्ट पे आ रहे हैं, ईस्टर्न कोस्ट के नॉर्थ में अगर आ रहे हैं, तो वो यहां पे ये जो
उड़ीसा वाला एरिया है, उड़ीसा वेस्ट बंगाल वाला एरिया, वहां ज्यादा डिस्ट्रक्शन मचाएंगे। फिर अगर थोड़ा सा सदर्न पार्ट, पार्ट पे आ रहे तो तमिलनाडु आंध्र प्रदेश वाले पार्ट पे डिस्ट्रक्शन मचाएंगे, या फिर यहां बारिश होने वाली है। तो मानसूनल रेनफॉल जो है, ऐसे समअप करो इस पॉइंट को, वो क्या है, उसमें आपको क्या देखने को मिलेगा, वेट और ड्राई स्पेल देखने को मिलेंगे, जिन्हें बीच में जो ड्राई स्पेल होते हैं उसे ब्रेक्स कहा जाता है। और ये जो ब्रेक्स हैं, तो इन ब्रेक्स के कारण क्या है, कारण वो मैंने आपको बता दिया कि ये जो साइक्लोनिक डिप्रेशंस क्रिएट होते हैं, तो जब वो लैंडमास पे आ जाते हैं तो उस कारण से क्या होता है, वहां पे हम नीचे मॉइस्चर नहीं मिलेगा तो वो एक ब्रेक हो जाएगा। साथ ही साथ आपने दो रीजन वहां भी पढ़े थे, कहां पढ़े थे, जब हम ब्रेक्स इन मानसून पढ़ रहे थे, ठीक है, specifically nature of Indian monsoon वाला जो टॉपिक पढ़ा था तो उसमें आपको मैंने बताया था। तो वहां से एक पॉइंट ये भी था ना, frequency of rain bearing storm along troughs monsoon trough और आईटीसीजेड। तो ये जो आईटीसीजेड है, आईटीसीजेड, आईटीसीजेड जो पूरा मानसून ट्रफ क्रिएट करता है, तो उसमें कितना कंटिन्यूसली रेन बियरिंग स्टॉर्म्स आ रही है। अगर हवाएं नहीं आएंगी जिनके अंदर मॉइस्चर है तो सूखा रहना ही है, दिखती बात है। आईटीसीजेड लो प्रेशर देते जाएगा और वो सूखी हवाएं क्या होते चले जाएगी, ऊपर चले जाएगी, ठीक। तो उस सेंस में क्या है, ये दो फैक्टर हैं, इन्हें ध्यान रखना है आपको। अगली चीज क्या है, determine the spatial distribution of rainfall. तो ये जो आप देख रहे हो स्पेटियल डिस्ट्रीब्यूशन मतलब क्या है कि spread over space and time, time और स्पेस के ऊपर जो फैला हुआ है। तो आप देखते हैं क्या कि मानसून जो है तो वो अलग-अलग जगह पे अलग-अलग टाइम पीरियड में आता है। मानसूनल रेनफॉल जो है वो अलग-अलग जगह पे अलग-अलग पार्ट्स, अलग-अलग कंट्री के पार्ट में अलग-अलग टाइम पीरियड में आ रही है, और वो क्या है उसमें बीच में आपको ब्रेक्स देखने को मिलेंगे। ये कैरेक्टरिस्टिक हो गई किसकी, ये कैरेक्टरिस्टिक हो गई मानसूनल रेनफॉल की। आगे क्या है, आगे देखें अगर हम पांचवा पॉइंट, तो the summer rainfall comes in a heavy downpour leading to considerable runoff and soil erosion. इस पॉइंट को अच्छे से समझिए हम। आपने ये देखा होगा, ऑब्जर्व किया होगा कि जब बर्स्ट ऑफ मानसून होने से पहले, मतलब मानसून पूरी तरह से जब नहीं आता देश में, उससे पहले जो पहली बारिश रहती है, तो ये जो पहली बारिश रहती है, इसे मतलब जैसे समर रेनफॉल लिखा है, समर रेनफॉल से वो ये बताना चाह रहे हैं कि monsoon season, south west monsoon winds जो आई है और जो पहला डाउनपोर देखने को मिल रहा है आपको, जो पहली बारिश देखने को मिल रही है, घनघोर बारिश जो होती है, तो उसमें क्या होता है, उसमें आप देखोगे टेम्परेचर गिरता है ड्रास्टिकली, वहां तक ठीक है, लेकिन टेम्परेचर गिरने के साथ साथ में आप ये देखेंगे कि उस समय पे धूल मिट्टी बहुत रहता है एनवायरनमेंट में, क्योंकि गर्मियों में सॉइल पूरी क्या हो जाती है, ब्रेकअप हो जाती है, टूट सी जाती है, डस्ट उड़ रही है सारी चीजें, ठीक है। सरफेस सॉइल जो है तो वो लूज है अभी, अब जब बारिश बहुत तेजी से होगी तो सरफेस सॉइल बह जाती है, ठीक है। तो ये एक कैरेक्टरिस्टिक हो गया मानसूनल रेनफॉल का, क्या कि this rainfall is leading to the considerable run off and soil erosion. ऊपर का पानी बह जाता है, वो अपने साथ मिट्टी भी बहा के ले जाता है। एक कैरेक्टरिस्टिक ये भी हो गया। आगे क्या है, व्हाट्स नेक्स्ट, तो देखो monsoons play a vital role in agrarian economy of India. India की इकोनॉमी जो है, most of you know that Near about 49% of our population is engaged in agricultural sector. ठीक है, लगभग लगभग उनपचास प्रतिशत हमारे देश की जो जनसंख्या है वो खेती बाड़ी के काम से जुड़ी हुई है। अब देखो इतने सारे लोग जब अब खेती से जुड़े हुए हैं तो खेती कब होगी? दिखती बात है अगर पानी होगा तो फसल होगी, फसल होगी तो किसान के पास पैसा होगा, और पैसा होगा तभी इकोनॉमी चलेगी। ये जो एग्रेरियन इकोनॉमी लिखा है ना, एग्रेरियन इकोनॉमी, इसका मतलब ये है कि हमारी इकोनॉमी एक एग्रीकल्चरल इकोनॉमी है, जहां पे आप देख रहे हैं कि जब लगभग लगभग पचास प्रतिशत आपकी देश की जनता जिस सेक्टर में काम कर रही है, और वो सेक्टर कौन चला रहा है, उस पूरे के पूरे सेक्टर को, मतलब एग्रीकल्चरल सेक्टर को रेनफॉल गवर्न कर रही है। एक साल बारिश नहीं होती है तो हम क्या देखते हैं, हमें देखते हैं कि सारे किसान क्या हैं, सारे किसानों के हाथ टाइट हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि फसल नहीं हुई ना, या फिर फसल बहुत, बारिश बहुत ज्यादा भी होगी तो फसल खराब हो गई। तो अब क्या है, फसल खराब हो गई तो अब क्या है, पैसे की दिक्कत रहने वाली है। अब उनके पास पैसा नहीं होगा तो मार्केट में कहां से पैसा आएगा, ये बताओ। ठीक, तो उसी सेंस में आपने ये भी सुना होगा, जैसे न्यूज़पेपर न्यूज़पेपर में या फिर आपने यूं ही आम आजू बाजू कहीं सुना होगा क्या कि इस साल मानसून अच्छा रहा है, मतलब देश की इकोनॉमिक ग्रोथ क्या होने वाली, ज्यादा होने वाली है। तो ऐसा क्यों? देखो इकोनॉमी और मानसून में क्या रिलेशन है, रिलेशन सिंपल सा यहाँ पे सेट कर दिया है कि मानसून अच्छा होगा, फसल अच्छी होगी, किसान जो है जो कि एक पॉपुलेशन का एक बड़ा हिस्सा है, उनके पास पैसा आएगा तो वो अपना पैसा दिखती बात है इकोनॉमी में खर्च करेंगे, जिससे हमें फायदा मिलेगा, हमारी इकोनॉमी को फायदा मिलेगा। ठीक है, अब देखो क्या, तो over three fourth of the total rain in country is received during the south west monsoon season. अब यहां पे ये भी देख लो, अब जब पानी इतना ज्यादा जरूरी है, पानी जब इतना जरूरी है तो हमारे को जो थ्री फोर्थ हमारा टोटल रेन है, ठीक है, देश में, वो कहां से मिल रहा है आपको, is received during the south west monsoon season. तो साउथ वेस्ट मानसून जब आता है तब हमें बारिश मिलती है। ठीक है, ये हो गया। अब अगला क्या है, अगला देखो, its spatial distribution is also uneven which ranges from 12 centimetre to more than 250 centimetre. अब क्या होता है, आप देखेंगे कि monsoon is distributed over the space and time. ठीक है, स्पेटियल डिस्ट्रीब्यूशन है कि हाँ राजस्थान में भी बारिश हो रही है, ठीक है, उत्तर प्रदेश में भी बारिश हो रही है, वेस्टर्न हिमालयाज में भी बारिश हो रही है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में भी बारिश हो रही है, बारिश सब जगह हो रही है। लेकिन आपने क्या देखा कि ये जो स्पेटियल डिस्ट्रीब्यूशन है ये भी अनइवन है। राजस्थान में जिस अमाउंट में बारिश होने वाली है, ठीक उसी अमाउंट में बारिश मेघालय में नहीं होगी। ठीक, तो वही बताया गया कि अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन है which ranges from 12 centimetre to more than 250 centimetre. कहीं 12 सेंटीमीटर भी होगी बारिश, कहीं 250 सेंटीमीटर भी होगी बारिश, बारिश है ये तो। व्हाट्स नेक्स्ट, तो अगला अगला कैरेक्टरिस्टिक अगर हम देखें तो वो क्या है, the beginning of the rain sometime is considerably delayed, कभी कभी लेट भी हो जाती है, ओवर द होल पार्ट और ओवर द होल और a part of the country. तो यहां पे ये बताया गया है कि आप देखते हो न्यूज रिपोर्टर्स अधिकतर बताते हैं इस चीज को, ठीक है, क्या बताते हैं कि इस बार मानसून इतनी तारीख को आ गया, इस बार मानसून डिले हो गया, ये सारी चीजें हो गई है। तो अब ये जो मानसून डिले हो रहा है, तो अब आप पुराने पॉइंट जितने भी पढ़े उनसे कनेक्ट कर लो। मानसून डिला डिले होगा तो क्या होगा कि एग्रेरियन इकोनॉमी जो है हमारी, तो हमारे एग्रीकल्चरल सेक्टर पर उसका इंपैक्ट दिखती बात है आपको फील होगा। फिर उसके बाद में अगर आप जैसे देखोगे दूसरी चीजें, तो टेम्परेचर क्या रहेगा, रिलेटिवली एक ज्यादा लंबे समय तक तेज रहेगा, तो उसमें लोगों को समस्याएं होगी बहुत सारी, फसलों को दिक्कतें होने वाली है, स्पीशीज को दिक्कतें होने वाली है। तो इस सेंस में क्या है कि मानसून जो होता है तो कभी-कभी क्या होता है, डिले भी हो जाता है, कंसिडरेबली डिले भी हो जाता है कहीं कंट्री के एक पार्ट में या कि पूरी की पूरी कंट्री में। अब इसके पीछे का वाई अभी पढ़ेंगे हम, रुक जाओ। फिर एक और चीज क्या है, the rain, the rain sometimes and considerably earlier. तो अब कभी-कभी क्या होता है कि जो टाइम पीरियड तक जाना चाहिए, सितंबर अक्टूबर तक जैसे, मानसून जो है रिट्रीट कर जाना चाहिए, लेकिन आप देखोगे कि अगस्त में ही बारिश होना बंद हो जाती है। तो यहां पे भी एक दिक्कत हो जाती है, the rain sometimes and considerably earlier than usual, जो नॉर्मली होना चाहिए उससे पहले रेन खत्म हो गई, तो इसका भी इंपैक्ट है, causing great damage to standing crops and making the sowing of winter crops difficult. मतलब अभी जो फसल खड़ी है, मान लो धान की फसल, उसे तो पानी चाहिए था लेकिन पानी चले गया, अब पानी चले गया, अब कहां से लाओगे पानी, वापस बुलाने से तो रहे कि आ जाओ साउथ वेस्ट मानसून। तो उस सेंस में क्या है कि यहां पे कभी-कभी एक कैरेक्टरिस्टिक ये भी है मानसूनल रेनफॉल की कि ये देर से आता है, जल्दी चले जाता है, ठीक है। तो उसके चलते क्या होता है, उसके चलते हमें, अ, इंपैक्ट्स फील होते हैं, हमें, अ, नेगेटिवली क्या करना पड़ता है, सफर करना पड़ता है। कहां पे, तो हमारी क्रॉप्स को, अ, जो स्टैंडिंग क्रॉप्स है उन्हें तो पानी की कमी हो ही जाती है, साथ ही साथ जो आप विंटर क्रॉप्स ग्रो करने वाले हो, मतलब आप जो राबी सीजन में क्रॉप्स ग्रो करने वाले हो ना, अब देखो, अ, खारिफ सीजन की क्रॉप्स को तो आपने क्या दे दिया कि जो साउथ वेस्ट मानसून आया था उससे पानी मिल गया, राबी सीजन की क्रॉप्स को पानी कहां से मिलेगा, क्यों? क्योंकि उस समय पे तो कोई साउथ वेस्ट मानसून है ही नहीं, तो हम डिपेंडेंट रहते हैं कि साउथ वेस्ट मानसून अच्छी तरह से गिर जाए ताकि जो तालाब हैं, ताकि जो ग्राउंड, अ, ग्राउंड वाटर टेबल है वो क्या हो जाए, ऊपर उठ जाए। लेकिन अगर पानी नहीं होगा तो जो आगे आने वाली क्रॉप्स है उनको भी दिक्कत होती है। और यहां पे एक बड़ा इंपैक्ट जो रहता है ना, ये डिले होने वाला या फिर जल्दी जाने वाला, ज्यादा बारिश का कम बारिश का, तो ये होता है अलीनो का। अलीनो भी एक इंपैक्ट क्रिएट करता है, ध्यान रहेगा ये पॉइंट, अलीनो हमने डिस्कस किया है। अब लास्ट में जो हम सीजन पढ़ने वाले हैं वो कौन सा है, सीजन ऑफ रिट्रीटिंग मानसून। मतलब जो मानसून आया था वो जाएगा, मेहमान आते हैं तो वापस जाते हैं ना, वैसे तो ना घर में ही रहने लगते हैं। तो उसी तरह से हमारे यहाँ जो एक सीजन साउथ वेस्ट, अ, कह सकते हैं, साउथ वेस्ट विंड्स जो आई थी, वो विंड्स मानसून सीजन जो लेके आई थी, जो बारिश लेके आई थी, जिसे रेनी सीजन कहते हैं, अब वो रिट्रीट करता है। तो स्पेसिफिकली उस सीजन को हम क्या करने वाले हैं इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, क्योंकि, अ, रिट्रीटिंग मानसून के बाद में वापस से क्या आ जाएंगे, विंटर्स आ जाएंगे, कोल्ड वेदर सीजन आ जाएगा, ठीक है। तो जो बीच का पीरियड है कौन सा वाला, the months of October and November are known for retreating monsoon. ये जो महीने होते हैं इन्हें रिट्रीटिंग मानसून के लिए जाना जाता है, मतलब पानी जो बारिश हो रही थी वो लौट के वापस जा रहा है। अब ठीक रहेगा, यहां तक ध्यान रहेगी चीजें। अब देखो सवाल ये आता है कि यही महीने क्यों रिट्रीटिंग मानसून के, मतलब इन्हीं इसी टाइम पीरियड में रिट्रीटिंग मानसून वाला सीजन क्यों हम फील करते हैं, क्यों रिट्रीटिंग मानसून को कहा जाता है कि It is being observed in the months of October and November. तो उसके पीछे कारण है। कारण क्या है? कारण ये रहे सारे। अब देखो, पढ़ेंगे, पढ़ के करेंगे क्योंकि बुक का कंटेंट है सारा, लेकिन उसके पहले मैं आपको एक ब्रॉड आउटलाइन समझा देता हूं। मैंने आपको सारी चीजें बताई थी कि जो भी सीजन्स हो रहे हैं वो कैसे हो रहे हैं। सीजन्स का पूरा होना या नहीं होना डिपेंड करता है प्रेशर बेल्ट्स के ऊपर, विंड्स के ऊपर डिपेंड करता है, सोलर इंसुलेशन के ऊपर डिपेंड करता है। तो अब यहां पे क्या हो रहा है कि अक्टूबर नवंबर वाला जो टाइम पीरियड है, तो अब अगर इसे समझेंगे तो सितंबर के बाद से ही साउथवर्ड मूवमेंट होने लगती है सन की। वही वाली चीज कि सन कहीं मूव नहीं कर रहा है, अर्थ का रोटेशन ऐसा होता है कि अब जो सोलर इंसुलेशन है तो सितंबर के बाद से ही धीरे धीरे सोलर इंसुलेशन कहां होने लगती है, साउथ में होने लगती है। मतलब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से अब ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन की तरफ जाने लगती है सोलर इंसुलेशन। आईटीसीजेड भी क्या होने लगेगा, शिफ्ट होने लगेगा। और ये जो मूवमेंट हो रही है तो ultimate source of energy on earth is sun, ये यहां तक किसी प्रकार का डाउट है नहीं है, ठीक है। सोलर इंसुलेशन से ही सब कुछ हो रहा है। अब वो सोलर इंसुलेशन क्या कहा जा रहा है आपसे कि वो solar insulation, uh, tropic of Cancer से नीचे tropic of Capricorn southern hemisphere में चले जाएगी, प्रेशर बेल्ट शिफ्ट हो जाएंगे, प्रेशर बेल्ट शिफ्ट होंगे, विंड्स की मूवमेंट शिफ्ट हो जाएगी। विंड्स की मूवमेंट शिफ्ट होगी तो उससे जो इंपैक्ट हो रहे थे, विंड्स के कारण ही तो मानसून आ रहा था, विंड्स के कारण ही कोल्ड वेदर सीजन आता है, विंड्स के कारण ही हॉट वेदर सीजन आता है। तो अब क्या होने वाला है, पूरा सीजन फिर से चेंज होने वाला है। तो यहां पे रिट्रीटिंग मानसून में क्या होता है, कहां क्या पोजीशन रहती है, वो मैं आपको समझा देता हूं। तो the south west monsoon becomes weak. इस टाइम पीरियड में जो साउथ वेस्ट मानसून आ रहा था, ये जो साउथ वेस्ट मानसून आ रहा था ये कमजोर बन गया। कमजोर क्यों बन गया? क्योंकि आप देखोगे तो ये विंड जो जिस इंटेंसिटी से फ्लो कर रही थी, क्यों फ्लो कर रही थी? क्योंकि यहां लो प्रेशर था। अब वो लो प्रेशर कहां गया? गायब। क्यों? क्योंकि सन इधर मूव कर गया ना साउथ में, अब वो लो प्रेशर कम हो रहा है, तो जिस इंटेंसिटी से ये विंड्स इधर अट्रैक्ट हो रही थी, अब उस इंटेंसिटी से विंड्स अट्रैक्ट नहीं होगी। आया ना समझ में आता? फिर अगली चीज क्या हो रही है, as the low pressure trough of Ganga plain start moving southward. तो ये इसी कारण हो रहा है कि लो प्रेशर ट्रफ जो था यहाँ पे आईटीसीजेड जो था, आईटीसीजेड जो गंगा प्लेन पे था, जो अट्रैक्ट कर रहा था विंड्स को, साउथ वेस्ट विंड्स को, वो क्या होने लगा, वीक होने लगा। ये ध्यान रहेगा, वो वीक होने लगा। अगली चीज क्या है, the southward march of sun, ITCZ, ITCZ. अब जब लो प्रेशर बेल्ट नीचे जा रहे हैं, आईटीसीजेड भी नीचे जा रहा है, तो इसी कारण से हम क्या कहते हैं कि प्रेशर कंडीशंस चेंज हो जाएंगी। और जो साउथ वेस्ट मानसून आया था, एक जो सीजन हमने ये पढ़ा था, ये वाला सीजन सिर्फ ऐसी विंड्स जो चल रही थी साउथ वेस्ट, उसी कारण से आया था। अब जब विंड्स ही क्या हो जाएंगी, रिवर्स हो जाएंगी, तो सीजन भी चले गया, सीजन भी चले गया, मतलब जो मानसून आया था वो मानसून अब रिट्रीट कर जाएगा, ठीक है। तो ये सिंपल सा हमने इसको क्या कर दिया, एक्सप्लेन कर दिया है आपको। अब इसे ही क्या कहा जाता है, विड्रॉल ऑफ मानसून भी कहा जाता है कि मानसून अब विड्रॉ कर रहा है कंट्री से। आया था, सब कुछ क्या कर गया, एक तरह से देखा जाए तो, अ, जलाशय भर गए, पूरे तालाबों में पानी आ गया, नदियों में पानी आ गया, बाढ़ आ गई, सब कुछ आ गया, लेकिन अब वो रिट्रीट करेगा। जितना प्रेसिपिटेशन करना था उतना प्रेसिपिटेशन कर दिया। विड्रॉल ऑफ मानसून, अब विड्रॉल ऑफ मानसून को समझना अच्छे से कि वो विड्रॉ कैसे करता है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा डायग्रामेटिकली समझ लो कि पहले क्या सिचुएशन थी कि आईटीसीजेड यहां हुआ करता था, तो आप देख लो ये विंड्स ऐसे चल रही थी, इक्वेटर से टर्न लेके जो
South, south east trade winds थी वो इस तरह से साउथ वेस्टर्ली फ्लो करने लगती है, वो पानी लेके आती थी क्योंकि आईटीसीजेड यहाँ पे अट्रैक्ट करता था। अब क्या हो रहा है नीचे अगर आप देखेंगे तो, अ, आईटीसीजेड कहाँ चले गया, सदर्न इंडिया में चले, वो सदर्न हेमिस्फीयर में चले गया। तो जिसके चलते अब यहाँ पे क्या हाई प्रेशर बनेगा, अभी आगे बताऊंगा मैं आपको, और इधर लो प्रेशर बनेगा। तो अब विंड्स ऐसे रिट्रीट करने लगेगी, तो ये विंड्स जो मानसून ला रही थी वही विंड्स, विंड्स अब वापस रिट्रीट कर जाएगी, सिंपल। तो ये देख लो आप, ये यहाँ पे भी डायग्रामेटिकली इस चीज को डिपिक्ट किया गया है कि रिट्रीटिंग मानसून में किस तरह से विंड्स हमारा देश छोड़ के जा रही है, बाय बोलो इन्हें। क्लियर है, ये हो गया। अब आगे देखें कि विड्रॉ किस तरह से करता है। ऐसा थोड़ी ना कि रात में हम सोए थे, सुबह सो के उठा देखा तो सारी मानसून विंड्स चले गई है, वो ग्रेजुअली क्या करती है, विड्रॉ करती है। तो यहां पे वही चीज बताई गई है, विड्रॉल समझते हैं। इस पे स्पेसिफिक क्वेश्चन आ सकता है आप लोगों का कि विड्रॉल को एक्सप्लेन करो, how monsoon gets withdraw from the from the Indian subcontinent, Indian subcontinent से मानसून कैसे विड्रॉ होता है, एक्सप्लेन करो। तो ये पूरे मानसून की प्रोसेसेस है, ठीक है। इसमें आप अभी जो पहले बताया मैं, मैंने आपको, वो भी आप लिख सकते हैं कि these are the reasons. ITCZ southward shift हो गया, लो प्रेशर कंडीशन क्या हो गई, नीचे की तरफ लो प्रेशर कंडीशन जो है वो भी क्या हो जाती है, वीक हो जाती है। और साथ ही साथ में लिख देना कि प्रेशर बेल्ट्स भी साउथ में शिफ्ट होने लगते हैं, वो आपने कॉजेस लिख दिए। अब वो कैसे विड्रॉ करता है वो देखो यहाँ पे। तो the monsoon retreats from the western Rajasthan by first week of September. First week of September के आसपास ये जो आप देखोगे अरेबियन सी की, ये वाली जो ब्रांच थी जो काठियावाड़ वगैरह होते हुए जाती थी, तो ये वाली ब्रांच रिट्रीट करना स्टार्ट करती है फर्स्ट सितंबर के आसपास। यहां से आप जैसे देखेंगे तो वेस्टर्न पार्ट जो है हमारा एकदम राजस्थान वाला, वहां से विड्रू कर जाता है। फिर क्या है, it, it withdraws from Rajasthan, Gujarat, western Ganga plain at the central highlands by end of this month. तो अब ये पूरे एरिया में धीरे धीरे क्या होना, होना स्टार्ट होता है। तो सितंबर का जो पूरा महीना रहता है, तो आप कह सकते हो कि नॉर्थ वेस्ट और जो वेस्टर्न पार्ट है, ठीक है, बेसिकली नॉर्थ वेस्ट ही कहें तो ज्यादा सही रहेगा, तो नॉर्थ वेस्ट वाले पार्ट से पूरा का पूरा विड्रॉ कर जाता है मानसून। मानसून नॉर्थ वेस्ट वाले पार्ट से विड्रॉ कर गया। फिर क्या हो रहा है देखो अब यहाँ पे, by the beginning of October the low pressure cover, the low pressure covers northern part of Bay of Bengal and by early November it moves over Karnataka and Tamil Nadu. अब क्या होता है देखो, तो यहाँ पे अब कहां पहुंच गए हो आप, आप पहुंच गए अक्टूबर में। अब अक्टूबर होते होते क्या है कि ये जो लो प्रेशर था नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से नीचे की तरफ शिफ्ट होते चले जाएगा। बे ऑफ बंगाल पे अब प्रेशर आ गया, मतलब क्या है कि यहां से मानसून विड्रॉ कर गया है, ठीक है। Low pressure Bay of Bengal पे, तो आप बोलोगे सर बे ऑफ बंगाल पे तो इवापोरेशन होगा, हाँ यहां पे इवापोरेशन हो रहा है बे ऑफ बंगाल पे, ध्यान रखना ये जो रिट्रीटिंग मानसून है तो ये जाते जाते भी इवापोरेशन लेके जा रही है। बोल रहे थे कि बे ऑफ बंगाल में हम जितनी बारिश करवा के गए उतनी वापस तो ले लें, तो वो यहां से क्या करती है, इवापोरेशन हो जाता है। अब इवापोरेशन हो रहा है, देखो समझना यहां पे जब आईटीसीजेड रहेगा ना उसका एक इंपैक्ट आएगा अभी साइक्लोन वाला, समझाऊंगा आगे। तो अब यहां से विड्रॉ करने लगा वो धीरे धीरे, ठीक है, बाहर आने लगा कौन, मानसून, मानसूनल विंड्स जो है, मानसूनल विंड्स नहीं कहेंगे हम, रिट्रीटिंग मानसून विंड्स कहेंगे, ज्यादा सही रहेगा, ठीक है। इनका डायरेक्शन क्या रहेगा, नॉर्थ ईस्टर्न विंड्स। तो ये नॉर्थ ईस्टर्न विंड्स क्या करने लगी, रिट्रीट करने लगी है।
अक्टूबर से ऊपर से रिट्रीट करना स्टार्ट करती है, अक्टूबर में बे ऑफ बंगाल पे पहुंच जाती है इनिशियली, फिर वो नीचे आते आते क्या है नवंबर तक, नवंबर तक by, by early November it moves over Karnataka and Tamil Nadu, ठीक है, तो कर्नाटका तमिलनाडु तक वो पहुंच जाती है। आगे क्या है, by the middle of December the centre of low pressure is completely removed from the peninsula. और मिडिल ऑफ दिसंबर, 15 दिसंबर के आसपास आसपास क्या होता है कि जो नीचे वाला एरिया है यहां से भी पूरी तरह से मानसून विंड्स जो है वो विड्रॉ कर जाती है, बाहर निकल जाती है। ये पूरा प्रोसेस मैंने आपको समझा दिया कि इस तरह से क्या होता है मानसून जो है ग्रेजुअली, ठीक है, अब्रप्टली ऐसा नहीं कि एकदम से सारा मानसून चले जाता है, ग्रेजुअली मानसून इस तरह से बाहर की तरफ विड्रॉ कर जाता है हमारी कंट्री से। यहां तक चीजें क्लियर है। अब आगे देखो, आगे क्या है, the retreating south west monsoon, ये जो साउथ वेस्ट मानसून आया था, ठीक है, अब ये रिट्रीट करके जा रहा है वापस, अगर जैसे देखा जाए ये, तो जो रिट्रीटिंग साउथ वेस्ट मानसून है, ठीक है, तो इस समय पे एटमॉस्फेरिक कंडीशंस कैसी देखने को मिलती है हमें, तो clear skies and rise in temperature. अब बोलोगे सर क्लियर स्काई और राइज इन टेम्परेचर दोनों समझाओ हमें, तो आपने क्या ऑब्जर्व किया होगा कि अक्टूबर का जो महीना रहता है आसपास, तो वहां पे आपको क्या देखने को मिलता है कि बारिश कम हो गई है। क्यों बारिश कम हो गई है? क्योंकि आप अगर जैसे देखेंगे तो ये जो साउथ वेस्ट मानसून विंड्स आ रही थी, अब ये नहीं आ रही है, तो बारिश नहीं हो रही है ना। अब बारिश नहीं हो रही है, क्यों नहीं आ रही है अब? क्योंकि अब ये रिट्रीट कर रही है, वापस जा रही है। तो उस समय पे क्या है, अब आप देखेंगे बारिश हो नहीं रही है, तो उस कारण से जो मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस था वो पानी का वाला कम हो गया। साथ ही साथ क्या हो रहा है कि सोलर रेज, सोलर इंसुलेशन जो है, तो अब वो नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहा था ना सितंबर के बाद से ही, तो धीरे से आप क्या देखेंगे सितंबर के बाद से अगर आप देखेंगे तो जब मानसून रिट्रीट कर रहा है, अक्टूबर नवंबर वाला जो टाइम पीरियड रहेगा, तो उसमें ये पेनिनसुला पार्ट का, ठीक है, सेंट्रल हाईलैंड्स का टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ते जाएगा, क्योंकि सन अब नीचे नीचे की तरफ शिफ्ट कर रहा है, तो वो जहां जहां से होते जा रहा है वहां टेम्परेचर बढ़ते हुए जा रहा है, ठीक। ये साउथवर्ड मूवमेंट ऑफ सन, साथ ही साथ में क्या है जो मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस हो रहा था किसका, रेनफॉल का, जो टेम्परेचर को मॉडरेट करके रखती थी, अब क्योंकि बारिश हो नहीं रही है। साथ ही में इसी के सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या हो गया, लैंड इज स्टिल मॉइस्ट। अब क्या होता है, जमीन जो है, तो जमीन तो क्योंकि बारिश तो हुई थी पहले, एक महीने पहले अगर बारिश हुई थी तो जमीन में नमी है बहुत ज्यादा, अभी गीली है जमीन। अब जो गीली मिट्टी, टेम्परेचर बढ़ गया, बारिश हो नहीं रही है, ठीक है, समझ रहे हो ना, बारिश हो नहीं रही, क्लाउड्स भी नहीं है, तो अब आप क्या देखोगे जितनी भी सोलर इंसुलेशन आ रही है तो डायरेक्ट चुभती हुई आ रही है एकदम। सोलर इंसुलेशन उतनी स्ट्रांग नहीं है जितनी जैसे हम देखेंगे कि गर्मियों में रहती है, लेकिन सोलर इंसुलेशन है। फिर क्या है अगली चीज, टेम्परेचर भी है। टेम्परेचर होने के साथ साथ में क्या है, मिट्टी भी गीली है। ये मैंने सारे फैक्टर्स आपको समझा दिए क्यों, सन की मूवमेंट के कारण। अब जब मिट्टी गीली है तो क्या होता है इस टाइम पे, owing to the conditions of high temperature and humidity, अब आपको क्या लगेगा, आपको बहुत ज्यादा टेम्परेचर हार्ड हो जाएगा, ठीक है, मतलब आ, मतलब टेम्परेचर
अगर आप डिग्री सेल्सियस में देखोगे उतना ज्यादा नहीं रहेगा, लेकिन आपको फील ऐसा होगा जैसे बहुत ज्यादा गर्मी है। गर्मी के साथ में सबसे ज्यादा क्या फील होगा, उमस, ठीक है, ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी ऐसे फील होगी आपको कि आपने देखा होगा कि बारिश खत्म होती है और बारिश खत्म होने के जस्ट बाद में अगर मान लो सूर्य निकल आता है, मतलब, अ, सूरज की रोशनी तेजी से निकल आई है और बारिश अभी हुई है बस, तो आप बोलोगे सर वहां पे रेनबो बनेगा। रेनबो तो बनेगा ही बनेगा, लेकिन उसी के साथ साथ आप ये भी फील करो कि गर्मी चुभ रही है आपको, ठीक। तो वो जो अक्टूबर में उस तरह की जो गर्मी लगती है ना, वो अक्टूबर हीट वाला फिनोमिना होता है, उसे अक्टूबर हीट कहा जाता है। तो owing to the conditions of high temperature and humidity the weather becomes rather oppressive, बहुत ऑप्रेसिव, चुभता है वो वेदर, ठीक है। This is commonly known as October heat. तो जो अक्टूबर महीने में, अ, अ, न, जमीन में नमी होने के कारण जिस तरह की जो हीट, जो स्क्रॉचिंग हीट जो रहती है, जो चुभती है, उसे अक्टूबर हीट कहा जाता है। यहां तक ध्यान रखना है चीजें। Um, in the second half of October, the mercury begins to fall rapidly, particularly in northern India. और धीरे-धीरे क्या होने लगता है फिर अक्टूबर के सेकंड, uh, हाफ से अगर आप देखेंगे तो जैसे सोलर इंसुलेशन और नीचे साउथवर्ड होते जाएगी तो मर्क्यूरी बिगिंस टू फॉल, मतलब कि, uh, गर्मी जो है वो धीरे-धीरे कम होने लगती है, गर्मी कम होते जा रही है। अब क्या है, the weather in the retreating, uh, the weather in the retreating monsoon is dry in North India, uh, but it is associated with rain in the eastern part of the peninsula, जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर समय पहले बताया, बोला था ना ध्यान रखना। देखो क्या है कि हम देखेंगे कि रिट्रीटिंग मानसून में नॉर्थ इंडिया जो है यहां वेदर पूरा ड्राई रहने वाला है। ड्राई क्यों रहने वाला है, क्योंकि आप देखेंगे यहां से जो विंड्स रिट्रीट कर रही है ना, तो ये किसी भी तरह का कोई पानी नहीं ले जा रही है, ड्राई विंड्स जा रही है एकदम, कोई मॉइस्चर नहीं है विंड्स में। लेकिन यहां से जो विंड्स जाएगी सदर्न इंडिया में, सदर्न इंडिया में भी स्पेसिफिकली क्या कि जो ईस्टर्न मार्जिन है ये वाला, तो सदर्न इंडिया की ईस्टर्न मार्जिन पे आपको क्या देखने को मिलेगा, रेनफॉल देखने को मिलेगी। ये रिट्रीटिंग मानसून के कारण जो रेनफॉल होती है राइस कल्टीवेशन के लिए बहुत अच्छी हो गई, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे जो डेल्टाज हैं, डेल्टा पे जो खेती कर रहे हैं लोग, उन लोगों को फायदा मिलने वाला है। और इस एरिया को जैसे हमने क्या देखा था कि जब साउथ वेस्ट मानसून विंड्स आ रही थी तो उस समय पे ये एरिया क्या था, रेन शेडो था, क्योंकि वेस्टर्न घाट ने पानी रोक लिया था, तो ये वाला जो एरिया था इसमें बारिश हो नहीं पाई थी ना। लेकिन अब क्या होगा, यहां पे भी तो पानी की तो जरूरत लगेगी लोगों को, तो जब रिट्रीटिंग मानसून जो रहता है तो वो यहां बारिश देते हुए चले जाता है लोगों को, ठीक है। ये ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट एनालिसिस है जो इसको आपको ध्यान रखना होगा। क्लियर है? तो the weather in retreating monsoon is dry in North India but is associated with rain in the eastern part of peninsula. Why, why को हमने एक्सप्लेन कर दिया तो काट दो इसको, ठीक है, वाई हमने समझ लिया। October and November are the rainiest month of this year. Um, यहां पे जो एरिया रहता है पूरा ये वाला, ये जो ईस्टर्न पार्ट है पेनिनसुला का, तो ये इसके लिए अक्टूबर और नवंबर क्या होते हैं, रेनिएस्ट पार्ट होते हैं। साउथ वेस्ट मानसून विंड्स जो आती है ना जून जुलाई वाली, उनसे इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता है। इस, इस रीजन को जिसको मैंने सर्कल किया है, इस रीजन के लिए रेनिएस्ट पार्ट कौन सा रहने वाला है, अक्टूबर नवंबर। दिसंबर में भी कभी-कभी बारिश हो जाती है, यहाँ पे विंटर रेनफॉल जो है वो यहाँ पे इस कारण से हो जाती है, ठीक है। तो सीजन ऑफ रिट्रीटिंग मानसून में इतनी चीजें मैंने आपको बता दी है, आशा करता हूं कि ये समझ में आई है आपको। अभी आगे और क्या है देखो इसमें, तो आगे अब एक और फिनोमेना जुड़ा हुआ है रिट्रीटिंग मानसून के टाइम पीरियड में। वो फिनोमेना क्या है, वो फिनोमेना है the wide spread
rain in this season, ठीक है, बहुत ज्यादा रेन हो रही है और वो जो रेन हो रही है वो कहीं ना कहीं जुड़ी हुई है किससे, साइक्लोनिक डिप्रेशन। और ये जो हाँ रिट्रीटिंग मानसून में जो रेन हो भी रही है ना, तो वो कहां हो रही है, अभी हम उसे, अगर मैं रेन बोल रहा हूं यहां पे तो आपको ध्यान रखना है कि ईस्टर्न मार्जिन की बात की जा रही है स्पेसिफिकली। ईस्टर्न मार्जिन पे जो पेनिनसुला की ईस्टर्न मार्जिन, अगर यहां पे रेन हो भी रही है, वाइड स्प्रेड रेन जो लिखा है आपकी बुक में, तो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल यहां पे है साइक्लोनिक डिप्रेशंस। साइक्लोनिक डिप्रेशंस क्या चीज है? साइक्लोनिक डिप्रेशन से मेरा मतलब ये है कि आप अगर देखोगे इंडिया का ये वाला पार्ट जैसे, ठीक है, तो ये वाले पार्ट में यहाँ पे जो बे ऑफ बंगाल है, बे ऑफ बंगाल में साइक्लोन्स आते हैं। साइक्लोन समझते हो ना आप, तो साइक्लोन का साइकिल से कोई तात्पर्य नहीं है, बस वो गोल होता है, इस कारण से साइक्लोन, वहां से कहीं से साइकिल शायद नाम निकल के आया होगा। अब इस चीज को समझना अच्छे से, यहाँ पे जो साइक्लोन बनने वाले हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन बनने वाले हैं। साइक्लोन वाला ये जो टॉपिक है तो आपकी दूसरी बुक में आप कॉम्प्रिहेंसिवली पढ़ेंगे इसको, ठीक है, चिंता मत करना यहाँ पे, लेकिन मैं थोड़ा थोड़ा आपको रेफरेंस देते चलूंगा। देखो यहाँ पे आप जो भी पढ़ रहे हो ना इस चैप्टर में, पूरी की पूरी बुक में, चैप्टर वन में जैसे पढ़ा आपने, चैप्टर टू में जो पढ़ा, चैप्टर थ्री में जो पढ़ा, तो ये सारे कंसेप्ट पता है, इसका जो आ, कह सकते हैं एक्सप्लेनेशन वाला पार्ट है वो आपकी पार्ट वन की बुक में है, ठीक। उस बुक में आपको बहुत कुछ समझने को मिल जाएगा, मैकेनिज्म्स कैसे काम करते हैं वो समझने को मिल जाएगा। यहां पे आपको रिलेट करना है, पर मैं ठहरा टीचर, तो वो क्या है कि अंदर का टीचर बाहर निकल के आता है, और वो यहां पे भी मैं आपको एक्सप्लेन करते चल रहा हूं, यही सारी चीजें आपको उस बुक में भी एक्सप्लेन की जाएगी, ठीक। तो अब देखो क्या है, साइक्लोन क्या होते हैं, तो ट्रॉपिकल और टेम्परेट होते हैं। टेम्परेट मतलब जो टेम्परेट रीजन में बन रहे हैं, ट्रॉपिकल मतलब जो ट्रॉपिकल रीजन में बन रहे हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में। अब ये जो साइक्लोन बन रहा है यहाँ पे, तो यहाँ ट्रॉपिकल साइक्लोन बनते हैं, ट्रॉपिकल एरिया बे ऑफ बंगाल में, तो यहाँ पे आपको एंटी क्लॉक डायरेक्शन में ऐसे साइक्लोन घूमते हुए दिखेंगे, क्लॉकवाइज ऐसा घूमेगा, ठीक है, और एंटी क्लॉकवाइज ऐसा घूमेगा। तो एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट में आपको क्या देखने को मिलेंगे, साइक्लोन देखने को मिलेंगे। अभी जो साइक्लोन बनते हैं ना, तो साइक्लोन होता क्या है, तो सर्कुलेटरी विंड्स होती है साइक्लोन, सर्कुलेटरी विंड्स होती है, और वो विंड्स क्या करती है, अपने साथ बहुत सारा मॉइस्चर लेके चलती है, और वो मॉइस्चर जो है तो वो आप ऐसा कह सकते हो कि एडवर्स एडवर्स वेदर फिनोमिना के चलते वो रेनफॉल करवाती है, स्टॉर्म्स लाती है, स्ट्रॉन्ग विंड्स जो है वो चलने लगती है साइक्लोन में, ठीक है। यूजुअली कोस्टल एरियाज में इसके इंपैक्ट देखने को मिलते हैं आपको। तो ये साइक्लोन है, यहाँ साइक्लोन डेवलप होगा, साइक्लोनिक डिप्रेशंस ये जो डेवलप होंगे, तो इसमें क्या है देखो, it originates over Andaman Sea and manages manage to cross the eastern coast of southern peninsula. अब क्या होता है कि ये जो सदर्न पेनिनसुला है, सदर्न पेनिनसुला का जो ईस्टर्न कोस्ट है उस पर आके टकराता है। अब ऐसा नहीं कि गाड़ियों की तरह आके टक्कर हो रही है, टकराना इन द सेंस क्या है कि ये सर्कुलेटरी विंड्स जो ओशियन के ऊपर फॉर्मुलेट होती है, वो circulatory winds over the period of time क्या होती है, शिफ्ट होते होते आती है और कोस्टल एरियाज जो है, ईस्टर्न कोस्टल एरिया, यहां पे हिट करती है। अब यहां पे हिट करती है तो देखो वो विंड्स तो कहीं नहीं जाए, मतलब विंड्स तो ऐसा है कि वो यहां से कहीं भी चल जा सकती है, लेकिन ओशियन का पानी थोड़ी ना उठ के जाएगा। तो वो जब सरफेस पे आ जाती है जब ये सर्कुलेटरी विंड्स, तो ये सर्कुलेटरी विंड्स क्या करती हैं कि यहाँ पे बारिश जो मॉइस्चर लेके आई थी वो बारिश पूरी करवा देती है, फिर आगे विंड बन के बह के निकल जाती है, उड़ जाती है, ठीक। तो अब जरा देखो समझो इसका इंपैक्ट क्या है। हम इसे रिट्रीटिंग मानसून के साथ रिलेट करते हैं। रिट्रीटिंग मानसून में आप क्या देख रहे हो, प्रेशर कंडीशंस चेंज हो रही है। मैंने आपसे कहा था कि प्रेशर बेल्ट जब नीचे की तरफ शिफ्ट करेंगे तो एक पॉइंट ऐसा भी आएगा, कौन सा वाला, अक्टूबर का, कि जब आपको ये देखने को मिलेगा low pressure condition Bay of Bengal पे है। लो प्रेशर कंडीशन मतलब क्या है कि यहां से कन्वेक्शनल करंट्स एयर मासेस ऊपर उठ रही होगी। तो आप ऐसे समझो यहां लो प्रेशर है मतलब यहां से एयर मासेस ऊपर की ओर उठेगी। थोड़ा क्लियर एरिया लेते हैं, यहां यहां लो प्रेशर है तो लो प्रेशर में एयर मासेस ऊपर की तरफ उठ रही होगी। अब एयर मासेस ऊपर की तरफ उठ रही है, लेकिन आप क्या देखेंगे कि अब सोलर इंसुलेशन नीचे चले गई ना, तो जमीन जल्दी क्या होती है, गर्म भी होती है जल्दी, ठंडी भी होती है। जमीन क्या हो गई है, अब ठंडी हो गई रिलेटिवली, समुद्र से पर कंपेयर किया जाए तो जमीन ठंडी हो गई। यहां हाई प्रेशर, यहां हाई प्रेशर, यहां हाई प्रेशर, यहां भी हाई प्रेशर, मतलब जैसे आप आइलैंड ग्रुप्स देखोगे ना तो सब जगह क्या हाई प्रेशर है, इधर इधर चारों तरफ तीनों तरफ से हाई प्रेशर मिल गया इसे। अब क्या होता है, तो विंड कैसी चलेगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर, ये विंड्स यहां पे आने लगी। अब आप एक चीज समझना, यहाँ पे लो प्रेशर विंड्स हैं जो ऊपर की तरफ उठ रही है, लो प्रेशर विंड्स हैं जो ऊपर की तरफ उठ रही है। अब लो प्रेशर विंड्स के नीचे जो स्पेस वैक्यूम बन रहा है ना, ये विंड्स तो ऊपर चली जाएगी, यहां वैक्यूम बनेगा, तो ये वैक्यूम में क्या आ रहा है, हाई प्रेशर विंड्स आ रही है। अब वो तीनों डायरेक्शन से आ रही है, और अब जब विंड्स जो है तीन डायरेक्शन से आएंगी, ठीक, तो तीन डायरेक्शन से जब विंड्स आएंगी तो वो क्या करने लगेगी, वो सर्कुलेटरी मोशन लेने लगेगी। तो यहां एंटी साइक्लो मतलब एंटी क्लॉकवाइज साइक्लोन डेवलप होने लगता है, ऐसा सर्कुलेटरी मोशन ले लेती है, और वो सर्कुलेटरी मोशन लेते लेते फिर जब वो मोमेंटम पकड़ती है वो विंड्स, तो वो साइक्लोन का रूप रहती है। मैंने आपको बहुत लेमैन डेफिनेशन में समझाया है, बिल्कुल टेक्निकलिटीज में जाने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ इतना सा समझ लो। आ, मैं आपको एक चीज बताता हूं, जैसे गल्फ ऑफ मैक्सिको जो है, गल्फ ऑफ मैक्सिको कहाँ है, गल्फ ऑफ मैक्सिको ये यहां पे है, हाँ ये रहा। तो अमेरिका जो है ना, ये अमेरिका है ऊपर, नॉर्थ अमेरिका, ये साउथ अमेरिका, और यहाँ पे आप देखोगे तो यूएसए के यहाँ पे, मतलब यूएसए और मैक्सिको के बॉर्डर पे आपको क्या देखने को मिलेगा, गल्फ ऑफ मैक्सिको। ये सबसे आइडियल लोकेशन है ट्रॉपिकल साइक्लोन के लिए। आइडियल लोकेशन क्यों है देखो समझना, क्योंकि यहां जब लो प्रेशर रहेगा, ये ओशन है, लो प्रेशर रहेगा, और यहां हाई प्रेशर, यहां हाई प्रेशर, यहां हाई प्रेशर, तो जब तीनों तरफ से, चारों तरफ से हाई प्रेशर विंड्स कहां जा रही है, लो प्रेशर एरिया की तरफ मूव करती है, और वो सर्कुलेटरी मोशन लेता है, तो बन गया साइक्लोन। सिंपल सा था ना। तो उस तरह से क्या होता है, यहां साइक्लोन बनता है। साइक्लोन फॉर्मेशन समझा दी मैंने आपको, चलो इस टॉपिक में। तो ये साइक्लोन बनता है, ये साइक्लोन जो ओरिजिनेट होता है रिट्रीटिंग मानसून के टाइम पीरियड में, ये साइक्लोन जो ओरिजिनेट हुआ, तो ये साइक्लोन क्या करने वाला है, बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन मचाने वाला है रिट्रीटिंग मानसून के टाइम पीरियड में। और रिट्रीटिंग मानसून के टाइम पीरियड पे ही क्यों होता है, क्योंकि प्रेशर बेल्ट्स नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहे होते हैं, लो प्रेशर बन जाता है कहां पे, लो प्रेशर बन जाता है बे ऑफ बंगाल में, ठीक, ये ध्यान रहेगा। तो अब देखो, these tropical cyclones are very destructive, बहुत ज्यादा तबाही मचाते हैं। आप हर साल न्यूज में सुनते ही होंगे कि उड़ीसा कोस्ट पे साइक्लोन ने हिट किया, तमिलनाडु कोस्ट पे हिट किया, आंध्र प्रदेश में हिट किया। तो ये जो होते हैं बहुत ज्यादा क्या होते हैं, डिस्ट्रक्टिव होते हैं।
The thickly populated deltas of Godavari, Krishna and Kaveri are their preferred target. और अधिकतर ये लैंडफॉल कहां होती है इसकी? लैंडफॉल मतलब कि ये समुद्र से घूमते घूमते आएगा, जमीन पे आके धम से गिरेगा, ठीक है। तो लैंडफॉल कहां, और ये गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, इनके जो डेल्टाज हैं, मतलब गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, यानी ये समझ लो उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, ये जो स्टेट्स हैं, इन स्टेट्स की कोस्टल मार्जिन्स पे यहाँ पे लैंडफॉल देखने को मिलता है हमें इन साइक्लोन्स का। A few cyclonic storms also strike the coast of West Bengal, Bangladesh and Myanmar. और कभी-कभी क्या होता है, वेस्ट बंगाल, बांग्लादेश, म्यांमार जो है तो इन एरियाज के जो कोस्टल मार्जिन है यहाँ पे भी साइक्लोन्स जो होते हैं वो हिट करते हैं, इनका लैंडफॉल यहाँ भी देखने को मिलता है। आगे ना समझ में, तो रिट्रीटिंग मानसून से जुड़ा हुआ एक फिनोमिना ट्रॉपिकल साइक्लोन का है, साइक्लोनिक डिप्रेशन जो बनते हैं उसका है। अब देखो क्या है, a bulk of rainfall of the on the Coromandel coast. अब जो डिस्ट्रक्शन आप देख रहे हो ना, वो डिस्ट्रक्शन होता है, डिस्ट्रक्शन के साथ साथ में क्या है कि ये जो पूरा कोरोमंडल कोस्ट है, कोरोमंडल कोस्ट, कोरोमंडल शब्द मैंने कहां देखा था, महेंद्र सिंह धोनी की टी शर्ट पे, ठीक है, चेन्नई सुपर किंग्स वाला। तो जो कोरोमंडल स्पॉन्सर है ना चेन्नई सुपर किंग्स का, कोरोमंडल किंग आपने देखा होगा, तो वो कोरोमंडल कोस्ट जो है वो एक सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। तो ये कोरोमंडल कोस्ट जो है, ये कोरोमंडल कोस्ट पे क्या हो रहा है कि आप यहां देखेंगे कि साइक्लोन जो है वो हिट करता है। अब लेकिन हिट करने के साथ साथ में यहां पे आपको एक चीज और ये ध्यान, ध्यान में रखना होगी कि बल्क ऑफ रेनफॉल, ठीक है, या फिर रेन वाटर जो है वो यहां पे लेके आता है ये साइक्लोन, ठीक है। साइक्लोन के आने के बाद से हमें रेनफॉल देखने को मिलती है कोरोमंडल कोस्ट पे, derive from these depressions and cyclone. तो ये जो डिप्रेशन डेवलप होता है, साइक्लोन जो होता है, इससे ही ये सारी बारिश होती है। ये देख लो थोड़ा सा और, तो आप देख रहे हैं कि हाई प्रेशर एरिया से लो प्रेशर एरिया में विंड्स आ रही है, वार्म एयर मासेस जो रहती है तो वो ऊपर उठने लगती है और ये सर्कुलेटरी मोशन ले लेती है। ये फेरल रेन बैंड्स रहते हैं जिसके अंदर बारिश होती है और एक आई रहती है। एक चीज मैं आपको बता दूं कि साइक्लोन घूम रहा है ना गोल, और ये वाला जो एरिया रहता है, मतलब उसका जो आई वाला एरिया रहता है, ये बहुत काम जोन रहता है। यहां पे कोई आपको ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा तबाही मच रही है। तबाही तो ये जो चारों तरफ क्या घूम रहा है, सर्कुलेटरी, आपने एक साइक्लोन खुद घर में बनाना, क्या कैसे घर में बनाना, आप एक बाल्टी में पानी रखना और उसे गोल गोल घुमाना हाथ, फिर उसमें आप देखना क्या बनेगा, आपको एक सर्कुलेटरी, वो जो वाटर है वो सर्कुलेटरी मोशन ले लेगा ना, तो मतलब वाटर और एयर में डिफरेंस होता है बहुत ज्यादा, लेकिन हम आप इमेजिन कर रहे हैं कुछ, तो आप देखना कि बीच का जो एरिया रहेगा वो क्या रहेगा, एकदम काम रहेगा, आपको ऐसा लगेगा कि हाँ उसके अंदर हाथ डाल सकते हैं हम। तो वो उसी तरह से कुछ साइक्लोन भी बनते हैं कि चारों तरफ जो सर्कुलेटरी विंड्स रहती है वो डिस्ट्रक्टिव रहती है, लेकिन जो आई वाला एरिया रहता है ये, ठीक है, वो क्या रहता है, रिलेटिवली काम रहता है साइक्लोन में, ठीक है। यहां तक आ गया समझ में। अब ये एक स्टेटमेंट है यहाँ पे क्या कि such cyclonic storms are less frequent in Arabian Sea. ये जो ट्रॉपिकल साइक्लोन्स हैं, ये साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस जो हैं वो बे ऑफ बंगाल में जितने आ रहे हैं उतने अरेबियन सी में नहीं आते हैं, आते हैं अरेबियन सी में, रेयरली आते हैं, तीन चार साल में एक बार आते हैं। तो अब आपके मन में सवाल आया होगा सर ऐसा क्यों होता है, चलो वो भी समझाता हूं मैं आपको। देखो सबसे पहली चीज तो मैंने क्या बता दिया कि प्रेशर कंडीशंस डेवलप होना चाहिए, इधर लैंड मास, इधर हाई प्रेशर है, इधर हाई प्रेशर है, इधर हाई प्रेशर है। यही चीज आप अरेबियन सी में देखो तो नहीं है, ठीक है, अरेबियन सी में देखोगे तो क्या है, हाई प्रेशर कंडीशंस जो है वो हाई प्रेशर कंडीशंस
तीनों तरफ से कवर नहीं कर पाती है। तो ये high pressure low pressure winds जो चलती है ना, तो वो क्या करती है, वो सीधे मूव कर जाती है और वो अफ्रीका जाएंगी, वो सर्कुलेटरी वे नहीं, वो नहीं ले पाती है, मोमेंटम नहीं ले पाती है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, हाई प्रेशर विंड्स जो है, तो ये हाई प्रेशर विंड्स तीनों तरफ से चल रही है, तो सर्कुलेटरी मोमेंटम गेन कर लेती है। फिर अगले और भी बहुत सारे रीजन है, जैसे आप आगे हायर क्लासेस में और पढ़ोगे क्या कि सेलिनिटी जो है, तो यहाँ पे सेलिनिटी कम रहती है बे ऑफ बंगाल में, तो पानी जल्दी इवोपरेट होता है, एयर मास से जल्दी ऊपर उठती है। यहाँ सेलिनिटी ज्यादा रहती है अरेबियन सी में, तो वो एक कारण हो गया, ठीक है। सेलिनिटी के बाद में आप जैसे देखोगे सरफेस टेम्परेचर जो है ना, सी सरफेस टेम्परेचर, तो यहाँ का सी सरफेस टेम्परेचर क्या रहता है, आ, कम रहता है, लो रहता है, और यहाँ का सी सरफेस टेम्परेचर हाई रहता है, तो उस कारण से भी क्या है कि यहाँ पे इवापोरेशन ज्यादा होता है। ये सारे फैक्टर्स हैं कुछ जिन कारणों से हम ऐसा कहते हैं कि अरेबियन सी में ट्रॉपिकल साइक्लोन जो है कम डेवलप होते हैं as compare to the tropical cyclones developed in Bay of Bengal. So this was all about this topic. सारी चीजें समझ में आ गई आशा करता हूं। अब हम स्पेसिफिकली क्या पढ़ेंगे, अब हम पढ़ेंगे ट्रेडिशनल इंडियन सीजन, मतलब कल्चरली ट्रेडिशनली हमारे जो लोग थे, हमारे जो पूर्वज थे, उन्होंने किस हिसाब से सीजन्स को क्लासिफाई किया इंडिया में। इंडिया में अगर आप देखोगे तो इंडिया का एक कल्चरल हिस्ट्री जो है, एक रिच कल्चरल हिस्ट्री रही है हमारी। हमारी कल्चरल हिस्ट्री के हिसाब से, हमारी ट्रेडिशनल हिस्ट्री के हिसाब से अगर आप देखोगे, to be more precise Hindu mythology के हिसाब से अगर आप देखोगे तो जो एक रूलर हुआ करते थे विक्रमादित्य, तो उन्होंने क्या किया था, हिंदू पंचांग चालू किया था, मतलब हिंदू कैलेंडर स्टार्ट किया था। तो उसमें गुड़ी पड़वा जो होता है मार्च के आसपास नया साल, वहां से ऐसा माना जाता है विक्रम संवत के हिसाब से कि नया साल तब से चालू हो रहा है। आज Gregorian calendar world wide issue follow करते हैं हम, फर्स्ट जनवरी से थर्टी फर्स्ट जनवरी तक वाला, ठीक है। तो वो ग्रेगोरियन कैलेंडर के अलावा अगर हम देखें तो अलग अलग कल्चर में, जैसे अलग अलग रिलीजन में इस्लामिक कैलेंडर अलग होता है, ठीक है। अब जैसे हिंदू मैथोलॉजी में देखें तो वो विक्रम संवत जो है उसे माना जाता है, उससे गिना जाता है। तो वो जो कैलेंडर स्टार्ट किया था उस हिसाब से सीजन भी अलग थे। अब सीजन ऐसा नहीं कैलेंडर के हिसाब से, मतलब जो पूर्वज थे उन्होंने अपने प्रैक्टिकल ऑब्जर्वेशंस के हिसाब से क्या कुछ चीजें फील की, उन्होंने एक अपना अलग सीजन बताया। तो सबसे इंटरेस्टिंग बात क्या है यहाँ पे, ठीक है, interesting fact is that in Indian tradition a year is divided into six two monthly seasons, ठीक है। In Indian tradition year is divided into six two monthly season, मतलब सीजन चार नहीं होंगे, सीजन छह होने वाले हैं, ठीक है। हाँ ये छह है ना, तो छह सीजन होने वाले हैं और वो दो दो महीने के होंगे। मजेदार बात, दो दो महीने के कितने सीजन, छह सीजन होने वाले हैं। अब ये कौन कौन से सीजन होंगे, क्या सारी चीजें वो मैं बताऊंगा आपको आगे। तो अब देखो क्या है, तो this cycle of season is based on their practical experiences and age old perception of weather phenomena. अब जो हम कह सकते हैं कि ट्रेडिशनली हमारे जो पूर्वज हुए हैं, फोर फादर्स हुए हैं, उन लोगों ने जो क्या किया, प्रैक्टिकली जो एक्सपीरियंस किया कि हाँ यार ये दो महीने में चीजें ऐसे परिवर्तित हो जाती है, ये दो महीने में ये बदलाव आते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे स्प्रिंग जो हम कहते हैं आज जिस सीजन को, स्प्रिंग जो है वो वसंत ऋतु है।
वसंत ऋतु क्या हो गया, तो वसंत ऋतु मतलब कि एक तरह से आप देखेंगे यहाँ पे क्या होता है, ट्रांजिशन हो रहा है हर चीज में, नई पत्तियां आ रही है, नई पत्तियों के साथ साथ में क्या है कि अभी विंटर्स गए हैं, बस विंटर्स गए हैं और समर्स आए नहीं है, तो जो टाइम पीरियड रहता है ना ठंडा गर्म ठंडा गर्म वाला, ठीक है, कुनकुना सा, वो टाइम पीरियड रहता है। यहीं से वो गुड़ी पड़वा की जिसकी मैं बात कर रहा हूँ कि हिंदू पंचांग के हिसाब से नया साल जो स्टार्ट होता है, तो ये साल की स्टार्टिंग होती है। तो वसंत ऋतु होती है, ग्रीष्म ऋतु, फिर गर्मी आती है, फिर वर्षा ऋतु, वर्षा ऋतु आपको पता है क्या, तो मानसून सीजन हो गया। फिर शरद, शरद ऋतु में क्या होता है, शरद ऋतु में आप जैसे ऑटम जो होता है, लीव्स शेड करने लगते हैं ट्रीज, तो विंटर्स आने से पहले का टाइम पीरियड जो रहता है शरद। फिर हेमंत, तो ये प्री विंटर टाइम पीरियड हो गया। हेमंत के बाद में शीत ऋतु। तो ये जो है ये क्लासिफिकेशन हमारा ट्रेडिशनल इंडियन सीजन्स का क्लासिफिकेशन रहा है, जो हमारे फोर फादर्स ने क्या किया, प्रैक्टिकली ऑब्जर्व किया, एक्सपीरियंस किया जिस चीज को, उसको उन्होंने क्या कर दिया, इस तरह से six seasons of two months each में क्लासिफाई कर दिया। However, this system does not match with the season of South India where there is little variation in the season. अब देखो ये जो आप देख रहे हैं ना वेरिएशंस छह तरह के, ये नॉर्थ इंडिया में ज्यादा डोमिनेंट रहा है। अगर आप बात करते हैं तो ये जो छह सीजन्स का क्लासिफिकेशन है नॉर्थ इंडिया में ज्यादा डोमिनेंट रहा है as compare to the southern part of the country. कारण आपको भी पता है, सदर्न पार्ट में इतने माइन्यूट डिफरेंसेस फील नहीं करते हैं वो, उनकी गर्मियां भी और उनकी विंटर्स भी लगभग लगभग एक जैसे ही रहते हैं। क्यों? क्योंकि मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस जो सी के पास से चलता रहता है वो एक जैसा रहता है, तो वहां पे उतना डिफरेंस फील नहीं होता। ये छह डिफरेंस फील नहीं होते हैं, चार डिफरेंस जो चार सीजन है जिन्हें हमने अभी तक पढ़ा चैप्टर में, वो वहां पे भी फील होते हैं, ये ध्यान रहेगा। चलो एक बार सारे सीजन्स को देख लेते हैं अब, ठीक है। तो अगर जैसे सीजन्स को हम देखते हैं तो सबसे पहले क्या है सीजन, सबसे पहले देखें हम वसंत ऋतु। वसंत ऋतु वही स्प्रिंग जो होता है, तो वसंत ऋतु जो है, वसंत ऋतु चैत वैशाख के जो महीने रहते हैं, चैत्र चैत वैशाख जो रहता है, तो ये जो मंथ है ये हिंदू कैलेंडर के हिसाब से, ठीक है, month according to the Indian calendar. अब इंडियन कैलेंडर के हिसाब से अगर आप देखोगे तो चैत वैशाख विक्रम संवत के हिसाब से जो महीना होता है, पहला चैत वैशाख, यह जो टाइम पीरियड रहता है मार्च अप्रैल वाला, तो इसमें कौन सा सीजन रहता है, वसंत, स्प्रिंग। फिर क्या आता है वसंत के बाद में ग्रीष्म। ग्रीष्म मतलब क्या है, तो ज्येष्ठ आषाढ़, तो चेत चेत चैत्र वैशाख ज्येष्ठ आषाढ़, तो ज्येष्ठ और आषाढ़ जो रहता है महीना, तो इसे क्या कहा जाता है, ग्रीष्म, मतलब ये गर्मी वाला सीजन हो गया, ठीक है। इसमें नौतपा वगैरह और सारी चीजें जो होती है, तो ग्रीष्म हो गया गर्मी वाला, मई जून जिसमें गर्मी रहती बहुत भयंकर। फिर वर्षा ऋतु, तो अब ये मानसून वाला हो गया, मानसून सीजन जो रहता है श्रावण भादव, ठीक है। तो श्रावण में जैसे शंकर जी का जो महीना रहता है उसमें बारिश होती बहुत ज्यादा, श्रावण भादव, तो श्रावण भादव भादव जो रहता है तो जुलाई अगस्त वाला टाइम पीरियड रह गया। फिर क्या होता है शरद ऋतु, तो शरद ऋतु में क्या हो गया ऑटम। अब शरद ऋतु में अश्विन कार्तिक वाला जो टाइम पीरियड रहता है, तो अश्विन कार्तिक वाला दिवाली आने वाली रहती है शरद, तो ये ऑटम वाला जो टाइम पीरियड था जब पतझड़ भी हो रहा होता है, सारी चीजें हो रही रहती ना, तो सितंबर अक्टूबर वाला टाइम पीरियड हो गया। तो शरद और हेमंत जो है तो इसमें बहुत सारी
ट्रीज जो होते हैं अपनी लीफ शेड कर देते हैं, नई लीव्स आने लगती है उनमें। तो हेमंत, हेमंत ऋतु आ गया, ये प्री विंटर वाला हो गया। तो इसमें क्या है, आप देखोगे मृग शीर्ष, मृग शीर्ष और पौष, तो ये हिंदी के महीने होते हैं, मृग शीर्ष और पौ-, पौष माह जो रहता है, तो मृग शीर्ष को अघन भी कहा जाता है, अघन पौष, ठीक है, अघन पौष। अब ये नवंबर दिसंबर वाला टाइम पीरियड हो गया। फिर क्या है, फिर आप देखोगे तो शिशिरा या फिर शीत ऋतु जिसे कहा जाता है, शिशिरा या शीत यानी विंटर वाला टाइम पीरियड हो गया। तो ये माघ और फागुन, माघ और फागुन, फागुन के अंदर फिर चैत वैशाख वापस से चालू हो गए। तो ये उस तरह से क्लासिफिकेशन है, ठीक है, जनवरी फरवरी वाला, और ये मार्च अप्रैल फिर स्टार्ट हो गए। क्लियर है। अब ये जो क्लासिफिकेशन है तो ये ट्रेडिशनल इंडियन सीजन्स का क्लासिफिकेशन जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया, आई होप आपको यहां से एक बहुत फ्रूटफुल इंफॉर्मेशन जानने को मिली। अब देखो ये चीजें क्या है, अब आप किस तरह से परसीव करोगे मुझे नहीं पता, लेकिन एक चीज मैं बताता हूं, हमारा कल्चर है ना, हमें ही संभाल के रखना होगा, हमें पता होना चाहिए। जितने आसानी से आपने नर्सरी में, फर्स्ट क्लास में, सेकंड क्लास में ये याद कर लिए थे जनवरी से लगा के दिसंबर तक, तो उन्हें क्या है थोड़ा सा एफर्ट लगाओ, ये भी याद रखना। आपको याद रहेंगे, आप आपके बच्चों को बता पाएंगे, आप आपके बच्चों को बताओगे तब वो आगे इस चीज को, इस कल्चर को आगे कैरी कर पाएंगे। क्लियर है? ये चीज पे थोड़ा ज्यादा प्रेस करूंगा मैं, इसे संभाल के रखना, ठीक। So this was all about ये इंडियन ट्रेडिशनल, uh, सीजन जो थे उनके बारे में हमने कुछ डिस्कस किया। आई होप यहां तक चीजें क्लियर हैं। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल, तो देखो geography is all about classifications, I have informed you this earlier also, ठीक है, कि geography में क्या है, सब कुछ क्लासिफिकेशन पे बेस्ड है। तो यहां पे क्या है, जब आप बात करते हो कि रेनफॉल किस हिसाब से डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो अलग-अलग एरियाज को आपने क्लासिफाई कर दिया। There are some areas of high rainfall जहां पे बारिश ज्यादा होगी, there are some areas of medium rainfall, ठीक है, कहीं पे क्या होगी, बारिश थोड़ी कम होगी, तो वो जैसे मीडियम रेनफॉल में आ गया। फिर क्या है, areas of low rainfall, areas of low rainfall के बाद में एरियाज ऑफ इनएडिक्वेट रेनफॉल। तो ये चार क्लासिफिकेशन है, चारों क्लासिफिकेशन को हम क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो लेक्चर में। एज सच कंसेप्चुअल चीजें ज्यादा नहीं है इसमें, लेकिन फिर भी हम इसे रिलेट करेंगे, तो वो रिलेट जब करेंगे तब मजा आएगा आपको, ठीक है। देखो क्या है, तो the average annual rainfall in India is about 125 centimetre but it has great spatial variation. अब देखो क्या है, एनुअल वेरी, अगर रेनफॉल की बात करोगे आप, मतलब पूरे कंट्री का जो एवरेज रेनफॉल है तो 125 सेंटीमीटर आप कर दो, मतलब कहीं ज्यादा भी हो रहा है, राजस्थान में कम भी हो रहा है, तो मेघालय में ज्यादा भी हो रहा है, तो अब क्योंकि है तो पूरा एक ही देश, तो अगर एवरेज पूछा जाए तो एवरेज कितना, रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से है, या फिर कह सकते हैं एवरेज रेनफॉल कितना होता है एनुअल रेनफॉल, तो वो है 125 सेंटीमीटर का, ठीक है। अब लेकिन ये जो 125 सेंटीमीटर आप एवरेज बता रहे हो, ये भी क्या है, it is spread over, it is distributed over time and space, ठीक है। अलग-अलग जगह पे अलग-अलग टाइम पीरियड में कहीं बारिश कम हो रही है, कहीं बारिश ज्यादा हो रही है, इस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है, और उसी हिसाब से हमने क्लासिफिकेशंस कर दिए हैं। तो पहला क्लासिफिकेशन में क्या आता है,
Areas of high rainfall, areas of high rainfall क्या है, देखो कि जहां पे बारिश बहुत ज्यादा है तो the highest rainfall occurs along the west coast on the Western Ghat as well as in the sub Himalayan areas of north east and the hills of Meghalaya. अब क्या होता है देखो यहां पे, तो हाई रेनफॉल के दो एरिया स्पेसिफिकली आपको ध्यान रखना है, वेस्टर्न घाट में और sub Himalayan region of north east and Meghalaya plateau. तो मेघालय में जितना भी आपने देखा चेरापूंजी, गारो, खासी, जयंतिया हिल्स जो हैं, ये एरिया में क्या है, बारिश बहुत ज्यादा होती है, ठीक है, इस एरिया में बारिश बहुत ज्यादा होती है और वेस्टर्न हिल्स में बहुत ज्यादा होती है। तो आपको ये पता चल गया these are the areas of high rainfall. आगे क्या है, here the rainfall exceeds 200 centimetre, और यहां पे रेनफॉल कितनी होती है, तो 200 सेंटीमीटर से ज्यादा बारिश हो जाती है। जी हाँ, अब अगर आप चेरापूंजी पे पहुंचोगे तो 1000 सेंटीमीटर के आसपास बारिश हो रही है, ठीक है, तो इतनी बारिश होती है। कहां पे इतनी बारिश होती है आप देखोगे तो कंट्री के इस रीजन में। यहां का डिस्ट्रीब्यूशन समझ में आया। आगे क्या अगला पॉइंट, तो in some part of Khasi and Jaintia hill the rainfall exceeds 1000 centimetre also as I told you. आगे क्या है, the Brahmaputra valley and the adjoining hills the rainfall is less than 200 centimetre. अब स्पेसिफिकली अगर आप देखोगे ना तो मेघालय वाला जो पार्ट है यहां पे बारिश बहुत ज्यादा होती है, लेकिन ठीक उसी अमाउंट में बारिश ये जो ब्रह्मपुत्रा वैली उसमें नहीं होती। ब्रह्मपुत्रा वैली में नियर अबाउट 200 सेंटीमीटर के आसपास बारिश होती है। तो ये पहला क्लासिफिकेशन समझ में आया, एरियाज ऑफ हाई रेनफॉल। अब जरा आपने जितना भी अभी तक चैप्टर में पढ़ा उससे रिलेट कर सकते हो, what are the reasons behind it. मैं आपसे अगर ये पूछूंगा आप बताओ कि यहां पे क्यों हो रही है ज्यादा बारिश, तो क्या रिकॉल करोगे, इधर क्या है, विंडवर्ड साइड है तो वो विंडवर्ड साइड बारिश करवा ले रही है, यहां पे क्या है, बे ऑफ बंगाल ब्रांच आ रही है तो वो ट्रैप हो जा रही है हिल्स के बीच में, और उसके चलते यहां पे बारिश ज्यादा होती है, ठीक है। तो ये चीजें ध्यान रहेगी ना, आप क्यों जरूर पूछा करो हर चीज का, जो भी पढ़ रहे हो उसके पीछे वाई पूछो, वाई नहीं पूछोगे तो काम नहीं बनेगा। व्हाट्स नेक्स्ट, अब आता है areas of medium rainfall. Medium rainfall मतलब हाई से क्या हो गई, कम हो गई, मीडियम हो गई। मीडियम में क्या है, तो रेनफॉल बिटवीन 100 टू 200 सेंटीमीटर, 100 से 200 सेंटीमीटर के बीच में जहां बारिश हो रही है वो एरिया को हम किस ब्रैकेट में डाल देंगे, एरियाज ऑफ मीडियम रेनफॉल में। अब देखो क्या है, तो rainfall between 100 to 200 centimetre is received in southern part of Gujarat, east of Tamil Nadu, north eastern peninsula covering Odisha, Jharkhand, Bihar, eastern Madhya Pradesh, uh, northern Ganga plains along with sub Himalayan, uh, sub Himalayas and the uh, Cachar valley, uh, Cachar valley and Manipur. तो अब यहां पे अगर मैप पे आए इसे, तो अब देखो ये वाला एरिया जो है 100 टू 200 सेंटीमीटर, तो ये वाला जो पूरा पार्ट है ना, ये 100 टू 200 की कैटेगरी में आ जाएगा। जैसे आप देखोगे गंगा प्लेन्स, गंगा प्लेन्स हो गया, ठीक है, मणिपुर और कचार वैली जो है वो वाला एरिया यहाँ पे आ गया। और फिर जो ईस्टर्न स्टेट्स हैं, तो ईस्टर्न स्टेट्स अगर आप जैसे देखेंगे तो यहाँ पे उड़ीसा, झारखंड, ईस्टर्न मध्य प्रदेश, बिहार, ये सारे जो हैं स्टेट्स, तो उनमें साउथ ऑफ गुजरात, तो ये गुजरात का जो सदर्न पार्ट है थोड़ा सा, मतलब अब यहाँ पे अगर देखोगे तो वेस्टर्न घाट में भी क्या है, विंडवर्ड साइड में, विंडवर्ड साइड की जो पीक वाला एरिया, तो विंडवर्ड साइड के पीक वाले एरिया पे भी है वेस्टर्न घाट के थोड़ी सी एक आप पतली सी स्ट्रिप देखोगे तो, तो ये एरिया जो है यहाँ पे क्या हो रहा है, मीडियम रेनफॉल है, ठीक है। एनुअल मीडियम एनुअल रेनफॉल जो होती है यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी 100 टू 200 सेंटीमीटर। फैक्चुअल चीजें हैं, वैसे आप खुद पढ़ के भी कर सकते हो, लेकिन इसे थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाते हैं हम। तो यहाँ पे रीजन क्या है, यहाँ पे अगर आप जैसे देखोगे तो मॉइस्चर लेडन क्लाउड्स जो आते हैं, बे ऑफ बंगाल ब्रांच जो आती है, तो वो दोनों मर्ज हो जाती है ना, इस कारण से ये एरिया जो है तो इस पे भी क्या है, अच्छी खासी बारिश हो जाती है, ठीक। अगला क्या है देखो, तो अगला ये है एरियाज ऑफ लो रेनफॉल। तो मीडियम से और कम पे आ जाओ, लो रेनफॉल आपको फिगर ध्यान रखना है यहाँ 100 से 200, उधर 200 एंड अबव, और यहाँ क्या आ जाएगा, यहाँ अगर आप देखोगे तो 50 से 100 सेंटीमीटर के बीच में। एरिया कौन कौन से हैं, western Uttar Pradesh, Delhi, Haryana, Punjab, Jammu and Kashmir, eastern Rajasthan, Gujarat and Deccan plateau receives rainfall between 50 to 100 centimetre and this area is known as areas of low rainfall. तो इस एरिया में डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है रेनफॉल का, लो है, ठीक है। तो यहाँ पे बारिश कम हो रही है, 50 से 100 सेंटीमीटर रिलेटिवली कम है। अच्छा, आपको एक होमवर्क देता हूं, बताना मुझे कि लो रेनफॉल एरिया में कौन सी क्रॉप सूटेबल रहती है। क्लास टेंथ में पढ़ के आए हो आप geography क्रॉप्स वगैरह के बारे में थोड़ा सा, तो आप मुझे बताएंगे कि कौन सी क्रॉप्स यहाँ ग्रो होती है, ठीक है। अब आगे अगर देखें हम तो इसका एरिया भी देख लो, एरिया कहाँ पे है, तो अगर हम देखें तो 50 से 100 सेंटीमीटर, 50 से 100 सेंटीमीटर, तो ये पूरा आप देखो पेनिनसुला पार्ट, पेनिनसुला पार्ट के बाद में जो गंगा प्लेन का थोड़ा सा और साउथ में एडजॉइनिंग रीजन हो जाता है, ये वाला एरिया जो है, तो यहाँ पे 50 से 100 सेंटीमीटर रेनफॉल रिसीव होती है, ठीक है। तो आप इसमें कह सकते हो सेंट्रल इंडिया वाला पार्ट आ जाएगा, सदर्न इंडिया वाला पार्ट आ जाएगा। सदर्न इंडिया में भी अगर आप जैसे देखोगे बीच में जो व्हाइट शेड दिख रहा है, तो ये चौथा क्लासिफिकेशन है। चौथा क्लासिफिकेशन कौन सा, एरियाज ऑफ इनएडिकेट रेनफॉल, मतलब यहां बारिश बहुत ही कम हो रही है। तो इनएडिकेट में क्या हो जाता है, लेस देन 50। अब लेस देन 50 में जैसे आप देखोगे पेनिनसुला का एक पार्ट है, तो ये क्यों लेस देन 50 हो रही होगी यहां पे, सोचा है कभी? सिंपल सी बात है कि ये क्या हो गया, ये लीवर्ड साइड हो गया, लीवर्ड साइड हो गया कर्नाटका का। तो अब ये जो लीवर्ड साइड है तो यहां पे बारिश कम ही होना है ना, क्योंकि मानसून लेडन जो मानसून क्लाउड्स आते हैं ना, साउथ वेस्ट विंड्स जो आती है, तो पूरे बारिश अपना क्या है विंडवर्ड साइड पे कर देती है, और ये आ गए लीवर्ड साइड पे एरिया, तो यहां पे बारिश वैसे ही कम हो रही है, इनएडिकेट रेनफॉल हो रही है, 50 सेंटीमीटर से कम हो रही है। और कहां कहां हो रही है इसके अलावा, तो जैसे देखोगे लद्दाख, अब लद्दाख में क्यों नहीं पहुंच पाती बारिश, ठीक है, लद्दाख में तो आप बोलोगे सर वहां पे तो ठंडा रहता है ना climate, ऊपर है इतना पहाड़ पे, फिर वहां पे क्यों नहीं हो रही बारिश? तो समझो इस चीज को, यहां माउंटेन रेंजेस हैं, कौन सी माउंटेन रेंज है बताएंगे आप नाम। ये माउंटेन रेंज जो है तो वो क्या करती है, मॉइस्चर लेडन क्लाउड्स को उधर जाने ही नहीं देती है, ठीक है, इसके चलते यहां पे भी बारिश कम हो रही है। फिर ये जो एरिड पार्ट है कहां का, वेस्टर्न पार्ट ऑफ राजस्थान, यहां पे भी इनएडिकेट रेनफॉल होता है, तो डिस्ट्रीब्यूशन रेनफॉल का यहां पे क्या है, इनएडिकेट अमाउंट में है, ठीक है। ये चौथा क्लासिफिकेशन हो गया। तो अब अगर जैसे देखें हम हाँ, ये अगर देखें हम तो एरियाज ऑफ इनएडिकेट रेनफॉल में क्या है, parts of peninsula specially in Andhra Pradesh, Karnataka and Maharashtra. ठीक, ये तो मैंने आपको जो बीच में व्हाइट वाला एक स्ट्रेच दिखाया है। इसके अलावा कहां है, Ladakh and most, uh, most of western Rajasthan receives rainfall below 150 centimetre, और अधिकतर वेस्टर्न राजस्थान का जो पार्ट है तो 150, uh, सॉरी 150 कह रहा हूं, 50 सेंटीमीटर से नीचे का, uh, इस अमाउंट में रेनफॉल रिसीव करता है। ठीक, this was all about areas of inadequate rainfall. अब इसमें अगर आप जैसे देखेंगे तो प्रेसिपिटेशन में एक चीज और होती है, अगर आप हिमालयन रीजन में देखेंगे तो स्नोफॉल होती है, तो snowfall is restricted to Himalayan region, ये चीज ध्यान रखना। अब इसको मैप पे भी ध्यान रखना, अगर शेड करने को आता है, मार्क करने को आता है तो आप वो कर लोगे आसानी से, आई बिलीव यू. ठीक है, ये कर सकते हो आप इतना। इसी के साथ हमारा सिंपल सा छोटा सा टॉपिक था जो कंप्लीट होता है। अब इसके बाद में नेक्स्ट टॉपिक क्या है, अब थोड़ा सा एक नेक्स्ट टॉपिक जो है तो आपको कैलकुलेट करना सिखाएगा, चीजों को इंडेक्स पे पढ़ना सिखाएगा, डिस्ट्रीब्यूशन से ही जुड़ा हुआ है। यहां पे नॉर्मली आपने amount of rainfall in centimetre के हिसाब से क्लासिफिकेशन कर दिया, आगे आप वेरिएशन के हिसाब से समझोगे। अभी ये जो टॉपिक है वेरिएबिलिटी ऑफ रेनफॉल, तो इसमें समझो और सबसे पहले सवाल उठाओ क्या कि what is variability of rainfall, variability क्या होती है। इसकी डेफिनेशन सिंपल से हम आपको दें तो the degree to which rainfall amount vary across an area, मतलब किसी भी एरिया पे किस डिग्री तक रेनफॉल अमाउंट वेरी करता है। जैसे रेनफॉल अमाउंट वेरी करना मतलब कि रेनफॉल यहां पे 10 सेंटीमीटर भी हो सकती है और यही रेनफॉल यहां पे, अ, 50 सेंटीमीटर भी हो सकती है। तो ये उसकी डिग्री ऑफ वेरिएशन हो गया, ये वेरिएबिलिटी हो गई कि कितना ज्यादा वेरी होती है। तो नॉर्मली हम क्या बोल देंगे, 20 सेंटीमीटर रेनफॉल होती है, लेकिन वो 10 भी हो सकती है, 50 भी हो सकती है। तो ये उसका वेरिएशन हो गया, ये उसकी रेंज हो गई है। ठीक है, यही चीज होती है वेरिएबिलिटी ऑफ रेनफॉल, सिंपल सी चीज की कितनी वेरी करती है रेनफॉल। अब आप देखोगे यहां पे आप जब टॉपिक को और आगे बढ़ते जाओगे तो आपको समझ में आएगा कि ये परसेंट में निकलती है। ठीक है, और the variability of rainfall is computed with the help of following formula. Percent में निकलती है तो ये फॉर्मूला है उसका। Coefficient of variability, coefficient of variability क्या होता है सर, या फिर कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन क्या होता है? तो ये तो आपको समझ में आ गया, वेरिएबिलिटी में आप वेरिएशन ही पता करते हो कि 10 से 50 ये उसकी वेरिएशन की रेंज हो गई है। ठीक है, तो where CV is the coefficient of variation, तो आप ये सीवी पता करते हो परसेंट में कि अगर मान लो 20% ये इसका मीन हो गया, ठीक है, मतलब 20 सेंटीमीटर इसका रेनफॉल का मीन हो गया, तो ये 20 सेंटीमीटर में कितने परसेंट वेरी कर सकता है, इसकी, अ, वेरिएबिलिटी की रेंज कितनी है, वो कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन होता है। इसका फॉर्मूला क्या है, standard deviation upon mean into 100। अब स्टैंडर्ड डेविएशन अपॉन मीन, तो जैसे आप बात करते हैं, अगर पूरी कंट्री की बात करते हैं, चलो कंट्री का, पूरी कंट्री का मीन रेनफॉल क्या है, एवरेज रेनफॉल, मीन यानी एवरेज रेनफॉल, तो एवरेज रेनफॉल 125 सेंटीमीटर है, आपको पता है। अब आपको इसमें क्या पता करना है, 125 सेंटीमीटर में वेरिएशन कितना हो सकता है। तो अगर आप जैसे देखेंगे तो हमारी कंट्री में टोटल वेरिएशन अगर बात की जाए तो 20 टू 25% होता है, मतलब 125 सेंटीमीटर से 20% कम भी हो सकती है रेनफॉल, ज्यादा भी हो सकती है। ये कंट्री की बात हो गई है। अब स्पेसिफिकली रीजन टू रीजन भी वेरी करता है, कैसे है वो मैं आगे समझाता हूं आपको, ठीक है। तो यह है समझ में यहां तक चीजें। अब देखो, the values of coefficient for variation shows the change from mean value of rainfall. आगे ना समझ में, ये जो कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन सीवी निकलेगा आपका, ये बताता क्या है, आखिर इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। व्हाट तो समझ में आ गया आपको कि, अ, degree of variation in the amount of rainfall over an area, ये तो आपको ये समझ में आ गया कि है क्या, ये वेरिएबिलिटी होती क्या है। अब क्या पता चलता है इससे, वाई हम क्यों निकालते हैं इसे, तो ये जो कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन की आपको वैल्यू मिलेगी ना, तो ये क्या बताती है, shows the change from mean value of rainfall. Mean value of rainfall मतलब क्या, जैसे 125 सेंटीमीटर देश की मैंने बताई आपको, तो ये 125 सेंटीमीटर से कितना वेरी करेगी वो है, अ, वेरिएशन, ठीक है, या फिर वो, अ, ये जो कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन निकल के आएगा आपको ये वो बताता है, ठीक है। The actual rain is some places deviates from 20 to 50%। अब ये जो एक्चुअल रेन हो रही है ना कि कितनी बारिश होना चाहिए, तो वो 20 से 50% वेरी करती है, मतलब जितनी होती है उससे 50% ज्यादा भी हो सकती, कम भी हो सकती है। कहां कितना ये भी बताऊंगा, फैक्ट्स अभी समझाऊंगा आपको। The value of coefficient of variation shows variability of rainfall in India. तो ये वेरी, ये जो सीवी निकालोगे आप ना, तो ये आपको बताता है कि कंट्री में, हमारी कंट्री में कितना वेरिएशन होता है रेनफॉल में। अब जैसे हमारे पास डेटा क्या क्या है, वेरिएबिलिटी रेंज को अगर हम समझें तो a variability of less than 25% exists on the western coast, western Ghats, uh, northern, uh, northeastern peninsular, eastern plains of Ganga, northeastern India, uh, Uttarakhand and Himachal Pradesh and southwestern part of Jammu and Kashmir. अब अगर आप ये जो पूरे एरियाज को देखोगे, यहाँ पे जितने भी एरियाज लिखे हैं, western coast, western Ghat, northern plains, ठीक है, नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया, तो ये ऐसा एरिया है जहां पे रेनफॉल कितनी हो रही है, ओवर 100 सेंटीमीटर हो रही है, ठीक है। तो these areas have an annual rainfall of 100 centimetre. अब 100 सेंटीमीटर का एनुअल रेनफॉल है, ठीक है, तो ये एक एवरेज अगर हम मीन 100 लेके चलें तो 100 एवरेज मीन लेके चले तो यहां पे वेरिएबिलिटी, यहां पे कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन कितना निकलेगा आपका, तो क्या बता रहे हैं कि लेस देन 25%, मतलब लेस देन 25% अपन समझने के लिए 25% ले लो, तो ये 100 में 25 सेंटीमीटर कम, 25 सेंटीमीटर ज्यादा बारिश होगी, ठीक है। मीन वैल्यू से कितना डेविएट करेगी वो चीज समझाई जाती है यहाँ पे। थोड़ा सा टेंथ क्लास की पुरानी यादों को ताजा कर लो, मैथ्स पढ़ लो। तो आ, क्या है यहाँ पे कि 100 सेंटीमीटर आपका मीन अगर हो गया इतना रेनफॉल, तो इसमें वेरिएशन कितना है, यहाँ पे वेरिएशन आपको 25%। तो ये जो एरियाज है कंट्री के, यहाँ पे वेरिएशन जो रहेगा, जो वेरिएबिलिटी ऑफ रेनफॉल रहेगी वो 25% के आसपास रहेगी। अच्छा एक चीज समझो, ये मैप जो आपको दिया आपकी बुक में, तो आपको क्या समझ में आएगा कि
कुछ एरियाज हैं, कुछ एरियाज में लेस देन 15% है, तो जैसे वेस्टर्न घाट, यहाँ पे आप जैसे देखोगे तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट का कुछ पार्ट जो है ये, तो इन एरियाज में वेरिएबिलिटी ऑफ रेनफॉल कितनी है, लेस देन 25%। तो ये समझो कि इसका ये क्या सिंबलाइज करना चाह रहा है, आपको क्या समझाना चाह रहा है, मतलब जितनी ज्यादा बारिश होगी ना उतना, उतना कम वेरिएबिलिटी देखने को मिलेगी आपको। कि मतलब मेघालय में अगर मान लो ढाई सौ सेंटीमीटर रेनफॉल हो रही है तो ढाई सौ सेंटीमीटर में मात्र पंद्रह सेंटीमीटर का क्या होगा, वेरिएशन आएगा, ज्यादा वेरिएशन नहीं आ रहा है, मतलब बारिश उतनी होना है या नहीं होना है। वही चीज आप राजस्थान में देखो, राजस्थान में कितना मोर देन 60% वेरिएशन है, वेरिएबिलिटी है रेनफॉल में। मोर देन 60% वेरिएबिलिटी मतलब क्या है कि राजस्थान में अगर 20 सेंटीमीटर रेनफॉल हो रही है, 25 सेंटीमीटर, तो उस 25 सेंटीमीटर में 60% कम भी हो सकती है, 60% ज्यादा भी हो सकती है। तो ये वेरिएशन यहां पे, ये जो वेरिएबिलिटी वो ज्यादा है। ठीक, समझने के लिए इसे आप सिंप्लीफाई हम कैसा कर सकते हैं, इसे सिंप्लीफाई ऐसे कर सकते हैं कि इनवर्स रिलेशनशिप है, मतलब जितनी ज्यादा रेनफॉल होगी ना उतना कम वेरिएशन होगा। ठीक है, जितनी ज्यादा रेनफॉल, रेनफॉल अगर ज्यादा है, रेनफॉल ज्यादा है तो वेरिएशन क्या होगा, वेरिएबिलिटी क्या होगी, वेरिएबिलिटी आपकी उतनी कम होगी। ठीक है, वेरिएबिलिटी ऑफ रेनफॉल उतनी कम होने वाली है। क्यों? तो आपने मेघालय के केस में देख लिया। और जित, इसको अगर अपोजिट कर दें हम कि रेनफॉल अगर क्या होगी आपकी कम होगी तो वेरिएबिलिटी ज्यादा होगी। वेरिएबिलिटी कहां ज्यादा है, तो राजस्थान में जैसे देख लिया आपने रेनफॉल कम है तो वेरिएबिलिटी ज्यादा है। इनवर्स रिलेशन है इस, इन दोनों के बीच में। ठीक है, तो जैसे 100 सेंटीमीटर जहां रेनफॉल रिसीव हो रही है उन एरियाज में वेरिएबिलिटी 25% है। वही चीज अगर उल्टा करके देखोगे तो variability of 50% exist in western part of Rajasthan, northern part of Jammu and Kashmir and interior part of Deccan plateau. तो ये जो एरिया है यहां पे रेनफॉल कितनी हो रही है, लेस देन 50 सेंटीमीटर होती है, लेस देन 50 सेंटीमीटर रेनफॉल हो रही है और इन एरियाज में वेरिएबिलिटी 50% है, मतलब 25 सेंटीमीटर बारिश भी हो सकती है, 75 सेंटीमीटर भी हो सकती है, तो वेरिएबिलिटी ज्यादा है। ठीक है, तो अब आपको फॉर्मूले में नहीं जाना ना आपको न्यूमेरिकल आने वाले एग्जाम में, लेकिन समझने के लिए इंपॉर्टेंट था वो मैंने आपको समझाया। अब अगर ऐसे ही पूरी कंट्री की बात की जाए तो पूरी कंट्री का मीन कितना है, पूरी कंट्री का मीन जैसे अगर आप देखोगे तो हमारी कंट्री का जो कह सकते हैं मीन रेनफॉल, एवरेज रेनफॉल है 125 सेंटीमीटर है। उस हिसाब से रेस्ट ऑफ इंडिया है वेरिएबिलिटी ऑफ 25 टू 50%, 25% से 50% के बीच में वेरिएबिलिटी है, मतलब 125 से 20, 20% लेस, 25, 20% हाई, ये जो है वेरिएशन हो सकता है रेनफॉल में। And these areas receive an annual rainfall between 50 to 100 centimetre, और ये एरिया जो होते हैं तो 50 से 100 सेंटीमीटर के बीच में रेनफॉल रिसीव करते हैं। तो वेरिएबिलिटी ऑफ रेनफॉल में कुछ चीजें ध्यान रखना है कि वेरिएबिलिटी आपको क्या दिखाती है, डिग्री ऑफ वेरिएशन, ठीक है, degree of variation in the amount of rainfall over an area, ठीक, वो बताया जाता है। छोटा सा क्रिस्प टॉपिक था, कंफ्यूज होने वाली कोई बात नहीं उसमें,
I hope आपको सारी चीजें समझ में आई है। हमने देखा और पढ़ा कि इंडिया में मानसून टाइप ऑफ climate है। डन। तो यहाँ तक हमें पता है कि मानसून टाइप ऑफ climate है, तो India, India is having monsoon type of climate, no doubt, यहाँ तक सारी चीजें क्लियर है, ठीक है। At the same time we have regional variation also. हमारे climate में हमें रीजनल वेरिएशन देखने को मिलते हैं कि नहीं? मतलब आप देखोगे तो मेघालय को भी आप मानसून टाइप ऑफ climate वाला एरिया बोल रहे हो, गुजरात को, राजस्थान को भी मानसून टाइप ऑफ climate वाला एरिया बोल रहे हो। अब देखो है तो वो ट्रॉपिकल रीजन में, लेकिन बारिश क्या हो रही है मेघालय में बहुत ज्यादा हो रही है और उतनी बारिश, अ, गुजरात में नहीं हो रही है, ठीक है। और लैटिट्यूड अगर देखा जाए तो लगभग लगभग एक हो गया। तो इस सेंस में क्या है कि at the same time we have regional variation also. हमारे यहाँ हमें climate में रीजनल वेरिएशन भी बहुत ज्यादा देखने को मिलते हैं। तो सवाल ये आता है कि पूरे climate को मानसून टाइप ऑफ climate बोल देना क्या सही रहेगा? तो चलो मानसून टाइप ऑफ climate बोलना तो सही है, लेकिन हमें उसके अंदर सब टाइप्स को क्लासिफाई करना होगा, ठीक है। तो there are many sub types also. तो ये जो रीजनल वेरिएशन है, ये रीजनल वेरिएशन क्या रिप्रेजेंट करते हैं? These regional variations represent the subtype of monsoon climate. Monsoon climate के अंदर सबटाइप को रिप्रेजेंट करते हैं ये रीजनल वेरिएशंस। ध्यान रहेगा यहां तक, ये रीजनल वेरिएशंस सबटाइप को रिप्रेजेंट करते हैं। It is on this basis that the different climatic regions can be identified. और इस बेसिस पर हम क्या कर रहे हैं, अलग-अलग तरह के क्लाइमेटिक रीजन्स को आइडेंटिफाई कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी तक एक बार फिर से रिकैप करें, monsoon type of climate broad climate हो गया, लेकिन रीजनल वेरिएशन है और वो रीजनल वेरिएशन जो है वो हमें बहुत सारे सब टाइप ऑफ क्लाइमेट्स को, अ, बताते हैं। और ये जो सब टाइप ऑफ क्लाइमेट्स होते हैं उन्हें हम अलग-अलग क्लाइमेटिक रीजन्स के नाम से जानते हैं। तो a climatic region has a homogeneous climatic condition. समझना, देखो मैंने एक ही धागे में सारे मोती पिरो दिए हैं। तो क्लाइमेटिक रीजन क्या होता है? Climatic region has homogeneous climatic condition, मतलब एक रीजन, ये कंट्री है तो कंट्री में एकदम गोल बन गया, ठीक है। ये कंट्री में क्या है, ये एक रीजन जो है, तो ये एक रीजन क्या होगा, एक तरह के होमोजेनस क्लाइमेटिक कंडीशन को दिखाएगा, वो एक क्लाइमेटिक रीजन कहलाएगा, ठीक है। तो climatic region has a homogeneous climatic condition which is the result of combination of factors. अब ये एक क्लाइमेटिक रीजन अगर बना भी है तो क्यों बना है, क्योंकि यहां पे कुछ आपको climatic factors, combination of factors देखने को मिलेंगे कि हाँ यहां पे प्रेसिपिटेशन हो सकता है एक जैसा है, हो सकता है यहां पे climate एक जैसा हो, सॉरी यहां पे टेम्परेचर एक जैसा हो, तो वो कुछ भी कॉम्बिनेशन ऑफ फैक्टर्स हो सकता है, वो वेजिटेशन हो सकता है, वो climate हो सकता है, प्रेसिपिटेशन हो सकता है, तो वो सारा सब कुछ मिलके क्या बनता है, एक रीजन बनता है। ध्यान रहेगा, ये तो एक क्लाइमेटिक रीजन कहलाता है। एक बार फिर से रिकैप करें क्या, तो मानसून टाइप ऑफ climate है, उसमें सब टाइप होते हैं और वो सब टाइप जो है तो वो मतलब रीजनल वेरिएशन होते हैं, और रीजनल वेरिएशन सब टाइप लाते हैं, और उन सब टाइप को हम क्या कहते हैं, अलग-अलग क्लाइमेटिक रीजन के नाम से जाते हैं, जहां पे क्या होता है, जहां पे होमोजेनियस क्लाइमेटिक कंडीशन देखने को मिलती है,
Which is the combination of various factors. Clear है? तो अब देखो अब क्या होता है, कॉम्बिनेशन ऑफ फैक्टर की बात करें हम तो टेम्परेचर एंड रेनफॉल, ये दो इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं। Temperature and rainfall are two important elements of climatic classification. जो आप अलग-अलग क्लाइमेटिक रीजन्स बनाने वाले हो उन्हें आप अलग-अलग क्लासिफाई करोगे, सब टाइप बनाओगे, तो ये अलग-अलग क्लाइमेटिक रीजन्स जो है, ये सब टाइप्स जो बनेंगे, तो ये क्या है, इस ये दो चीजों से इन्फ्लुएंस होते हैं। दो चीजें कौन-कौन सी हैं, टेम्परेचर और रेनफॉल, ये दो चीजों से इन्फ्लुएंस होते हैं अलग-अलग क्लाइमेटिक रीजन। यहां तक सारी चीजें क्लियर है, यहां पे गठान बांध लो, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम, यहां पे नॉट बांधने के बाद आगे बढ़ते हैं, तो यहां तक का कंसेप्ट आपको क्लियर है। Major climatic type of India based on Koppen's scheme have been described below. अब कोपेन्स कौन है, ठीक है, अब कहानी में कोपेन्स आ गए, अभी climate पढ़ रहे थे, अब climate से कोपेन्स पे आ गए आप, तो इनके बारे में जानो, ठीक है। Vladimir Peter Koppen was a Russian German geographer, meteorologist, climatologist and botanist. सब कुछ थे ये, ठीक है, सब कुछ थे लगभग लगभग। तो इन्होंने क्या किया, देखो इन्होंने काफी समय पहले क्या किया, वर्ल्ड climate को क्लासिफाई कर दिया इन्होंने अपनी ऑब्जर्वेशंस के बेसिस पे। Koppen based his scheme of climate classification on monthly values of temperature and precipitation. तो इन्होंने क्या किया, ऑब्जर्व किया, क्लाइमेटोलॉजिस्ट थे ना, climate को समझते थे कि कहां कैसा climate है, मीटियोलॉजिस्ट थे, वो देखते थे कि क्या कैसा मौसम बदल रहा है नहीं बदल रहा है। तो उस हिसाब से उन्होंने क्या किया कि टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन, टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन को स्टडी किया, ठीक है। तो मंथली वैल्यूज ऑफ टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन को स्टडी करने के बाद में उन्होंने अपनी एक स्कीम दी climate क्लासिफिकेशन की। उन्होंने अपने हिसाब से क्लाइमेट्स को क्लासिफाई कर दिया अलग-अलग, और उनकी जो स्कीम थी उसे आज तक फॉलो किया जाता है, ठीक है। तो अब इनकी स्कीम को हम पढ़ेंगे। और क्या है आगे, तो जो चैप्टर 12 आप पढ़ोगे ना, उस चैप्टर 12 में भी पूरा यही है। तो चैप्टर का एक पार्ट जो है वर्ल्ड climate वाला और दूसरा जैसे क्लाइमेट चेंज, तो वर्ल्ड climate वाले पार्ट में पूरे में आप इसी चैप्टर को पढ़ने वाले हैं, मतलब इनकी जो स्कीम है इसे और बहुत ज्यादा डिटेल में पढ़ने वाले हो। तो देखो बहुत ज्यादा डिटेल में हम वहां पढ़ेंगे, तो यहां हम ऐसा नहीं कि यहां दौड़ लगा देंगे, यहां भी हम समझेंगे सारी चीज को, लेकिन वहां पे और डिटेल में पढ़ लेंगे। तो निश्चिंत रहना, अगर जैसे आपका कुछ छूट रहा है या फिर आपको और जानने की इच्छा हो रही हो तो वहां पे पढ़ेंगे हम सारा सब कुछ। अब देखो क्या है, he identified, he identified five major climatic type, ठीक है, नेमली। तो उन्होंने क्या किया, पांच मेजर क्लाइमेटिक टाइप्स को आइडेंटिफाई किया। अब यहां पांच है, आपकी उस बुक में आपको छह दिखेगा, ठीक है, लेकिन हम पांच ही गिनती में लेते हैं क्योंकि छह जो है उन्होंने हाईलैंड वाला जो क्लासिफिकेशन किया है, तो हाईलैंड वाला क्लासिफिकेशन उस हिसाब से किया है कि जैसे जैसे आप एल्टीट्यूड वाइज ऊपर बढ़ते जाओगे, जैसे हिमालयाज है, ठीक है, तो उन्होंने पांच ही किया था, बाद में एड ऑन हुआ क्या कि एल्टीट्यूड वाइज भी आप क्या कर सकते हो, climate का क्लासिफिकेशन कर सकते हो, वहां पे बताऊंगा मैं आपको उस बुक में और, ठीक है। तो ये identify five major climatic types, कौन कौन से, तो अब देखो इसमें हम ऐसा कर देते हैं ए बी सी डी और ई, ठीक है। तो ये यही क्लासिफिकेशन आगे भी रहने वाला, जैसे आप देखोगे ना तो ए बी सी डी
डी ई, ठीक है, ये डी और ये ई, तो इस तरह से क्या है, ये क्लासिफिकेशन आगे भी रहने वाला है। अब इस चीज को समझना, तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं वो, जैसे पहला बोला ट्रॉपिकल climate. ट्रॉपिकल climate में क्या है, तो ट्रॉपिकल climate वाला एरिया जो क्लाइमेटिक रीजन इन्होंने बनाया है वो रीजन कैसा होगा, where mean monthly temperature throughout the year is over 18 degree Celsius. Mean monthly temperature जिस एरिया का साल भर हर महीने में 18 सेल्सियस, ठीक है, 18 डिग्री सेल्सियस से ऊपर रहता है, वो एरिया ट्रॉपिकल climate में आएगा। तो अब जैसे वर्ल्ड में अगर आप देखोगे, ठीक है, तो वर्ल्ड में ए, ए फॉर क्या होता है, एप्पल नहीं, ए फॉर इनके हिसाब से क्या है, ट्रॉपिकल क्लाइमेट्स, ठीक है। तो ये ट्रॉपिकल क्लाइमेट्स को आइडेंटिफाई कर रहे हैं। तो आप जैसे देखोगे तो ये ब्लू कलर, डार्क ब्लू, तो ये डार्क ब्लू में आपको सारी जगह ट्रॉपिकल climate मिल जाएगा। तो ये रीजन्स में ट्रॉपिकल climate है, ठीक। बड़ा इंटरेस्टिंग है, देखो किसी की स्कीम जो है, किसी का क्लासिफिकेशन उसे डिकोड कर रहे हैं हम, उन्होंने कोडिफाई करके चले गए A F A M A W, तो कुछ लोगों के लिए सिरदर्द हो जाएगा, लेकिन जो geography से प्यार करते हैं उन्हें क्या लगेगा, मजा आएगा। तो देखो उन्होंने क्लासिफाई कर दिया कि हाँ, आ, एक कीवर्ड दे दिया, जो एक क्लासिफिकेशन उन्होंने क्या रखा ट्रॉपिकल climate का। तो ट्रॉपिकल climate में where mean monthly temperature throughout the year is over 18 degree Celsius, ठीक है। दूसरा क्या है ट्रॉपिकल के बाद में ड्राई climate, तो जैसे बी से आइडेंटिफाई किया, ड्राई climate मतलब सूखा रहने वाला है यहाँ पे, तो where precipitation is low, precipitation is low in comparison to temperature. Temperature के मतलब टेम्परेचर तो बहुत ज्यादा, जैसे आप कहां देखोगे अफ्रीका की कुछ कंट्रीज को देख लो, टेम्परेचर बहुत ज्यादा है लेकिन प्रेसिपिटेशन क्या है, लो है, तो वो, वो एरिया ऐसे हैं जो ड्राई है, ठीक, where precipitation is very low in comparison to temperature and hence, and hence dry. If dryness is less it is semi arid. Dryness अगर कम है तो ऐसा हो जाएगा, बी एस हो जाएगा, ठीक है, बी एस, बी एस मतलब क्या हो जाएगा, ड्राई तो है लेकिन वो सेमी एरिड है, ठीक है। If more the climate is arid, और अगर climate पूरी तरह से एरिड है तो डब्ल्यू, ठीक है, तो यहाँ पे डब्ल्यू भी ध्यान रखना आपको, डब्ल्यू पूरे के लिए, डब्ल्यू धमाल वाला नहीं, डब्ल्यू डब्ल्यू लेके घूमते हैं ना वो, वो वाला नहीं है, एरिड के लिए है डब्ल्यू, ठीक है। ये उनका सेकंड क्लासिफिकेशन हो गया। तो ट्रॉपिकल climate, ड्राई climate, फिर वार्म climate. तो वार्म climate के लिए उन्होंने क्या यूज किया, सी, सी कीवर्ड यूज किया है, where mean temperature of coldest month is between 18 degree Celsius and minus three degree. तो अब देखो वार्म टेम्परेट climate बोल रहे हैं, वार्म टेम्परेट climate मतलब ऐसा, ऐसी क्लाइमेटिक कंडीशन, ऐसा क्लाइमेटिक रीजन वो बना रहे हैं जहां पे मीन टेम्परेचर कितना रहने वाला है, जो सबसे ठंडा महीना रहेगा, सबसे जो कोल्डेस्ट मंथ रहेगा, उसका मीन टेम्परेचर कितना रहने वाला है, 18 डिग्री सेल्सियस से माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस के बीच में। तो ये वार्म टेम्परेट मतलब रिलेटिवली वार्म है लेकिन टेम्परेट है। फिर क्या होता है कोल्ड, अगर कूल टेम्परेट climate की बात करें जिसे डी, डी कोड वर्ड से वो आइडेंटिफाई कर रहे हैं, तो उसमें क्लासिफिकेशन क्या हो जाएगा, where temperature of warmest month is over 10 degree Celsius And the mean temperature of the coldest month is under minus three degree Celsius. मतलब कूल टेम्परेट climate में सबसे कम climate जो रहने वाला है, सबसे कम टेम्परेचर जो रहने वाला है इस climate में, ठीक है, कोल्डेस्ट मंथ में वो माइनस थ्री चले जाएगा। यहां पे वार्म टेम्परेट climate में क्या हो रहा है, रेंज बता दिया 18 से 3 के बीच में रहने वाला है। यहां पर उन्होंने बोल दिया सबसे कम चले जाएगा 3 से नीचे, and the mean temperature of warmest, और जो सबसे गर्म महीना रहेगा उसमें दस सेंट-, अ, 10 डिग्री सेल्सियस से ऊपर रहने वाला है, ठीक है। तो ये कूल टेम्परेट climate हो गया। अगला क्या है, आइस क्लाइमेट्स। आइस क्लाइमेट्स या फिर पोलर climate भी जिसे कहा जाता है। तो, अ, पोलर climate में क्या आ जाएगा, where mean temperature of the warmest month is under 10 degree Celsius. मतलब यहां पे सबसे ज्यादा गर्मी में भी 10 डिग्री से ऊपर जाना नहीं चाहिए, कम ठंड में तो वो माइनस फोर्टी भी चले जाएगा, लेकिन सबसे ज्यादा जब गर्मी रहेगी तब माइनस टेन डिग्री से ऊपर जाना नहीं चाहिए। माइनस टेन डिग्री उसकी मैक्सिमम जहां पे टेम्परेचर रहेगा वो एरिया आइस climate या फिर पोलर climate में आएगा, जिसे ई के नाम से आइडेंटिफाई, ई कीवर्ड के साथ आइडेंटिफाई किया जाएगा। आगे समझ में? तो उन्होंने वर्ल्ड को, पूरे वर्ल्ड को इस तरह से क्लाइमेटिक, अ, रीजन्स में आइडेंटिफाई कर दिया। अब आप बोलोगे सर ये क्लाइमेटिक रीजन जो है इसमें सब टाइप भी होंगे बहुत सारे, तो जी हाँ, इसमें बहुत सारे सब टाइप भी है। जैसे आप देखो यहाँ पे, ठीक है, ये एबीसीडी जो लिखी है ये मिटा देते हैं, आशा करता हूं सभी को एबीसीडी तो आती है। अब देखो क्या है, तो यहाँ पे जैसे क्या है, उन्होंने ए जो ट्रॉपिकल climate के लिए, तो ए एम बी है, ए एफ बी है, ए डब्ल्यू बी है। तो अब ये क्या बताना चाह रहे हैं, ए, चलो तो अब ये जो सब टाइप्स बनाए ना उन्होंने, जैसे आप बी में देखोगे बी डब्ल्यू एच है, बी डब्ल्यू के है, बी एस एच है। तो वैसे आपको बुक में नहीं दिया इतना, आप पढ़ोगे उस चैप्टर में, लेकिन अब अंदर का टीचर जाग जाता है, क्या करें, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं आपको आइडिया दे देता हूं। जैसे क्या है, Koppen used letter symbols to denote climatic type as given below. उन्होंने क्या कर दिया, he used S for semi arid, पूरा एरिड है तो डब्ल्यू यूज कर लिया। अब जैसे यहां पे आपको क्या देखने को मिल रहा है कि ए डब्ल्यू देखने को मिल रहा है। ए डब्ल्यू मतलब क्या है कि ट्रॉपिकल भी है और एरिड भी है, डब्ल्यू is for arid, तो ट्रॉपिकल भी है और एरिड भी है। तो ये रीजन जो हो जाएंगे क्या है, जैसे ट्रॉपिकल एरिया में आ गया और यहाँ पे एरिड है ये पूरा, तो एरिड है मतलब सूखा है, यहाँ पे पानी नहीं गिर रहा है, गर्मी बहुत है और पानी नहीं गिर रहा है। फिर जैसे अगर आप देखोगे क्या कि बी, तो बी किसके लिए, ड्राई climate के लिए यूज किया जाता है। अब बी ड्राई climate के लिए यूज किया जा रहा है, तो बी, ये बी डब्ल्यू एच, तो बी डब्ल्यू एच मतलब क्या होगा, एकदम डार्क रेड, मतलब ये ड्राई भी है, डब्ल्यू मतलब एरिड भी है, बहुत सूखा भी है, पानी भी नहीं हो रहा, और एच और लगा दिया, तो एच किस चीज को डिनोट कर रहा है, जैसे यहां पे एच डिनोट करता है ड्राई एंड हॉट। आगे ना समझ में, तो ऐसे क्लासिफिकेशन कर दिया उन्होंने, और यहां रंग बिरंगा कलर आपको दिख रहा है बहुत सारा, तो उससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो, मैप रीडिंग हो सकती है आपकी। तो उसी तरह से क्या क्या कोड वर्ड बनाए देखो, the following small letters to define sub types, sub types को डिफाइन यहां किया गया उन्होंने। एफ मतलब सफिशिएंट प्रेसिपिटेशन, तो जो ट्रॉपिकल एरिया में जहां पे बारिश हो रही है तो वहां पे क्या मिल जाएगा आपको, ए एफ मिल जाएगा। जैसे देखो यहाँ बारिश हो रही है, ब्राजील वाला एरिया हो गया, यहाँ बारिश हो रही है, इंडोनेशिया वगैरह वाला पूरा एरिया, यहाँ बारिश हो रही है, तो tropical climate with sufficient precipitation, तो ए एफ हो गया। आया ना समझ में ऐसे। अब वही बाकी दूसरे कीवर्ड्स भी है, तो एम क्या है, इसे हम डिटेल में पढ़ेंगे चैप्टर 12 में। इसमें क्या है फिर, जैसे rain forest despite a dry monsoon season, ठीक है, तो एम हो जाएगा। डब्ल्यू मतलब ड्राई सीजन इन विंटर, जो विंटर में ड्राई रहता है, जहां बारिश नहीं होती विंटर में, तो वो आ, क्या हो जाएगा,
जैसे साउथ इंडिया में अगर देखें इंडिया के पर्सपेक्टिव से तो डब्ल्यू आना चाहिए, dry south in winter, dry season in winter. फिर क्या है, ड्राई एंड हॉट, तो एच से ड्राई एंड हॉट हो जाएगा, मतलब सूखा भी और गर्म भी है बहुत ज्यादा। फिर सी से less than 4 months with mean temperature over 10 degree Celsius, तो ये सी मतलब क्या हो जाएगा, less than 4 months with mean temperature over, over 10 degree Celsius. तो यहाँ पे एक ठंडा मतलब 4 ही महीने जो है तो 10 डिग्री से ऊपर टेम्परेचर जा रहा है, तो उस तरह से हो जाएगा, कोल्ड टेम्परेचर के लिए हो जाएगा रिलेटिवली। फिर गैंगेटिक प्लेन्स के लिए जी हो जाएगा, तो स्पेसिफिकली गंगा के लिए उन्होंने बना दिया, ठीक है, जो मतलब फर्टाइल प्लेन टाइप के एरियाज रहेंगे, तो ये हो गया। अब आगे क्या है, accordingly India can be divided into 8 climatic regions. अब देखो इन्होंने सब टाइप्स दिए हैं, तो बेसिकली 5 ब्रॉड क्लासिफिकेशंस हैं। उन 5 ब्रॉड क्लासिफिकेशन में भी उन्होंने जो सब टाइप्स दिए हैं, तो उनके सारे सब टाइप्स को देखते हुए जो इतने सारे क्लाइमेटिक रीजन्स उन्होंने बनाए हैं ना, ये आ, हाँ ये इतने सारे जो सब टाइप्स बनाए, तो इन सब टाइप्स में से 8 तरह के क्लाइमेटिक रीजन्स जो हैं वो इंडिया में पाए जाते हैं। ये आठों तरह के क्लाइमेटिक रीजन जैसे हम देखें तो सबसे पहले अगर हम बात करें एएमडब्ल्यू की, तो monsoon with short dry season. AMW क्या रिप्रेजेंट करता है, monsoon with short dry season. तो जैसे west coast of India south of Goa, तो अब आपको पता है west coast of India south of Goa ये वाला रीजन जो है, तो यहां पे क्या है, कौन सा कोड लग गया है यहाँ पे? आ, पहले गेम खेलते थे जीटीए सैन एंड्रियास वगैरह जो आज भी खेलते होंगे आप, पता नहीं मैंने छोड़ दिया। तो उसमें इस तरह से जब प्ले स्टेशन पे जाके खेलते थे ना, बहुत सारे चिट कोड होते थे, ठीक है। तो ये सारे कोड्स पढ़ाते पढ़ाते मुझे अचानक से वो चिट कोड्स ध्यान में आ गए, तो ऐसे चिट कोड लगाओ तो वो उस चीज की वो मिल जाती थी, जैसे गन्स वगैरह मिल जाते थे बहुत सारे पुलिस से बचने का, ठीक है। वो वाली फीलिंग आज ताजा हो गई। तो अब यहाँ पे क्या बताया गया है, एएमडब्ल्यू जो है, तो A is for tropical, tropical climate है, एम इज फॉर व्हाट, तो यहाँ पे आप एम देखेंगे तो rain forest despite dry monsoon season, तो मानसून सीजन ड्राई रहेगा लेकिन रेन फॉरेस्ट टाइप का एरिया है, मतलब वहां पे पानी बहुत ज्यादा गिर रहा है। ए एम डब्ल्यू और डब्ल्यू छोटा डब्ल्यू है, ठीक है, तो dry season in winter, winter में बारिश नहीं होगी, तो साउथ इंडिया में बारिश नहीं होती तो डब्ल्यू लग गया, आया ना समझ में। उस तरह से पूरा क्लासिफिकेशन है यहाँ पे। अब आपको क्या है, थोड़ा सा एक आइडिया रफ स्केच रखना है थोड़ा सा दिमाग में कि कैसा climate कहां पाया जाता है, तो आप अपने आप कोड भी बना सकते हो। वो क्या है, A S monsoon with dry summer, A S तो मतलब मानसून विथ ड्राई समर। यहां पे क्या है, तो समर्स ड्राई कहां रहते हैं, कोरोमंडल कोस्ट ऑफ तमिलनाडु। आपको पता है कि कोरोमंडल कोस्ट ऑफ तमिलनाडु में मानसून के टाइम पे क्या है, बारिश नहीं होती, लौट के आते हैं ना जब नॉर्थ ईस्ट से पानी, तब होती है, तो ये वो हो गया। फिर क्या है, A W tropical savanna. A W मतलब सवाना क्या है, मतलब ग्रासलैंड है, वहां पे बहुत ज्यादा वेजिटेशन नहीं है, ट्रॉपिकल एरिया है लेकिन बारिश नहीं हो रही है, मतलब गर्मी है और ड्राई है थोड़ा सा। तो ए डब्ल्यू में क्या हो जाएगा, most of peninsula plateau south of Tropic of Cancer. तो अगर आपको ध्यान हो, ठीक है, जब हमने डिस्ट्रीब्यूशन की बात करी थी तो यहां पे एक बीच में एक ऐसा एरिया था जहां पे रेनफॉल कम होती है, ठीक, तो ये प्लेटू का वो वाला पार्ट है, पेनिनसुला प्लेटू का वो वाला पार्ट है जहां पे बारिश कम होती है, ट्रॉपिकल सवाना, सवाना लैंड जो है अफ्रीका से रिलेट कर लो आप, ठीक है, ग्रासलैंड जो है ट्रॉपिकल ग्रासलैंड, तो ए डब्ल्यू हो गया, ठीक है ना, रिलेट कर पा रहे हो। अब आगे क्या है, B W S W semi arid steppe climate, तो यहां पे आप देखोगे north western Gujarat, some part of western Rajasthan and Punjab, यहां पे देखने को मिलेगा।
BWSW hot desert, hot desert कहां है? तो आपको पता है एक्सट्रीम वेस्टर्न राजस्थान, राजस्थान में हमारा हॉट डेजर्ट है, तो ये वहां का क्लासिफिकेशन हो गया। अब सी, तो जैसे अब सी की अगर बात करें तो सी रिप्रेजेंट्स what? तो सी में आप देखोगे तो हम कहां पहुंच गए? टेम्परेट climate में पहुंच गए ना, तो वार्म टेम्परेट climate, सी में वार्म टेम्परेट climate आ गए, तो ये वार्म टेम्परेट climate को रिप्रेजेंट करता है। मानसून विथ ड्राई विंटर्स, ठीक है, ड्राई विंटर्स और मानसून दोनों चीजें, तो Ganga plain, eastern Rajasthan, northern Madhya Pradesh, most of north east India, ये वाला रीजन हो गया। अब डीसीएफ, तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कूल टेम्परेट रीजन में आ गए डीसीएफ में, डी मतलब ब्रॉड कैटेगरी हो गई है, तो डी डीएफसी, सॉरी डीएफसी में क्या है, cold humid winters with short summer, छोटे समर भी रहेंगे और कोल्ड, कोल्ड ह्यूमिड विंटर भी रहेगा। तो ये अरुणाचल प्रदेश, मतलब टेम्परेचर यहाँ क्या रहने वाला है, अगर आप जैसे डी की क्लासिफिकेशन देखोगे तो डी में क्या बोल रहे हैं, कूल टेम्परेट क्लाइमेट्स में where temperature of warmest month is over 10 degree Celsius, तो जब से गर्म महीने होते हैं तो वहां पे आप देखते हो अरुणाचल प्रदेश में 10 डिग्री से ऊपर चले जाता है। और the mean temperature of the coldest month is under minus three, तो अरुणाचल प्रदेश में माइनस थ्री से नीचे जाता है, जब विंटर्स की बात करें तो कोल्डेस्ट मंथ में माइनस थ्री से नीचे चले जाता है टेम्परेचर। दो क्लासिफिकेशन उन्होंने रखे हैं, ये ध्यान रखना, ठीक है, एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है तो टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन, इन दो फैक्टर्स पे उन्होंने ज्यादा जोर दिया है, ठीक। अब लास्ट में जैसे एक और क्लासिफिकेशन क्या है इनका, ई वाला पोलर टाइप ऑफ climate, इसमें ज्यादा सब टाइप नहीं है। तो पोलर टाइप ऑफ climate में क्या है, अब आप देखोगे पोलर टाइप ऑफ, ये डी में अरुणाचल प्रदेश हो गया, पोलर टाइप ऑफ climate कहां कहां पाया जाता है, जम्मू कश्मीर, तो यहां माइनस थ्री से नीचे चले जाता है, ठीक है, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश एंड उत्तराखंड, ये रीजन जो है, ये रीजन्स ऐसे हैं जहां पोलर टाइप ऑफ climate पाया जाता है। तो कोपेन, ठीक है, वी कोपेन, व्लादिमीर पीटर कोपेन की स्कीम के हिसाब से ये क्लासिफिकेशन था, climatic region of India according to Koppen's scheme. Monsoons and the economic life in India, इस टॉपिक को समझिए। अभी तक हमने चैप्टर लगभग लगभग कंप्लीट कर लिया है, सेकंड लास्ट टॉपिक है हमारा। तो climate चैप्टर से स्टार्ट किया हमने। climate चैप्टर में हमने क्या देखा कि India is having a monsoon type of climate, fine. Monsoon type of climate है मतलब क्या आने वाला है, बारिश आने वाली, मानसून आ गई। बारिश कैसे आती है, क्या मैकेनिज्म्स है, सब कुछ पढ़ लिया, ठीक है। अभी देखो यहां पे आपको क्या करना है, एक कंक्लूजन ड्रॉ आउट करना है कि मानसून जो है तो इस मानसून का हमारी इकोनॉमिक लाइफ पे क्या इंपैक्ट होता है। अब यहां पे इंटर रिलेशन स्टार्ट करते हैं आप। देखो मैंने आपको पहले भी बताया क्या कि India is an agrarian economy. Agrarian economy मतलब क्या है कि हमारी इकोनॉमी जो है, हमारी इकोनॉमी का एक मेजर प्रोपोर्शन जो है, पॉपुलेशन का जो एक मेजर प्रोपोर्शन है, वो किसके ऊपर डिपेंडेंट है, वो एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंडेंट है। एग्रीकल्चर सेक्टर अच्छा परफॉर्म करेगा तो नो डाउट हमारे फार्मर्स के पास में, वो लोग जो एग्रीकल्चर सेक्टर से जुड़े हुए हैं उनके पास पैसा जाएगा, उनके पास पैसा जाएगा तो इकोनॉमी में पैसा आएगा। मतलब हमारी economic life directly indirectly monsoon से बहुत हद तक जुड़ी हुई है। मानते हो नहीं मानते हो? बोलो हाँ, ठीक है। अब क्या है तो हमें इंटर रिलेशन पढ़ना है। देखो इकोनॉमिक्स और, अ, geography दोनों को साथ में समझने की कोशिश करना कि जब हम बात करते हैं कि मानसून, तो monsoon is that axis around which revolves the entire agriculture, uh, agricultural cycle of India. पूरा का पूरा एग्रीकल्चरल साइकिल ही मानसून के ऊपर रिवॉल्व करता है।
कैसे? देखो मैं समझाता हूं। बारिश आएगी तभी खरीफ क्रॉप्स को आप सो करोगे। खरीफ क्रॉप्स को आपने सो किया तब क्या होगा, फिर वो बारिश मिलती रहेगी, पानी मिलता रहेगा। जैसे मान लो खरीफ क्रॉप में क्या हो गया, राइस हो गया, ठीक है, सोयाबीन हो गई, तो ये क्रॉप्स आपने सो कर दिए। अब पानी मिलेगा तभी वो बड़ी होगी, बड़ी हो गई, अब पानी ज्यादा मिल गया तो खराब भी हो जाएगी, पानी कम मिल गया तो भी खराब हो जाएगी। तो सेंस में क्या है कि जितना, जिस अमाउंट में पानी चाहिए रहेगा, सफिशिएंट वाटर जब मिलेगा क्रॉप्स को तो वो ग्रो हो जाएगी, फिर आप हार्वेस्ट कर लोगे। अब मानसून अच्छा आएगा तभी क्या होगा, आपका ग्राउंड वाटर लेवल बढ़ेगा, ठीक है, ताकि आप राबी क्रॉप्स में क्या कर सको, राबी क्रॉप्स में ग्राउंड वाटर पंप आउट करके ट्यूबवेल्स वगैरह के थ्रू पानी दे सको, या फिर आपके डैम में पानी तभी भरेगा जब मानसून अच्छा आएगा, ताकि आप राबी क्रॉप को क्या कर सको, इरिगेट कर सको। बस कनेक्ट करवाने की कोशिश कर रहा हूं कि किस तरह से मानसून जो है, मानसून क्या करता है, मानसून वो एक्सिस का काम करता है जिसके अराउंड हमारा पूरा का पूरा एग्रीकल्चरल ईयर जो है वो रिवॉल्व करता है। आया ना समझ में? तो ये इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको समझ में आना चाहिए कि कैसे हमारे पूरी की पूरी इकोनॉमी जो है वो एग्रीकल्चरल सेक्टर जो है वो मानसून के अराउंड रिवॉल्व करता है। It is because about 64% people of India depend on agriculture for their livelihood and agriculture itself is based on southwest monsoon. ठीक है, और ये सिंपल सा अगर समअप करें तो 64%, अभी जैसे देखोगे तो ये रेशियो एक समय पे इंडिपेंडेंस के टाइम पे 80% हुआ करता था, लेकिन अब एक गिरते जा रहा है 64, ठीक है, पुरानी बुक है। और जैसे देखोगे तो रिसेंट क्या कहते हैं डेटा कि 49%। तो उस तरह से क्या है, लेकिन एक मेजर चंक हमारी पॉपुलेशन का जो है वो क्या है, डिपेंडेंट है एग्रीकल्चर सेक्टर के ऊपर for their livelihood and agriculture itself is based on south west monsoon. हम एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंडेंट है और एग्रीकल्चर किसके ऊपर डिपेंडेंट है, मानसून के ऊपर। सिंपल सी चीज है, ठीक है। आगे क्या है, except Himalayas all the parts of country have temperature below the threshold level to grow the crops और प्लांट्स थ्रू आउट the year. ये बहुत अच्छी चीज है। हमारी कंट्री में हिमालयाज जो है, तो हिमालयाज के ऊपर तो बर्फ है, सफेद चादर ओढ़ के बैठे हैं, लेकिन उसके अलावा अगर देखोगे आप, उसके अलावा पूरी कंट्री की जो लैंडमास है तो वहां पे जो टेम्परेचर कंडीशंस है ना वो बहुत ज्यादा गर्म है ना वो बहुत ज्यादा ठंडी है। मतलब वो जो थ्रेशोल्ड चाहिए रहता है ना कि हाँ आपको कम से कम इतना टेम्परेचर होगा तो क्रॉप्स आपकी ग्रो कर जाएगी, तो उसके अंदर है, ठीक है, पूरा का पूरी टेम्परेचर कंडीशन उसके अंदर है और उस टेम्परेचर कंडीशन में आपको मानसून से पानी मिल जा रहा है, तो देखो climate सूटेबल हो गया, अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर भी है, सॉइल तो फर्टाइल है ही हमारी, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है कि मानसून जो है तो कहीं ना कहीं दूसरे फैक्टर्स के होने से और मानसून के आ जाने से इकोनॉमिकली हमारी जो कंट्री की लैंडमास है वो एग्रीकल्चरली सूटेबल बन जाती है और तभी हम खेती कर रहे हैं, ठीक है। वीट प्रोडक्शन, राइस प्रोडक्शन, इन सारे प्रोडक्शन में, इन सारी एग्रीकल्चरल क्रॉप्स के प्रोडक्शन में हम टक्कर दे रहे हैं वर्ल्ड वाइड, ठीक है। बहुत ज्यादा प्रोड्यूस करते हैं, एक्सपोर्ट भी करते हैं, लोगों को हम खिलाते भी हैं। तो ये एक इकोनॉमिक लाइफ को हमारी क्या कह सकते हैं कि कनेक्ट करने वाला एक पॉइंट हो गया जो मानसून से जुड़ा हुआ है। फिर क्या है, फिर ये पॉइंट समझो, regional variation in monsoon climate help in growing various types of crops. अब देखो एक चीज मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूं टॉपिक में कि ये जो टॉपिक इस पे क्वेश्चन डायरेक्ट ऐसे आएगा कि how agricultural life, how monsoon and agricultural life is inter related, तो इसमें से पॉइंट लिखोगे आप। और हो सकता है कि आपको सारे पॉइंट्स कहीं ना कहीं एग्रीकल्चर सेक्टर से जुड़ा लगे, क्यों? क्योंकि मानसून एग्रीकल्चर सेक्टर से जुड़ा हुआ और एग्रीकल्चर हमारी इकोनॉमी से जुड़ा हुआ है, ठीक है। फिर ऐसे ही आ सकता है क्वेश्चन कि monsoon and the economic life in India, write a short note on it, तो आपको ये पॉइंट्स लिखना है, how monsoon affects the economic life of our country. तो ये जो आठ पॉइंट आप आपकी बुक में डिस्कस कर रहे हो, इन्हें आप जहां पे एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर है तो उन्हें समअप करके एक आंसर भी बन सकता है आपका, ये ध्यान रखना थोड़ा सा, ठीक है। अब देखो क्या है, तो रीजनल वेरिएशंस वाला अगर पॉइंट मैं आपको समझाऊं कि आपने देखा होगा मानसून में रीजनल वेरिएशन है, अभी पिछले टॉपिक्स में हमने पढ़ के आए हैं क्या कि क्लाइमेटिक कंडीशन भी उस कारण से डिफाइन हो रही है, उसके पहले हमने पढ़ा था वेरिएशन है, वेरिएशन के पहले और हमने पढ़ा था डिस्ट्रीब्यूशन भी क्या है, अलग अलग तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो मानसून में नो डाउट रीजनल वेरिएशन है, राजस्थान में पानी कम गिर रहा है, मेघालय में पानी ज्यादा गिर रहा है, ठीक है। ये जो रीजनल वेरिएशन है in monsoon climate helps help in growing various type of crops. अब सवाल हाउ, तो जैसे आपने देखा होगा, समझा होगा क्या कि कश्मीर जो है, कश्मीर के पार्ट में अगर जैसे और चले जाओ ऊपर तो लद्दाख वगैरह जो है, तो उन रीजन में क्या है, बारिश कम हो रही है, राजस्थान में भी बारिश कम हो रही है, वहां का climate अलग है, यहां का climate अलग है राजस्थान का। तो क्योंकि अब बारिश आप देखो रीजनल वेरिएशंस हैं, ठीक है, आ, और साथ ही साथ में क्लाइमेटिक वेरिएशन भी है, तो वहां पे आप केसर की खेती कर ले रहे हो और यहां पे आप बाजरा लगा ले रहे हो, तो क्लाइमेटिक वेरिएशंस के साथ साथ में जो regional variation in monsoon type of climate देखने को मिल रही है, अमाउंट ऑफ रेनफॉल देखने को मिल रही है, वही चीज आप कोस्टल एरिया पे क्या करोगे, राइस कल्टीवेट कर लोगे। तो ये जो चीज है ये आपको क्या दे रही है, एक एडवांटेज दे रही है कि आप मल्टीपल क्रॉप्स जो है उन्हें ग्रो कर सकते हो। आया ना समझ में, ये चीज हो गई। अब क्या देखो, variability of rainfall brings drought और flood every year in some part of the country. Variability of rainfall अभी पढ़ा हमने पिछले वीडियो में, पिछले के पिछले वीडियो में टॉपिक। चलो एक होमवर्क दे देता हूं मैं आपको, इसका फॉर्मूला बताएंगे आप मुझे कमेंट सेक्शन में। तो ये जो वेरिएबिलिटी ऑफ रेनफॉल है, आप देखते हो वेरिएशंस हैं, इसी के चलते क्या होता है, ड्रॉट्स और फ्लड्स डेवलप होते हैं कंट्री में। ड्रॉट्स और फ्लड कैसे, तो मानसून टाइप ऑफ climate में अगर ज्यादा बारिश हो गई तो इस तरह से सब क्या हो जाएगा, जलमय हो जाएगा, सब कुछ डूब, डूब जाएगा। फ्लड्स आ गई हैं, पानी कम गिरा तो ड्रॉट वाली सिचुएशन भी आ जाती है, अकाल पड़ जाता है, सूखा आ जाता है। तो दोनों तरफ ही क्या है, प्रोज एंड कॉन्स है। लेकिन मानसून टाइप ऑफ climate में हमें एक बैलेंस चाहिए रहता है, और जो बैलेंस क्या है आजकल आप देखोगे तो बिगड़ रहा है। अभी आगे आप ग्लोबल वार्मिंग पढ़ोगे, इसके बाद जो लास्ट टॉपिक है तो उसमें आपको समझ में आएगा कि एक समय था जब, जब प्रकृति जो थी ना, जब जो पूरा का पूरा नेचर है हमारा, वो एक बैलेंस्ड वे में था। सारी चीजें, मानसून भी आता था, गर्मी भी होती थी, विंटर मतलब आप देखेंगे विंटर्स के टाइम पे विंटर्स, समर्स के टाइम पे समर्स। लेकिन आज आप क्या देखोगे कि पूरा का पूरा सीजनल पैटर्न चेंज हो गया है। अगर ग्राउंड रिपोर्ट समझी जाए तो आपको एक चीज क्लियर होगी कि किसान जो है, फार्मर जो है, तो वो लगभग लगभग हर किसान जो अपनी मानसून वाली क्रॉप होती है वो हर साल खो रहा है। कभी चार सालों में एक बार उसे अगर मानसून वाली क्रॉप मिल रही है तो मिल पा रही है, खरीफ क्रॉप हर साल वो हाथ से गवा दे रहा है। बस इसलिए खेती कर रहा है वो क्योंकि और भी कुछ है नहीं ना करने को, तो खेती ही कर लो। जितना पैसा लगा रहा है, जितना इन्वेस्टमेंट उसका लग रहा है, किसान का भी इन्वेस्टमेंट लगता है, सीड्स लाना, ठीक है, ट्रैक्टर, मशीनरीज, पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स, ये सारी चीजें, उतना पूरा पैसा उसका पानी में चले जाता है। क्यों? क्योंकि मानसून जो है या तो आगे आ रहा है या तो पीछे आ रहा है, हार्वेस्टिंग के टाइम पे ज्यादा बारिश आ रही है तो फसल वहां पे गल जा रही है, खराब हो जा रही है, तरह तरह की समस्याएं हैं, ठीक है। तो एग्रीकल्चर की अगर बात करें हम, तो मैं आपको ये बता रहा था किस तरह से climate चेंज हो रहा है और उसका इंपैक्ट जो है आपको मानसून टाइप ऑफ climate में देखने को मिल रहा है, ठीक है, mainly in terms of the amount of rainfall and the pattern of rainfall, आगे पीछे गिर रही है बारिश। अब अगर अगला पॉइंट देखें तो agricultural prosperity of India depends very much on timely and adequately distributed rainfall, ठीक है। ये तो आपको पता है कि एग्रीकल्चरल प्रॉस्पेरिटी कब आएगी, खेती कर लेने से, सिर्फ खेत में चले जाने से, फसल लगा देने से ऐसा नहीं कि आपको ये फॉर श्योर हो गए कि आपको इतने पैसे मिल गए हैं। जब तक एक किसान क्या कहता है पता है, जब तक फसल कट के आपके घर में नहीं आ जाती है तब तक वो फसल आपकी नहीं है, सिंपल सी चीज है। तो एग्रीकल्चरल प्रॉस्पेरिटी किस चीज पर डिपेंड करती है कि टाइमली और एडिक्वेटली डिस्ट्रीब्यूटेड रेनफॉल होना चाहिए। लेकिन दिक्कत कहां जा रही है पता है, इफ इट फेल्स, और अधिकतर हो ही रहा है, रेनफॉल या तो पहले आ रही है या बाद में आ रही है या फिर आ नहीं रही है या फिर बहुत ज्यादा आ रही है। If it fails agriculture is adversely affected, और बहुत बुरी तरह से अफेक्ट होता है। और मेन चीज क्या है कि यहां पे जो आ, कह सकते हैं जिन लोगों को इसका ये जो इंपैक्ट है एग्रीकल्चर क्रॉप फेलियर का फेस करना पड़ता है किसानों को, तो उनके पास कोई दूसरा सोर्स ऑफ लाइवलीहुड भी नहीं रहता है, ठीक है। तो if it fails agriculture is adversely affected particularly in those region where means of irrigation are not developed. और क्या होता है, एक और चीज समझ लो, चलो मान लिया कि दो तरह की जमीनें होती है, जैसे हम कहते हैं कि एक किसान जो एक सूकत का किसान है, ठीक है, मतलब कह सकते हैं ड्राई रीजन वाला किसान है, एक किसान जो है वो पीवत की जमीन का है, मतलब जहां पे क्या है कि आप देखोगे अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर है, ठीक, इरिगेशन फैसिलिटीज डेवलप्ड है, ऐसा कहा जाता है। तो अब क्या होता है कि जिसके पास इरिगेशन फैसिलिटीज डेवलप्ड है, तो चलो मान लो उसने खरीफ सीजन में उसकी क्रॉप मानसून के कारण क्या हो गई, मानसून के कारण सही ग्रो नहीं हो पाई या फिर मानसून के कारण वेस्ट हो गई, ठीक है, पानी ज्यादा आ गया कम आ गया, तो अब वो क्या है एक्सपेक्ट करता है कि राबी सीजन में वो कुछ कमा लेगा, क्यों? क्योंकि उसके पास में इरिगेशन फैसिलिटीज डेवलप्ड है। लेकिन, लेकिन जो किसान आ, जिसके पास में कह सकते हैं राबी क्रॉप्स के लिए कोई इरिगेशन फैसिलिटी डेवलप नहीं है, वो टोटली डिपेंडेंट है किसके ऊपर, मानसून के ऊपर, और मानसून वाली क्रॉप तो ले डूबा मानसून, तो अब क्या है राबी वाली क्रॉप भी ज्यादा कुछ ज्यादा प्रोडक्टिविटी ले नहीं पाएंगे, इरिगेशन फैसिलिटीज डेवलप नहीं है, तो उन लोगों को एडवर्स इफेक्ट्स को सहन करना पड़ता है, ठीक है। तो एग्रीकल्चरल प्रॉस्पेरिटी और कह सकते हो आप क्या कि इनएडिकेट डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल और उसके चलते जो इफेक्ट आते हैं फार्मर्स के ऊपर, वो क्या है, वो सारी चीजें एक तरह से बताती है कि हाँ मानसून काफी हद तक हमारी इकोनॉमिक लाइफ को इन्फ्लुएंस करता है, ठीक है, खास करके एग्रीकल्चर सेक्टर के पर्सपेक्टिव से। आगे और क्या देखें तो sudden monsoon burst creates problem of soil erosion over large areas in India. अगली चीज क्या देखो,
खेती कब होगी? जब फर्टिलिटी रहेगी सॉइल की। अब बारिश बहुत ज्यादा हो गई, मानसून इकोनॉमिक लाइफ को इफेक्ट कर रहा है, बारिश बहुत ज्यादा हो गई तो क्या होगा, मानसून बर्स्ट, उसके चलते क्या होगा कि जो आप देखते हो कि पानी एकदम से आता है बहुत सारा, ठीक है, जो हैवी डाउनपोर होती है, बहुत ज्यादा बारिश हो रही है, तो उसके चलते क्या है, शीट इरोजन टाइप से हो जाता है, ऊपर का जो सॉइल है वो पूरा का पूरा इरोड हो जाता है, बह जाता है, तो उसके चलते अब सॉइल की फर्टिलिटी चल गई, तो आप पानी का क्या करोगे आप, ठीक है, पानी में बैठ के नहा ही सकते हो और कुछ नहीं कर सकते हो, सॉइल की फर्टिलिटी चले गई है, ठीक है, तो वो भी क्या करती है, दिक्कत क्रिएट करती है। अब सॉइल की फर्टिलिटी नहीं, क्रॉप्स प्रोड्यूस नहीं होगी, क्रॉप्स नहीं प्रोड्यूस होगी, इकोनॉमिक लाइफ पे इंपैक्ट पड़ने वाला है। मैथमेटिक्स की तरह इसको पढ़ोगे ना तो मजा आएगा कि ऐसा होता है तो ऐसा होता है, ऐसा होता है तो ऐसा होता है, जोड़ के चलना, ठीक है। आगे क्या है, winter rainfall by temperate cyclones in North India is highly beneficial for rabi crops. तो अब आप बोलोगे इसको आप इकोनॉमिक लाइफ से कैसे रिलेट करोगे, ठीक है, और how these winter rainfalls are economically beneficial for rabi crops. तो आपको पता है राबी क्रॉप मतलब कौन सी, विंटर के टाइम पीरियड में जो क्रॉप्स ग्रो की जा रही है, और monsoon monsoon type of climate में जो रेनफॉल आती है तो वो कब आती है, साउथ वेस्ट मानसून के टाइम पे, मतलब कि जून जुलाई के आसपास देखोगे, जुलाई अगस्त सितंबर ये वाला टाइम पीरियड रहेगा, अक्टूबर भी ले लो। लेकिन विंटर क्रॉप्स जो है, राबी क्रॉप जो है, तो वो तो अक्टूबर के बाद में सो की जाती है, उनको लगाया ही अक्टूबर के बाद में जाता है। तो इस सेंस में क्या होता है, इस सेंस में अगर आप समझोगे चीजों को तो अब विंटर क्रॉप्स जो है, जो राबी क्रॉप्स हैं, तो राबी क्रॉप्स को पानी ऊपर से तो नहीं मिलने वाला है, मतलब मानसून रेनफॉल नहीं होने वाली, साउथ वेस्ट मानसून रेनफॉल जो होती है इधर से वो नहीं होने वाली है। फिर इन्हें पानी चाहिए रहेगा तो कहां से आएगा, या तो आपके पास आर्टिफिशियली डेवलप्ड क्या है, कैनल सिस्टम है, ट्यूबवेल से, ये सारी चीजें, चलो कुछ लोगों के पास है, सबके पास तो है नहीं। अब जिनके पास नहीं है उनको कहां से फायदा मिलेगा, तो उनके लिए वरदान कौन बनता है, विंटर रेनफॉल जो होती है, जो टेम्परेट साइक्लोन के द्वारा होती है। अब जरा रिलेट करो, हमने सब पढ़ के आए हैं पीछे, तो जो विंटर रेनफॉल होती है वो क्या करती है, वो यहां पे ये जो फार्मर्स होते हैं इनके लिए बेनिफिशियल होती है। बहुत ज्यादा डिटेल में जा रहे हैं मुझे पता है, लेकिन समझते चलते हैं हर चीज को। अब लास्ट पॉइंट क्या है, regional climatic variation in India is reflected in the vast variety of food, clothes and house types. अब देखो मानसून में रीजनल वेरिएशंस हैं, बोलो हाँ, बोलोगे सर अभी तक वही पढ़ रहे हैं, रीजनल वेरिएशंस हैं। अब कैसे है कि कोस्टल एरिया पे बारिश अलग हो रही होगी, वेस्टर्न कोस्ट पे अलग है, ईस्टर्न कोस्ट पे अलग है, ठीक है, रीजनल वेरिएशन है, सेंट्रल इंडिया में अलग है, हिमालयाज में अलग है बारिश। तो अब जब ये रीजनल वेरिएशन है ना, तो इस रीजनल वेरिएशन के चलते आपको क्या फूड हैबिट्स में आपको वैरायटी ऑफ फूड हैबिट्स देखने को मिलेगी, आपको डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी। क्लोथ्स में आपको क्या डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी कि आप कपड़े पहनने के तरीके अलग अलग हैं, ठीक है। हाउस टाइप में आपको अलग अलग डाइवर्सिटी देखने को मिल जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल मैं बताता हूं, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में अगर आप जाओगे तो स्लैंटिंग रूफ्स होती है अधिकतर वहां पे घरों की। स्लैंटिंग रूफ्स क्यों होती है वहां पे अधिकतर घरों की? क्योंकि बारिश बारह महीने बारिश होती रहती है, तो उनको पानी इतना ज्यादा गिर रहा तो स्लैंटिंग रूफ बना लेते हैं, पानी बह के निकल जाए। लेकिन वही स्लैंटिंग रूफ्स हो सकता है आपको राजस्थान वाले एरिया में ज्यादा देखने को नहीं मिले, और वहां पे रूफ्स क्या होगी, बड़ी बड़ी मोटी मोटी होंगी। क्यों? ताकि वहां पे उतना बारिश की चिंता नहीं, उनको गर्मी की चिंता है, तो वो बचाने के लिए वो करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से house of types of house में आपको क्या देखने को मिलेगा, वेरिएशन देखने को मिलेगा, ठीक है। वहां पे लोगों के खाने में, खाने में कैसे आप जैसे देखोगे तो कोस्टल एरियाज में बारिश भी ज्यादा हो रही है और कोस्टल एरियाज में फूड हैबिट में क्या रहेगा लोगों का, तो आप देखोगे फिश, फिश करी वगैरह ये सारी चीजें रहेगी। वही चीज आप देखोगे तो इंटीरियर पार्ट में, नदर्न पार्ट में और कम हो जाएगी थोड़ी सी, ठीक, वो सब कुछ। फिर अगर आप लाइफस्टाइल में, ऑक्यूपेशन में, सारी चीजों में डाइवर्सिटी होगी, क्योंकि मानसून जो है वो क्या है, उसमें वेरिएशंस है, ठीक है, मानसून में वेरिएशंस है। कोस्टल एरिया में रहने वाले और माउंटेन्स में रहने वाले लोगों के लाइफस्टाइल में, काम में, सारी चीजों में बहुत ज्यादा डिफरेंसेस होंगे। तो this all adds to the socio cultural diversity of our country, सामाजिक सांस्कृतिक भिन्नता में एड ऑन होता है मानसून के कारण, ठीक है। तो ये जो पूरा टॉपिक पढ़ा हमने, इसमें हमने क्या देखा, एक क्वेश्चन देखा जो आपके एग्जाम में आएगा अगर, तो आप बहुत अच्छा आंसर लिख सकते हो, मुझे ये लगता है अब, ठीक है। सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस कर लिए हैं, I hope you enjoyed it. देखिए टॉपिक को अगर समझते हैं, स्टेटमेंट क्या है, ओपनिंग स्टेटमेंट हमारा, change is the law of nature. परिवर्तन संसार का नियम है, परिवर्तन प्रकृति का एक नियम है, इस तरह से आपने सुना होगा। ये स्टेटमेंट यहां पे फिर लिखा भी है, change is the law of nature. अब जब हर चीज में बदलाव आता है, बदलाव कैसे आता है? आज से चार साल पहले आप कुछ और थे, छोटे थे थोड़े, चार साल बाद कुछ और होने वाले हैं, ठीक है, पूरी तरह से अडल्ट हो जाओगे, मैच्योर हो जाओगे। तो क्या है, बदलाव तो आ रहा है, आप में बदलाव आता है जिस तरह से, उस तरह से प्रकृति में बदलाव आता है। हर चीज में, आप जिस गली में रहते हैं उस गली में भी बदलाव आ रहा है, कहीं मकान बन रहे हैं, कहीं मकान टूट रहे हैं, कहीं किसी ने पेंट दूसरा करवा लिया है। तो मतलब आप देखोगे चारों तरफ क्या है, सोसाइटी जो है, नेचर जो है, ठीक है, ये जो अर्थ है ये स्टेबल नहीं है, इसमें बदलाव आता रहता है। अब जब बदलाव आता रहता है तो no doubt therefore we have witnessed climate change also. हमने climate में भी बदलाव देखा, चेंज देखा हमने, इसमें भी आ, आ, क्या कह सकते हैं कि आपने आ, चेंजेस ऑब्जर्व किए होंगे, फील किए होंगे, ठीक है। climate भी बदलता है, वेदर भी बदलता है, हमेशा गर्मी नहीं रहती, हमेशा विंटर्स भी नहीं रहते, हमेशा बारिश भी नहीं रहती है, चेंज होता रहता है, एक साइकिल चलता रहता है, ठीक है। इस चीज से एग्री करते हो आप? मैं भी एग्री करता हूं, आप भी एग्री करोगे, मुझे पता है। तो अब देखो क्या है, अब जब चेंज होना तय है तो a number of geological evidences suggest that once upon a time large part of earth was under ice cover. अब ये आपने आपकी जो uh, पहली बुक है, ठीक है, uh, उसमें आपने पढ़ा होगा, डिस्कस चैप्टर टू में समझा होगा क्या कि जियोलॉजिकल स्केल पे अगर आप देखोगे अर्थ को, तो हम क्या है, हम गैस के गोले थे पूरी तरह से। वो गैस का एक गोला क्या बनता है, सॉलिड मास बनता है, उस पर बर्फ भी जमती है, बर्फ पिघलती भी है, ओशियन भी बनते हैं, दुनिया भर के धतक्रम होते हैं, ठीक है। तो उस सेंस में क्या है कि बहुत सारे जियोलॉजिकल एविडेंसेस हैं जो ये सपोर्ट करते हैं कि एक समय पहले क्या था, earth was under ice cover, we we were the earth was totally covered under the ice. और हम इस तरह से क्या थे, uh, देखोगे तो uh, जानवरों की स्किन वगैरह पहन के घुमा करते थे हम। लेकिन आज वैसे नहीं है ना, ह्यूमन बींग्स को अगर आप देखोगे तो क्या है, आइस एज के टाइम पीरियड में कैसे हुआ करे होंगे, आ, तो जब वो अलग स्पीसीज थे और आज एक अलग स्पीसीज है। तो
बदलाव आया, change is the law of nature. अब लेकिन आप देखोगे तो उस आइस एज के टाइम पे जितना जो एटमॉस्फेयर, जो climate रहा होगा अर्थ का, एकदम ठंडा पूरा, और आज जो एटमॉस्फेयर है अर्थ का उसमें कितना फर्क है, दोनों में बहुत ज्यादा डिफरेंस है, ठीक है। जमीन आसमान का फर्क है दोनों में। तो ये जो जमीन आसमान का फर्क हुआ है ना, तो ये कहीं ना कहीं क्या हुआ है, आप देखोगे अर्थ क्या हुआ हमारा, गर्म हुआ है, ग्लोबल वार्मिंग। अब यहां पे क्या है, थोड़ा सा कंसेप्ट से आप इंट्रोड्यूस हुए कि हाँ अर्थ का टेम्परेचर तो बड़ा है सर, आप सही बोल रहे हो, क्यों? क्योंकि हमने ये पढ़ा है कि एक समय पे क्या था, earth was under the ice cover, पूरी तरह से हम बर्फ के नीचे ढके हुए थे, और आज वो बर्फ दिखती नहीं है, कुछ हिमालयाज पे, पोल्स पे ही दिखेगी, बाकी major part of the earth is not under the ice cover in today's case, ठीक है। आज के समय में क्या है कि एक मेजर पार्ट जो आइस कवर के अंडर नहीं है। उल्टा देखेंगे क्या है कि अब धीरे धीरे अर्थ किस ओर जा रहा है, गर्मी की ओर जा रहा है, गर्म होते जा रहा है, जितने आइस है वो भी मेल्ट हो रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग का यही तो इफेक्ट हो रहा है एक, ठीक है। लेकिन यहीं तक सीमित मत रखना, आगे डिस्कस करेंगे और। तो अब इस पूरी कहानी को रिलेट कर पाए हो ना आप कि change is the law of nature no doubt, और उसी के चलते आप क्या देख रहे हो कि बदलाव आया, बदलाव उस स्तर पे आया कि आज हमें चिंता होने लगी भैया बदलाव को रोको। क्यों? क्योंकि इसी तरह से अगर गर्मी बढ़ती रही, इसी तरह से गर्मी बढ़ती रही तो आज जो प्रकृति देख रहे हो आप वो शायद रहने लायक ही ना रह जाए। तो इस सेंस में क्या है, change is the law of nature and we have over the period of time observed it, ठीक है, फेल्ट it. अब देखो आगे क्या है, आगे ये चीज बताते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग अगर हो रही है तो उसके पीछे कारण क्या है। बदलाव आ रहा है प्रकृति में, टेम्परेचर जो है अर्थ का रिलेटिव जो टेम्परेचर है वो क्या होते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है। उस चीज को हम कैसे कॉइन कर रहे हैं, उस चीज को हम कॉइन कर रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग के नाम से। तो ग्लोबल वार्मिंग है क्या चीज? Besides the natural causes, human activities such as uh, large scale industrialization and presence of polluting gas in the atmosphere are also important factors responsible for global warming. ठीक है, तो ग्लोबल वार्मिंग के लिए कारण क्या क्या है, what are the reasons for global warming? तो देखो नो डाउट नेचुरल कॉजेज हैं कि over the period of time क्या हो गया कि अर्थ का एटमॉस्फेयर बन गया, ज्यादा सोलर इंसुलेशंस को uh, उसने एब्जॉर्ब कर लिया, तो क्या होने लगा कि जो अर्थ का आइस एज के टाइम पे टेम्परेचर था उसके अपेक्षा में आज टेम्परेचर क्या हो गया है, बढ़ गया है। तो वो तो नेचुरल कॉजेज हैं, ठीक है, नेचुरली क्या हो रहा है, अर्थ का टेम्परेचर बढ़ रहा है, वो ठीक है। लेकिन उसके अलावा क्या है, हम लोग जो है ना प्राउड ह्यूमंस जो है हम लोग, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, हम वो प्रेशर मतलब जो टेम्परेचर बढ़ रहा है उसको और धक्का दे रहे हैं कि हाँ और तेजी से बढ़ो। कैसे? तो besides the natural causes, human activities such as large scale industrialization, खूब इंडस्ट्रीज बना दी, वो इंडस्ट्रीज क्या कर रही है अब, अब वो इंडस्ट्रीज हार्मफुल गैसेस एमिट कर रही हैं, ठीक है। तो ये जो पॉल्यूटिंग गैसेस हैं ये क्या कर रही है, ये सोलर इंसुलेशन को और ज्यादा ट्रैप करती है, आगे बताऊंगा मैं आपको। और जब वो ज्यादा ट्रैप करेगी सोलर इंसुलेशन को तो नो डाउट टेम्परेचर बढ़ना है, और जब टेम्परेचर बढ़ेगा, ठीक है, जब गर्मी बढ़ेगी तो उस गर्मी के चलते ग्लोबल वार्मिंग की जो प्रोसेस है वो और एसिलरेट होगी और तेजी से ग्लोबल वार्मिंग होगी। मानते हो इस चीज को? ये हो रहा है, ठीक है। Are also important factors responsible for global warming. Is that clear? यहां तक पॉइंट्स क्लियर रहना चाहिए। अब देखो आपने सुना होगा जब ग्लोबल वार्मिंग के बारे में पढ़ते हैं, छोटी क्लासेस में भी आपने पढ़ा है, तो आपने ये भी सुना होगा, ये शब्द कहीं ना कहीं सुना होगा, green house effect. Green house effect जो है वो ग्लोबल वार्मिंग को और तेजी से बढ़ा रहा है। क्या है सर ग्रीन हाउस इफेक्ट, अभी समझाता हूं, पकड़े रखना शब्द को, ठीक है। तो ये जैसे हमने देख लिया कि नेचुरल कॉजेस के अलावा human activities, industrialisation, polluting gases जो हैं, ये सब कुछ क्या कर रहे हैं, सब मिलके क्या बोल रहे हैं कि ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाते हैं। चलो, तो these are the reasons for global warming. आगे और क्या देखोगे तो जैसे carbon dioxide produced by human activities is a major source of concern. अब क्या होता है तो हम देखते हैं कि अर्थ का जो टेम्परेचर बढ़ रहा है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। कार्बन डाइऑक्साइड क्या कर रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है तो एक मेजर सोर्स ऑफ कंसर्न है, क्योंकि अगर कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगा ना तो ये बढ़ता कार्बन डाइऑक्साइड क्या करने वाला है, कहीं ना कहीं अर्थ के टेम्परेचर को बढ़ाएगा, ठीक है। तो जैसे हम कार्बन डाइऑक्साइड आ कहां से रही है सर, तो जो फॉसिल फ्यूल्स आप जला रहे हो, पेट्रोल जला रहे हो आप, ठीक है, आप कोल जला रहे हो, तो उससे कार्बन एमिट हो रही है, कार्बन डाइऑक्साइड उससे निकल रही है। फिर क्या है, ये एक रीजन हो गया। कार्बन डाइऑक्साइड अकेली क्या सकते हैं, जिम्मेदार नहीं ठहराओगे आप कि कार्बन डाइऑक्साइड है तो इसी कारण से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। हम क्या करते हैं, ग्लोबल वार्मिंग में हमने तीन चार चीजें पकड़ ली है, global warming, carbon dioxide, melting of snow, rise in sea temperature, बस खत्म। इतना नहीं है, इसके अलावा भी ज्यादा है। इसके अलावा क्या ज्यादा है तो देखो, इसके अलावा जैसे गैसेस लाइक मीथेन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड, तो ये सारी जो गैसेस हैं दूसरी दूसरी, जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन का है आपके डीओ में से निकल के आ रही है, रेफ्रिजरेटर में से निकल के आ रही है, एसी में से निकल के आ रही है, तो ये जो सारी गैसेज हैं ये सब क्या है, सब भाई बहन है और ये सब मिलके ग्लोबल वार्मिंग बढ़ा रहे हैं। मतलब ये सारे मिलके क्या कर रहे हैं, ये सारी गैसेस जो है, तो ये सारी गैसेस ग्रीन हाउस इफेक्ट को जन्म देती है। अब देखो ध्यान रखना, ये ये सारी गैसेस को आप क्या कर सकते हो, कार्बन डाइऑक्साइड और ये सारी जो गैसेस हैं ये ग्रीन हाउस गैसेस हैं। Green house gases green house effect create करती है। क्या होती है ग्रीन हाउस गैसेस, कैसे ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है वो मैं समझाता हूं आपको। तो आप जैसे अगर इन गैसेस को देखोगे ना तो ये क्या करती है, these gases are better absorber of long wave radiation than carbon dioxide. No doubt carbon dioxide क्या करके रखती है, जो सोलर इंसुलेशन आई है ना उसे ट्रैप कर लेती है, अपने अंदर रोक के रखती है। तो ये सोलर इंसुलेशन को कार्बन डाइऑक्साइड तो रोक रही है, और अभी तक हम कार्बन डाइऑक्साइड को ही कोसते रहते थे हर चीज के लिए, लेकिन ये जो गैसेस है ना तो ये कार्बन डाइऑक्साइड से भी ज्यादा नुकसान करती है ग्लोबल वार्मिंग में। कैसे? तो ये गैसेस जो है ये क्या करती है, ये ट्रैप करती है लॉन्ग वेव सोलर रेडिएशंस को। कैसे? लॉन्ग वेव सोलर रेडिएशन क्या होती है, ये अर्थ है, ठीक है, ये सन है। अब सन से क्या होती है, सोलर इंसुलेशन आती है ना, तो सोलर इंसुलेशन जो आई है, आने के बाद में अर्थ जो रेडिएट करता है, जो वापस स्पेस में चले जाना चाहिए कायदे से, लेकिन जब क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, ठीक है, मीथेन है, ये गैसेस जब एटमॉस्फेयर में है ना, ये एटमॉस्फेयर है मान लो, तो एटमॉस्फेयर में क्या करती है गैसेस, जो लॉन्ग वेव रेडिएशन है ना, जो रेडिएट होकर वापस जा रही है, तो वो लॉन्ग वेव रेडिएशन के अंदर जितनी भी सोलर इंसुलेशन रेडिएट होकर जो वापस जा रही है उसे एब्जॉर्ब कर लेती है गैसेस। लॉन्ग वेव रेज को एब्जॉर्ब कर लेती है, मतलब क्या है, वो वो रेडिएशन अब क्या है, एटमॉस्फेयर से बाहर नहीं निकल पाई, एटमॉस्फेयर के अंदर ही है। अब जब एटमॉस्फेयर के अंदर ही है तो उसके चलते क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा ही बढ़ेगा फॉर श्योर। टेम्परेचर बढ़ेगा मतलब क्या होने वाला है, ग्लोबल वार्मिंग होने वाली है। इस चीज का जैसे मैं आपको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल बताता हूं कि आपकी जो कार है वो क्या हो गई, आपकी कार आपका अर्थ हो गई है, आपका एटमॉस्फेयर हो गई है। अब उस एटमॉस्फेयर में बाहर से सोलर इंसुलेशन तो आ गई, लेकिन वो सोलर इंसुलेशन एक बार अंदर आने के बाद में जो ग्लास है ना आपका, तो वो ये इन गैसेस का काम कर रहा है, वो क्या कर रहा है, उसे बाहर नहीं जाने देता है। तो आप देखते हो ना सब, अगर विंडोज वगैरह सब कुछ ग्लास वगैरह ऊपर चढ़ा के बैठ जाओगे आप, और धूप का मतलब गर्मी का समय है और धूप अंदर आ रही है, तो आप अंदर ऐसा लगेगा तंदूर के अंदर बैठे हो अगर ऐसी नहीं चला रहे हो तो। तो उस तरह से क्या है, उस तरह से वही इफेक्ट क्रिएट करती है ये सारी गैसेस, ये सोलर इंसुलेशन को ट्रैप करके रखती है। ठीक है, अब देखो समझो क्या हो रहा है। ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन तो नटोरियस है एक चीज और के लिए, क्या कि वो ओजोन लेयर डिप्लेशन में भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ये हो गया, यहां तक समझ में आ गई कहानी। तो ये सब कुछ हुआ है, ये जो ग्रीन हाउस गैसेस है, जब ये क्या करती है इस तरह से लॉन्ग वेव रेडिएशंस को अब्सॉर्ब कर लेती है तो ग्रीन हाउस इफेक्ट क्रिएट करती है, जिसके चलते टेम्परेचर जो है वो और ज्यादा बढ़ता है। ठीक है, आप इसका इंपैक्ट समझ लो। तो significant increase in the temperature of world, temperature बढ़ेगा, ये ग्रीन हाउस गैसेस जो है वो और ज्यादा क्या करेगी, गैस सोलर रेडिएशन को अब्सॉर्ब करके रखेगी, जिसके चलते ग्रीन हाउस इफेक्ट क्रिएट होगा। और ये ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या क्रिएट करने वाला है, ग्लोबल वार्मिंग क्रिएट करने वाला है। अब आपको सब सर पैर हाथ समझ में आ गए ग्लोबल वार्मिंग के क्या हो रहा है। ठीक है, आई होप आपको एक इनडेप्थ पर्सपेक्टिव मिला। अब अगर आगे देखें तो आप बोलोगे चलो ठीक है सर, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है तो दिक्कत क्या है, ठीक है, हम तो अंदर बैठ जाएंगे ऐसी में, कोई दिक्कत नहीं है। टेम्परेचर बढ़ रहा है तो प्रॉब्लम क्या है, अब प्रॉब्लम क्या है उस चीज को समझो, इसे इतनी छोटी प्रॉब्लम नहीं है ना। Due to global warming polar ice caps and mountain glaciers would melt, ये आपको बचपन से पता है कि हाँ टेम्परेचर बढ़ेगा तो जो पोलर आइस कैप्स है, ठीक है, पोल्स पे जो आइस कैप्स है, उसके बाद में जो माउंटेन ग्लेशियर्स है, जैसे हिमालय के ऊपर जो माउंटेन्स है, वो पिघलने लगेंगे। अब बोलोगे पिघलने दो, क्या दिक्कत है। अब लेकिन जब वो पिघलेंगे ना तो वो क्या पिघल के पानी बनेंगे, जैसे ये पिघल के पानी बना, अब ये पानी बह के कहां जाएगा, नदी में, नदी का पानी कहां जाएगा, समुद्र में। तो अब इससे दिक्कत क्या होने वाली कि समुद्र में एक, जैसे समुद्र है मान लो, तो समुद्र का ये वाटर लेवल है, ये नॉर्मल वाटर लेवल है, आप बैठे हो बीच पे, आप बीच पे ही बैठे रहोगे, आप उठोगे नहीं, और एकदम से अगर समुद्र में और पानी लाके डाल देंगे तो क्या हो जाएगा, आप डूब जाओगे, नहीं डूबोगे। क्यों? क्योंकि समुद्र के, ऐसा तो नहीं ना कि समुद्र के अंदर पानी डालते जाओ डालते जाओ तो समुद्र का लेवल नहीं बढ़ेगा। पानी समुद्र तो कितना चाहो, जितना डालोगे उतना ऑब्जर्व क्या कर लेंगे, जितना डालोगे उतना पानी चले जाएगा उसके अंदर, लेकिन वो कहीं ना कहीं तो फैलेगा ना, तो वो कहां पानी फैलना स्टार्ट होगा। तो एक बार जब आप देखोगे कि polar ice caps, mountain glaciers पिघलना स्टार्ट करेंगे and the amount of water in oceans would increase, तो ये पानी फिर कहां आना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये एग्जांपल देखो, जीआईएफ है, थोड़ा सा उसको ध्यान से देखना। अभी आप देख रहे हो कि ये ग्रीन एरिया है यहाँ पे, लेकिन अब जब
सी लेवल बढ़ा तो ये ग्रीन, ग्रीन एरिया पूरा डूब गया उस तरह से। तो सबसे बड़ा इंपैक्ट जो होने वाला है वो किस पे होगा, आइलैंड्स पे होगा, कोस्टल रीजन्स पे होगा कि, अ, ग्लोबल वार्मिंग के चलते आइस कैप्स मेल्ट करेंगे और वो सी सरफेस एरिया जो है, अ, उसका पानी जो है वो क्या होगा, बढ़ेगा और जो कोस्टल रीजन से आइलैंड से वो डूब जाएंगे। और इसके अलावा भी बहुत सारे इंपैक्ट्स होंगे, जैसे in past 150 years the mean annual surface temperature has increased, no doubt, ठीक है। अ, पिछले 150 सालों में आप देखोगे, ऑब्जर्व करोगे तो इंडस्ट्रियलाइजेशन का इंपैक्ट ये फील हुआ है कि ये जो गैसेज है इनका, अ, प्रपोर्शन भी एटमॉस्फेयर में बढ़ा है और इनका जब प्रपोर्शन बढ़ा है तो टेम्परेचर इन्होंने बढ़ाया है। क्यों? जितनी ज्यादा गैसेज होगी उतनी ज्यादा सोलर रेस को अब्जॉर्ब करेगी। सोलर रेस को अब्जॉर्ब कर लिया मतलब क्या है कि टेम्परेचर नो डाउट बढ़ना है। अब टेम्परेचर बढ़ेगा तो उससे क्या होगा, देखो it is projected that by the year two thousand, uh, twenty one hundred, ठीक है, बाय द ईयर 2100 मतलब क्या है, जब ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी खत्म होने वाली रहेगी। आज क्या चल रहा है 2020, आज से 80 साल बाद मैं रहूं ना रहूं, लेकिन आप इस बात को ध्यान रखना क्या कि आज से 80 साल बाद क्या होने वाला है, ग्लोबल टेम्परेचर जो है वो 2 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ना है। ये क्या है, ये तो हमने अपने मन को मतलब कह सकते हैं, ये तो हमने हमारे मन को मनाने के लिए क्या है एक ऐसा फिगर रखा है कि हाँ इतना ही बढ़ेगा, लेकिन अभी 20 सालों में 1 डिग्री सेल्सियस तो बढ़ चुका है, अब बचे 80 साल के लिए 1 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो मन को बहलाने के लिए ख्याल अच्छा है गालिब, वो वाली कहानी है यहाँ पे। तो क्या है कि ये टेम्परेचर और ज्यादा बढ़ सकता है। अब जब इतना टेम्परेचर बढ़ेगा तो बर्फ तो पिघल ही रही है, ठीक है, बर्फ तो पिघलती ही रहेगी, लेकिन उसके अलावा भी दूसरे इंपैक्ट क्या होने वाले हैं। देखो सबसे पहले राइज इन सी लेवल, उसके बाद में, अ, ग्लेशियर्स वगैरह मेल्ट होंगे, और अगली चीज अगर जैसे आप देखोगे यहाँ पे तो increase in the incidence of annual flooding. अब वो क्या है, समुद्र पूरा ऊपर तक पैक हो चुका है, बहुत ज्यादा उसमें राइज इन सी लेवल देखने को मिला है। समुद्र में पानी क्या हो गया, बहुत बढ़ गया, और उल्टा यहाँ पे एक डेटा दे दिया गया है, according to the current predictions on an average the sea level will rise 48 centimetre by the end of twenty first century. तो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी जब खत्म होने वाली रहेगी तो लगभग लगभग, अ, 48 सेंटीमीटर सी लेवल बढ़ जाएगा। आज जो सी लेवल है उससे 48 सेंटीमीटर, सीधा 48 सेंटीमीटर, आप सोच लो इतने पूरे ओशियन, जो पूरे ओशियन से सातों ओशियन, इनमें इतना पानी बढ़ेगा 48 सेंटीमीटर, तो वो क्या-क्या लेके डूबेगा, ठीक है। छोटे मोटे आइलैंड कंट्रीज जो हैं, मालदीव वालदीव, ये तो सब डूब जाएंगे पूरी तरह से। लोग कहां जाएंगे, इनके माइग्रेशन का प्रॉब्लम। जो लोग कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं, सुनो मेरी बात को, ग्लोबल वार्मिंग पे सिर्फ बर्फ मत पिघला के आ जाना, ठीक है, एक कॉम्प्रिहेंसिव आंसर लिखना। जैसे कोस्टल एरिया से लोग माइग्रेट करेंगे, प्रॉब्लम ये आएगी, ठीक है, माइग्रेशन की प्रॉब्लम आएगी। दूसरी चीज क्या होगी, जैसे देखो तो एनुअल फ्लडिंग, मतलब समुद्र का पानी फुल हो गया ना, तो अब वो पानी बारिश का कहां जाएगा, समुद्र में जाने से पहले वो लोगों के घरों में घुसेगा, तो एनुअल फ्लडिंग बढ़ेगी, हर साल फ्लड्स आएंगे। फिर, फिर क्या होगा, climate change would promote insect borne diseases like malaria. तो अब क्या होगा कि अब जैसे देख रहे हो, अब एनुअल फ्लडिंग होगी, climate चेंज होगा, तो नई नई डिसीजेस निकल के आएगी, insect borne diseases, water borne diseases. अब फ्लड्स हो रहे हैं, देखो एक चीज मैं बताता हूं, फ्लड्स जब जब होते हैं ना हेल्थ इश्यूज से ऊपर रिलेटेड, तो वो फ्लड्स अपने साथ ढेरों बीमारियां लेके आते हैं।
मेन प्रॉब्लम ये रहती कि वो फ्लड्स आई हैं और वो फ्लड्स सबके घरों में पानी भर के चले गई है। मेन प्रॉब्लम ये रहती कि फ्लड्स के जाने के बाद में जो बीमारियां होने वाली है वो बीमारियां बहुत सारे लोगों को परेशान करके रख देगी। तो उसी तरह से क्या होगा कि climate चेंज के चलते नए नए इंसेक्ट्स आएंगे, नई नई समस्याएं आएगी, ठीक है। तो insect borne diseases like malaria, malaria, malaria is bound to increase, ठीक है। आगे क्या है, lead to shift in climatic boundaries. अब ये देखो क्लाइमेटिक बाउंड्रीज मतलब क्या है कि आज आप देख रहे हो कि ये इंडिया है, आपको पता है कि सदर्न एरिया में क्या रहता है, मॉडरेट climate रहता है एक तरह से। नॉर्थ इंडिया में क्या रहने वाला है, नॉर्थ इंडिया में आप देखोगे तो नॉर्दर्न प्लेन में कुछ अलग रहेगा, माउंटेन रीजन में कुछ अलग रहेगा। लेकिन जब इस तरह से आप देख रहे हो कि, अ, टेम्परेचर बढ़ गया है, रिलेटिव टेम्परेचर बढ़ गया, तो वो टेम्परेचर के बढ़ने से क्या होगा कि ये जो क्लाइमेटिक बाउंड्रीज है ना, इनमें शिफ्ट होगा। ज्यादा जो एरियाज वेट थे वो और ज्यादा वेट हो जाएंगे, और ज्यादा बारिश होने लगेगी, जो ड्राई थे वो और ज्यादा ड्राई हो जाएंगे। तो climate चेंज जो होने वाला है, क्लाइमेटिक बाउंड्रीज जो होने वाली है, वो बहुत ज्यादा शिफ्ट होगी, वो बहुत ज्यादा चेंज होने वाली है। फिर अगली चीज क्या देखो तो, अ, lead to the shift in climatic boundaries, agricultural pattern would shift and human population as well as the ecosystem would experience change. ये पॉइंट को ध्यान रखना। देखो दो डिग्री आमतौर पर हम देखेंगे हाँ सर दो डिग्री में क्या दिक्कत है, लेकिन मछलियां जो है, जैसे मैं आपको बताता हूं, बहुत ज्यादा टेम्परेचर सेंसिटिव होती है। मछलियों के अलावा जैसे आप देखोगे बहुत सारे, अ, स्पीशीज जो होते हैं प्लांट्स के, ये बहुत ज्यादा टेम्परेचर सेंसिटिव होते हैं। अब जब ग्लोबल लेवल पे दो डिग्री चार डिग्री टेम्परेचर बढ़ घट जाएगा ना, तो पूरी की पूरी स्पीशीज क्या हो जाएगी, एक्सटिंक्ट हो जाएगी इस वर्ल्ड से, ठीक है। हमारा एग्रीकल्चर पैटर्न बदा-, बदल जाएगा। खाओगे क्या आप लोग, खाओगे क्या? यहाँ पे आपके पास में कुछ प्रोड्यूस करने के लिए कुछ नहीं रहेगा ना, क्योंकि क्रॉप्स भी तो वल्नरेबल हो जाएगी ना फिर, क्योंकि climate चेंज हुआ है। तो उस सेंस में ग्लोबल वार्मिंग सिर्फ बर्फ पिघलने तक की कहानी नहीं है। ग्लोबल वार्मिंग एक बड़ा संकट है, हमें इसके बारे में सोचना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाना चाहिए। अब देखो हमारे एंड पे हम यही कर सकते हैं, आप बोलोगे पेड़ लगाने से क्या होगा, लेकिन, अ, कहीं ना कहीं आप बैलेंस कर सकते हो ये जो हार्मफुल गैसेस दूसरी बढ़ रही है, ठीक है। आप, अ, उन प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल कम कर सकते हो जहां से ये गैसेस एमिट हो रही है। और भी तरह तरह के दुनिया भर के सॉल्यूशन अगर डिस्कस करने बैठेंगे तो दिन भर डिस्कस करते रहेंगे, ठीक है। तो पेसिमिस्ट साइड पे मैं आपको डराना नहीं चाह रहा हूं, लेकिन आपको ऑप्टिमिस्टिक साइड पे सोचना होगा ये कि किस तरह से इन चीजों को हम सुधार सकते हैं, किस तरह से हम क्या कंट्रीब्यूट कर सकते हैं हमारी मदर अर्थ को बचाने के लिए। I hope यहां तक मजा आया, आपको चीजें समझ में आई है, ठीक है। मजा आना, समझ में आना के अलावा यह है कि आप सोचने पे I am able to provoke you, ये मेरा ऑब्जेक्टिव था, ठीक है। और अगर आप प्रोवोक कर पा रहे हैं, सोच पा रहे हैं, provoke your thoughts, provoke you मतलब ये नहीं कि आप डंडा वंडा लेके निकल जाओ, आ, आ, कि आप अपने थॉट्स को कहीं ना कहीं उस लेवल तक ले जा पा रहे हैं, सोच पा रहे हैं चीजों को कि हाँ यार ये एक बड़ा इशू है। तो चैप्टर पढ़ने का जो ऑब्जेक्टिव था वो सक्सेसफुल हुआ है। इसी के साथ हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। अब जरा, अ, ये भी देख लो फ्लड्स वगैरह, वाटर बॉर्न डिजीजेस, और उसके साथ साथ ये भी देख लो, थोड़ा मुस्कुराओ, चैप्टर कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो हमने चैप्टर पूरा कंप्लीट कर लिया, सारे टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ पढ़ लिए। I hope आपको सारी चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Magnet brains पर क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक के इसी तरह से सभी सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए। Next Video से एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.